So hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे, ठीक है। तो आप लोगों के एग्जाम्स है मई 22 में या कुछ लोगों के एग्जाम्स नवंबर 22 में भी हो सकते हैं, ठीक है। Now if you are going to give your exams in May 22 and if you have taken a regular batch of May 22 और a fast track batch of May 22, तो आपको ये सब देखने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सारी चीजें हम लोगों ने ऑलरेडी अपने एग्जिस्टिंग बैच के साथ कवर कर दी है, ठीक है। तो फिर ये किसके लिए है ये लेक्चर्स? ये लेक्चर्स स्पेशली मैंने अपने उन स्टूडेंट्स के लिए बनाया हूं जो अनफॉर्चुनेटली पास्ट पिछले अटेम्प्ट में एग्जाम क्लियर नहीं कर पाए, और क्योंकि पिछले अटेम्प्ट में एग्जाम क्लियर नहीं कर पाए तो उनका अटेम्प्ट बदल के सीधा फाइनेंस एक्ट चेंज हो गया। दिसंबर से जब आप मई में जाते हो तो आपका फाइनेंस एक्ट बदल जाता है। <clears throat> अब तक आपने फाइनेंस एक्ट 2020 पढ़ा था, अब आपको फाइनेंस एक्ट 2021 के जो भी AMENDMENTS है वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो <clears throat> वॉइस कम आ रही है <clears throat> शायद, अब अब नहीं आएगी। Is it fine now? So voice is perfect I guess. तो मैं ये बोलना चाह रहा था कि ये मेरी जिम्मेदारी है आप लोगों के लिए, मैं कुछ भी आपके लिए फेवर नहीं कर रहा हूँ। आप लोग मैसेज करते रहते हो पागल जैसा, सर आप बहुत फेवर कर रहे हो, ये ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मेरा काम है आपको सपोर्ट करना till the time you clear your CA final exams. आप जब तक अपना CA FINAL का एग्जाम क्लियर नहीं करते हो, मेरी जिम्मेदारी है आपको हर तरीके से सपोर्ट करना, ठीक है। That is what I am trying to do. So the point I am trying to say over here is के आपके सिलेबस में अब जब आप दिसंबर से मई में जाओगे, दिसंबर 21 से मई 22, तो आपका फाइनेंस एक्ट बदल जाएगा, आपका प्रीवियस ईयर बदल जाएगा। प्रीवियस ईयर तो बस उसमें क्या बोलूं, एक साल आगे चले जाओ, आप पहले 2021 पढ़ते थे, आप 21-22 पढ़ोगे। उसी तरीके से आपका असेसमेंट ईयर भी बदल जाएगा। टैक्स रेट्स में कोई चेंज नहीं है, तो टैक्स रेट्स आप वही फॉलो करो जो आप लास्ट ईयर फॉलो करते थे। तो फाइनेंस एक्ट 20 और फाइनेंस एक्ट 21 के टैक्स रेट्स में गवर्नमेंट ने कोई भी बदलाव नहीं किया, it is absolutely same only, ठीक है। Now listen carefully, but amendments बहुत सारे आए, ठीक है। कितने AMENDMENTS है सर? लगभग लगभग 60 से पैंसठ AMENDMENT है, 60 to 65 amendments are there. Some of there are very small amendments, one liners, some of them are very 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 big amendments. So there is a combination of all kind of amendments made by the government of India in Finance Act 2021. एक जस्ट एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहता हूँ फाइनेंस एक्ट 2021 के बारे में। Not much important for exam, but आपको as a CA final student and as a tax practitioner पता होना चाहिए जो मैं अभी बोलने जा रहा हूँ। पिछले साल जब बजट आया था फर्स्ट फरवरी 2021 को, तो बजट में हम सभी को पता है कि गवर्नमेंट बहुत सारी चीजें प्रपोज करती है, ठीक है। और उसके बाद दो महीने बाद गवर्नमेंट बजट के दो महीने बाद लाती है अपना फाइनेंस एक्ट। तो गवर्नमेंट ने इतना बड़ा ब्लंडर किया पिछले साल कि गवर्नमेंट ने से फॉर एग्जांपल DIRECT TAX में से सौ सौ प्रपोजल्स किए फर्स्ट फेब को, तो अगर आप 100 प्रपोजल करते हो फर्स्ट फेब को, तो आप क्या उम्मीद करते हो दो महीने बाद 100 में से कम से कम 90 या 80 तो कम से कम इंप्लीमेंट हो जाए। तो इस पिछले फाइनेंस एक्ट में गवर्नमेंट ने ये किया कि 100 प्रपोजल जो किए थे DIRECT TAX में, मैंने पूरा बजट पढ़ लिया अच्छे से, मुझे लगा ये AMENDMENT ये है, इसका मैं ऐसे इंप्लीकेशन दिखाऊंगा, इसका मैं ऐसे इंप्लीकेशन स्टूडेंट्स को समझाऊंगा और प्रैक्टिकल लाइफ में इसका ये इंप्लीकेशन होगा एक्सेट्रा। वो सब मैंने पहले एनालिसिस करके रख लिया फरवरी मंथ में। लेकिन जब मार्च के लास्ट वीक में जब एक्चुअल फाइनेंस एक्ट आया, पता चला 80% अमेंडमेंट्स जो बजट में बोले गए थे उस तरीके से इंप्लीमेंट ही नहीं किए गए, पूरी तरीके से चेंज हो गए। देयरफॉर पिछले साल से मैंने कान पकड़ लिया और मैंने ये सोच लिया भाई कि अब से जो बजट में बोला जाएगा उसको ज्यादा दिल पे नहीं लेने। बजट में जो बोला गया है ये मान के मत चलो कि पूरा का पूरा उसी तरीके से आने वाला है। ये भी हो सकता है कि उसमें से सब्सटैंशियल चीजें चेंज हो जाएगी जो गवर्नमेंट ने बजट में बोला है, जो गवर्नमेंट फाइनेंस एक्ट में करने वाली। अपने को ऑब्वियसली फाइनेंस एक्ट पढ़ना है, अपने को बजट बजट नहीं पढ़ना है, तो अपने लिए फाइनेंस एक्ट 2021 रेलेवेंट है। इस साल जो बजट आया वो आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं है, मई 22 के लिए भी रेलेवेंट नहीं है, नवंबर 22 के लिए भी रेलेवेंट नहीं है, ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। ये अगले साल वाले स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल होगा। So without wasting any further time let us start with the first amendment and wherever required, जहां पर भी जरूरी है मैंने वहां पर सफिशिएंट कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस भी डाले। हम लोग यहाँ पर सिर्फ अमेंडमेंट्स नहीं पढ़ेंगे, हम लोग उसके क्वेश्चंस भी करने की कोशिश करेंगे। Let us make this very very comprehensive, क्योंकि जो मई अटेम्प्ट होता है उसमें जनरली इंस्टीट्यूट बहुत सारे अमेंडमेंट्स पूछती है। तो ये जो AMENDMENT की बुकलेट है ज्यादा बड़ी नहीं है, 50-60 पेज है मुश्किल से, तो ये 50-60 पेज कम से कम 15 से 20 मार्क का आ सकता है आपके एग्जाम में मिनिमम, उतना आने के चांसेस है। तो इसको बहुत अच्छे से करके जाना, क्योंकि 50-60 पेज में मैंने अमेंडमेंट्स के साथ साथ क्वेश्चंस भी कवर कर लिए जो आपके फाइनेंस एक्ट 2021 से रिलेटेड प्रोविजन है उसके ऊपर, ठीक है। तो सबसे पहले चलो शुरू करते हैं, क्योंकि एक लाइव सेशन है, थोड़ा इंटरैक्टिव बनाएंगे इसको तो मजा भी आएगा मुझे भी और आपको भी। तो सबसे पहले मुझे आप लोग बताओ, चलो सबसे पहला AMENDMENT जो यहां पर हो रहा है मैं थोड़ा सा एक ब्रीफ दे देता हूं। क्या गुडविल एक इंटेंजिबल असेट है इनकम टैक्स के हिसाब से? The answer is yes. अब सवाल ये उठ रहा है क्या गुडविल पे आपको डेप्रिसिएशन मिलता है? The answer is yes. सवाल ये उठ रहा है क्या इनकम टैक्स लॉ में गुडविल के बारे में स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है? क्या goodwill is an intangible asset, ऐसा इनकम टैक्स लॉ में क्या स्पेसिफिकली लिखा गया है? The answer is no. जिसने भी मुझसे पढ़ा या कहीं पर भी अगर पहले DIRECT TAX पढ़ा होगा तो आपको ये चीज पता होगा कि गुडविल के बारे में स्पेसिफिकली इनकम टैक्स लॉ में कहीं पर भी नहीं लिखा है कि goodwill is an intangible asset. लेकिन there are Supreme Court judgments and one of the most famous Supreme Court judgment in the name of Smiths Securities Limited 2012, उसमें बोला गया था, आपने पढ़ा भी होगा पिछले टाइम में, उसमें बोला गया था that goodwill is not specifically mentioned in the act, act में स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है, लेकिन it can be called as any other business और कमर्शियल राइट, उसको हम एनी अदर बिजनेस और कमर्शियल राइट बोल सकते हैं। और क्योंकि हम उसको एनी अदर बिजनेस और कमर्शियल राइट बोल सकते हैं, गुडविल को भी आप इंटेंजिबल एसेट बोल सकते हो और उस पर डेप्रिसिएशन क्लेम कर सकते हो। Do you remember that? क्या आप लोगों को याद है ये चीज कि गुडविल के बारे में स्पेसिफिकली लॉ में गुडविल वर्ड नहीं है, लेकिन गुडविल के ऊपर हम डेप्रिसिएशन लेते थे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की मदद ले लेकर। याद आता है आप लोगों को? बोलिए।
इंटरैक्टिव करो, इंटरैक्टिव, मजा आएगा आपको भी। और मेरे साथ देखकर खत्म कर दो, क्योंकि अलग से बैठ बैठ के देखोगे आप कुछ देखोगे नहीं फिर, मेरे को पता है, इसलिए मैं लाइव लेता हूं AMENDMENT, ताकि मेरे साथ ही देखकर खत्म कर दो, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने पता नहीं बहुत स्ट्रिक्ट हो गई गवर्नमेंट, अब अब गवर्नमेंट ने गुडविल के ऊपर जितने भी फायदे थे सब निकाल दिए, सब फायदे निकाल दिए। मल्टीपल अमेंडमेंट्स किए गवर्नमेंट ने गुडविल के ऊपर, और मैं सारे एक एक करके आपको बताता हूं सारे, और उस पर फिर क्वेश्चन भी करवाऊंगा, डोंट वरी अबाउट इट। तो सबसे पहले ये चीज दिमाग में रखना, पिछले साल तक गुडविल पे आपको डेप्रिसिएशन मिलता था, लेकिन अब गवर्नमेंट ने रेट्रोस्पेक्टिव AMENDMENT किया है, वो भी एक साल रेट्रोस्पेक्टिव। जनरली अगर आप सोचो फाइनेंस एक्ट 2021 का जो AMENDMENT है वो कौन से ईयर से एप्लीकेबल होना चाहिए? प्रीवियस ईयर 21-22, ठीक है, generally that is assessment year 22-23, बराबर फाइनेंस एक्ट 21 का AMENDMENT. लेकिन ये वाला AMENDMENT गवर्नमेंट ने 21-22 से एप्लीकेबल नहीं करवाया है, बल्कि प्रीवियस ईयर 2021 से ही एप्लीकेबल करवाया है, that is one year retrospective, ठीक है। एक साल गवर्नमेंट ने इसको रेट्रोस्पेक्टिव बना दिया है। अब क्या AMENDMENT है, गौर से सुनना। गुडविल को गवर्नमेंट ने बहुत बुरी तरीके से गुडविल की हालत की है। सबसे पहला AMENDMENT गवर्नमेंट ने सेक्शन 211 अमेंड किया है। What is section 211? Block of asset का डेफिनेशन है उसके अंदर। उसके अंदर स्पेसिफिकली लिख दिया भाई asset does not include goodwill, goodwill को बाहर फेंक दिया। यहां पर देखना, सबसे पहला AMENDMENT गुडविल को definition of block of asset से बाहर निकाल दिया, ठीक है। मतलब अभी इनकम टैक्स की नजर में goodwill is not a part of block of asset. अब ब्लॉक ऑफ असेट का पार्ट ही नहीं बनेगा तो उस पर डेप्रिसिएशन तो मिल ही नहीं सकता है। ये पहला AMENDMENT. दूसरा AMENDMENT सेक्शन 32 के अंदर स्पेसिफिकली एक्सप्लेनेशन डाल दिया कि भाई आपको जो असेट पे डेप्रिसिएशन क्लेम करना है करो, गुडविल पे डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। दूसरा AMENDMENT इन लोगों ने सेक्शन 32 में कर दिया, एक एक्सप्लेनेशन डाल के। दिखता है, मैं एक एक करके पूरा एक्सप्लेन कर देता हूं पूरा। तीसरा AMENDMENT सेक्शन 43(6), ये क्या है sir? What is section 43(6)? Section 43(6 talks about WDV of an asset. And what is WDV of an asset? WDV का डेफिनेशन क्या है? WDV का डेफिनेशन ये है actual cost minus depreciation actually allowed. अब यहां पर एक सवाल अपने दिमाग में आएगा, जरा ध्यान से सुनना मेरी बात। वो सवाल क्या है, बहुत ज्यादा गौर से सुनना। अब ये 43(6 और सेक्शन 50 को इकट्ठा ही पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये इसके अंदर सिमिलर अमेंडमेंट्स, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। चलो मान लिया सर, कब से गुडविल का डेप्रिसिएशन गवर्नमेंट नहीं देगी? रेट्रोस्पेक्टिव AMENDMENT हुआ है तो प्री फाइनेंशियल ईयर 2021 से अब गुडविल का डेप्रिसिएशन आपको नहीं मिलने वाला है। इसका मतलब सर क्या 1920 तक गुडविल का डेप्रिसिएशन अपने को मिलता था? हाँ मिलता था, डेफिनेटली मिलता था, 1920 तक डेप्रिसिएशन मिलता था, लेकिन अब 2021 से गवर्नमेंट आपको गुडविल के ऊपर डेप्रिसिएशन नहीं देने वाली है, ठीक है। ये सबको क्लियर है मेरे हिसाब से। तो ये सेक्शन 211 मना कर रहा है कि भाई ब्लॉक से उसको बाहर कर दो, 32 मना कर रहा है, बोला उसको डेप्रिसिएशन नहीं देंगे हम। अब 43(6 और सेक्शन 50 क्या बोलना चाहते हैं, ठीक है। 43(6 क्या बोलना चाहता है, 43(6 क्या बोलना चाहता है, गौर से सुन लेना। देखो ये बात तो बहुत क्लियर है कि 2021 या उसके बाद गुडविल खरीदा तो उस पर डेप्रिसिएशन नहीं मिलने वाला है, ठीक है, बहुत क्लियर बात है। लेकिन सवाल यह उठ रहा है कि मिसाल के तौर पर किसी ने, सुन लो अच्छे से, किसी ने गुडविल से प्रीवियस ईयर 15-16 में किसी ने 1 लाख रुपए की गुडविल परचेस किया, ठीक है, ठीक है, तो प्रीवियस ईयर 15-16 में तो उसको डेप्रिसिएशन मिला होगा, 16-17 में भी मिला होगा, 17-18 में भी मिला होगा, क्योंकि तब तो कोई AMENDMENT नहीं था ना, तब तो स्मिथ सिक्योरिटी का केस लॉ लो और ले लो डेप्रिसिएशन। 19-20 में भी मिला होगा। अब गवर्नमेंट ने मना कब से शुरू किया? गवर्नमेंट ने मना किया 2021 से, यस और नो। अब ये सारो, ये सारे ईयर्स में तो आपने डेप्रिसिएशन क्लेम किया होगा। तो सवाल क्या उठ रहा है मालूम यहां पर? जो गवर्नमेंट के सामने सवाल था, गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे से जवाब दिया उसका, कोई क्लैरिफिकेशन की जरूरत नहीं है, बहुत क्लियरली बात किया है। अब गवर्नमेंट से मैं आपसे ये सवाल पूछ रहा हूं, जो गवर्नमेंट ने फाइनेंस एक्ट के अंदर ही उसका आंसर दिया है, but let us raise the question so that we get the clarity, हमको क्लैरिटी मिले कि सर ये जो असेट है जो मैंने 15-16 में गुडविल खरीदा था, जिसका मैंने 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 में डेप्रिसिएशन क्लेम किया, मुझे बताओ उसकी कुछ ना कुछ डब्ल्यूडीवी बची होगी कि नहीं होगी अभी आज की तारीख में? बताइए मुझे प्लीज आंसर, क्या उसकी कुछ ना कुछ डब्ल्यूडीवी बची होगी कि नहीं होगी? The answer is yes, उसकी कुछ ना कुछ तो डब्ल्यूडीवी बची होगी अभी। तो क्या इस डब्ल्यूडीवी को भी गवर्नमेंट आगे इस पर भी डेप्रिसिएशन मना करेगी या इस पर डेप्रिसिएशन कंटिन्यू रहेगा? ये सवाल है। Did you understand the question all of you? Please answer. तो गवर्नमेंट ने बहुत क्लियरली बोल दिया है, AMENDMENT बताता हूं, आप साथ में पढ़ के आप ही बताओ क्या होगा, क्वेश्चन समझ जाओ। देखो भाई एक चीज बहुत क्लियर है, अगर 2021 या उसके बाद गुडविल खरीदा तो पूछो ही मत डेप्रिसिएशन, लेकिन अगर 15-16 में खरीदा, 14-15 में खरीदा और आज भी मेरे ब्लॉक के अंदर गुडविल का कुछ डब्ल्यूडीवी है जो पुरानी गुडविल है, तो उसका क्या करने का? तो गवर्नमेंट ने बहुत क्लियरली बोल दिया है यहां पर, with effect from the previous year 2021, one year retrospective, goodwill of a business or profession is not eligible for depreciation. If the value of a block of asset on 1st April 2020 includes goodwill of business and profession on which depreciation obtained by the assessee in any previous year, then the depreciated value of the goodwill shall be deducted from the value of block of asset as on 1st April 2020. तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, आपका जो भी टोटल ब्लॉक का वैल्यू है उसमें से टोटल ब्लॉक का जितना भी वैल्यू है उसमें से सपोज तेरा जो भी टोटल ब्लॉक है उसमें से ये जो डेप्रिशिएटेड वैल्यू है ना वो लेस करना पड़ेगा। मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या हो गया कि आगे से तेरे को इस वाले गुडविल पर भी डेप्रिसिएशन नहीं मिलने वाला है। Is everyone clear with this? Is everyone clear with this?
Clear? Now what is section 50? Section 50 क्या है? चौथे सेक्शन की तरफ बढ़ते। सेक्शन 50 क्या बोलता है? सेक्शन 50 एंड सेक्शन 48 दो सेक्शन है इनकम टैक्स में। सेक्शन 48 बोलता है computation of capital gains in case of other than block, और सेक्शन 50 क्या बोलता है? Computation of capital gains in case of block. Yes और नो? अगर ब्लॉक ऑफ असेट बेचोगे तो कैपिटल गेन्स कैसे निकालेगा? ठीक है, अब मुझे बताओ ब्लॉक के अंदर गुडविल भी हो सकता है, वो भी बेच सकता है, उसके लिए भी AMENDMENT आया है। क्या AMENDMENT आया? बहुत अभी पहले तीन अगर आपको समझ में आया तो ये समझ में आ जाएगा। This section has been amended to provide that in case where the goodwill of a business and profession form part of block of asset for the previous year relevant to assessment year 2021 and depreciation has been obtained by the assessee under section 32, the written down value of the block of asset and short term capital gain, if any, shall be determined in the manner prescribed. Government उसके लिए तरीका बताएगी कि भाई इसको भी अभी ब्लॉक से क्या करो, लेस करो। अगर आपने पिछले साल तक डेप्रिसिएशन क्लेम किया था तो उसका जो भी डब्ल्यूडीवी है उसको लेस करो और आगे ताकि बेचते समय आपको क्या करना पड़ेगा, उतना डब्ल्यूडीवी बाहर करो और बैलेंसिंग जो भी अमाउंट होएगा सेल कंसिडरेशन से कंपेयर। आप कैसे ब्लॉक में कंप्यूटेशन करते हो बताओ मुझे? आप सेल को कंपेयर करते हो opening WDV plus purchase made during the year और फिर देखते हो कि क्या ज्यादा है। अगर सेल ज्यादा है तो गेन हो जाएगा एसटीसीजी, और अगर आपका सेल कम है तो आपका एसटीसीएल हो जाएगा। मतलब हर जगह से गवर्नमेंट ने गुडविल की बैंड बजाई। डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा, पुराने असेट का डब्ल्यूडीवी के अंदर ऑलरेडी पार्ट है वो भी नहीं मिलेगा। सेक्शन 58 के अंदर अगर कैपिटल गेन्स कंप्यूट करते हो वो निकाल के कंप्यूटेशन करो। और बताओ और क्या AMENDMENT किया है? और भी AMENDMENT किया है। गवर्नमेंट का दिल नहीं भरा है। अब दिल, गवर्नमेंट का दिल कब भरेगा मुझे नहीं पता, अभी दिल नहीं भरा उनका। याद करो वो landmark judgment of BC Srinivasa Setty versus commissioner of income tax, क्या बोला गया था उस जजमेंट में? मैं जो भी पढ़ाऊंगा बेटा लॉजिकली पढ़ाऊंगा, ऐसे नहीं कि रन थ्रू कर रहा हूं AMENDMENT आपने पढ़े और निकल गए, बिल्कुल भी नहीं। मैं समय लेकर पढ़ाऊंगा, समय लूंगा, AMENDMENT से समय लेना चाहिए उस पर, एक एक चीज के इनसाइड आउट घुसूंगा मैं, मैं ऊपर ऊपर से उड़ा के फॉर्मेलिटी नहीं करूंगा बेटा। थोड़ा समय लगेगा, अगर आपके पास समय है तो ही बैठो, अगर आपको लाइफ में शॉर्टकट मारना है तो मत बैठो। बहुत सारे स्टूडेंट आजकल सिर्फ शॉर्टकट मारने के पीछे पड़े बेटा, फिर उसमें बहुत बुरी हालत होती है एग्जाम में। मत करो ऐसी हरकत, आप हर चीज को लॉजिकली समझो। आपको एग्जाम में आप फिर फेंकोगे ना तो वो भी वो भी लॉजिकल होगा अगर आप कॉन्सेप्चुअली पढ़ोगे तो, प्लीज। तो मैं एक एक चीज को एकदम बेस से उठाने की कोशिश कर रहा हूं। याद करो क्या हुआ था सीआईडी वर्सेस बीसी श्रीनिवासा सेट्टी के केस में। उसमें यह बोला गया था कि goodwill of a self generated business, self generated goodwill of a business, उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन डिफाइंड नहीं है, तो डिफाइंड नहीं है तो कंप्यूटेशन मैकेनिज्म फेल हो जाएगा, और अगर कंप्यूटेशन मैकेनिज्म फेल होगा तो चार्जिंग सेक्शन आप नहीं लगा सकते हो। याद आ रहा है? असेसी ने अपना बिजनेस बेचा, बिजनेस में उसने अपनी गुडविल भी बेचा, गुडविल बेचते समय सेल कंसिडरेशन कुछ अमाउंट लिखा और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को बोला नॉट एप्लीकेबल। डिपार्टमेंट बोलता है नहीं नील है, असेसी बोला नील कैसे होगा, आपने डिफाइन किया है सेक्शन 55 में। डिपार्टमेंट चुप हो गया, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया सही बात है, cost of acquisition nil define नहीं है। तो फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, सेक्शन 55 में AMENDMENT किया, याद करो क्या AMENDMENT किया कि अब से goodwill of a business is also going to self generated goodwill of a business, खुद से जनरेटेड जो गुडविल ऑफ अ बिजनेस है उसका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नील होगा। याद आता है? लेकिन याद करो वो AMENDMENT के अंदर गवर्नमेंट एक वर्ड डालना भूल गई थी, self generated goodwill of a profession was not defined as nil. Please tell me whether you remember this और नॉट. सेल्फ जनरेटेड, अगर आपने बहुत बारीकी से पहले पढ़ा है ना तो आपको याद होगा, अगर पहले बारीकी से पढ़ा ही नहीं तो ये AMENDMENT अप्रिशिएट ही नहीं करोगे। मैंने तो क्लास के अंदर बहुत क्लियरली आपको ये सारी चीजें बोली थी कि self generated goodwill of a business is defined as nil. Profession को गवर्नमेंट ने अभी भी डिफाइन नहीं किया, अपनी बुक में लिखा हुआ है, जाकर चेक कर लेना। अरे बराबर बोल रहा हूं कि नहीं बोल रहा हूं मैं? हाँ, self generated goodwill of a profession is nil, ऐसा लॉ में कहीं नहीं लिखा है। तो उस पर्टिकुलर केस के अंदर self generated goodwill of a profession के ऊपर अभी भी वो 40 साल पुराना जजमेंट जो 1980 में कभी आया था वो अभी भी अप्लाई कर सकते हो आप और बोल सकते हो computation mechanism failed, therefore charging section can not be effectuated. लेकिन उसी लूप होल को अब गवर्नमेंट ने ओवरकम कर दिया है। कैसे ओवरकम कर दिया? अब गवर्नमेंट ने डाल दिया कि अब से गुडविल ऑफ अ बिजनेस और प्रोफेशन अगर सेल्फ जनरेटेड है तो निल होगा, और अगर परचेज किया है तो परचेज प्राइस। याद आता है? तो ये दो जगह पर प्रोफेशन वर्ड नहीं आया था पहले, गुडविल ऑफ अ बिजनेस था और प्रोफेशन नहीं था, गवर्नमेंट ने प्रोफेशन भी घुसेड़ दिया। और trademark, brand name associated with business था और प्रोफेशन नहीं था, वहां पर भी गवर्नमेंट ने प्रोफेशन डाल दिया। जो भी आपको ग्रीन में दिखेगा ना वो AMENDMENT, जो भी आपको ग्रीन में दिखेगा वो AMENDMENT है, ये चीज दिमाग में। और नीचे नोट भी डाल दिया मैंने, देखो 2020-21 तक self generated goodwill of a profession and self generated trademark associated with a profession was not chargeable to tax. याद आता है? Is everyone clear? Is everyone clear with this? Please let me know. यहां पर आपका पहला AMENDMENT खत्म होता है, ठीक है। अब इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस डाला हूं मैंने, तो इससे अब क्या होगा, आपका जो स्मिथ सिक्योरिटी का केस लॉ था वो आप बुक से डिलीट मार दोगे, ठीक है। वैसे भी आप नई केस लॉ की बुक रेफर करो जो मैंने अपलोड किया हूं Telegram चैनल पे, आपको उसमें सारे केस लॉज मिल जाएंगे। और केस लॉ का लेक्चर भी मैंने ऑलरेडी यूट्यूब चैनल पे डाल दिया हूँ, ठीक है। 86 केस लॉज के पूरे के पूरे मैंने टाइम्स टाइम के साथ डाला हूँ, कौन सा केस लॉ कौन से टाइम पे चालू होता है आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अब इस पे हम लोग एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, इस पे गुडविल पे। Shall we start with this question? It's a very good question. X Limited commences business of manufacturing on April 11, 2016, ठीक है, by acquiring goodwill of a business for 20 lakh rupees. 20 lakh rupees का उसने गुडविल में गुडविल खरीदा 2016 में। On the same day it purchases few patent of 30 lakhs. उसने गुडविल के साथ साथ 30 लाख रुपए का पेटेंट भी खरीदा। Now after 11th April 2016 the company acquires and transfers the following. उसके बाद हर साल कंपनी ने कुछ ना कुछ ट्रांजैक्शन किया, कुछ परचेस, कुछ सेल, परचेस सेल। और 29 जून 2017 one patent was transferred for 24 lakh, तो ये ब्लॉक से लेस होएगा।
On July 20, 2018, goodwill of another business is acquired for 2 lakh. ये ब्लॉक में ऐड होएगा 2018-19 में। एंड एक नया patent is purchase for 3 lakh, ये भी ब्लॉक में ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब सितंबर 2019 मतलब 19-20, goodwill of a competitor is purchase, तो ये ब्लॉक में ऐड होगा। And old patent is transferred for 25,000, तो ये ब्लॉक से लेस होगा। Now X wants to know the amount of depreciation available for tax purpose for the AY 21-22. AY 21-22 मतलब PY कौन सा? PY 2021. अब सुनो जरा, 1920 तक आपने जो भी किया किया, लेकिन अब 2021 से आपको पेटेंट पे तो डेप्रिसिएशन मिलेगा लेकिन गुडविल पे डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। इसलिए अपने को क्या करना पड़ेगा यहां पर, फर्स्ट अप्रैल 2020 की जो डब्ल्यूडीवी होगी, ठीक है, उसके अंदर दो असेट होंगे, गुडविल भी होगा पेटेंट भी होगा, बराबर। तो इसकी डब्ल्यूडीवी में से अपने को गुडविल का जितना भी डब्ल्यूडीवी है वो क्या करना पड़ेगा, लेस करना पड़ेगा। Is everyone clear with this? Please पहले इतना बोलो, इसकी डब्ल्यूडीवी में से जितना भी गुडविल का डब्ल्यूडीवी है वो आपको लेस करना पड़ेगा। Is everyone clear? तो अभी हम लोग क्या करते हैं, पूरा कैलकुलेशन, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट अप्रैल 2016 को सपोज कुछ भी नहीं था, ठीक है, ब्लॉक के अंदर। उसके बाद आपने 50 लाख रुपए का गुडविल और पेटेंट खरीदा। सर कैसे 50 लाख रुपए का, मैं ये सब ना क्लियर कर देता हूं, ठीक है, ये क्लियर कर देता हूं ताकि मैं फिर से बता सकूं। 30 लाख का पेटेंट, 20 लाख का गुडविल, तो ये 50 लाख हो गया, ठीक है। पहले साल की डब्ल्यूडीवी 50 लाख। अब पहले साल में आपको 25% डेप्रिसिएशन मिलेगा। I hope everybody remembers that intangible asset पे 25% डेप्रिसिएशन मिलता है। 25% साढ़े बारह लाख, साढ़े बारह लाख डेप्रिसिएशन क्लेम करने के बाद सेकंड ईयर का जो ओपनिंग बैलेंस है वो 3750। अब सेकंड ईयर में तुमने कुछ ना कुछ तो किया है। सेकंड ईयर में तुमने एक 24 लाख रुपए का पेटेंट ट्रांसफर किया है, वो ट्रांसफर किया है तो वो लेस करो, वो लेस करने के बाद 13 लाख 50। उसके अलावा सेकंड ईयर में कुछ नहीं किया, तो सेकंड ईयर का डेप्रिसिएशन 25% क्लेम करो, सेकंड ईयर की डब्ल्यूडीवी 10 लाख 12,500, ठीक है। अब थर्ड ईयर में तुमने क्या किया है, एक गुडविल खरीदा है और एक पेटेंट खरीदा है, टोटल 5 लाख रुपए का एडिशन किया है, तो वो 5 लाख ऐड करो। 5 लाख ऐड करने के बाद जो भी अमाउंट आएगा वो डब्ल्यूडीवी, उसमें से 25% डेप्रिसिएशन निकालो, ठीक है। ये आ गया आपका 1134,375। अब लास्ट ईयर में आपने दो चीज किया है, एक गुडविल खरीदा है और एक पेटेंट बेचा है, तो गुडविल खरीदा उसको ऐड करो, पेटेंट बेचा उसको लेस करो, ठीक है। ये सब करने के बाद आपका 1259,375 आएगा, ठीक है। उसके ऊपर 25% डेप्रिसिएशन 944,531। अगर ये AMENDMENT नहीं आता तो हम लोग ऐसा ही कंटिन्यू करते हैं, 944,531 will be the WDV for the next year. लेकिन ये AMENDMENT क्या बोलता है, तुम्हारे ब्लॉक में फर्स्ट अप्रैल 2020 को जितना भी टोटल असेट है डब्ल्यूडीवी का, उसमें से गुडविल का डब्ल्यूडीवी लेस कर और फिर बैलेंस पे डेप्रिसिएशन क्लेम कर। तो अभी अपने को क्या करना पड़ेगा, बहुत सिंपल कैलकुलेशन, अपने को पता लगाना पड़ेगा 944,531 में से गुडविल का डब्ल्यूडीवी कितना है। तो उसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, मैं सेपरेट एक ब्लॉक बना रहा हूं सिर्फ गुडविल का। अरे did you understand what I said? Goodwill का एक सेपरेट ब्लॉक बना रहा हूं, उसमें पहले नील, फिर 20 लाख का खरीदा पहले साल में, पहले साल में 25% डेप्रिसिएशन, दूसरे साल की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी, दूसरे साल में गुडविल में कोई चेंजेस नहीं है, उस पर डेप्रिसिएशन क्लेम किया। तीसरे साल में 2 लाख रुपए का डेप्रिसिएशन गुडविल खरीदा, उस पर डेप्रिसिएशन 330। ऐसा करते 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 did you understand how I arrived at 857? बोलो ना बेटा। देयरफॉर 944 में से 857 गुडविल का ही है, तो जो डिफरेंशियल अमाउंट है वो बच जाएगा पेटेंट का, तो आपको डिफरेंशियल अमाउंट पे 25% डेप्रिसिएशन आगे मिलना चालू हो जाएगा। Is everyone clear with this particular calculation? Please बोलिए। तो this is our first amendment with a question on it. जहां जरूरत है वहां क्वेश्चन डाला हूं मैंने। Is everyone clear? तो गुडविल पे डेप्रिसिएशन आगे खरीदोगे तो नहीं मिलेगा, पहले खरीदा है तो ब्लॉक से फर्स्ट अप्रैल 2020 को लेस करो। Self generated goodwill of business और प्रोफेशन और ट्रेडमार्क का बिजनेस और profession, brand name business and profession दोनों का सेल्फ जनरेटेड है तो उसका भी cost nil. Clear? So this is our first amendment. बड़ा AMENDMENT है, इस पे क्वेश्चन एक्सपेक्ट करना जरूर एग्जाम के अंदर, कुछ ना कुछ पूछेगा इंस्टीट्यूट पर, ठीक है। दूसरे AMENDMENT की तरफ बढ़ू, second amendment, this is also a beautiful amendment, बहुत ही बढ़िया AMENDMENT है। थोड़ा बैकग्राउंड दे देता हूं ताकि मैं उस AMENDMENT के अंदर जा सकूं। भरत के जैन उस पर फिर कभी बात करेंगे, अभी मेरा काम एकेडमिक डिस्कशन करना है आज, प्रैक्टिकल डिस्कशन के लिए ना एक काम कर, तू मेरे ऑफिस में आ, मस्जिद बंदर में, अगर बॉम्बे में रहता है तो ठीक है। मेरे फर्म का नाम है ए के सकारिया एंड एसोसिएट्स, उधर आ, उधर मैं तेरे को एडवाइस देता हूँ, पैसा भी चार्ज करूँ, फ्री में नहीं दूंगा, ठीक है। आ जाओ उधर, तेरे को एड्रेस में भेजता हूँ, तो मेरे को WhatsApp कर। इधर मेरे को भी tax planning, optimum tax planning, wax planning सब पता है हमको, लेकिन हम ओपनली यहाँ पर सोशल मीडिया पे नहीं बोलेंगे उस सब चीज, ठीक है। हाँ इधर देख, मुझे बताओ बेटा, इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा आपको जो आता है, इंश्योरेंस पॉलिसी, ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का जो पैसा रिसीव होता है वो क्या होता है? गवर्नमेंट ने क्या बोला है? वो एग्जेम्प्ट है। कहां एग्जेम्प्ट है? सेक्शन टेन टेन डी के अंदर, बराबर। लेकिन एग्जेम्पशन के गवर्नमेंट ने कंडीशन डाले। कंडीशन क्या डाले याद करो, आपने पढ़ा होगा पहले कि अगर पॉलिसी 2012 तक इश्यू हुई है तो the annual premium should not exceed 20% of sum assured. अगर पॉलिसी 2012 से लेकर 13 के बीच में इश्यू हुई है, the annual premium should not exceed 10% of sum assured. और अगर पॉलिसी 2013 के बाद इशू हुई है तो annual premium should not exceed 10% of sum assured in case of normal person, and in case of disable person it should not exceed 15% of sum assured. Do you remember that?
ठीक है। तो गवर्नमेंट ने परसेंटेज के ऊपर कैप डाल दिया कि मिसाल के तौर पे आपका सम अश्योर्ड है 10 लाख, तो आपका annual premium should be less than equal to 10% of sum assured, ठीक है। आपका सम अश्योर्ड है 5 करोड़ तो भी वही है, annual premium should be less than equal to 10% of sum assured, ठीक है। मतलब पहले वाले केस में गौर से सुनना, आपका एनुअल प्रीमियम कितना होना चाहिए, 1 लाख रुपए तक तो चलेगा। दूसरे वाले केस में आपका एनुअल प्रीमियम 50 लाख तक होएगा तो भी चलेगा। Are you clear? पूरा खेल इसी में है, यस और नो बोलो। और डिसेबल्ड लोगों के लिए 15% है, वो मैंने आपको बोला बेटा। और ये 2013 के बाद अगर पॉलिसी इशू हुई है तो उसके लिए, 2012 के पहले इशू हुई है तो 20% है, 12 और 13 के बीच में तो 10%, 13 के बाद 10 15 दो स्लैब डाला है। क्लियर? नाउ AMENDMENT क्या आया यहां पर मुझे बताओ, अगर यहां पर पॉलिसी 500 करोड़ की भी है, ठीक है, तो भी गवर्नमेंट ने कंडीशन क्या डाला है, annual premium should be less than equal to 10% of sum assured. मिलेगा कि नहीं मिलेगा? अगर ये 50 करोड़ तक का प्रीमियम देता है साल का तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा बेनिफिट? बोलो। थर्ड वाले केस में the answer is yes, मिलेगा बेनिफिट। क्यों पता है? गवर्नमेंट ने जो रिस्ट्रिक्शन डाला है ना, रिस्ट्रिक्शन वो सिर्फ और सिर्फ एनुअल प्रीमियम के परसेंटेजेस पे डाला है, ठीक है। गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन अमाउंट्स पे नहीं डाला है, अमाउंट्स अमाउंट्स पे रिस्ट्रिक्शन नहीं डाला है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने जो रिस्ट्रिक्शन डाला है वो सिर्फ परसेंटेज पे डाला है, that it should not exceed 10% of sum assured. अब सम अश्योर्ड अगर 1000 करोड़ है तो 100 करोड़ का प्रीमियम भी होएगा तो भी चलेगा। एग्जाम्पल, इतना बड़ा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी बहुत कम लोग लेते होंगे, हर कोई नहीं लेता रहेगा, बहुत कम लोग होंगे, ठीक है। 100 करोड़ का प्रीमियम कौन भरेगा, और भरना भी है तो फिर बहुत बड़ा अमाउंट है, बहुत बड़ा आदमी हो। तो अब गवर्नमेंट ने यहां पर कुछ AMENDMENT लाया है, लेकिन इसमें भी ट्विस्ट है। AMENDMENT किसके लिए आया है सुनो, AMENDMENT सारी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के लिए नहीं आया, सिर्फ यूलिप्स के लिए आया। यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस पॉलिसी है, दो किस्म की इंश्योरेंस पॉलिसी आती है, सुन लो अच्छे से। जो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज है ना, वो दो किस्म की है, एक होती है एक नॉर्मल इंश्योरेंस पॉलिसी और एक होता है यूलिप। नॉर्मल और यूलिप में फर्क बता दो, थोड़ा सा एक बेसिक फर्क बता देता हूं। नॉर्मल में आप क्या है, आप बस ये इंटेंशन से पैसा डालते हो कि आपको भाई कोई मर गया मैं कभी तो मेरे घर वाले को पैसा मिल जाए, बस बस ये इंटेंशन है। यूलिप में आपका इंटेंशन इन्वेस्टमेंट है, मतलब ये पैसा कहाँ जाता है, मार्केट में इन्वेस्ट होता है। हाँ, बेनिफिट आपको एटीसी में दोनों का मिलता है, इसका भी बेनिफिट एटीसी में मिलता है, इसका भी मिलता है, दोनों का बेनिफिट आपको एटीसी में मिलेगा, उसका कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। लेकिन ये चीज दिमाग में रखना, ये जो यूलिप है ना, ये थोड़ा सा रिस्की होता है as compare to this one, because इसका पैसा मार्केट में जा रहा है, ठीक है। गवर्नमेंट दोनों में एटीसी का बेनिफिट देती है, लेकिन गवर्नमेंट ने अब क्या बोला है पता है, कि ये जो है ना नॉर्मल पॉलिसी के लिए पुराना प्रोविजन एप्लीकेबल रहेगा, टेन परसेंट, टेन परसेंट वो जो भी है। यहां पर टेन परसेंट वाला प्रोविजन तो एप्लीकेबल होगा ही, साथ साथ में गवर्नमेंट ने एक अमाउंट का भी कैप डाल दिया है, एक अमाउंट का भी कैप डाल दिया है कि आपका annual premium should be less than equal to a particular amount, उससे ज्यादा एनुअल प्रीमियम नहीं होना चाहिए। अगर आपका एनुअल प्रीमियम उससे ज्यादा हुआ तो आपको यूलिप की मेच्योरिटी या जब भी आपको पैसा मिलता है डेथ पे या मेच्योरिटी, वो पैसा एग्जाम नहीं होएगा, उस पर टैक्स लगा देंगे। ठीक है, did you understand the difference? Provision में मैं घुसा नहीं हूं, did you understand the difference? Provision में मैं थोड़ी देर में घुसता हूं, इस पे भी मैंने क्वेश्चंस डाला हूं। तो AMENDMENT कहां आया है? AMENDMENT यूलिप के लिए आया है, नॉर्मल के लिए नहीं आया। ठीक है, अब क्या AMENDMENT आया? पेशेंस रखो बहुत बेटा, पेशेंस से सीखोगे एक ही बार में दिमाग में घुस जाएगा, खाएगा ही नहीं करना। AMENDMENT क्या है सर? चलो देखते। अच्छा, नॉर्मल जो यूलिप नहीं है, which is not a ULIP, उनको कब एग्जेम्पशन मिलेगा? उनके लिए सिर्फ परसेंटेज वाला क्राइटेरिया फुलफिल करना है। सौ करोड़ का भी पॉलिसी है तो भी चलेगा, लेकिन यूलिप वालों के लिए परसेंटेज तो फुलफिल करना ही है। साथ साथ में गवर्नमेंट ने सेक्शन टेन टेन डी के अंदर दो प्रोवाइजोस डाल दिए, दो प्रोवाइजोस डाल दिए। अब क्या बोलते हैं ये प्रोवाइजो? ठीक है, चलो देखते। सबसे पहले अंडरलाइन कर लेना, ये AMENDMENT कब से एप्लीकेबल है, ये अंडरलाइन कर लो, ये AMENDMENT तब से एप्लीकेबल है फर्स्ट फरवरी दो हज़ार इक्कीस से। If the policy is issued, and this is only applicable to ULIP, not to other, not to other. These amendments below are applicable only in case of ULIP. बराबर से अंडरलाइन कर लेना। To put it differently, these amendments are not applicable if the insurance policy is not a ULIP. अब कोई पूछ रहा Yash Khandelwal sir, what's the reason for imposing the restriction? The reason is very clear. Do not put your hard earned money in such a risky investment. And they want to increase the tax base. They उनको किसी ना किसी तरीके से टैक्स बेस बढ़ाना है, तो वो किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी पे हर साल सिलेक्टिव तरीके से टैक्स बेस बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ टैक्स इंपोजिशन तो करना ही पड़ेगा। टैक्स बेस कैसे बढ़ेगा? अभी भी हमारे देश का फिस्कल डेफिसिट सत्रह लाख करोड़ है साल का। गवर्नमेंट बोलती है खर्चे चालीस लाख करोड़ है, लेकिन टैक्स रेवेन्यू का कलेक्शन बाईस लाख करोड़ है। तो सत्रह से अठारह लाख करोड़ रुपए का रेवेन्यू आएगा किधर से? लोन लेना पड़ेगा, लोन लोगे तो इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बर्डन बढ़ेगा इकोनॉमी पे। टैक्स बढ़ाओ, टैक्स बढ़ाने के लिए कुछ भी करेगी गवर्नमेंट, ये वही काम कर रही है। ठीक है, तो ULIP has been defined blah blah blah, जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी है, इंश्योरेंस भी है, दोनों भी है, उसको बोलते हैं यूलिप, जिसमें आप इन्वेस्टमेंट के इंटेंशन से भी करते हो और अपनी लाइफ भी इंश्योर हो रही है। अब AMENDMENT क्या है यहाँ पर, ये चीज सबसे पहले क्लियर कर लो भाई, ये सबके लिए नहीं आया, सिर्फ यूलिप के लिए आया।
बाकी जो दूसरी नॉर्मल इंश्योरेंस पॉलिसीज है उनके लिए अभी भी सिर्फ वो 10% 15% वाला क्राइटेरिया ही फुलफिल करना है, आपकी पॉलिसी का अमाउंट एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बट यूलिप के लिए गवर्नमेंट ने दो प्रोवाइजो डाला, एक फोर्थ प्रोवाइजो, फिफ्थ प्रोवाइजो। ये प्रोवाइजो क्या बोलते हैं जरा गौर से सुनना। फोर्थ प्रोवाइजो तो फटाक से समझ में आ जाएगा, फिफ्थ प्रोवाइजो में थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। फोर्थ प्रोवाइजो बहुत ईजी है। Fourth proviso has been inserted in clause 10(10D। क्या बोलता है सर ये, ठीक है। Under section 10 to provide that exemption under this clause shall not apply with respect to any ULIP issued on or after 1st Feb 2021 if the amount of premium payable for circle करना for any of the previous year during the term of policy exceeds 2,50,000 rupees. तो सबसे पहले सबसे पहले देखो वो 10% और 15% का क्राइटेरिया तो फुलफिल करना ही है। अगर वो फुलफिल नहीं करते हो ना तो वो तो वैसे ही टैक्सेबल है, वो वैसे ही टैक्सेबल है। अगर वो फुलफिल कर लिया तो फिर यूलिप के लिए आपको ये एडिशनल कंडीशन भी देखना पड़ेगा। इसमें क्या बोला है कि अगर आपने यूलिप फर्स्ट फेब 2021 या उसके बाद खरीदा है, मैं एक एक चीज बराबर से हाईलाइट कर देता हूं, ठीक है, ताकि आपको सारे इंपॉर्टेंट वर्ड समझ में आ जाए। ULIP is issued on and after first Feb 2021 and the premium payable for any of the previous year exceeds 2,50,000। First Feb 2021 के बाद यूलिप खरीदा और किसी भी साल के लिए अगर प्रीमियम ढाई लाख से ज्यादा होता है तो आपको टेन टेन डी का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। Is everyone clear with this? तो आपको एग्जाम में सबसे पहले क्या चेक करना है, फर्स्ट फेब 2021 या उसके बाद यूलिप इश्यू हुआ है क्या। अगर पहले इश्यू हुआ है ना 2017 में, 18 में, 19 में, तो फिर ये कंडीशन रेलेवेंट नहीं है, तो फिर सिर्फ 10% और 15% वाला क्राइटेरिया फुलफिल करो। क्लियर है? अब फिफ्थ प्रोवाइजो थोड़ा गौर से देखना, ठीक है। फिफ्थ प्रोवाइजो थोड़ा गड़बड़ करेगा अपने को जिंदगी में, ठीक है, क्या गड़बड़ करेगा देखते। Fifth proviso has been inserted to clause 10(10D। To मैं सब बहुत क्लियरली एक्सप्लेन करूंगा, don't worry. If the premium payable by the person, premium payable by the person is for more than one ULIP issued on or after 1st Feb 2021, exemption under this clause shall be available only with respect to such policies aggregate premium whereof does not exceed 2,50,000 for any of the previous year during the term of any of the policy. ये पैराग्राफ जरा पढ़ो एक बार सब लोग, आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा ये, जब तक आप लोग एक बार पढ़ोगे नहीं मेरा एक्सप्लेनेशन आपको क्लियर नहीं लगेगा।
ठीक है। अब इसका मतलब क्या है सुनो, इसका मतलब क्या मैं समझाता हूं एकदम सिंपल शब्दों में। फर्स्ट फेब 2021 के बाद, उसके पहले तो ये प्रोविजन एप्लीकेबल ही नहीं है, ऑन और आफ्टर है। सपोज आपने दो पॉलिसी खरीदी, यूलिप वन, यूलिप टू, ठीक है। अरे चल भाई, पॉलिसी वन, अरे बेटा अभी यहाँ पर है ना क्लासेस का क्या प्राइस है, ये सब चीज पूछने का टाइम नहीं है, आप ना बाद में मेरे को लेक्चर के बाद पूछना, अभी मैं बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे अभी क्लास बेचने में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, प्लीज। यूलिप वन, इसका एनुअल प्रीमियम इस से 1.8 लैक्स, इसका एनुअल प्रीमियम इससे 60,000, और सपोज एक और यूलिप है, ठीक है, एक और यूलिप ले लेते हैं, मेरे पास एक तीसरी यूलिप भी है, तीन पॉलिसी है, ले सकता हूं मैं, क्यों नहीं ले सकता हूं, मेरी मर्जी, मैं 10 पॉलिसी लूं, कौन रोक सकता है मुझे। दूसरे वाले का प्रीमियम 60,000, तीसरे का प्रीमियम 1.1 लाख, ठीक है। और ये सबका जो एनुअल प्रीमियम है it is less than 10% of sum assured, क्योंकि ये तो पहले फुलफिल करना पड़ेगा, अगर ये फुलफिल नहीं होगा तो, तो वैसे ही टैक्स हो जाएगा, तो वैसे ही टैक्स हो जाना है, ठीक है। तो पहले ये फुलफिल करना जरूरी है आपको, तो ये फुलफिल्ड है, ये ऐसा सोचो ये तो फुलफिल्ड है यार, अगर ये फुलफिल नहीं होता तो यहाँ पर आके ये सब टेस्ट करने का कोई मतलब नहीं बनता है कि प्रीमियम का अमाउंट कितना है। पहले परसेंटेज चेक करो फिर अमाउंट देखो, percentage has to be below the percentage given by the government, then you can go and test the amount. अब मुझे बताओ गवर्नमेंट ने क्या बोला है, अगर आपने एक से ज्यादा पॉलिसी खरीदा है ऑन और आफ्टर फर्स्ट फेब 2021 तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, मिलेगा, बराबर से सेंटेंस पढ़ना, मिलेगा एग्जेम्पशन प्रोवाइडेड आपका aggregate premium should not be more than 2,50,000। तो अब मुझे बताओ, अब मेरे को चॉइस करना पड़ेगा तीन में से, अगर मैं ये दोनों चूज करता हूं तो क्या ये दोनों का प्रीमियम अगर मैं चेक करूं तो 2.5 लाख से कम है, तो ये दोनों को अगर मैं चूज करूंगा तो क्या मेरा इसका जो मैच्योरिटी का अमाउंट है क्या वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा? अरे बोलिए, एग्जेम्प्ट हो जाएगा क्योंकि ये दोनों का एग्रीगेट प्रीमियम 2.5 लाख से कम है। क्लियर? अरे एग्जेम्प्ट हो जाएगा ना इंजमाम। वन लाख एटी और सिक्सटी थाउजेंड कितना होता है? टू लाख फोर्टी होता है ना। एग्रीगेट प्रीमियम चूज करना पड़ेगा तुमको पॉलिसी में से, 2.5 लाख से कम है, एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अच्छा, अगर मैंने पटेली किया और मैंने ये और ये चूज किया तो मैं फंस जाऊंगा, फिर टैक्सेबल हो जाएगा दोनों, सिर्फ ये बीच वाला एग्जेम्प्ट होएगा फिर। अरे यस और नो?
अच्छा ये और ये चूज कर सकता हूं, कर सकते हो, वो भी चूज कर सकते हो, वो भी चूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Did you understand what I said, what that fifth proviso has to say, do you understand that? Fourth proviso single policy की बात करता है, फिफ्थ प्रोवाइजो बोलता है आप दस पॉलिसी लो ना, लेकिन एग्रीगेट प्रीमियम साल का जिसका ढाई लाख से कम है वो सब पॉलिसी की मेच्योरिटी माफ, वो सब पॉलिसी पे जो भी पैसा मिलेगा वो माफ कर देंगे टेन टेन डी में। Is everyone clear? ठीक है, इन सब पे क्वेश्चन डाला हूं बहुत डिटेल में, लेकिन पहले मैं अपने से एक्सप्लेन करूंगा फिर मैं क्वेश्चन दिखाऊंगा। अब सिक्स प्रोवाइजो थोड़ा सा रिलैक्सिंग है। टैक्सेबल कितना होगा मैं सब बता रहा हूं, टैक्सेबिलिटी पे भी गवर्नमेंट ने प्रोविजन डाला है, सब्र कर बेटा, सब टैक्सेबिलिटी पे प्रोविजन डाला है। हाँ, सिक्स प्रोवाइजो क्या बोलता है बच्चे लोग का, पढ़ लो जल्दी सब लोग फटाक से। बोलता है the above restriction shall not apply to any sum received on the death of the person. बहुत सिंपल है, अगर मैं मर गया और मेरे घर वाले को पैसा मिलता है तो फिर ये ढाई लाख ढाई लाख नहीं देखने का, ठीक है। वो ढाई लाख से ज्यादा है तो भी एग्जेम्प्ट है, कम है तो भी एग्जेम्प्ट है। मतलब ये कब टैक्सेबल है, ये नया प्रोविजन कब एप्लीकेबल है यूलिप का, जब इंसान जीते जी खुद पैसा लेता है तो एप्लीकेबल है। अगर तू मर गया तेरे घर वाले को पैसा मिलता है तो ये सब फोर्थ फिफ्थ प्रोवाइजो नाटक एप्लीकेबल नहीं है। Is everyone clear? I hope it is clear. ठीक है, अब सीबीडीटी ने अपना अपने सेफ्टी के लिए प्रोविजन डाल दिया कि भाई अगर कोई डिफिकल्टी आएगी तो उसको उसकी रिमूवल के लिए हम लोग नोटिफिकेशन लाएंगे। अगर आपको पता होगा ऐसे बहुत सारे प्रोविजन सीबीडीटी डालते रहती है फॉर रिमूवल ऑफ डिफिकल्टी, क्योंकि नया प्रोविजन है, प्रोविजन एप्लीकेशन में डिफिकल्टी आ सकती है। अगर प्रोविजन एप्लीकेशन में कोई डिफिकल्टी आएगी तो हम कानून लाएंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। Now let me tell you अब टैक्सेबिलिटी कैसे होगी इसकी, वो भी देखना जरूरी है, ठीक है। टैक्सेबिलिटी ये सिर्फ यूलिप के लिए, नॉर्मल के लिए नहीं है। अब मैं आपको सब कुछ बता दे रहा हूं, ठीक है। टैक्सेबिलिटी वैक्सेबिलिटी सबके बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है, पे अटेंशन। सपोज एक यूलिप है, ठीक है, उसका एनुअल प्रीमियम, उसका सम अश्योर्ड, ये सब डेटा मैं आपको दे रहा हूं, ठीक है। सपोज उसका annual premium is two lakhs and sum assured is ten lakhs, ठीक है, and policy is issued on say fifteenth of Feb two thousand twenty one, ठीक है। अब ऐसे केस में ना आपको नए प्रोविजन में जाना ही नहीं है, <laughs> ऐसे केस में आप पुराने प्रोविजन में ही फंस जाओगे और आपको पुराने प्रोविजन के हिसाब से ही टैक्स लग जाएगा। Did you understand why? What is the reason for this? Because the annual premium is greater than 10% of sum assured. Did you understand?
नए प्रोविजन में जाने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं, मेरे साथ एंगेज रहो पूरा टाइम बेटा, जरा भी हिले यहां से सीधा ऊपर चला जाएगा और ऐसे क्वेश्चन बनाने का आईसीआई। आपको पता है दिसंबर 21 का पेपर कैसा था, ठीक है। पेपर हलवा नहीं आता है, बहुत ही ट्रिकी आता है, आपको एक एक चीज के बारे में इनडेप्थ नॉलेज होना चाहिए बेटा, इसलिए प्लीज बेटा ध्यान से सुनो, प्लीज रिक्वेस्ट है मेरी आपको। ये तो वैसे ही टैक्स हो जाएगा। तो सर ये कैसे टैक्स कैसे होता था पहले, पहले कैसे टैक्स होता था वो भी बता देता हूं, ठीक है। इसको कैपिटल गेन्स लगेगा, कैपिटल गेन्स लगेगा किसको, इन्वेस्टर को। कैसे, सेक्शन 45 सबसेक्शन 1 के हिसाब से कैपिटल गेन्स लगेगा। अच्छा कैपिटल गेन्स कैसे कंप्यूट होगा, अरे उसको जितना भी पैसा मिला माइनस उसने जितना भी प्रीमियम भरा, डिफरेंस उसका कैपिटल गेन्स। अच्छा ऐसे amount received minus premium paid will be capital gains, long term ही होगा जनरली। और इस पे टैक्स रेट क्या होगा सर, टैक्स रेट इस पे हो जाएगा एज पर सेक्शन 112, लॉन्ग टर्म है तो 112 के हिसाब से टैक्स रेट हो जाएगा। सबसे पहले मेरे को आप ये बोलो, is it clear to everyone? अगर आप ये परसेंटेज में फंस गए तो आप ये नया प्रोविजन देखने आओ भी मत, फिर आप पुराने प्रोविजन के हिसाब से ही टैक्स हो जाओगे और पुराने प्रोविजन में ऐसे टैक्स होता था, नॉर्मल प्रोविजन, कोई स्पेशल चार्जिंग सेक्शन नहीं है इसके लिए। 45(1 में टैक्स होगा, जनरल चार्जिंग सेक्शन, और आपका कैपिटल गेन्स 112 के हिसाब से लग जाएगा। अब मान लो, मान लो ठीक है, नया प्रोविजन में कैसे होगा, मान लो एनुअल प्रीमियम इज 90,000, या मैं कोई और अमाउंट डाल देता हूं, ठीक है, मैं यहां पर दूसरा एग्जांपल ले रहा हूं ताकि मैं दोनों कंपेयर करके आपको बता सकूं। एनुअल प्रीमियम है, सम अश्योर्ड है, ठीक है, मान लो सम अश्योर्ड इज 50 लैक्स, ठीक है, and annual premium is 4 lakhs, बराबर, ठीक है। अब मुझे आप लोग बताओ, क्या पुराने प्रोविजन में बच गया मैं, परसेंटेज वाला बच गया? अरे परसेंटेज वाले प्रोविजन में बचा कि नहीं बचा? बच गया, लेकिन क्या नए वाले प्रोविजन में बच पाऊंगा? नए वाले प्रोविजन में नहीं बच पाऊंगा, because the amount of premium is greater than 2,50,000 rupees. तो अब सवाल ये उठ रहा है कि नए कानून में एक स्टूडेंट ने पूछा कि टैक्स कैसे लगेगा सर, ठीक है, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने लाया है एक सेपरेट चार्जिंग सेक्शन, ठीक है। क्या चार्जिंग सेक्शन, यहां चेक करो, 45(1)(b) दिखता है, और बोला 45(1)(b) के हिसाब से टैक्स लगेगा, और इसकी टैक्स लायबिलिटी कैसे निकाली जाएगी, 112A के हिसाब से। 112A मतलब वो जो listed equity share, listed mutual fund, listed business trust का यूनिट, 10% टैक्स, 1 लाख एग्जेम्पशन याद आता है, उसमें चेंजेस आया है, उस हिसाब से टैक्स लगेगा यहां पर आपको। कि अगर नए प्रोविजन में फंसाना, नए प्रोविजन में फंसाना तो 45(1)(b चार्जिंग सेक्शन 45 1B और टैक्स रेट 112A। तो अब मैं लिंक करता हूं नए प्रोविजन को पुराने प्रोविजन से और नए टैक्स रेट को पुराने टैक्स रेट से। Is everyone clear with this? अगर परसेंटेज में भांजी मारा तो पुराने प्रोविजन के हिसाब से टैक्स होगा, लेकिन परसेंटेज में बच गया और यहां आके फंस गया अमाउंट में तो नए प्रोविजन के हिसाब से टैक्स होगा। Is everyone clear with this? अच्छा, अगर यह अमाउंट 6 लाख होता तो आप क्या बोलते? तो फिर किसके हिसाब से टैक्स होता अगर यह अमाउंट 6 लाख होता तो? Hello hello hello, no voice, hello hello hello, आ रही है ना आवाज? तो फिर आप किसके हिसाब से टैक्स लगाते बताओ अगर ये अमाउंट 6 लाख होता है एनुअल प्रीमियम? अरे नए वाले में कुछ समझने के लिए नहीं है भाई, टैक्स वैसे ही लगेगा, खाली टैक्स रेट का चेंज हो जाएगा, 1 लाख का एग्जेम्पशन मिलेगा, बराबर। अरे is it clear to everyone? अरे टैक्सेबिलिटी में कोई चेंज नहीं आया, 45 1B कोई बहुत बड़ा सेक्शन नहीं है, चेक करो। ये 45 1B में कुछ बहुत बड़ी बात नहीं बोला है। Sub section 1B has been inserted with effect from 21-22. The provision is applicable if the following two conditions are satisfied. A person receives at any time during any previous year any amount under ULIP and to such exemption under 1010D does not apply on account of fourth and fifth proviso. अगर फोर्थ और फिफ्थ प्रोवाइजो के वजह से एग्जेम्पशन नहीं मिलता है, मतलब 2.5 लाख रुपए के कारण के वजह से एग्जेम्पशन नहीं मिलता है, तो इधर आओ, और अगर परसेंटेज वाले के एग्जेम्पशन नहीं मिलता है तो फिर पुराने प्रोविजन में जाओ, और अगर इधर आओगे तो टैक्स रेट कैसे लगेगा, 112A के हिसाब से। Is everyone clear? Computation वैसा ही होगा जैसे पहले होता था भाई, जितना पैसा मिला माइनस जितना भी प्रीमियम भरा वो तेरा difference capital gains. Clear? Computation क्या होता है? Sale consideration minus cost. What is your sale consideration? पैसा जो मिला कंपनी से। What is your cost? जो तू पैसा दिया वो तेरा कॉस्ट। अरे is everyone clear so that we can see one question on this? One can in fact two three questions on this which you have to answer. Therefore आपको क्या चेक करना है, मैं लास्ट बार बोल रहा हूं, आप पहले ये चेक करो परसेंटेज वाला क्राइटेरिया। अगर परसेंटेज वाला क्राइटेरिया में फंस जाता है तो आप पुराने प्रोविजन के हिसाब से टैक्स करो। परसेंटेज वाले से बच गया तो फिर अमाउंट देखो, 2.5 लाख से ज्यादा है क्या, अमाउंट में भी बच गया तो फिर टैक्स नहीं लगेगा, और अगर अमाउंट 2.5 लाख से ज्यादा हो गया तो फिर ये नए प्रोविजन के हिसाब से टैक्स लग जाएगा। ठीक है, so now let us see a question on this very beautiful question. ठीक है, अभी आप लोग मुझे आंसर करना, चलो सब लोग। X takes a unit linked insurance policy. ये नहीं बोलोगे ना बेटा कि ये सिर्फ यूलिप के लिए है। अच्छा, अगर यूलिप नहीं है तो उसके लिए क्या एप्लीकेबल होगा? अगर यूलिप नहीं है, नॉर्मल पॉलिसी है तो जल्दी बोलो कमेंट बॉक्स में सब लोग।
अगर यूलिप नहीं है तो फिर क्या एप्लीकेबल होगा? अगर यूलिप नहीं है, नॉर्मल पॉलिसी है, तो ऐसा आंख बंद करके एग्जेम्प्ट बोलूं? बिल्कुल भी नहीं। <laughs> तो उनके लिए क्या होगा? उनके लिए परसेंटेज चेक करना है, बस एक ही कंडीशन है। तो बहुत सिंपल है, नॉर्मल पॉलिसी को एक ही बैरियर क्रॉस करना है एग्जेम्पशन लेने के लिए, बट यूलिप वाले को अब दो बैरियर क्रॉस करना पड़ेगा, पहले परसेंटेज फिर अमाउंट। परसेंटेज में फंसा तो पुराने प्रोविजन में टैक्स, और परसेंटेज में बचेगा तो अमाउंट में फंसाओ, अमाउंट में भी बच गया तो फिर एग्जेम्प्ट में तो टैक्स। ठीक है, तो चलो, तो X takes a ULIP on six March 2021। 6 March 2021 मतलब AMENDMENT आने के बाद, ठीक है, डेट याद रखना। Information pertaining to sum assured and annual insurance premium is given in table infra, ठीक है, नीचे दिया है। He wants to know whether or not the exemption will be available under 1010D at the time of maturity of ULIP. He does not have any other policy and does not intend to take any other ULIP in future. उसके पास कोई पॉलिसी नहीं है, सिर्फ एक ही है। अभी तीन सिचुएशन है, ठीक है। सिचुएशन वन बताओ, सम अश्योर्ड 30 लाख है, एनुअल प्रीमियम 2.4 है। पहले केस में क्या होएगा? क्या उसको एग्जेम्पशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? पहले परसेंटेज वाला चेक करो, अगर उसमें बच गया तो अमाउंट वाला चेक करो, दोनों में बच गया तो टैक्स नहीं लगेगा। पहले वाले केस में क्या होएगा? क्या परसेंटेज में बच गया? Is the annual premium up to 10% of sum assured? Yes, the answer it is yes, it is up to 10% of sum assured. 3 lakh तक का भी अगर एनुअल प्रीमियम होता तो बच जाता। Second, is the annual premium exceeding 2,50,000? No, दोनों क्राइटेरिया से बच गया तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, दोनों बैरियर क्रॉस कर दिया। Is everyone clear? चेक करो। 10% वाला क्राइटेरिया भी बच गया, 2.5 लाख वाला क्राइटेरिया भी बच। Is everyone clear? तो आगे के क्वेश्चन करने मजा आएगा बेटा। सेकंड सिचुएशन, 15 लाख 2 लाख, बताओ क्या होगा? 15 लाख 2 लाख क्या होगा? टैक्सेबल होगा। कैसे? पुराने प्रोविजन के हिसाब से क्या नए? 45(1 के 45(1) बी। इंजमाम बच कैसे जाएगा? पागल हो गया क्या? 2 लाख एंड 15 लाख कितना होता है रे? 2 लाख और 15 लाख कितना होता है? Is it 10% of sum assured और more than 10% of sum assured? अरे इतना परसेंटेज भी निकालने नहीं आता ना तो मैं मारूंगा अभी आके एक एक को। 10% वाला क्राइटेरिया से बच रहा है क्या? नहीं बच रहा है, वहीं फंस गया वो, वहीं फंस गया तो 45(1 में खींच डालेंगे उसको। चेक करो, 45 एंड 112। अरे आर यू क्लियर यार?
ढाई लाख वाले के वजह से नहीं मरेगा वो, वो टेन परसेंट वाले के वजह से मरेगा। अरे इज एवरीवन क्लियर यार? नहीं भी तो एक एक सिचुएशन करते करते आगे क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है। एक्चुअली स्पीकिंग जब मैंने भी पहली बार ये क्वेश्चन देखा था मेरे को भी कंफ्यूजन हो रहा था, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन फर्क इतना है कि मेरे को किसी ने एक्सप्लेन नहीं किया था, मैं खुद से समझा था। आपको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं तो नहीं प्रॉब्लम होनी चाहिए तुम्हारी। तो थर्ड सिचुएशन में क्या होगा बोलो? टेन परसेंट वाला क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है, बच रहा है वहां पर थर्ड सिचुएशन में? थर्ड सिचुएशन में टेन परसेंट वाले में बच रहा है? हाँ, टेन परसेंट वाला तो बच गया, तीन लाख तक का भी प्रीमियम होता तो बच जाता, लेकिन ढाई लाख से ज्यादा हो गया फंस गया। अब ढाई लाख से ज्यादा हो गया फंस गया, तो अब इसका टैक्सेबिलिटी कैसे होगा? नया प्रोविजन एक लाख तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर टैक्स लगेगा उसको, तो वन वन टू ए के हिसाब से इसको टैक्स लगेगा फोर्टी फाइव वन बी के हिसाब से। Is everyone clear? ICAI को पूछने दो ना किसी भी किस्म का परमुटेशन कॉम्बिनेशन, कोई भी टेंशन नहीं होना चाहिए अपने को, ठीक है। चौथा सिचुएशन, सम अश्योर्ड पच्चीस लाख, ये टू पॉइंट सिक्स लाख। जल्दी बोलो फटाफट, इसमें क्या होएगा, पुराना क्या नया? हितेश वो बाद में अपलोड होएगा, देख लेना यार प्लीज। लास्ट वाला पुराना क्या नया? पहले क्या चेक करने का, पहले नया चेक करने का क्या पहले पुराना? रे पहले पुराना चेक करने का क्या पहले नया? ऑर्डर क्या बोला मैंने तुमको? पुराने प्रोविजन को ही फुलफिल नहीं कर पा रहा है टेन परसेंट, तो ढाई लाख चेक करने का मतलब ही नहीं बनता है। लास्ट वाले में भी इसके हिसाब से ही टैक्स हो जाएगा, चेक करो। Is everyone clear? Is everyone clear? तो इससे भी बाप वाले क्वेश्चन की तरफ जाऊं मैं, जाओ इससे बाप वाला क्वेश्चन। चलो ये अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। प्रोविजन पढ़ लिया ना आपने, बाद में बोलना मत प्रोविजन नहीं पढ़ा सर मैंने। ये फिफ्थ प्रोवाइजो एक बार अच्छे से देखो, ये फिफ्थ प्रोवाइजो, ठीक है, चलो ठीक है। अब इसके केस में क्या हो रहा है सुनो। X gives the following information of ULIP, चलो ठीक है, यूलिप होना बहुत जरूरी है। Annual insurance premium in these two cases does not exceed 10% of sum assured, मतलब पुराना प्रोविजन तो लग ही नहीं सकता है, बराबर? अरे बराबर, ठीक है, ब्रैकेट में लिख दिया है कि भाई एनुअल प्रीमियम दस परसेंट से ज्यादा नहीं है, वो कम है, मतलब आप लगाना है तो नया प्रोविजन लगाओ, पुराना नहीं लग सकता है। ठीक है, अब इसने दो पॉलिसी खरीद के रखा है। पॉलिसी शुरू कभी से होती है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू से, मतलब AMENDMENT आने के बाद। पॉलिसी दो हजार उनतीस तीस कब तक चलेगी पता नहीं। ठीक है, एक पॉलिसी पच्चीस छब्बीस में खत्म होती है, दूसरी पॉलिसी पच्चीस छब्बीस में ही चालू होती है और ये ट्वेंटी नाइन थर्टी में खत्म होती है। ठीक है, बहुत अच्छे से देखना। देखो इसका एनुअल प्रीमियम दो लाख चालीस हजार, दो लाख चालीस, दो लाख चालीस, दो लाख चालीस, दो लाख चालीस और इधर एक लाख नब्बे। देखो इंडिविजुअली तो ये दोनों सही काम कर रहे हैं बराबर, लेकिन प्रोविजन क्या बोलता है कि साला किसी भी साल में तुम्हारा एग्रीगेट प्रीमियम भी ढाई लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए, बराबर। अब ये जो ये ईयर है ना, इसमें एग्रीगेट प्रीमियम तुम्हारा ढाई लाख से ज्यादा हो जाता है, यहां तुमको फंसना पड़ेगा। आप अरे did you understand what I said? ठीक है, तो अब इसको ऑप्शन, इसको बोलने का, ठीक है, कि भाई देख तू फंसेगा ये साल में, तूने गड़बड़ कर दिया है, तू एक काम करता था, तू पच्चीस छब्बीस के बदले छब्बीस सत्ताईस से पॉलिसी चालू करता ना तो तू बच जाता था, बराबर ना। ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स में दूसरा नया पॉलिसी शुरू किया इसने ये वाला, उससे अच्छा तू ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन से चालू करता तो पहले वाला भी एग्जेम्प्ट होता, दूसरा भी एग्जेम्प्ट होता, क्योंकि दोनों का प्रीमियम दस परसेंट से कम है और दोनों का अमाउंट भी ढाई ढाई लाख रुपए से कम होगा। अब ये पांचवें साल में आके गड़बड़ हो गई साला, क्योंकि इधर लॉ में क्या लिखा है, किसी भी साल में तेरा एग्रीगेट प्रीमियम ढाई लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो तेरे को लाइफ में चॉइस करना पड़ेगा, चॉइस। अब चॉइस क्या बेसिस पे करेंगे अपन, मैच्योरिटी अमाउंट के बेसिस पे। नीचे देखो, पहले वाले का मैच्योरिटी अमाउंट है चौदह पॉइंट नाइन, दूसरे वाले का मैच्योरिटी अमाउंट है सत्रह पॉइंट नाइन। तो कौन सा पॉलिसी वाला पॉलिसी नंबर के हिसाब से आंसर करवा, ये पॉलिसी तीन तीन हजार छह है, ये पॉलिसी नौ हजार दो सौ चौवालीस पॉलिसी का नंबर। कौन सी पॉलिसी को अपन ऑप्ट करेंगे एग्जेम्प्ट करना, अभी आपको चॉइस करना पड़ेगा, दोनों को नहीं ले सकते हो, दोनों अगर लोगे तो ढाई लाख क्रॉस हो जाएगा। चूज करो कौन सा चूज करने का। कॉमन सेंस क्या बोलता है, कॉमन सेंस बोलता है नाइन टू फोर फोर को चूज कर एग्जेम्पशन के लिए और दूसरे पे टैक्स भर दे। अरे हाँ या ना भाई, और दूसरे पे टैक्स भर दे। अच्छा दूसरे पे टैक्स कितना आएगा, किसके हिसाब से आएगा, फोर्टी फाइव वन बी के हिसाब से, वन वन टू ए। अरे इज एवरीवन क्लियर? क्योंकि टेन परसेंट वाला क्राइटेरिया तो तू वैसे ही फुलफिल करके बैठा है।
Is everyone clear with this question? Beautiful question. नीचे पूरा एक्सप्लेनेशन दिया हूं मैं, टेंशन मत लेना, ठीक है। देखा, it is therefore advised to take exemption on 9244 and pay tax on policy number 3006. Yes. अब इसी में छेड़खानी करते अपन, ये 306 और इसमें थोड़ा छेड़ते, मजा आएगा थोड़ा, अपन इसको चेंज करते थोड़ा, ठीक है। In the above case, assume that the annual insurance premium of policy number 306, that is the first one, first one is more than 10% of sum assured, and for other policy the sum assured is 30 lakhs. अब बोलो आप क्या करोगे, थोड़ा सोचो, आंसर आ जाएगा। 306 वाले का सम अश्योर्ड एनुअल प्रीमियम 10% से ज्यादा है, मेरे को बोलो आंख बंद करके, वो फिर तो वैसे भी टैक्स होने वाला है, पुराने प्रोविजन में ही टैक्स हो जाएगा वो। क्लियर? अब नए वाले को देखते क्या होएगा। नए वाले का सम अश्योर्ड 30 लाख है, नए वाले का प्रीमियम कितना है, 1.9 लाख है, तो परसेंटेज में तो बच गया, अमाउंट में भी बच गया। नया वाला देखो 306 को कोई नहीं बचा सकता है, बराबर, क्योंकि पुराने प्रोविजन में टैक्स हो जाएगा 45 1। अब नया वाला जो अदर पॉलिसी है 9244, परसेंटेज में तो बच गया, अमाउंट में भी बच गया, बोलो ना बेटा, 9244 एग्जेम्प्ट हो जाएगा। Is everyone clear? Similarly एक आखिरी क्वेश्चन देख लो। In the above case, assume that the annual insurance premium of 9244 is more than 10% of sum assured and other policy it is 28 lakhs. चलो इसका आंसर दो अभी जल्दी से, मैं नहीं देने वाला इसका आंसर। तो 9244 का मोर देन 10% है, तो 9244 डायरेक्टली 45 वन में टैक्स हो जाएगा। और अदर पॉलिसी के लिए क्या करना पड़ेगा, 28 लाख सम अश्योर्ड है और ये 2.4 लाख है, तो इसको भी पिछली, पिछले क्वेश्चन जैसा एग्जेम्पशन मिल जाएगा। क्लियर है? चौथे केस में 3006 एग्जेम्प्ट हो जाएगा। Is everyone clear with this?
Is everyone clear? अबे हाँ बोलो तो आगे बढ़ता हूं ना मेरे बाप और मेरी माँ लोग। बढ़ो। हाँ, डीटी AMENDMENT इजी लग रहा है, चलो अच्छी बात है, इजी लग रहा है तो बहुत अच्छी बात है बेटा आपके लिए। तीसरा AMENDMENT बहुत सिंपल सा AMENDMENT है, इस पर मैं बात कर लेता हूँ, ठीक है। बहुत सिंपल AMENDMENT है, दो मिनट में खत्म हो जाएगा। डीमर्जर के बारे में आपने सुना ही होगा इनकम टैक्स में, कहाँ डिफाइंड है, सेक्शन टू नाइनटीन डबल ए, ठीक है। अब उसमें बहुत सारे कंडीशंस गवर्नमेंट ने डाल के रखे हैं। क्या कंडीशंस डाल के रखे हैं डीमर्जर के अंदर? छह कंडीशन डाले, अगर आपको याद है तो। डीमर्जर कंपनीज एक्ट के हिसाब से होना चाहिए, सारे असेट्स एंड लायबिलिटीज ट्रांसफर होने चाहिए, असेट्स एंड लायबिलिटीज को बुक वैल्यू पे ट्रांसफर करना चाहिए, 75% शेयर होल्डर्स यहां से वहां जाने चाहिए। उसके बाद में लायबिलिटीज, जो स्पेसिफिक लायबिलिटी है वो भी ट्रांसफर करोगे, जो जनरल लायबिलिटी है वो भी ट्रांसफर करोगे। जनरल लायबिलिटी को ट्रांसफर करने का गवर्नमेंट ने एक रेशियो दिया है कि जितनी भी जनरल लायबिलिटी है multiplied by net asset divided by total assets etcetera, पता है ऐसा कुछ पूरा का पूरा स्कीम है, पूरे छह सात कंडीशन है डीमर्जर में, ठीक है। अब सुनो, उसको थोड़ा सा रिलैक्स किया है गवर्नमेंट ने और बोला है पब्लिक सेक्टर कंपनी के लिए रिलैक्स कर दिया है। किसके लिए रिलैक्स किया है? पब्लिक सेक्टर कंपनी के लिए। और यहां पर डीम्ड डीमर्जर का कॉन्सेप्ट डाल दिया है। क्या डाल दिया है? डीम्ड डीमर्जर। जो आपका डीमर्जर का डेफिनेशन आप पढ़ते थे पहले वो तो कंटिन्यू रहेगा, वो वैसे ही रहेगा, उसमें एक एडिशन हो गया बस। क्या एडिशन हो गया है कि अगर एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है उसका अगर स्प्लिट अप होता है या रिकंस्ट्रक्शन होता है, सपोज एयर इंडिया है उसका स्प्लिट अप हो रहा है, उसका रिकंस्ट्रक्शन हो रहा है, या कोई भी पब्लिक सेक्टर कंपनी है गवर्नमेंट उसको तोड़ रही है और दो टुकड़ों में बांट रही है, एक डीमर्ज कंपनी एक रिजल्टेंट कंपनी, तो गवर्नमेंट ने बोल दिया पब्लिक सेक्टर कंपनी का स्प्लिटिंग अप और reconstruction is deemed to be demerger. Check करो, खत्म हो गई बात, ज्यादा कुछ कंडीशन फुलफिल करने की जरूरत नहीं है। The reconstruction और splitting up of a public sector company into separate company shall be deemed to be demerger. बहुत बेसिक, बा, बाकी कंपनीज के लिए वही छह कंडीशन फुलफिल करने पड़ेंगे आपको, छह के छह जो दिए गए लॉ के अंदर, बट इन लोगों के लिए ऐसा नहीं है, बस कुछ बेसिक कंडीशन डाले। सच रिकंस्ट्रक्शन और splitting has been made to transfer any asset of the demerged company to resulting company and the resultant company is also a public sector company on the appointed date in, indicated in the scheme approved by the government or any other body authorized or fulfill such other conditions as may be notified by central government. तो moral of the story, conditions को relax कर दिया है डीमर्जर बनाने के लिए एक पब्लिक सेक्टर कंपनी के स्प्लिट अप को। एक पब्लिक सेक्टर कंपनी में हूं मैं, स्प्लिट अप कर रहा हूं, डीमर्ज कंपनी रिजल्टेंट कंपनी दोनों पब्लिक सेक्टर कंपनी में ही स्प्लिट अप हो रहा है। ये पब्लिक सेक्टर कंपनी अपनी दूसरी पब्लिक सेक्टर कंपनी को स्प्लिट अप करके अपने असेट्स ट्रांसफर कर रही है, गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से स्प्लिट अप हो रहा है, गवर्नमेंट ने कुछ कंडीशंस नोटिफाई किए उस हिसाब से स्प्लिट अप हो रहा है, तो हम उसको डीमर्जर मानेंगे। बाकी सारे क्वेश्चंस, बाकी सारे कंडीशंस हमको यहाँ पर फुलफिल करने की जरूरत नहीं है। Is it clear to all of you? बोलिए, बोल दीजिए ना।
हाँ, बोल सकते हो आप एयर इंडिया के डिसइन्वेस्टमेंट, और बहुत सारे और भी डिसइन्वेस्टमेंट्स कर रही है गवर्नमेंट, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एयर इंडिया का ही डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है। अब जो बताने जा रहा हूं मैं, बहुत जबरदस्त प्रोविजन है। तैयार हो आप लोग? हाँ तैयार हो? याद करो ये AMENDMENT आया था पिछले साल, याद आता है आप लोगों को? याद आता है? ये AMENDMENT आया था डीम्ड रेसिडेंट का concept, you remember that deemed resident का कॉन्सेप्ट? इधर एक जबरदस्त AMENDMENT लाया गवर्नमेंट ने, बहुत ज्यादा गौर से सुनना, ठीक है। क्या रेसिडेंट, क्या कॉन्सेप्ट क्या लाया था गवर्नमेंट ने, सुन लो अच्छे से कि अगर आप इंडियन सिटीजन हो, ठीक है, क्या हो आप? इंडियन सिटीजन, और आपकी total income other than income from foreign sources exceeds 15 lakh rupees, मतलब इंडियन सोर्सेस की इनकम 15 लाख क्रॉस होती है, ठीक है। तीसरा कंडीशन पे जरा ज्यादा गौर करना क्योंकि AMENDMENT यहां पर आया है। And he is not liable to tax in any other country by reason of his domicile or residence or any other criteria of similar nature. तो ऐसे बंदे को हम बना देंगे इंडिया में डीम्ड रेसिडेंट। कंडीशन तीन डाले थे गवर्नमेंट, ठीक है। पहला, मैं इंडिया का सिटीजन हूं। दूसरा, मेरी इंडियन सोर्सेस से इनकम, फॉरेन सोर्सेस से इनकम छोड़कर मेरी जो इंडिया की इनकम है वो अगर 15 लाख रुपए से ज्यादा है, प्लस मैं किसी और देश में लायबल टू टैक्स नहीं हूं, तो मुझे इंडिया में क्या करना पड़ेगा, इंडिया में डीम्ड रेसिडेंट बन जाऊंगा और इंडिया में मुझे टैक्स लग सकता है। ये सबको पता है कि नहीं पता है? प्लीज पहले इसका क्लैरिफिकेशन दो मुझे, तो ही मैं इस पे बात कर पाऊंगा क्योंकि बहुत अतरंगी AMENDMENT है। प्लीज बोलिए। अब यहां पर क्या AMENDMENT आया, ठीक है, यहां पर AMENDMENT क्या है, थोड़ा सा और क्लैरिटी देता हूं आपको कुछ चीजों पे जो आपको शायद भूल भूल गए होंगे। पॉइंट नंबर टू पे थोड़ा सा और बात करता हूं। सर अगर कोई बिजनेस बाहर कर रहा है और इंडिया से कंट्रोल कर रहा है, बिजनेस बाहर कर रहा है और इंडिया से कंट्रोल कर रहा है, तो उसको आप इंडियन सोर्सेस की इनकम मानोगे कि फॉरेन सोर्स की? उसको मैं इंडियन सोर्स की इनकम मानूंगा, ये प्रोविजन में लिखा था, जाकर चेक करना। बिजनेस बाहर हो रहा है लेकिन कंट्रोल इंडिया से हो रहा है, तो वो फॉरेन सोर्स की इनकम नहीं मानी जाएगी, वो इंडियन सोर्स की इनकम मानी जाएगी, ये मत भूलना, ठीक है।
नाउ यहां पर एक इंडस्ट्री ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से एक सवाल पूछा। क्या सवाल पूछा पता है? What do you mean by the term liable to tax? Liable to tax का मतलब क्या होता है? ठीक है, गवर्नमेंट ने ये डिफाइन करना भूल गया। लास्ट ईयर AMENDMENT तो लाया, क्या AMENDMENT लाया? अगर मैं इंडियन सिटीजन हूं, अगर इंडियन सोर्सेस की इनकम 15 लाख से ज्यादा है और किसी और देश में लायबल टू टैक्स नहीं है, तो इंडिया में डीम टू बी रेसिडेंट बनेगा, इंडिया में टैक्स लगेगा तेरे को। अरे भाई लायबल टू टैक्स का मतलब तो समझाओ, गवर्नमेंट ने डिफाइन करना भूल गया। ठीक है, एक और जगह जहां पर गवर्नमेंट ने लायबल टू टैक्स डिफाइन करना भूल गया, जबकि ये शब्द यूज किया है गवर्नमेंट ने, liable to tax, liable to tax ये शब्द यूज किया है, लेकिन गवर्नमेंट ने डिफाइन करना भूल गया। बहुत ही अतरंगी AMENDMENT है, केयरफुली सुनना तो ही समझ में आएगा। AMENDMENT एक मिनट में समझ में आएगा, लेकिन उसका एप्लीकेशन समझ में नहीं आएगा जब तक आप पूरी तरीके से ध्यान नहीं दोगे। पूरी तरीके से ध्यान दोगे तो उसका एप्लीकेशन भी समझ में आ जाएगा। तो अभी फाइनेंस एक्ट 2021 में गवर्नमेंट ने इस शब्द को डिफाइन कर दिया है। What do you mean by the term liable to tax? क्यों? क्योंकि ये डिफाइंड है और ये यूज्ड है, सेक्शन 6(1) में यूज्ड है और आगे जाकर 1023 एफ डबल ई में भी यूज्ड होगा। तो चलो देखते हैं इसका मतलब क्या है। The term liable to tax is used in section 6(1) and 1023 F E, F double E, F E sorry, and several D T double A entered into by the government of India under section 90 and 90A. However, the term liable to tax is not defined anywhere in the Income Tax Act, and therefore in section 2 clause 29A government has defined the term liable to tax. Liable to tax को गवर्नमेंट ने डिफाइन कर दिया। ठीक है, तो चलो देखते हैं liable to tax का मतलब क्या होता है। According to this definition, the term liable to tax in relation to a person and with reference to a country means that there is an income tax liability on such person under the law of that country for the time being in force, and such shall include a person who has been subsequently exempted from such liability under the law of that country. तो therefore यहां पर गवर्नमेंट ने liable to tax के अंदर दो बंदे को डाला है। पहला एक ऐसा बंदा जिसके ऊपर इनकम टैक्स लायबिलिटी है, ठीक है, ये पहला बंदा है। दूसरा बंदा जिसके ऊपर इनकम टैक्स लायबिलिटी है और उसको गवर्नमेंट ने क्या किया है, उस देश में एग्जेम्प्ट कर दिया है, तो वो भी क्या माना जाएगा गवर्नमेंट की नजर में, लायबल टू टैक्स माना जाएगा। तो लायबल टू टैक्स के डेफिनेशन में गवर्नमेंट ने दो लोगों को डाल दिया है। अगर मैं फॉरेन कंट्री में बैठा हूं और मैं वहां टैक्स देता हूं तो मैं लायबल टू टैक्स हूं, और मैं वहां टैक्स इसलिए नहीं देता हूं क्योंकि मुझ पे एग्जेम्पशन लगा हुआ है वहां पर उस देश में, तो भी मुझे गवर्नमेंट लायबल टू टैक्स मानती है। Did you understand the meaning of this particular term? Please बोलिए। तो इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं अभी हम लोग, ठीक है।
X is an Indian citizen, currently is in employment with overseas company located in South Africa. During different year he is in India. अब 2021 में वो कितने दिन के लिए इंडिया में है? 45 डेज, ठीक है। तो वो रेसिडेंट तो बन नहीं सकता है, डीम रेसिडेंट बनाने की उसको कोशिश करते हैं। प्लीज बेटा बहुत ध्यान से सुनना, बहुत अतरंगी प्रोविजन है। For the previous year 2021, X has the following income in India and outside India. अब मेरे को कंडीशन क्या क्या फुलफिल करना है बेटा? तीन कंडीशन। पहला condition, assessee is an Indian citizen. Is he an Indian citizen? The answer is yes. Yes, question में लिखा है इंडियन सिटीजन है, ठीक है। कंडीशन नंबर टू क्या चेक करना है अपने को? उसकी इंडियन सोर्सेज से इनकम पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा होनी चाहिए। अगर इंडियन सोर्सेज से इनकम पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा है तो वो फंस जाएगा, बराबर। चलो देखते हैं। Income from salary and interest earned and received in South Africa, no tax in South Africa country, twenty lakhs. क्या इसको आप इंडियन सोर्सेज की इनकम मानोगे कि फॉरेन सोर्सेज की इनकम मानोगे? बोलो जल्दी बेटा, आंसर करना पड़ेगा प्लीज आपको। Income from salary and interest earned and received in South Africa, पैसा भी उधर कमाया, रिसीव भी उधर हुआ, ये इंडियन सोर्सेज की इनकम नहीं मानी जा सकती है, ठीक है, ये फॉरेन सोर्सेज की इनकम। अरे कैसे इंडिया की हो गई भाई ये CA FINAL सेकंड ग्रुप, ऐसा नाम है आपका ये CA FINAL सेकंड ग्रुप, ठीक है। तो ये तो चलो बीस लाख इंडियन सोर्सेज में नहीं आएगा। Income from business accrued and received in Singapore, control from Singapore, बोलो ये इंडियन सोर्सेज की इनकम मानी जाएगी फॉरेन सोर्सेज की इनकम मानी जाएगी? ये भी फॉरेन सोर्सेज की income. Income from another business accrued and received outside India but control from India, ये इंडियन सोर्सेज की इनकम मानी जाएगी फॉरेन सोर्सेज की इनकम मानी जाएगी? तीसरी वाली, तीसरी वाली इंडियन सोर्सेज की इनकम मानी जाएगी। चौथी वाली, चौथी वाली तो इंडिया के एफडी से पैसा कमा रहा है तो इंडियन सोर्सेज की इनकम ही मानी जाएगी। तो मुझे बताओ क्या इसकी इनकम पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा हो रही है? क्या इंडियन इनकम पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा हो रही है? The answer is yes. तो क्या ये कंडीशन नंबर बी भी फुलफिल कर चुका है? कर चुका है, बराबर। अब कंडीशन नंबर बोलो सी की तरफ जाते हैं। सी अतरंगी कंडीशन है ना। सी क्या बोलता है? He is not liable to tax in any other country by reason of his domicile or residence or any other criteria of similar nature. Liable to tax का मतलब कल तक डिफाइंड नहीं था, लेकिन अब डिफाइंड है। अब liable to tax का मतलब क्या होता है? अगर वो फॉरेन कंट्री में टैक्स भरता है तो भी लायबल टू टैक्स माना जाएगा, और अगर वो फॉरेन कंट्री में टैक्स नहीं भरता लेकिन उसको एग्जेम्पशन मिलता है, टैक्स भरने के लिए लायबल है लेकिन उसको एग्जेम्पशन मिलता है, तो भी वो लायबल टू टैक्स माना जाएगा, बराबर। अब अपने को कंडीशन नंबर थ्री फुलफिल करने के लिए लायबल टू टैक्स नहीं चेक करने का है, अपने को चेक करना पड़ेगा he should not be liable to tax. अरे did you understand और नॉट? मतलब जो डेफिनेशन है वो फुलफिल हो जाएगा तो फिर तो ये कंडीशन वायलेट हो जाएगी।
अरे समझ आया मैंने क्या बोला? <laughs> यही तो कैच है इस पर्टिकुलर प्रोविजन के अंदर। तो चलो ठीक है, कंडीशन नंबर थ्री के लिए अपन चेक करते हैं, ठीक है। ये कंडीशन नंबर थ्री का क्राइटेरिया है, ठीक है, यहां पर क्राइटेरिया मैंने डाल के रखा हूं। अब चेक करते हैं, मतलब मेरे को सिंपल शब्दों में एक चीज बता दो ना, मेरे को एक चीज बता दो, एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज, अगर ये फॉरेन कंट्री में टैक्स भरता है, मतलब अगर ये लिटरली फॉरेन कंट्री में लायबल टू टैक्स है, सुन लो अच्छे से, ये फॉरेन कंट्री में अगर लायबल टू टैक्स है तो कंडीशन नंबर थ्री फुलफिल होगा क्या वायलेट हो जाएगा? एक एक कड़ी जोड़ो, अगर ये फॉरेन कंट्री में लायबल टू टैक्स का मतलब समझ में आ गया, अगर समझ लो ये असेसी ने कुछ ना कुछ ऐसा काम किया है कि फॉरेन कंट्री में लायबल टू टैक्स है, तो अगर ये फॉरेन कंट्री में लायबल टू टैक्स है तो मुझे बताओ ये कंडीशन फुलफिल होगा कि वायलेट हो जाएगा? वायलेट हो जाएगा। ये कंडीशन वायलेट हो जाएगा तो क्या मैं उसको डीम्ड रेसिडेंट बोल पाऊंगा कि नहीं बोल पाऊंगा? बराबर। अब अपने को अब सवाल फिर से पहले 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 स्टेप पे आके खड़े हो जाते हैं। क्या अपने को अभी लायबल टू टैक्स का मतलब मालूम है? हाँ पता है सर। तो चलो लायबल टू टैक्स के हिसाब से अभी हम लोग पता लगाते हैं। पहला वाला पॉइंट, पहला वाला पॉइंट, अब हर एक इनकम के लिए आपको टेस्ट करना पड़ेगा। पहली इनकम क्या है उसकी, साफ करता हूं थोड़ी गंदगी। Income from salary and income interest earned and received in South Africa, no tax in South Africa country. मुझे बताओ, is he liable to tax in South Africa? Liable to tax का मतलब समझो उसमें दो पॉइंट आते हैं। पॉइंट नंबर वन के हिसाब से is he liable to tax in South Africa. तो पॉइंट नंबर वन पढ़ने के बाद क्या लग रहा है, ये कंडीशन फुलफिल हो रही है कि नहीं हो रही है? पॉइंट एक बहुत आराम आराम से, अतरंगी इसलिए बोल रहा हूं मैं, पागल नहीं इतना आराम आराम से बोलने के लिए। पॉइंट नंबर वन पढ़ने के बाद सबसे पहला स्टेप में को ये बोलो कि क्या उसको साउथ अफ्रीका में tax, is he liable to tax और he is not liable to tax. आप लोग बोल रहे हो मिक्स आंसर आ रहा है, एक एक कंक्लूड एक कंक्लूसिव आंसर दो। साउथ अफ्रीका में उसको टैक्स लगता ही नहीं है, क्या लायबल टू टैक्स के डेफिनेशन में आएगा ये? अगर लायबल टू टैक्स के डेफिनेशन में नहीं आएगा तो मतलब क्या हुआ? अरे यार इतना आसान नहीं है समझना प्लीज। साउथ अफ्रीका में उसको टैक्स लग, no tax, liable to tax का मतलब क्या हुआ? साउथ अफ्रीका में या तो टैक्स लगना चाहिए या तो साउथ अफ्रीका में टैक्स लगता है और उसको एग्जेम्पशन मिलता है तो वो लायबल है। क्या इन दोनों में से कोई भी वर्ड वो फुलफिल कर पा रहा है? Is he liable to, is is he paying tax in South Africa? No. Is he chargeable to tax in South Africa and he is getting an exemption? No. तो क्या वो लायबल टू टैक्स का कंडीशन फुलफिल कर रहा है? नहीं फुलफिल कर रहा है। मतलब is he liable to tax outside India और is not liable to tax outside India?
He is not liable to tax ना, इसलिए अभी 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 के लिए तो condition number C is fulfilled. अरे यस और no, did you understand what I said? Tax है, टैक्स टैक्स, ऐसा इंटरप्रिटेशन करना पड़ेगा, कल जाके सीए तुम बनोगे, मेरे पास आओगे, AMENDMENT लेक्चर बैठते हमेशा। अभी के लिए तो is not liable to tax. Second वाला पढ़ते, सेकंड वाला, सेकंड वाला, सेकंड इनकम सिंगापुर वाला, not taxable in India but taxable in Singapore but exemption is available by virtue of notification issued by Singapore government. अब मुझे बताओ, क्या ये सेकंड वाले असेसी जो बाहर इनकम कमा रहा है, is he liable to tax in Singapore? क्या ये लायबल टू टैक्स के डेफिनेशन में आएगा सिंगापुर वाली इनकम? क्या सिंगापुर वाली इनकम लायबल टू टैक्स के डेफिनेशन में आएगी? हाँ आएगी ना, आ जाएगी। अगर वो लायबल टू टैक्स के डेफिनेशन में आ जाएगी तो कंडीशन नंबर थ्री फुलफिल हो रहा है कि वायलेट हो रहा है? कंडीशन नंबर थ्री फुलफिल हो रहा है कि वायलेट हो रहा है? वायलेट हो रहा है। अगर एक भी कंडीशन वायलेट हो जाएगा ना तो आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लॉ में क्या लिखा है, he is not liable to tax in any other country. मतलब देखो लॉ क्या बोलता है, he should not be liable to tax in any other country. It means even if he is liable to tax in one country out of 250 countries, can I say condition number C is is violated? अरे दुनिया में 250 देश होंगे, मैं इमेजिन कर रहा हूं एग्जैक्ट कितने मेरे को नहीं मालूम। अगर 250 में से एक भी देश में अगर वो लायबल टू टैक्स का डेफिनेशन फुलफिल कर देता है, कंडीशन नंबर सी वायलेट हो जाएगा। बोलिए ना। देयरफॉर यहां पर आगे पढ़ने का जरूरत ही नहीं है, आगे का क्या भाड़ में जाए, जब यहीं पे वायलेट हो गया तो आगे पढ़ के क्या करूं। अभी एक देश में वायलेट हुआ है पचास में हो, फर्क नहीं पड़ता, एक भी देश में वायलेट नहीं होना चाहिए। इसीलिए बंदा बन जाएगा अब क्या, हमारे देश का non resident. Did you understand? अब पता नहीं आईसीआई ये लेवल पे क्वेश्चन पूछता है कि नहीं पूछता है, पूछ सकता है। आईसीआई का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ गया आजकल। अरे आर यू क्लियर? यस। तो आगे बढ़ता हूं मैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट AMENDMENT. ये देखो कितना छोटा सा AMENDMENT था। हाँ अभी जो आप लेटेस्ट समरी बुक अगर डाउनलोड करनी लिए हो तो कर लो डाउनलोड, उसके अंदर ये सब कुछ अमेंडमेंट्स आपको मिलेंगे। हाँ डोंट वरी, सब कुछ बराबर से ग्रीन में मिलेगा, जैसे अपने मैंने लास्ट ईयर भी दिया था आपको। ये सारे अमेंडमेंट्स आपको लेटेस्ट बुक के अंदर मिल जाएगा, आप डाउनलोड करके प्रिंट ले लो, थोड़ा पैसा खर्चा करो लाइफ में और कलर प्रिंट लो, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट मत लो, एक ही बार सीए बनते हो आप।
बाप AMENDMENT चल रहा है ना, CA FINAL ग्रुप टू, ये कैसा नाम रखता है रे, CA FINAL ग्रुप। हाँ बढ़ो आगे बेटा, तो अगले AMENDMENT की तरफ बढ़ता हूं, which is in the discussion of capital gains, slump sale. Slump sale में गवर्नमेंट ने तीन अमेंडमेंट्स किए, मैं तीनों के बारे में एक एक करके आपको बोलता हूं, ठीक है। शुरू करते हैं स्लम सेल का डिस्कशन। स्लम सेल अपने में इनकम टैक्स में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोविजन है आपके CA FINAL सिलेबस में, क्योंकि स्लम सेल पे इंस्टीट्यूट बहुत बार क्वेश्चन पूछता है। अब यहाँ पर तीन अमेंडमेंट्स किए गवर्नमेंट ने। पहला AMENDMENT, पहला AMENDMENT स्लम सेल के डेफिनेशन को चेंज किया है, ठीक है। अब कैसे स्लम सेल के डेफिनेशन को चेंज किया, जरा गौर से सुनना मेरी बात, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। What is the definition of slump sale? मैंने आपको जो पढ़ाया था पिछले साल तक, वो डेफिनेशन क्या था, गौर से सुनना। इधर देखो, पूरा पूरा ध्यान इधर। Slump sale means transfer of an undertaking of a business without assigning individual values to any asset or liabilities for a lump sum consideration. ऐसा कुछ डेफिनेशन था, ठीक है। और स्लम सेल मींस, मैंने गलत डेफिनेशन बोला है, I would like to repeat it once again. Slump sale means sale of an undertaking. आपके पास एक बिजनेस है, उसमें तीन अंडरटेकिंग है, तीन डिवीजन है, उसमें से एक डिवीजन से आप परेशान हो तो उसको बेच देते हो एक लमसम कंसिडरेशन के लिए। इंडिविजुअल असेट्स और लायबिलिटीज के कैलकुलेशन से आपको कोई लेना देना नहीं है, आप एक लमसम अमाउंट के लिए उस पूरे के पूरे अंडरटेकिंग को सेल कर दिया, ठीक है। इसका डेफिनेशन जरा एक बार चेक करते हैं। Slump sale means transfer of one or more undertaking as a result of, इस शब्द पे थोड़ा ध्यान देना, इसको मैं अलग कलर करता हूं। As a result of sale, कितना बारीक AMENDMENT है तुम इमेजिन नहीं कर पाओगे। For lump sum consideration without values being assigned to individual value assets and liabilities in such cases. अब यहां पर बवाल उठ गया, ठीक है, क्योंकि अगर आप डेफिनेशन गौर से पढ़ो और वो ग्रीन शब्द पे ध्यान देना जो मैंने हाईलाइट किया है, यहां पर सवाल ये उठा कि सपोज मेरा एक बिजनेस है, ठीक है, उसमें बहुत सारी अंडरटेकिंग है, उसमें से एक अंडरटेकिंग मैंने आपको बेच दी, बदले में आपने मुझे पचास करोड़ रुपया दिया, तो क्या ये स्लम सेल है? गवर्नमेंट ने बोला हाँ ये स्लम सेल है। लेकिन सपोज मेरे पास एक बिजनेस है, उसमें तीन अंडरटेकिंग है, उसमें से मैंने एक अंडरटेकिंग आपको दिया, बदले में आपने मुझे कुछ और दिया, पैसा नहीं दिया, पैसा नहीं दिया, मैंने आपको अपनी अंडरटेकिंग दी, बदले में आपने मुझे कुछ और दिया एक्सचेंज में, तो क्या यह स्लम सेल माना जाएगा? तो यहां पर बहुत सारे हाई कोर्ट्स ने बोला यह स्लम सेल नहीं माना जाएगा। मैंने पूछा क्यों? तो हाई कोर्ट ने बोला स्लम सेल के डेफिनेशन में लिखा है it has to be a sale and this is not a sale, this is an exchange. ये एक्सचेंज है, ये सेल नहीं है। सेल अलग चीज होती है, एक्सचेंज अलग चीज होती है। आप कैपिटल असेट में, कैपिटल गेन्स में जाओ, ट्रांसफर का डेफिनेशन पढ़ो सेक्शन टू क्लॉज 47 में, उसमें सेल अलग लिखा है और एक्सचेंज अलग लिखा है।
उसी तरीके से डिबेट उठना शुरू हो गया कि अगर सपोज मेरा एक बिजनेस है, उसमें तीन अंडरटेकिंग है, ठीक है, और उस तीन अंडरटेकिंग में से एक अंडरटेकिंग अगर गवर्नमेंट कंपलसरीली अक्वायर कर लेती है, ठीक है, गवर्नमेंट ने कंपलसरीली अक्वायर कर लिया मेरी एक अंडरटेकिंग, बदले में मुझे कुछ पैसा दिया, तो क्या वो स्लम सेल माना जाएगा? फिर से हाई कोर्ट्स ने बोलना शुरू किया नहीं, क्योंकि ये फिर से सेल नहीं है, ये कंपलसरी एक्विजिशन है, और गवर्नमेंट की नजर में सेल अलग चीज होती है, कंपलसरी एक्विजिशन अलग चीज होती है, और तुम्हारा एक्सचेंज अलग चीज होती है, रेलिंक्विशमेंट अलग चीज होती है, एक्सटिंग्विशमेंट अलग चीज होती है, ये सारी चीजें अलग है। Did you understand the concern raised by the government, by the high courts? बोलिए ना बेटा, हाई कोर्ट ने क्या कंसर्न रेज किया? Did you understand that? लंबा चौड़ा भाषण है यहां पर इसमें। तो अभी लॉजिकली बताओ आप लोग क्या किया होगा गवर्नमेंट ने AMENDMENT? AMENDMENT ये किया कि गवर्नमेंट ने यहां से सेल वर्ड हटा के क्या डाल दिया, ट्रांसफर, बराबर। तो यहां पर गवर्नमेंट ने क्या AMENDMENT किया? 242C has been amended with effect from AY 21-22 to expand the scope of the definition of slump sale so as to mean transfer of one or more undertaking by any means. क्या लिखा है? Transfer of one or more undertaking as a sale लिखा है ना यहां पर, as a result of any means लिखा है। अब गवर्नमेंट ने यहां पर any means डाल दिया for lump sum consideration without values being, plus यहां पर ट्रांसफर डाल दिया, by any means डाल दिया, without values being assigned to individual assets and liability. For this purpose an explanation has been added in 242C to provide that transfer का मतलब वही होगा जो आपने कैपिटल गेन्स में पढ़ा है। Is everyone clear with this? तो डेफिनेशन को वाइडन अप कर दिया है गवर्नमेंट ने। तो अब इसमें सिर्फ सेल वर्ड नहीं कवर है, इसमें दूसरे किस्म के ट्रांसफर भी कवर हो जाएंगे, उसको भी हम स्लम सेल बोल सकते हैं। Is everyone clear? बोलिए प्लीज प्लीज। ठीक है, ये पहला AMENDMENT है, छोटा सा टेक्निकल AMENDMENT, एकेडमिकली शायद ये इतना इंपॉर्टेंट AMENDMENT नहीं है, ठीक है, बट अगला वाला AMENDMENT एकेडमिकली इंपॉर्टेंट है। क्या AMENDMENT है? इन्होंने नेटवर्थ के डेफिनेशन के अंदर चेंजेस लाया। कहां पर? देखो स्लम सेल में आप कैलकुलेशन कैसे करते हो? Sale consideration minus cost of acquisition, और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लेते हो आप? नेटवर्थ लेते हो उस अंडरटेकिंग का, बराबर ना? यस, नेटवर्थ ही लेते हो ना आप उस अंडरटेकिंग का। अब जब आप नेटवर्थ लेते हो, गौर से सुन लेना मेरी बात, नेटवर्थ में क्या आता है? सारे असेट्स माइनस सारी लायबिलिटीज ऑफ that undertaking. जो अंडरटेकिंग आप बेच रहे हो उस अंडरटेकिंग के सारे असेट्स माइनस सारी लायबिलिटीज, और उसको कैलकुलेट करने का गवर्नमेंट ने तरीका बताया कि असेट्स को अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करो, डेप्रिशिएबल असेट अलग, नॉन डेप्रिशिएबल असेट अलग, 35 एडी का असेट अलग, और liabilities will be valued at book value. याद आता है आपको ये सारी चीजें?
ठीक है, तो मैं एक बार आपको फिर से बोल देता हूं, असेट को कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया गवर्नमेंट ने? तीन category, depreciable asset, non depreciable asset, 35 AD assets. Depreciable assets को आप कैसे वैल्यू करोगे? इनकम टैक्स की डब्ल्यूडीवी लोगे आप 43(6 के हिसाब से, और नॉन डेप्रिशिएबल असेट्स को आप बुक वैल्यू लोगे, मार्केट वैल्यू नहीं लोगे, रिवैल्यूएशन नहीं लोगे। और 35 एडी के लिए आप क्या लोगे? निल ले लोगे। और लाइबिलिटीज कैसे लोगे आप? असेट में से माइनस करोगे लाइबिलिटी, तो liabilities book value, contingent liability consider नहीं की जाएगी, बराबर। इस तरीके से आप कैलकुलेशन करोगे, बराबर कि नहीं? आप जरा ध्यान से सुनना, यहां पर एक गवर्नमेंट ने एडिशन किया। नेटवर्थ कैसे निकालोगे आप? वैसे ही निकालोगे जैसे अब तक निकालते थे। डेप्रिशिएबल असेट्स के लिए डब्ल्यूडीवी इनकम टैक्स की, 35 एडी के लिए निल, बाकी सब असेट्स के लिए बुक वैल्यू ऑफ असेट। अब इसमें एक नई चीज ऐड कर दी है, जो ये ग्रीन पोर्शन है ये चौथा एडिशन है। पहले तीन असेट, पहले बहुत सिंपल है, पहले असेट की तीन कैटेगरी थी, अभी असेट का चार कैटेगरी, ठीक है। अब इसमें चौथी कैटेगरी में क्या बोला है देखो, nil in case of goodwill of a business और profession not acquired by assessee by purchase from previous owner. मतलब क्या हुआ इसका बेटा? इसका मतलब क्या हुआ? अगर कोई सेल्फ जनरेटेड गुडविल आप किसी को ट्रांसफर कर रहे हो, सेल्फ जनरेटेड, ब्रैकेट में देखो क्या लिखा है, not acquired by assessee by purchase from previous owner, मतलब जो आपने किसी से खरीदा नहीं है, तो बचा क्या? अगर आप कोई चीज किसी से खरीदते नहीं हो तो वो तो सेल्फ जनरेटेड हुई ना। तो सेल्फ जनरेटेड गुडविल का वैल्यू अगर है, अगर आपके बैलेंस शीट में कोई सेल्फ जनरेटेड गुडविल है तो उसका वैल्यू आप क्या लोगे? निल लोगे। Is everyone clear with this यार? बोलिए प्लीज। अरे बोल दो बेटा। ये दूसरा AMENDMENT है, ठीक है। तो अब से आप 35 एडी का वैल्यू तो निल लेते ही हो, प्लस सेल्फ जनरेटेड गुडविल भी है तो उसका भी वैल्यू क्या लोगे आप? निल लेते। तीसरा AMENDMENT, तीसरा AMENDMENT क्या किया पता है? गौर से देखो बोर्ड पे, ये जो सेल कंसिडरेशन आप है ना, यहां पर जो लिख रहा हूं वो क्या लिखते थे आप अब तक? गवर्नमेंट ने बोला एक्चुअल सेल कंसिडरेशन, जितना पैसा मिला वो। लेकिन अब गवर्नमेंट बोलती है एक्चुअल सेल कंसिडरेशन नहीं लिखने का, इधर लिखने का FMV of the asset transferred, जितना भी असेट ट्रांसफर किया उसका एफएमवी लेने का। वो कैसे निकालने का? गवर्नमेंट बोलती है हम उसके लिए रूल्स वूल्स लाएंगे, ठीक है। नीचे चेक करो। Moreover, fair market value of the capital asset as on the date of transfer calculated in the prescribed manner shall be deemed to be the full value of consideration as a result of transfer of such capital asset. Check करो, भयंकर AMENDMENT दिख रहा है आपको? तो अब से गवर्नमेंट ने बोला है सेल कंसिडरेशन आप अपना मन मर्जी का अमाउंट नहीं लिखोगे, हम बताएंगे उसका प्रिस्क्राइब मैनर कैसे निकालने का उसको। क्लियर है आपको? बोलो।
अरे बोल दो बेटा, आगे बढ़ता हूं मैं, कहां पर हो आप लोग? ठीक है, तो ये है अपना अगला AMENDMENT. यहां पर तीन AMENDMENT क्या हुआ है? सबसे पहले डेफिनेशन में चेंज आया है, शब्द को चेंज किया है, सेल को हटाकर एनी मींस डाला है, मतलब ट्रांसफर में जो जो आता है वो सब कवर होगा। दूसरा क्या चेंज किया है गवर्नमेंट ने, यहाँ पर एक एडिशन कर दिया है कि सेल्फ जनरेटेड गुडविल अगर ट्रांसफर करते हो तो उसका उसका वैल्यू आप नील ले लोगे, और तीसरा सेल कंसिडरेशन के लिए आप क्या करोगे वो बोला गया, ठीक है। AMENDMENT नंबर सिक्स और सेवन बहुत छोटे से AMENDMENTS हैं, तो उन पे मैं फटाक से बात करता हूं। AMENDMENT नंबर सिक्स में क्या दिया गया सुनो, जीरो कूपन बॉन्ड का डेफिनेशन सेक्शन 248 में, और गवर्नमेंट ने बोला है जीरो कूपन बॉन्ड में इंप्लीकेशन सम्स में कुछ नहीं आएगा, इसका क्या आएगा, आपको एग्जामिनर को फेयर मार्केट वैल्यू देना पड़ेगा, examiner will give the fair market value and you have to put that instead of sale consideration. What else? Zero coupon bond के अंदर एक छोटा सा AMENDMENT है, जीरो कूपन बॉन्ड का डेफिनेशन बदला है गवर्नमेंट ने। पहले zero coupon bond were issued by any infrastructure capital company, infrastructure capital fund, public sector fund company और शेड्यूल्ड बैंक, ये चार लोग जीरो कूपन बॉन्ड इशू कर सकते थे। अब गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड, जो आपने नॉन रेसिडेंट के चैप्टर में पढ़ा होगा, याद है आपको 194 एलबी में, अगर पहले डीटी पढ़ा है तो आपको पता होगा, वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड है अब वो भी जीरो कूपन बॉन्ड्स क्या कर सकता है, इशू कर सकता है। बस, तो पहले एक, दो, तीन, चार, तो अब ये पांचवा आइटम ऐड हो चुका है यहां पर, जिसको गवर्नमेंट ने बोला है कि जीरो कूपन बॉन्ड्स आप भी इशू कर सकते हो। Is everyone clear? बोलिए, अरे बोलो भाई। अगला AMENDMENT भी बहुत चिंदी सा और बहुत सिंपल सा AMENDMENT है, तो उस पर मैं बात कर लेता हूं, क्योंकि उसके बाद वाला AMENDMENT है द बाप AMENDMENT ऑफ दिस ईयर. इस साल का सबसे भयंकर और सबसे भयानक AMENDMENT अगर कोई है तो वो अभी जो पढ़ने जाएंगे हम लोग इसके बाद वाला वो, ठीक है। मैं शुरू करूं ये वाला, ये छोटा सा AMENDMENT है। याद करो कि अगर कोई एलिजिबल फंड है जो आउटसाइड इंडिया है, इस पे हमने पूरा का पूरा सेक्शन पढ़ा था, ठीक है, और अगर यहां पर इंडिया है, यहां पर एलिजिबल फंड मैनेजर है, इस पे पूरा का पूरा एक सेक्शन पढ़ा है, सेक्शन नाइन ए, अगर आपको याद है। तो अगर ये सत्रह कंडीशंस फुलफिल कर लेते हैं, तेरह कंडीशंस एलिजिबल फंड को फुलफिल करना है और चार कंडीशंस एलिजिबल फंड मैनेजर को फुलफिल करना है। अगर ये सत्रह कंडीशंस फुलफिल कर लेते हैं तो एलिजिबल फंड की इनकम इंडिया में डीम टू अक्रू और अराइज नहीं होगी, इसकी इनकम पे इंडिया में टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। सत्रह कंडीशन फुलफिल करना पड़ेगा। कितनी कंडीशन? सेवनटीन।
ठीक है। अब सत्रह का बाइफर्केशन कैसे किया है? फंड के लिए गवर्नमेंट ने कुछ तेरह कंडीशंस डाला है और मैनेजर के लिए गवर्नमेंट ने कुछ चार कंडीशंस डाला है। तो इस तरीके से सत्रह कंडीशंस फुलफिल करने होंगे। चलो ठीक है, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना मेरी बात। अभी तेरह कंडीशंस फंड को फुलफिल करना है और चार कंडीशन मैनेजर को। अब गवर्नमेंट ने एक रिलैक्सेशन लाया, किसके लिए लाया? सबके लिए नहीं। अगर ये मैनेजर आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है, कहां लोकेटेड है ये मैनेजर, कहां लोकेटेड है? आईएफएससी के अंदर। और अगर उसने अपना ऑपरेशन थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के पहले शुरू कर दिया है, सुन लो अच्छे से कंडीशंस। अगर ये मैनेजर जो फंड मैनेजर है वो इंडिया में है, लेकिन इंडिया में यहां पर नहीं है, बॉम्बे बॉम्बे दिल्ली वैली ये सब जगह पे नहीं बैठा है वो, वो बैठा है आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है। और अगर 2024 के पहले वो अपना ऑपरेशंस कमेंस करता है तो गवर्नमेंट ने बोला है अगर हम चाहे तो सत्रह में से कुछ कंडीशंस रिलैक्स कर सकते हैं। वो कौन से कंडीशन रिलैक्स करेंगे कौन से नहीं करेंगे उसके लिए हम लोग नोटिफिकेशन लाएंगे। चेक कर लो, यहां पर चेक करो, वो मेरे को भी नहीं मालूम है अभी। अरे आर यू क्लियर? तो रिलैक्सेशन किसके लिए दिया है? अगर फंड मैनेजर आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है, 2024 के पहले ऑपरेशंस चालू करता है तो उसको ये रिलैक्सेशन मिलेगा कि उस सत्रह में से कुछ कंडीशंस नहीं भी फुलफिल करोगे जो गवर्नमेंट बोलेगी, नोटिफाई करेगी, गवर्नमेंट बोलेगी कुछ कंडीशंस आपको फुलफिल करने की जरूरत नहीं है, ये सब कंडीशंस से सत्रह में से पांच कंडीशंस आप नहीं फुलफिल करोगे तो भी चलेगा। मतलब आपके लिए सिर्फ से सत्रह में से बारह कंडीशन फुलफिल करना है तो भी सामने वाले फंड की इनकम इंडिया में अक्रू नहीं होगी, उसकी इनकम पे उसको टैक्स नहीं लगेगा। Are you clear? Please tell me please बेटा। अरे बोलो तो मैं आगे बढ़ता हूं। अबे कौन सी दुनिया में हो तुम लोग, हो भी क्या नहीं हो? ठीक है। So now let us move ahead towards the बाप ऑफ ऑल प्रोविजन, बाप ऑफ ऑल AMENDMENT. एक जबरदस्त AMENDMENT किया है गवर्नमेंट ने इस साल, उसको समझने के लिए दुनिया में जितनी ताकत है सब लगा देना अभी, ठीक है। बहुत जबरदस्त AMENDMENT है। पहले मैं इसके पहले का प्रोविजन बता देता हूं ताकि फिर हम लोग इसमें अंदर घुस सके, ठीक है। लास्ट ईयर तक क्या होता था पहले वो बता रहा हूं। एक पार्टनरशिप फर्म है या एओपी बीओआई है, अगर वो अपने पार्टनर को या अपने मेंबर को कोई कैपिटल असेट ट्रांसफर करती है, ठीक है, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने 8 बजे तक रहेगी, उसके लिए गवर्नमेंट ने सेक्शन 45 सबसेक्शन 4 का प्रोविजन लाया है और बोला इसके हाथ में टैक्स लगेगा, capital gain tax. Sale consideration क्या होगा? FMV on the date of this. लेकिन इसमें कंडीशन है, ट्रांसफर क्यों कर रहे हो, तो लॉ में लिखा है ऑन डिसोल्यूशन और अदरवाइज, ठीक है, या तो डिसोल्यूशन पे कर रहा हूं या अदरवाइज कर रहा हूं। अदरवाइज में क्या आएगा? रिटायरमेंट, रिटायरमेंट, ये सारे कारण आ सकते हैं अदरवाइज में, ठीक है। Do you remember that? पहले बताओ आपको ये चीज पता है क्या दुनिया में, तो मैं आगे बढ़ूंगा। तो बोलो, ये नहीं पता था श्रेया, क्या कर रही है बेटा जिंदगी में तू, ये पता ही नहीं था देखो। तो बहुत भयंकर AMENDMENT आया, मैं पहले बोल रहा हूं दिमाग के ऊपर से चले जाएगा तुम्हारे, ये समझने के लिए बहुत दिमाग चाहिए भाई। अब इसमें क्या क्या नहीं कवर्ड है सुनो, पहले पुराना प्रोविजन समझना पड़ेगा नया वाला समझने के लिए। पुराना प्रोविजन क्या बोलता है, मैं पार्टनरशिप फर्म हूं, मैं एओपी बीओआई हूं, आप पार्टनर हो, आप मेंबर हो, मैं अगर आपको कोई असेट ट्रांसफर करता हूं ऑन डिसोल्यूशन या अदरवाइज, मेरे को कैपिटल गेन लगेगा और कैपिटल गेन के लिए मैं सेल कंसिडरेशन क्या लूंगा, FMV on the date on which the distribution was made, उस हिसाब से मैं कैलकुलेशन करूंगा। अब इसमें बहुत सारी चीजें कवर नहीं है, जैसे जैसे अगर पार्टनर्स आपस में पीएसआर चेंज करते हैं, पीएसआर सपोज तीन पार्टनर है और तीनों पार्टनर ने ऐसे one is to one is to one ratio में चल रहा है अभी, अब पीएसआर चेंज किया अगले साल और रेशियो को बदल के three is to two is to one कर दिया और पीएसआर बदला, तो फिर मेरे को उस हिसाब से उनको असेट ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो वो सारे केसेस इसमें कवर नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ उसमें क्या क्या नहीं कवर्ड है, पहले मैं पूरा डिटेल भाषण पढ़ाता हूं मैं आपको, ठीक है। ये प्रोविजन, पुराना प्रोविजन जानना बहुत जरूरी है नया वाला समझने के लिए। 45(4) transfer of capital asset to partner on dissolution और reconstitution. 45(4) provides that the profits and gains on transfer of a capital asset by way of distribution of capital asset on dissolution or other association of body of individual not being a company or cooperative society or otherwise shall be chargeable to tax as income of such firm or AOP BOI Of the previous year in which the such transfer takes place. Further, the fair market value of the asset on the date of such transfer shall be deemed to be full value of consideration for the purpose of section 48. मैंने वही बताया आपको कि अगर एक फर्म है, बहुत ध्यान से सुनना बेटा, बहुत ध्यान से, बाप प्रोविजन है, फिर कुछ ना कुछ एग्जाम में आना, ये लिख के ले लो मुझसे। अगर एक फर्म है एओपीबीवाई अपने पार्टनर को असेट देता है, डिसोल्यूशन पे देता है या अदरवाइज देता है, डिसोल्यूशन पे देता है या अदरवाइज देता है, तो पार्टनरशिप फर्म को क्या लगेगा, उसके ऊपर टैक्स लगेगा। कब लगेगा? जब ट्रांसफर करेगा तब लगेगा। अच्छा, और कब लगेगा और कितना लगेगा? Sale consideration will be FMV on the date of transfer. खत्म हो गई बात, ठीक है। नाउ प्रॉब्लम्स क्या है इसमें, क्या प्रॉब्लम क्या है, दिक्कत क्या है इसमें, ठीक है, what is the problem in this provision? चलो वो प्रॉब्लम समझते हैं, तो गवर्नमेंट ने उसका क्या सोल्यूशन लाया वो समझ में आएगा। Interpreting the aforesaid provision of 45(4), it appears that there is a significant difference in the thinking of the tax department and taxpayer. कैसे कैसे थिंकिंग में डिफरेंस? वो तो हमेशा डिफरेंस होता है भाई, उसमें <laughs> नई बात क्या है? क्या टैक्स पेयर और टैक्स डिपार्टमेंट की थिंकिंग मैच होती है कभी? जिस दिन मैच हो जाएगी देश सफल हो जाएगा। वो तो कभी जिंदगी में मैच नहीं होती है, मैच नहीं हो रही उसी के साथ तो दिक्कत आ रही है सारी। चलो देखते हैं बहुत सारे जजमेंट्स ने क्या क्या बोला है, मैं उसमें से कुछ जजमेंट्स पढ़ के आपको प्रॉब्लम बताने की कोशिश करता हूं ताकि सोल्यूशन समझ में आए अपने को। This is reflected in the judicial ruling. पहला, amount credited in the capital account of retired partner upon revaluation of the assets of the firm is not taxable as capital gain as there is no transfer. ये किसने बोला है? ये बॉम्बे हाईकोर्ट ने बोला है। देखो जरा, बॉम्बे हाईकोर्ट ने बोल दिया है। क्या बोल दिया कि अगर आप पार्टनर रिटायरमेंट पे, रिटायरमेंट के पर पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में कुछ अमाउंट क्रेडिट करते हो upon revaluation of the asset, तो उस पर कैपिटल गेन्स नहीं लगेगा। ये जजमेंट है बॉम्बे हाईकोर्ट का। और भी देखो, 45(4 is not applicable where some partners retire and the firm continues to carry on the business with remaining partners and with new partners or without new partners. तो 45(4 is not applicable. ये अलग अलग जजमेंट्स ने आके बहुत मतलब यहां पर कुछ ना कुछ कांडी किया है। तीसरा, 45(4 is not applicable if on inclusion of new partners shares of the existing partners are reduced. मेरा अच्छा खासा 30% शेयर था, अब नए पार्टनर को इंट्रोड्यूस करने की वजह से मेरा शेयर ऑफ प्रॉफिट हो गया 20%। 45(4 is not applicable. और ऐसे बहुत सारे रीजन है जिसकी वजह से 45(4 एप्लीकेबल नहीं होगा। तो थिंकिंग में बहुत डिफरेंस था असेसी और डिपार्टमेंट के। गवर्नमेंट ने क्या किया सर? गवर्नमेंट ने ज्यादा मेहनत नहीं की, ठीक है, गवर्नमेंट ने सेक्शन ही निकाल डाला, ठीक है, गवर्नमेंट ने सेक्शन 45(4 निकाल डाला और क्या किया, ओल्ड 45(4 रिमूव्ड निकाल दिया। बदले में बदले में दो नए सेक्शन लाए। पहला सेक्शन 9B, दूसरा सेक्शन 45(4 न्यू, ठीक है, ये तो है ही नया, ये तो पहले था ही नहीं, ये तो पहले था लेकिन इसको नई तरीके से लाया गया, ठीक है, पहले जैसा नहीं है, ठीक है। तो पहले ये स्ट्रक्चरिंग में क्या चेंज किया वो समझने की कोशिश करो। क्या कर दिया गवर्नमेंट ने? सबसे पहले गवर्नमेंट ने पुराना सेक्शन निकाल दिया, ठीक है, बदले में क्या किया, पुराना सेक्शन निकाल के छोड़ दिया। अगर पुराना सेक्शन निकाल के छोड़ देती तो फिर तो खुशियां मनाने का टाइम आ जाता, ठीक है, फिर तो टैक्स नहीं लगना।
एक निकाला, दो लाए, ठीक है। अब दोनों पढ़ना पड़ेगा एक एक करके। Are you ready with this? Shall we start? बोलिए प्लीज। पहले पूरा प्रोविजन पढ़ लेंगे अच्छे से, उसके बाद क्वेश्चंस करेंगे उसमें। बोलिए, अरे बोलो भाई, मेरा दिमाग ना खराब करो बच्चे लोग। तो पहले नाइन बी पढ़ेंगे, फिर फोर्टी फाइव फोर, ठीक है। Shall we start now? Please बहुत ध्यान देना, बहुत ध्यान देना। नाइन बी पढ़ रहा हूं। To check the aforesaid practice, section nine B has been inserted with effect from AY 21-22. The provision of nine B are given below. पहले कुछ शब्दों का मतलब समझ लेते हैं, कुछ डेफिनेशन। दो डेफिनेशन समझना पड़ेगा तुमको। स्पेसिफाइड एंटिटी का डेफिनेशन समझना पड़ेगा, स्पेसिफाइड पर्सन का डेफिनेशन। बहुत सिंपल है सर। स्पेसिफाइड एंटिटी मतलब मतलब फर्म या AOP BOI. Sir specified person मतलब उसके पार्टनर और उसके member. Is everyone clear with this two definitions? अब हम लोग फर्म को फर्म नहीं बोलेंगे, स्पेसिफाइड एंटिटी बोलेंगे, और पार्टनर को पार्टनर नहीं बोलेंगे, स्पेसिफाइड पर्सन बोलेंगे। तो स्पेसिफाइड एंटिटी में फर्म भी आएगा, एओपी बीओआई भी आएगा। कंपनी कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए ये सब प्रोविजंस नहीं है, पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं है। और स्पेसिफाइड पर्सन में पार्टनर भी आएगा, मेंबर भी आएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप आपसे इजाजत ले रहा हूं। Is everyone clear till here? Please बोलो बेटा, प्लीज यार। आगे बढ़ रहा हूं मैं स्टेप बाय स्टेप, जरा भी घाई नहीं अपने को। कितना बड़ा प्रोविजन है देखो तुम, ये इधर तक चल रहा है, दो ढाई पेज तक। फिर उस पर क्वेश्चंस कितने देखो। आज यही यही करने में अपना आज पूरा दिन निकल ही जाएगा आराम से। Shall I go ahead? हाँ, सुनो अभी। स्पेसिफाइड एंटिटी समझ में आ गया, स्पेसिफाइड पर्सन समझ में आ गया, जो जो समझ में आ गया उसको टिक कर देता हूं, ठीक है। अब नाइन बी क्या है? नाइन बी एक्चुअल में क्या है? नाइन बी एक्चुअल में नाइन सेक्शन है क्या? नाइन सेक्शन आपकी इनकम को अक्रू करता है इंडिया में, ठीक है। सेक्शन नाइन डीम टू अक्रू का सेक्शन है ना। नाइन ए बी अक्रू क्या नहीं होगा उसके बारे में बात करता है। ऑफशोर फंड्स इंडिया में कब अक्रू नहीं होंगे। वैसे नाइन बी भी आपको बताएगा इनकम अक्रू कब होगी, ठीक है। सब्र रखना, पेशेंस रखना। The following condition should be satisfied to invoke nine B. Nine B invoke करने के लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए। और एक बार इन्वोक हो जाएगा तो उसके बाद क्या, उसके बाद क्या, इन्वोक हो जाएगा तो फिर क्या, उसके लिए उसकी फिर टैक्सेबिलिटी नीचे अलग से दी है। पहले नाइन बी इन्वोक कब होगा वो तो देखो। और स्पेसिफाइड पर्सन मतलब partner receives during the previous year any capital asset और stock in trade from specified entity. मतलब सुन लो, ये फर्म है, हाँ फर्म है, ये पार्टनर है, पार्टनर है, पार्टनर फर्म को क्या दे रहा है, सॉरी फर्म पार्टनर को क्या दे रहा है, या तो कैपिटल असेट दे रहा है या स्टॉक इन ट्रेड दे रहा है। Is everyone clear? Is everyone clear? Condition number one, कंडीशन नंबर वन, ठीक है, ये कंडीशन नंबर वन का निचोड़ है। मैं फर्म हूं, आप पार्टनर हो, ऐसा ही सोचो। मैं आपको क्या दे रहा हूं, कैपिटल असेट या स्टॉक इन ट्रेड, ठीक है। Condition number one. Condition number two बताएगा कि क्यों दे रहा हूं, मजा आ रहा है मेरे को देने, टाइम पास, ए इधर आ, ले लेके जा असेट, मजा आ रहा है, नहीं नहीं, कुछ रीजन से दे रहा हूं। वो रीजन क्या है? The aforesaid capital asset or stock in trade is received in connection with dissolution or reconstitution of such entity. देख चेक करो, उसको देने का रीजन क्या है, मैं क्यों दे रहा हूं, क्योंकि फर्म का डिसोल्यूशन हो रहा है इसलिए दे रहा हूं, या फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है इसलिए दे रहा हूं। अरे did you understand what I said till here? बहुत सिंपल है, यहां तक स्टेप बाय स्टेप तोड़ के पढ़ना पड़ेगा, सब कुछ इकट्ठा नहीं पढ़ सकते हो तुम। मैं फर्म हूं, आप पार्टनर हो, मैं आपको कुछ असेट दे रहा हूं, या स्टॉक इन ट्रेड दे रहा हूं या कैपिटल असेट। क्यों दे रहा हूं? क्योंकि मेरे फर्म का डिसोल्यूशन हो रहा है या रिकॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है। सवाल ये उठ रहा है, डिसोल्यूशन का मतलब तो पता है सर, डिसोल्यूशन मतलब बंद होना, खत्म, फर्म खत्म हो गई, अब कल से फर्म नहीं रहने वाली। लेकिन सर रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है सर, बता पाओगे आप हमके, हमको रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब बताओगे? देखो मैं कोई नहीं होता हूं बताने वाला, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बताएगी। कहां पर? क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नीचे रिकॉन्स्टिट्यूशन का डेफिनेशन डाला है, चेक करो यहां पर रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है। Shall we start? तो रिकॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नमेंट ने तीन चीजें डाली है, एक दो तीन। पहला, reconstitution of specified entity means where one or more of its partner of such specified entity ceases to be partner. One or more partner ceases to be partner. मतलब अगर तुम्हारी एक फर्म है, उसमें पांच पार्टनर है, उसमें से एक या एक से ज्यादा पार्टनर फर्म छोड़ के जा रहे हैं, मतलब इन सिंपल वर्ड्स रिटायरमेंट ले रहे हैं, तो फर्म का क्या हो चुका है, रिकॉन्स्टिट्यूशन हो चुका है, ऐसा बोल सकते हो, और आपका सेक्शन नाइन भी अट्रैक्ट हो सकता है। बेटा did you understand, are you with me, please tell me बेटा, मैं खाली आगे बढ़ते जाऊंगा, मतलब नहीं है लाइव सेशन लेने का, प्लीज। हाँ, तो रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या? पहले पॉइंट का मतलब बहुत सिंपल, एक आध पार्टनर छोड़ के जा रहा है, ठीक है, जाने दो साले को, छोड़ो। दूसरा रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब, one or more new partners are admitted in such specified entity in such circumstances that one or more of the persons who were partners of the specified entity before the change continue as a partner or member after the change. चलो ठीक है, तो सेकंड वाला पॉइंट बहुत क्लासिक पॉइंट है कि आपके फर्म के अंदर एक आध पार्टनर या एक से ज्यादा पार्टनर का एडमिशन हो रहा है। देखो सिंपल शब्दों में अगर आप पूछो तो पहला वाला पॉइंट रिटायरमेंट के लिए है या डेथ के लिए है, डेथ के लिए भी आ सकता है, रिटायरमेंट के लिए भी। सेकंड वाला पॉइंट एडमिशन के लिए, ठीक है, दोनों केस कवर है। क्लियर?
अब थर्ड वाला पॉइंट क्या बोलता है, केयरफुल रहना। थर्ड वाला point, all of the partners of such specified entity continue, सारे पार्टनर्स है, कोई गया नहीं कोई आया नहीं, with a change in their respective share or shares in some of them, जिसमें पहले टैक्स नहीं लगता था अब उसको भी यहां पर कवर किया है। तो पहला पॉइंट क्या बोलता है रिकॉन्स्टिट्यूशन के डेफिनेशन का, कि कुछ पार्टनर्स छोड़ के जा रहे हैं या मर गए शायद। दूसरा पॉइंट, कुछ पार्टनर्स एडमिट हो रहे हैं। तीसरा पॉइंट, कोई गया नहीं, सब वैसे ही है, आपस में शेयर ऑफ प्रॉफिट चेंज हो रहा है। Is everyone clear with the definition of reconstitution? Please let me know, please बेटा, प्लीज let me know. ठीक है, तो मैं I am going back to the discussion which we were doing. ठीक है, तो अब तक हम लोग ने क्या क्या पढ़ा, मैं बहुत बार रिपीट करूंगा, I am really sorry, क्योंकि अगर मैं रिपीट नहीं करूंगा तो आपके दिमाग के ऊपर से निकल जाएगा। मैं कौन हूं? मैं फर्म हूं, मैं स्पेसिफाइड एंटिटी हूं, आप स्पेसिफाइड पर्सन हो। मैं आपको क्या दे रहा हूं, या तो कैपिटल असेट दे रहा हूं या तो स्टॉक इन ट्रेड दे रहा हूं। काई को दे रहा हूं? क्योंकि फर्म का डिसोल्यूशन हो गया इसलिए दे रहा हूं, या फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन हुआ है, उन तीनों में से कोई भी एक चीज हुआ है इसलिए दे रहा हूं। ठीक है, तो अगर ये सब कंडीशन फुलफिल हो जाएगा तो अब क्या होगा, अब फर्म को टैक्स लगेगा। फर्म को, फर्म के हाथ में टैक्स लगता है फोर्टी फाइव फोर में, पार्टनर को टैक्स नहीं लगता है फर्म को। कैसे लगेगा चेक करो। If these conditions are satisfied, the specified entity मतलब the firm shall be deemed to have transferred such capital asset or stock in trade to the specified person. तो टैक्स किसको लगेगा? स्पेसिफाइड एंटिटी को। Such transfer shall take place, transfer shall take place in the year in which such capital assets or stock in trade are received by the specified person. जिस साल में भी स्पेसिफाइड पर्सन को वो मिला, वो ईयर में उसके हाथ में वो टैक्स लग जाएगा। ठीक है, अब कैपिटल गेन्स नहीं लगेगा हमेशा। देखो बहुत सिंपल है, अगर मैं आपको कैपिटल असेट ट्रांसफर करता हूं तो फर्म को कैपिटल गेन लगेगा, और मैं अगर आपको स्टॉक इन ट्रेड ट्रांसफर करता हूं तो मेरे को कैपिटल गेन्स नहीं लग सकता है, फिर मुझे पीजीबीपी लगेगा। यस और नो? अभी अगर मैं कैपिटल असेट ट्रांसफर करूंगा तो मुझे कैपिटल गेन्स लगेगा, और अगर मैं स्टॉक इन ट्रेड ट्रांसफर करूंगा तो मुझे पीजीबीपी पे टैक्स लग जाएगा। यस और नो, प्लीज बोलो। तो अभी मैं जो भी आपको बोला वो पूरा यहां पर सिनॉप्सिस डालता हूं। यहां पर फर्म है, यहां पर पार्टनर है। फर्म अपने पार्टनर को या तो कैपिटल असेट दे रहा है या स्टॉक इन ट्रेड दे रहा है, काई को दे रहा है, या तो डिसोल्यूशन पे दे रहा है या तो रिकॉन्स्टिट्यूशन पे दे रहा है। ठीक है, तो किसको टैक्स लगेगा? किसको लगेगा, किस साल में लगेगा वो भी यहां लिखा गया है साफ साफ। Transfer, it shall be deemed as transfer, it shall be deemed to be taken place in the year in which it is received by them.
जब इसने रिसीव किया तब इसके हाथ में टैक्स लगेगा, ठीक है। पेशेंस रखना, सब्र करना, पूरा डिस्कशन खत्म होने दो। अब सवाल ये उठेगा, ये अपना सेल कंसिडरेशन कितना लिखेगा? कैपिटल गेन्स के लिए भी सेल कंसिडरेशन लिखना पड़ेगा, स्टॉक एंड ट्रेड के लिए भी सेल कंसिडरेशन लिखना पड़ेगा, तो वो भी गवर्नमेंट ने डिफाइन किया है। How and when the income is taxable, देखो how the income will be taxable वो मैं बताता हूं, when the income will be taxable वो मैंने ऑलरेडी ऊपर बता दिया। कब टैक्सेबल होगा? जब आपके हाथ में वो कैपिटल असेट और स्टॉक इन ट्रेड रिसीव होगा तब फर्म के हाथ में उस साल में वो टैक्स होगा, यस और नो। अब how it will be taxable वो मैं बताता हूं, वो, वो भी बहुत सिंपल है। Such deemed income will be taxable in the previous year in which the capital asset or stock in trade is received by such specified person. ये ऊपर भी लिखा है, बराबर यहां पर भी लिखा है, when it is received it will be taxable in the hands of the firm. But how? अगर तू स्टॉक इन ट्रेड ट्रांसफर करता है तो सेक्शन 28 में तेरे को पीजीबीपी लगेगा, और अगर कैपिटल असेट ट्रांसफर करता है तो 45(1 में कैपिटल गेन्स लगेगा। लेकिन सेल कंसिडरेशन क्या लूंगा? The sale consideration will be the market value of that particular asset or stock in trade on the date on which it is received by you. आपको जिस दिन मिला ना उस दिन उसकी क्या एफएमवी थी, वो FMV will be considered as my sale consideration. Are you clear? बोलिए प्लीज, बोलिए प्लीज बोलो। तो अब मैं आपको पूरा प्रोविजन 9B क्या बोल रहा है वो बता देता हूं। यहां पर एक फर्म है, एओपी बीओआई भी समझो खुद से, ठीक है। यहां पर एक पार्टनर है, फर्म पार्टनर को कैपिटल असेट दे रहा है या स्टॉक इन ट्रेड दे रहा है। क्यों दे रहा है? डिसोल्यूशन या रिकॉन्स्टिट्यूशन। तो किसके हाथ में टैक्स लगेगा? फर्म को टैक्स लगेगा। कैपिटल गेन का टैक्स 45(1 में लगेगा और पीजीबीपी का टैक्स सेक्शन 28 के हिसाब से। अच्छा, तो यहां पर वो क्या कंसिडर करेगा? एफएमवी। एफएमवी किस दिन की FMV? On the date on which it is received. Is everyone clear? I hope everyone is clear. ये आपका 9B है, ठीक है, ये 9B है। डिस्कशन यहाँ खत्म नहीं होता है, अभी बहुत कुछ सीखना है अपने को जिंदगी में, ठीक है। अब 9B के लिए गवर्नमेंट ने बोला है वापस से वही पुराना घिसा पुटा घिसी पिटी कहानी कि अगर कोई डिफिकल्टी आएगी तो हम लोग क्या, बहुत डिफिकल्टी आने वाली है आगे जाकर, मेरे को खुद को पता है, कोई डिफिकल्टी आएगी तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे, हम लोग उसके लिए नोटिफिकेशन वोटिफिकेशन लाएंगे, ठीक है। Is everyone clear till here? Till here everyone is clear? तो अब मैं इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं जो दूसरा सेक्शन गवर्नमेंट ने लाया है, पुराना 45(4 निकाल के नया 45(4 जो गवर्नमेंट ने लाया उस पर बात करने जा रहा हूं। शुरू करें तो चलो अब 45(4 पे बात करते हैं, ठीक है।
45(4 कब एप्लीकेबल है, ठीक है, चलो देखते हैं। 45(4 is applicable if the specified person, specified person मतलब वही जो अभी बोला, partner, receives during the previous year any money, money और capital asset from specified entity in connection with reconstitution of such specified entity. तो अब देखो जरा 45(4 how it is different from 9B. What are the point of differentiation in 45(4 and 9B? सबसे पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंशिएशन, 9B में पार्टनर को कैपिटल असेट और स्टॉक इन ट्रेड मिलता था, लेकिन यहां पर पार्टनर को स्टॉक इन ट्रेड के बदले पैसा मिलता है। ये पहला डिफरेंस आइडेंटिफाई किया आपने? जल्दी बोलो रे, जल्दी बोलो, ठीक है। दूसरा डिफरेंस, पहला डिफरेंस क्या है? 9B वर्सेस 45(4। यहां पे कैपिटल असेट और स्टॉक इन ट्रेड है, यहां पर कैपिटल असेट और मनी है। कौन किसको दे रहा है वो सब सेम है, फर्म पार्टनर को दे रहा है दोनों सेक्शन में। यहां पर फर्म है, यहां पर पार्टनर है, यहां पर फर्म है, यहां पर पार्टनर है, ये इसको दे रहा है, ये इसको दे रहा है। दूसरा डिफरेंस बताता हूं, ठीक है। यहां पर जो दे रहा है ना वो सामने वाले पार्टनर को, यहां पर 45(4 में ये सिर्फ रिकॉन्स्टिट्यूशन के केस में दे रहा है, चेक करना, जबकि वहां पर वो रिकॉन्स्टिट्यूशन पे देगा तो भी टैक्सेबल है और डिसोल्यूशन पे देगा तो भी टैक्सेबल है, चेक करो। Are, are you able to note this second difference between the two sections? Please let me know. Question कैसे ड्राफ्ट होएगा वो पहले पढ़ा दूं कि पहले प्रोविजन पढ़ाऊं योगेश? क्वेश्चन पढ़ा देता हूं चलते को पहले ये पढ़ा दूं, पढ़ ले चल। कैसी बात कर रहा तू, थोड़ा सा पेशेंस रखना लाइफ में। तो अब आगे बढ़ते चलो। In such case any profits and gains arising from receipt of such money by specified person shall be chargeable to income tax in the hands of the specified entity. बराबर से देखो, इनकम टैक्स किसके हाथ में लग रहा है? एंटिटी के हाथ में ही लगेगा, फर्म के हाथ में ही लग रहा है, कोई पार्टनर को इनकम टैक्स नहीं लगने वाला है। हाँ, पार्टनर को इनकम टैक्स कब लगता है मालूम? जाकर वो सेक्शन पहले पढ़ लेना 45(3 के अंदर, जब पार्टनर फर्म को असेट ट्रांसफर करेगा तो पार्टनर को लगेगा। यहां पर पार्टनर फर्म को असेट ट्रांसफर नहीं कर रहा, फर्म पार्टनर को असेट ट्रांसफर कर रहा है। अरे I hope it is, I hope it is clear to you.
ठीक है। देयरफॉर यहां पर भी, यहां पर भी 45(4 में भी टैक्स किसको लगने वाला है? फर्म को ही लगने वाला है। ये कौन है रे पागल इंसान, यहां पर आके तुम मस्ती मजाक ना करो। टैक्स फर्म को ही लगने वाला है। तो सवाल फिर से उठेगा, कैसे लगेगा सर टैक्स, कैसे लगेगा फर्म को, कैलकुलेशन बताओ सर। ठीक है, और किस साल में लगेगा? वही same same when it is received by the specified person, उसी साल में लगेगा टैक्स। लेकिन कैसे लगेगा? अब गवर्नमेंट ने उसके लिए पूरा फॉर्मूला दिया है, दिखता है आपको यहां पर 45(4 में क्या फॉर्मूला है? Mode of computation of capital gains under 45(4 shall be calculated as follows. A is equal to B plus C minus D. What is A? A is the amount of capital gains. A is the amount of capital gains. Sir कैसे आएगा? देखो A, income chargeable under 45(4 in the hands of specified entity under the head capital gains is A. ये A आपका कैपिटल गेन्स का अमाउंट होएगा, लेकिन वो निकालने का कैसे? उसको निकालने के लिए B plus C minus D करने का, तो आंसर आ जाएगा। तो shall we start with this calculation? तो यहां पर गवर्नमेंट ने पूरा फॉर्मूला दिया है। वहां पर बहुत सिंपल था, कहां पर? 9B में आपका FMV sale consideration minus cost आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। अगर कैपिटल असेट है तो इंडेक्सेशन भी ले सकते हो, स्टॉक इन ट्रेड में इंडेक्सेशन नहीं मिलेगा। कैपिटल असेट की इनकम कैपिटल गेन्स और स्टॉक इन ट्रेड की इनकम पीजीबीपी। यहां पर सब कुछ कैपिटल गेन्स। अब कैसे लगेगा tax? What is A? A तो आपका आंसर है, तो what is B then, what is C, what is D? Soon low, what is B? B आपको जो पैसा मिल रहा है ना, किसको? जो फर्म पार्टनर को पैसा दे रही है, क्योंकि ये सेक्शन में 45(4 में फर्म पार्टनर को दो चीज दे रही है, या तो पैसा या तो capital asset. Stock in trade का क्वेश्चन यहां पर नहीं आता। तो फर्म जो पार्टनर को पैसा दे रही है वो बी हो जाएगा, चेक करो, ठीक है। और फर्म क्या दे रही है पार्टनर को? असेट दे रही है, कैपिटल असेट, तो उसका एफएमवी हो जाएगा सी। तो बी प्लस सी क्या हो जाएगा? जो पार्टनर को टोटल मिला, पार्टनर को टोटल क्या मिला? पैसा और असेट का एफएमवी। क्लियर है सबको? अरे बोलो ना रे, मुश्किल है, इजी प्रोविजन नहीं है, बहुत अतरंगी है सर। अब डी बता दो, डी, डी जो माइनस करना है, ठीक है। तो ए बी प्लस सी क्या है जो मिला आपको? बी प्लस सी जो आपको रिसीव हुआ है उसमें से डी माइनस करो। डी क्या है? बहुत ध्यान से सुनना, डी क्या है? The amount of balance in the capital account represented in any manner of the specified person in the books of accounts of the specified entity at the time of its reconstitution. Reconstitution मतलब क्या है? उसका डेफिनेशन अपन ने पहले पढ़ा, या तो पार्टनर जा रहा है, या तो पार्टनर एडमिट हो रहा है, या तो पार्टनर के अंदर रेशो चेंज हो रहा है। मान लो पार्टनर जा रहा है, वो जा रहा है ना, उसको बोल रहे तू रुक एक सेकंड रुक जरा, जा रहा है ना, इधर आ, मैं फर्म हूँ तू पार्टनर, इधर आ, ये दस लाख रुपया रख और ये बीस लाख रुपए के असेट ले, दस लाख रुपए रख, बीस लाख रुपए के असेट ले। तो टोटल मैंने उसको कितना दिया, दस लाख रुपया कैश दिया जो पॉइंट नंबर बी में आ जाएगा, और बीस लाख रुपए का एफएमवी ऑफ असेट आ जाएगा पॉइंट नंबर सी। अब बोलूंगा उसको, रुक बे, तेरे कैपिटल अकाउंट में कितना पैसा है बता। सपोज उसके कैपिटल अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए, तो जो डिफरेंस है ना तीस माइनस पंद्रह will be chargeable as capital gains. Are you clear? किसको टैक्स लगेगा? फर्म को। ठीक है, फर्म अपने पार्टनर को हैसियत से ज्यादा दे रहा है, जितना है उतना ही दो, ज्यादा दोगे तो आपके हाथ में टैक्स लग जाएगा। अरे आर यू क्लियर? अब ट्विस्ट खत्म नहीं हुआ है सर, सब्र रखना जिंदगी में, बहुत बहुत सब्र वाला काम है सब कुछ, बहुत ज्यादा सब्र वाला काम है, बहुत ज्यादा सब्र वाला काम। बढ़ो आगे, पेशेंस है आप में, पेशेंस वाला काम है बेटा। अच्छा ए, अगर ए जीरो हो गया तो ए जीरो हो सकता है, हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, <laughs> जीरो भी हो सकता है। अच्छा ए नेगेटिव हो सकता है, मतलब B plus C minus D करने पर अगर नेगेटिव हो गया तो B plus D minus D negative हो गया तो तो फिर उसको जीरो समझने का, ठीक है। तो ऐसा नहीं सोचने का कि वो लॉस है, लॉस वॉस नहीं है, नहीं तो क्या बोलोगे आप, पॉजिटिव है तो गेन है, तो नेगेटिव है तो लॉस है, तो मैं दूसरी इनकम से सेट ऑफ मार दूंगा, ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन वही बोलता है, चेक करो। अगर above formula is negative then it value shall be deemed to be zero. Government ने कानून बना दिया। आज नया सेक्शन मत लो, तू जा भाई यहां से योगेश, यहाँ मेरे पास समय नहीं है बेटा, यहाँ पर ना ही आपके पास समय है, ठीक है। आठ बजे तक उठा के खत्म करना ही है मुझे इसको। आज नया ये एटीट्यूड मत लाओ बेटा, फिर मत बैठो, अब बाद में देख लेना, रिकॉर्डिंग में डालूंगा एक महीने बाद, तब देख लेना, ठीक है, इसको एडिट वेडिट करके। ऐसे मत बोलो बेटा, मेरे को भी डिस्करेज होता हूं मैं। हाँ, डीम टू बी जीरो, यहां तक क्लियर है सब लोग, क्लियर है? अब गौर से सुनना जरा, ठीक है। ये पॉइंट नंबर डी में बहुत ट्विस्ट है, मैं पूरा कंसोलिडेट करूंगा, don't worry. Point number D में बहुत ट्विस्ट है। क्या ट्विस्ट है सर? ये कैपिटल अकाउंट कैसे लेने का सर? बैलेंस शीट में जो कैपिटल अकाउंट दिख रहा है, कैपिटल अकाउंट में जितना बैलेंस दिख रहा है पूरा ले लूं? नहीं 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 नहीं, सब्र करो जरा, उसमें से कुछ चीजें गवर्नमेंट ने निकालने को कहा है। यहां पर देखना पॉइंट नंबर टू में, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नहीं तो सब गड़बड़ हो जाएगी। A balance in the capital account of the specified person in the books of accounts of the entity is to be calculated, बराबर से देखना, without taking into account the increase in capital account of the specified person due to revaluation or due to self-generated goodwill or any other self-generated asset. बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना है, इसका मतलब क्या है।
इसका मतलब क्या है? अब इसकी बैलेंस शीट है, ठीक है, जो बंदा छोड़ के जा रहा है ना, कौन जा रहा है, से mister A, mister Y, mister B, जो भी है वो छोड़ के जा रहा है। तो अपन बी क्या लेंगे, बी उसको जो पैसा दिया वो बी में आ जाएगा। सी में क्या लोगे, उसको जो आपने असेट दिया वो सी में आ जाएगा। और डी में क्या आएगा, डी में उसके बैलेंस शीट से कैपिटल अकाउंट निकालो, तो बैलेंस शीट में जो भी कैपिटल अकाउंट है वो निकालो। अब उसमें देखो क्या वो कैपिटल अकाउंट रिवैल्यूएशन की वजह से बढ़ा है, कि कभी जिंदगी में कोई असेट को रिवैल्यू करके इस पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को अगर क्रेडिट किया है और उसके वजह से उसका कैपिटल अकाउंट बढ़ा है, या सेल्फ जनरेटेड गुडविल के वजह से उसका कैपिटल अकाउंट बढ़ा है, तो उतना रिवैल्यूएशन और उतना सेल्फ जनरेटेड गुडविल के वजह से जो कैपिटल अकाउंट बढ़ा है उतना आप कैपिटल अकाउंट से लेस कर दो, और डी में लेस करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो कंसीडर करना। Did you understand what I said? बाकी ज्यादा अच्छे से आपको सम करते समय समझ में आएगा। सपोज 10 लाख की लैंड थी, उसको मैंने रिवैल्यू करके 15 लाख कर दिया और 5 लाख रुपया पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। तो जब आप डी निकालोगे ना तो वो 5 लाख रुपया आप कैपिटल अकाउंट में कंसीडर नहीं करना। I hope it is clear to you. Revaluation को एक्सक्लूड करो, सेल्फ जनरेटेड गुडविल या कोई भी सेल्फ जनरेटेड असेट का अमाउंट उसके पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट किया है तो उसको लेस करो। Are you clear? ठीक है, थोड़ा पेशेंस रखना, सम के साथ आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, पॉइंट नंबर 4 पे मैं थोड़ी देर में आता हूं, पॉइंट नंबर 6 को पढ़ता हूं पहले। ठीक है, where the capital asset is received by specified person from specified entity in connection with reconstitution of such specified entity, the provision of 45(4) shall operate in addition to the provisions of 9B and the tax liability under these provisions shall be worked out independently. मतलब क्या हुआ इसका? हाँ, अगर 9B और 45(4) दोनों के कंडीशन आप फुलफिल करते हो तो दोनों में आपको टैक्स लगेगा, दोनों में लगेगा, किसी किस्म का डबल टैक्सेशन नहीं होगा। थोड़ी देर का समय दो, मैं सब बताता हूं आपको, डबल टैक्सेशन कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन अगर 9B और 45(4) दोनों कंडीशन आप फुलफिल करते हो तो आपको दोनों में टैक्स लगेगा। ठीक है, दोनों में लगने वाला है टैक्स। अब मैं जरा दोनों का डिस्टिंक्शन कर देता हूं आप लोगों के लिए। ठीक है, अभी भी मेरा प्रोविजन खत्म नहीं हुआ है, थोड़ा सा सब्र करना बस। सेक्शन 9B और सेक्शन 45(4), यहां पर कौन है? एक फर्म है, यहां पर भी एक फर्म है, बराबर। मैं दोनों को सामने सामने लिख रहा हूं, देखो यहां पर कौन है? एक पार्टनर है, यहां पर भी एक पार्टनर है। अच्छा, तो यहां पर फर्म अपने पार्टनर को क्या दे रहा है? कैपिटल असेट दे रहा है या स्टॉक इन ट्रेड दे रहा है?
और यहां पर फर्म अपने पार्टनर को क्या दे रहा है, मनी दे रहा है या कैपिटल असेट दे रहा है, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन क्या है, ये पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन है, ये पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन, ठीक है, ये पहली चीज। अच्छा क्यों दे रहा है, डिसोल्यूशन पे दे रहा है या फर्म के रिकॉन्स्टिट्यूशन पे दे रहा है? और यहां क्यों दे रहा है, यहां पर डिसोल्यूशन वर्ड नहीं यूज है, यहां पर सिर्फ रिकॉन्स्टिट्यूशन वर्ड यूज है, ठीक है, यहां पर डिसोल्यूशन वर्ड नहीं यूज है, ठीक है। अच्छा यहां पर कैपिटल गेन्स कंप्यूट कैसे करेगा? कंप्यूट करने का बहुत सिंपल तरीका है। अगर कैपिटल असेट ट्रांसफर करता है तो कैपिटल गेन्स लगेगा, अगर एसआईटी ट्रांसफर करता है तो आपको पीजीबीपी लग जाएगा, ठीक है। सब्र करना जरा, पेशेंस रखो, ये अच्छे अच्छे के पल्ले नहीं पड़ा आज तक, तुम आज पल्ले पड़वा के ही जाना घर, ठीक है, ऐसे बीच में से मत जाओ। अच्छा यहां पर कैसे कंप्यूट करना है सर? कंप्यूट करने का तरीका बहुत सिंपल है, ठीक है। यहां पर एक फॉर्मूला दे दिया है government, capital gains is equal to A. Now what is A? A is equal to B plus C minus D. और बी में क्या आ जाएगा आपका पैसा आ जाएगा, मनी, और सी में क्या आ जाएगा, सी में आपका FMV of capital asset minus D में क्या आ जाएगा, डी में आपका आ जाएगा कैपिटल अकाउंट, ठीक है, less capital account excluding revaluation और सेल्फ जनरेटेड असेट्स। अभी इतना पढ़ने के बाद मेरे को एक चीज समझ में आई, गवर्नमेंट बोल रही है दोनों सेक्शन साथ में अप्लाई कीजिए, साथ में। एक चीज मेरे को पता चली है कि 45(4 सिर्फ तभी अप्लाई हो सकता है जब क्वेश्चन के अंदर रिवैल्यूएशन दिया। Therefore, I would like to conclude over here. If there is no revaluation, 45(4 is not applicable. वो एप्लीकेबल हो ही नहीं सकता है, ठीक है, 45(4 अप्लाई नहीं हो सकता है, ठीक है, ठीक है। 45(4 लाने का पूरा रीजन ही रिवैल्यूएशन का है। देखो तुम थोड़ा लॉजिकली सोचना, थोड़ा अमाउंट्स को, थोड़ा मैथमेटिक्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए। मैं आपको कुछ पैसा दे रहा हूं, मैं आपको कुछ असेट्स भी दे रहा हूं। सपोज कोई असेट दे रहा हूं, कोई भी असेट उठा लो यहाँ पर से, ये पेन दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है, ये कैपिटल असेट है एग्जांपल। वैसे पेन तो कैपिटल असेट होती नहीं है, बट मानो अगर है, अगर मैं आपको ये दे रहा हूं और मैं आपको इसको रिवैल्यू करके दे रहा हूं, ठीक है, सपोज ये दस रुपए की पेन है, बैलेंस शीट में दस रुपया दिख रही है, लेकिन इसको मैंने पंद्रह रुपए से रिवैल्यू करके पच्चीस रुपया कर दिया और आपके कैपिटल अकाउंट में पंद्रह रुपया क्रेडिट हो गया, ठीक है, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या बोल रही है, पंद्रह रुपया पहले वहां से निकाल चल, ठीक है, क्यों निकाल? क्योंकि अगर वो पंद्रह रुपया वहां से नहीं निकालोगे तो डी वाला जो पॉइंट है ना वो ज्यादा वो ज्यादा दिखेगा आपका, और अगर डी ज्यादा दिखेगा तो आपको कैपिटल गेन्स हो ही नहीं सकता है फिर। इसलिए गवर्नमेंट पहले वहां से डी वाले पॉइंट को पच्चीस से दस पे ला रही है, पंद्रह रुपया निकाल चल, रिवैल्यूएशन को निकाल, ताकि जरा जो डिफरेंशियल अमाउंट है उसमें कैपिटल गेन्स आना चाहिए। Did you understand what I try to say? CA final student हो, इतना समझ में आना चाहिए।
पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन, ये भी एक point of distinction. Point of distinction यहां पर एसआईटी है, यहां पर एसआईटी नहीं है, यहां पर सिर्फ कैपिटल गेन्स है, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनना मेरी बात, मैंने सब कुछ बोल दिया आपको, ठीक है। अभी भी उसका हम लोग ने एप्लीकेशन नहीं सीख पाए, थोड़ी देर सम करना पड़ेगा तभी हमको एप्लीकेशन समझ आएगा, ठीक है। अब सुनना, अब यहां पर बीच में एक पॉइंट गवर्नमेंट ने डाला है, पॉइंट नंबर 4, उसी चीज को मैंने नीचे वापस से रिपीट कर दिया। अगर आप देखो तो दोनों सेम चीज है, ठीक है, कुछ अलग नहीं। अब कहीं से भी बोलो मैं वहां से पढ़ लेता हूं, मेरे को फर्क नहीं पड़ता, मैं ऊपर से ही पढ़ लेता हूं। Consequential amendment is also made in section 48। सबसे पहले आपको और मुझे ये जानना पड़ेगा व्हाट इज 48। 48 क्या है? Computation mechanism of capital gains in case of other than block. Block वाला कैपिटल गेन्स नहीं, जो नॉर्मल कैपिटल गेन्स है। क्या है नॉर्मल कैपिटल गेन्स का कंप्यूटेशन आप कैसे करते हो? Full value of consideration minus normal capital gains का कंप्यूटेशन कैसे करते हो सेक्शन 48 में? हाँ, FVC minus expenses on transfer will give you net sale consideration minus cost of acquisition, cost of improvement will give you what? Capital gains, ठीक है, बराबर यही तरीका है ना आपका। उसमें इंडेक्स विंडेक्स करना है तो करो, अगर लॉन्ग टर्म है एक्सेट्रा, जहां इंडेक्सेशन मिलता है वहां इंडेक्सेशन लो, ठीक है, वो वो तरीका है उसका। आप जरा ध्यान से सुनना। अब इस कैलकुलेशन में ना गवर्नमेंट ने चेंज लेकर आ गया, बेटा बहुत भयंकर AMENDMENT है, सम जब तक नहीं करूंगा तब तक क्रिस्टल क्लैरिटी नहीं आएगी। आपको 90% क्लैरिटी आ गई होगी, लेकिन 10% या 100% चाहिए अपने को, 90% से काम नहीं चलेगा। अब इस कंप्यूटेशन मैकेनिज्म में भी गवर्नमेंट ने चेंज किया है, ठीक है। क्या चेंज किया है मालूम? ये वैसा ही है, ये वैसा ही है, ये वैसा ही है, और गवर्नमेंट ने बोला यहां से एक और चीज आप अब लेस करो, ठीक है, और उसके बाद जो अमाउंट आएगा ना वो आपका कैपिटल गेन्स आएगा। तो अब यहां से एक और चीज लेस करने का जो मौका मिल रहा है वो क्या है, ठीक है, let us try to understand वो क्या है, वो आपको पॉइंट नंबर 4 एक्सप्लेन करेगा, ठीक है, समझो। Consequential amendment is also made in section 48 to provide that in case of a specified entity, मतलब firm, the amount included in the total income of such specified entity under section 45(4), 45(4 पे जो आपको कैपिटल गेन्स कंप्यूट हुआ है, which is attributable to the capital asset being transferred shall be reduced from the full value of consideration to compute income charge under the head capital gains. This is to be calculated in the manner to be prescribed later on. अब ये आपके दिमाग में कुछ पल्ले नहीं पड़ा होगा, ठीक है, नहीं पल्ले पड़ा मेरे लिए ज्यादा अच्छा है, नहीं पल्ले पढ़ाना अच्छा है, लेकिन मैं वो पल्ले पढ़वा के रहूंगा, थोड़ी देर रुक जाना, बस ये पॉइंट को छोड़कर आपको बाकी सारे पॉइंट समझ में आ जाने चाहिए, ठीक है। अब ये पॉइंट यहां से क्या लेस करने की बात कर रहा है, कैसे लेस करेंगे, क्या करेंगे, वो सब पे मैं बात करता हूं, डोंट वरी अबाउट इट। लेकिन अब तक आपको जो मैंने बोला ये पॉइंट को छोड़ के बाकी सब क्लियर है क्या, प्लीज ये बता दो पहले कि 9B क्या बोलता है, 45(4 क्या बोलता है। ये चीज याद रखना, 45(4 रिवैल्यूएशन पे फोकस करता है। अगर क्वेश्चन में रिवैल्यूएशन है तो 45(4 लग कर रहेगा, और अगर रिवैल्यूएशन नहीं है तो 45(4 मत लगाना। नाउ एक बार आप लोग चाहते हो तो अपनी तरफ से एक बार पढ़ लो, ठीक है, 2-3 मिनट के अंदर, क्योंकि इसके बाद में मैं क्वेश्चन उठाने वाला हूं डायरेक्ट।
Shall we start with the question now? Shall we? बहुत अच्छे क्वेश्चंस डाला हूं मैंने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन, बहुत आराम से पेशेंस के साथ पूरा प्रोविजन अप्लाई करके हम इसको समझेंगे, डोंट वरी। बस एक गोल्डन रूल याद रखना, golden rule to do this provision. If there is no revaluation then section 45(4 is not applicable. 45(4 को एप्लीकेबल करवाने के लिए रिवैल्यूएशन होना जरूरी है, बस। Shall I start? चलो जोश के साथ बेटा शुरू करें। पहले रिप्लाई कर लो आप लोग, फिर ही मैं शुरू करूंगा। तुमने कभी देखा जोश मेरा जिंदगी में कैसा है? सीए बन के दस साल हो गए मेरे को, ठीक है। जोश देखा? तुम्हारे जैसा मरेला नहीं हूं मैं। तो चलो पढ़ते हैं। X, Y and Z are three partners of X Y Associates partnership firm, ठीक है। एक एक लाइन बहुत आराम आराम से, जरा भी खाई नहीं, अपने पास आधा घंटा, आधा घंटा अपन समझी करेंगे, कोई टेंशन नहीं है। X, Y and Z are three partners of X Y Associates, a partnership firm. Now X retires on June 27th, 2020, ठीक है। तो X रिटायर हो गया, तो मेरे को बताओ अगर पार्टनरशिप फर्म में से एक पार्टनर रिटायर हो जाएगा तो क्या उसको रिकॉन्स्टिट्यूशन बोलेंगे? After his retirement, business of the firm will be operated by Y and Z. Capital account of X on 27 June 2020 is 20 lakhs. ठीक है, ब्रैकेट में कुछ गोल्डन वर्ड्स लिखे गए हैं। There is no revaluation of asset in the books of the firm at any time after 95-96 when X joined the firm as a partner. अगर क्वेश्चन में कोई भी रिवैल्यूएशन कभी हुआ ही नहीं है तो क्या गोल्डन रूल मैंने बोला आपको?
बोलो, कोई रिवैल्यूएशन कभी हुआ ही नहीं है, तो गोल्डन रूल क्या बोला मैंने आपको? 45 4 नहीं हो सकता है, ठीक है। 45 4 is not applicable here, मतलब यहां पर क्या एप्लीकेबल होगा? 9 भी एप्लीकेबल होगा सिर्फ। बोलिए ना बेटा, 9 बी। 45 4 काजल, 43 4 नहीं बेटा। चलो आगे बढ़ते। अब पार्टनर जा रहा है तो उसको देना पड़ेगा ना कुछ। To settle a cash balance, to balance of 20 lakhs, उसके अकाउंट में 20 लैक्स पड़ा, उसको सेटल करना है। Lying in the capital account of X, the firm gives the following. सबसे पहले 1 लाख रुपए का उसको कैश दिया, उसके बाद स्टॉक इन ट्रेड दिया, कितने का? फर्म ने ये स्टॉक इन ट्रेड 10,000 में खरीदा था, बराबर। और आज उसकी एफएमवी कितनी है, जब वो छोड़ के जा रहा है तभी 40,000 उसकी एफएमवी है, ठीक है। बाद में मैं आपसे आंसर पूछूंगा। और फर्म ने उसको प्लॉट ऑफ लैंड दिया, उसकी आज वैल्यू 18,60,000 है, बुक वैल्यू 18,60,000 है, मार्केट वैल्यू भी 18,60,000 है, चलो बहुत अच्छी बात है। और फर्म ने 60,000 में खरीदा था, कभी खरीदा था बहुत पहले 1985-86, and FMV as on 1/4/2001 is 1,10,000, ठीक है। अब मेरे को बताना 45 4 तो आउट ऑफ क्वेश्चन आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में डाल के बोल दिया क्योंकि रिवैल्यूएशन नहीं है। 9 बी लगेगा, 9 बी में क्या लगेगा? 9 बी में पार्टनरशिप फर्म पार्टनर को क्या देती है तो लगता है, क्या देती है? पैसा देने पे लगता है क्या? नहीं लगता है। तो ये वाली चीज पे कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अरे आर यू क्लियर? हाँ, स्टॉक इन ट्रेड जो दिया है उस पर पीजीबीपी लगेगा और जो असेट दिया है उस पर फर्म को कैपिटल गेन्स लगेगा। Is everyone clear with this? तो कंप्यूटेशन करते हैं हम लोग अभी, ठीक है। Assessing officer wants to invoke 45(4 to tax capital gains in the aforesaid case. 45(4 is not applicable in this case. Income will be computed in the hands of XY associates under 9B read with section 28 and 45(1 as follows. अब जो प्लॉट ऑफ लैंड है उसके ऊपर तेरे को इंडेक्सेशन मिलेगा क्योंकि वो कैपिटल गेन्स है और लॉन्ग टर्म है, और जो स्टॉक इन ट्रेड है उस पर डायरेक्टली 30,000 रुपीज के ऊपर टैक्स लगेगा, 40 minus 10। Is everyone clear with the computation? ये नॉर्मल कंप्यूटेशन है तेरा। अरे is everyone clear with this calculation?
यहां पर इंडेक्सेशन कैसे आया 301 का 2020-21 का, क्योंकि 2021 में असेट ट्रांसफर हो रहा है ना, बराबर। और F M V as on 1/4/2001 ले लिया मैंने क्योंकि वो ज्यादा है, बराबर। 60,000 एक्चुअल कॉस्ट कम है। लेकिन तुमको पता है अब एक AMENDMENT और आ चुका है लास्ट ईयर कि in case of land and building you have to consider the FMV as well as the stamp duty value. तुमको पता है ये चीज लास्ट ईयर AMENDMENT आया था। अब यहां पर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू नहीं है, अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 1,10,000 के बदले 90,000 होती ना तो फिर मेरे को यहां पर 1,10,000 नहीं 90,000 लेना पड़ता था, क्योंकि लैंड और बिल्डिंग के लिए गवर्नमेंट ने AMENDMENT लाया था लास्ट ईयर। ये एफ ए ट्वेंटी का AMENDMENT है, I hope you remember that. तो वो भी केयरफुल रहना, मैंने आपको बता दिया यहां पर ही, एग्जाम में वो भी ट्विस्ट आ सकता है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, दिमाग को और खोलने के लिए। चलो अभी दिमाग खुला तुम्हारा थोड़ा सा, कैसे चलेगा प्रोविजन। अबे इतने सारे लोग हैं लेकिन साला किसी को कमेंट करने के लिए ना तुम्हारे हाथ में तेल लगाए क्या? तेल तेल लगाए मोबाइल खराब हो जाएगा। हाँ, या हाथ दुख रहा है तुम्हारा? शर्म आ रही है तुमको? साले 400 450 लोग देख रहे हैं लेकिन कमेंट करने के लिए तुमको तकलीफ होती है। बददुआ दूंगा मैं तुमको। क्वेश्चन नंबर 2 बाप क्वेश्चन है, पढ़े बाप। A and B are equal partners in Dell Computers, a partnership firm engaged in manufacturing of computers. Balance sheet of the firm immediately before its reconstitution as on 31st of October 2020 is as follows. A, B, scrap of machinery, cash in and cash at bank. ठीक है, बहुत आराम से। Capital account of partner includes revaluation profit, मतलब रिवैल्यूएशन आ गया, मतलब 45 4 अभी आएगा टांग अड़ाने, ठीक है, बराबर, अलॉन्ग विद 9B, बराबर। हाँ, capital account of partner includes revaluation profit. Assets were revalued in 2009 of 11 lakh, out of which 6 lakh 10,000 was credited to A's account and 4 lakh 90 was credited to B's account. तो मतलब इसके अंदर कितना का रिवैल्यूएशन है? ए के अंदर 4 लाख 90 है और सॉरी गलत लिखा, ए के अंदर कितना है 6 लाख 10,000।
और बी के कैपिटल अकाउंट में 4.9 लाख, ठीक है। पेशेंस, हाँ पेशेंस, बहुत अच्छा question. The firm is reconstituted on 31st October. A retires, A गया, and a new partner C joined the firm. ठीक है। Goodwill of the business is given to A. Fair market value of the goodwill is 70 lakhs. Besides, A get 2 lakh by check. The assessing officer wants to invoke 45(4). The credit balance in A blah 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 जो भी है, ठीक है। अब जरा ध्यान से पूरे क्वेश्चन को अच्छे से इवैल्यूएट करते हैं। फर्म में से एक पार्टनर जा रहा है, दूसरा आ रहा है, ठीक है, एक जा रहा है, दूसरा आ रहा है, रिकॉन्स्टिट्यूशन हो गया, हाँ हो गया, ये रिकॉन्स्टिट्यूशन हो गया, ठीक है। अब रिकॉन्स्टिट्यूशन पे तुम सपोज पार्टनर ए हो, आप जा रहे हो, तो मैं आपको क्या दे रहा हूं, what am I giving to you, बताओ ना मुझे। हाँ मेरे को बताओ, मेरे को क्लियरली लिख के बताना कमेंट बॉक्स में, मैं आपको क्या क्या दे रहा हूं, प्लूरल बोल रहा हूं, सिंगुलर नहीं, क्या क्या दे रहा हूं, आप जा रहे हो तो। ऋषभ बहुत मारूंगा साले, हाथ हाथ पेन हो रहा है बोलेगा तो। मैं आपको क्या क्या दे रहा हूं बताओ, मेरे को अच्छे से नाम लिख के बताना इन सब। हाँ मैं आपको पैसा दे रहा हूं और साथ साथ में मैं आपको, बोलो ना, फर्म आपको क्या क्या दे रही है बताओ, फर्म आपको क्या दे रही है, ये फर्म है, फर्म कौन होता है, स्पेसिफाइड एंटिटी, ये पार्टनर है, पार्टनर कौन होता है, specified person. Partnership firm partner को क्या क्या दे रही है, goodwill which is a capital asset and cash which is not a capital asset, not stock in trade, दोनों भी नहीं है वो, बराबर। तो मुझे बताओ सबसे पहले 45(4 लगेगा कि नहीं लगेगा? 45(4, 45(4 अट्रैक्ट होगा। 45(4 अट्रैक्ट करने के लिए B plus C minus D, can I say this will be B, this will be C, और D हम लोग ढूंढ लेंगे बैठ के, कौन सी बड़ी बात है। तो how much is B? B is 2 lakhs. How much is the capital asset which is transferred by the firm to the partner? 70 lakh का गुडविल पार्टनरशिप फर्म अपना किसको दे रहा है, पार्टनर को दे रहा है, बोल रहा है लेके जा गुडविल जा। तो कहना इसे B plus C is equal to 72 lakhs, the answer is 72 lakhs. What is D? D is nothing but capital account. Capital account, लेकिन उसमें से रिवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट है वो लेस करना पड़ेगा। तो कहना इसे this is 2390 D. Is everyone clear? This is B 2 lakh, C 70 lakhs and D 2390, and the differential amount 48 lakh 10,000 will be chargeable as capital gains under section 45(4). Is everyone clear with this?
पक्का। अब मुझे बताओ क्या ये असेसी नाइन बी का कंडीशंस भी फुलफिल कर रहा है? नाइन बी ऐसा लिख के नीचे लिखो ना तो समझ में नहीं आएगा आप यस किसके लिए बोल रहे हो। ऐसा लिखो nine B conditions are also fulfilled, या ऐसा लिखो यस फुलफिल्ड। क्या नाइन बी के कंडीशंस भी इसको अभी अट्रैक्ट हो सकते हैं? क्योंकि गवर्नमेंट ने बोला है दोनों सेक्शन साथ में लगाएंगे हम। <laughs> नाइन बी कब अट्रैक्ट होता है? जब एक फर्म अपने पार्टनर को असेट या क्या देती है, स्टॉक इन ट्रेड। देखो इसने अपने पार्टनर को असेट दिया है, स्टॉक इन ट्रेड नहीं दिया, लेकिन असेट तो दिया है ना, दिया है कि नहीं दिया है? हाँ, अरे दिया है ना। अब नाइन बी लगाएंगे इस पे। अब देखो नाइन बी लगाते समय मैं वो जो सेंटेंस था ना उसको मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको। मुझे बताओ नाइन बी लगाते समय, सुनो घाई नहीं करना, सेल कंसिडरेशन नाइन बी के अंदर एफएमबी को सेल कंसिडरेशन लेना पड़ता है सत्तर लाख, बराबर। अरे भाई एफएमबी को सेल कंसिडरेशन लोगे ना सत्तर लाख। दूसरा सवाल मेरे को ये बताओ, ये जो गुडविल जो दे रहा है फर्म अपने मर्जी से दे रहा है, लेके जा गुडविल सत्तर लाख की, ये गुडविल फर्म की परचेज गुडविल है कि सेल्फ जनरेटेड है? ये मेरे को सोच के बताओ, आपके सामने ही आंसर है बोर्ड के ऊपर, ये बोर्ड पे लिखा कहीं नहीं है, दिमाग से सोचो, ये परचेज गुडविल है या सेल्फ जनरेटेड है? ये परचेज गुडविल है या सेल्फ जनरेटेड है? अरे भाई इंजमाम तू आंसर मत निकाल भाई, आंसर मत निकाल, कैपिटल गेन्स पूछा ही नहीं मैंने। ये सेल्फ जनरेटेड गुडविल है, ऐसा काय को, अगर ये परचेज गुडविल होती तो बैलेंस शीट में इसका मेंशन होता। अरे ये कंपनी की सेल्फ जनरेटेड गुडविल है, परचेज गुडविल नहीं है, परचेज गुडविल बैलेंस शीट में दिखती है। ये सेल्फ जनरेटेड गुडविल है ना इसकी, वो ट्रांसफर कर रहा है उसको, बराबर। तो मेरे को बताओ फोर्टी फाइव फोर कैसे अट्रैक्ट होगा? बहुत आराम से, मैं एक एक लाइन ऊपर हाइड करके, ये दिया इसने फर्म को असेट, ठीक है, ये फोर्टी फाइव फोर हो गया, ठीक है। नाइन बी, नाइन बी बहुत आराम से बेटा, प्लीज पेशेंस रखना। Can I say the cost of acquisition and cost of improvement of self-generated goodwill is all going to be always nil? बराबर? अरे nil होगा ना।
अब देखो अगर कैपिटल गेन 70 लाख होगा ना तो फर्म को आप बोल सकते हो डबल टैक्सेशन हो रहा है। कैसे डबल टैक्सेशन हो रहा है मुझे बताओ? क्या ये 48 लाख 10,000 के अंदर ऑलरेडी टैक्स लगा है 70 लाख के ऊपर? क्या इस 48 लाख 10,000 में भी 70 लाख इंक्लूडेड है? कंप्लीटली नहीं, लेकिन प्रोपोर्शनेटली तो इंक्लूडेड है ना। तो अभी जरा अच्छे से देख लो कितना अमाउंट 45 4 में, कितना अमाउंट 45 4 में, मेरे को ना थोड़ा लॉजिकली सब लोग आंसर देना, लॉजिकली इसके अंदर गुडविल के वजह से कितना अमाउंट है और पैसे के वजह से कितना अमाउंट है, ये बताओ बेटा। यही कैचिंग पॉइंट है, यही समझ में अच्छे अच्छे एक्सपर्ट के नहीं आया अभी तक। इस 48 लाख 10,000 में दो चीज के ऊपर आपको कैपिटल गेन्स लग रहा है, एक तो पैसे पे भी लगा रही है गवर्नमेंट और गुडविल पे भी लगा रही है। तो पैसे पे कितना लगा रही है और गुडविल पे कितना लगा रही है? कहना इसे 2 लाख रुपया पैसे के वजह से लग रहा है और 46 लाख 10,000 गुडविल की वजह से लग रहा है। अब प्रोविजन पढ़ना है यहां पर, शायद पल्ले पड़ जाए, नहीं पल्ले पड़े तो मैं हूं ना। Consequential amendment is made in section 48 to provide that in case of specified entity the amount included in the, बहुत आराम से पढ़ना, द एक एक वर्ड अगर सुनोगे नहीं ना तो फिर आप खाली रट्टा मार लो फिर, ठीक है। The amount included in the total income of such specified entity under 45(4) which is attributable to the capital asset being transferred shall be reduced from full value of consideration to compute capital gains, to compute income under the head capital gains. मैं फिर से बोल रहा हूं, गोल्डन लाइन को मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, ठीक है। Which is attributed to the capital asset being transferred. 45(4) में जितना भी तेरा कैपिटल गेन्स है, जितना भी तेरा इनकम है, उसमें से जो कैपिटल असेट ट्रांसफर करने के वजह से जो गेन आया है उतना तू आगे जाकर अपने सेक्शन 48 के कैलकुलेशन से लेस कर सकता है। तुमको मेरा प्रोविजन समझ में आया मैंने क्या बोला? अब मेरे यहां पर कैलकुलेशन में 48 लाख 10,000 टोटल 45 4 में चार्ज हुआ है, उसमें से कैपिटल असेट की वजह से कितना चार्ज हुआ है 4610। अरे यार बेटा उतना आगे जाकर तू यहां से लेस कर सकता है। I hope you are clear with this. I don't know whether you got this point और नॉट। इस पे अगर क्वेश्चन बना दिया ना इंस्टीट्यूट, मजा आ जाएगा। अरे is everyone clear? Are you clear?
अच्छा अगर इधर ये दो लाख होता ही नहीं था ना, अगर ये दो लाख होता ही नहीं ना अगर, तो फिर तो फिर तो जितना भी गेन इधर आता पूरा नीचे से लेस कर देता। यस, आगे बढ़ू, हिम्मत है आगे के क्वेश्चंस पढ़ने की तुम में बेटा? इस तरीके का कंटेंट अपन करते करते तो ऐसा कंटेंट करते, नहीं तो नहीं करते। एकदम इनसाइड आउट घुसने का और प्रोविजन को पूरा समझने का। पेपर यही लेवल का आजकल आ रहा है, इसलिए प्रोविजन को समझो, खाली रट्टा मत मारो। हाँ, रिवीजन वीडियोस मेरे अच्छे हैं, काम आएंगे, बहुत काम आएंगे, या किसी दूसरे प्रोफेसर के भी अगर रिवीजन वीडियो से देखना चाहिए आपको। आप जिस भी प्रोफेसर से कंफर्टेबल हो उसके रिवीजन वीडियोस देखो, यूजफुल मटेरियल देखो, मैं मेरे को उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पहले कंटेंट तो स्ट्रॉन्ग कर, खाली revise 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 revise, बस सब कुछ रिवीजन ही होता है क्या जिंदगी में? पहले समझोगे तो रिवाइज कर पाओगे ना बेटा, समझना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत ही बाप क्वेश्चन है, देखो अब यहाँ पर गड़बड़ हो सकती है आपसे कुछ। पढ़े, X, Y and Z are partners, profit sharing four is to three is to three of Shyam Associates, a registered partnership firm. Balance sheet दिया गया, उसका बैलेंस शीट दिया गया, बैलेंस शीट में capital account of X Y Z, कुछ ऑल असेट्स है, ब्रैकेट में देखो other than goodwill and cash and bank balance, ठीक है, गुडविल और कैश एंड बैंक बैलेंस नहीं है, क्यों? क्योंकि गुडविल शायद सेल्फ जनरेटेड होगी, बराबर, और कैश एंड बैंक बैलेंस नीचे अलग से दिया है, करेक्ट? अरे क्लियर है क्या? बढ़ो आगे, अब मैं पढ़ने जा रहा हूं question. Y retires from the firm on November thirtieth two thousand twenty. चलो ठीक है, Y निकल गया, इसको निकालो साले को। Estimated value of firm's self generated goodwill is twenty lakhs, ठीक है। Y is paid seven lakh sixty thousand. Y को कितना पैसा दिया गया बोलो? सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड उसको दे दिए। Thirty percent of the goodwill plus capital account balance on his retirement. तो Y का सेवन सेवन लाख नहीं है, सॉरी सेवन करोड़ सिक्सटी लाख है, सॉरी सॉरी सेवन करोड़ सिक्सटी कैसे आया उसका? ये जितना भी फर्म का गुडविल था उसमें से बोला ले भाई तेरा तीस परसेंट तू ले, ठीक है, और तीस परसेंट का उसको पैसा दे दिया, और बचा जो था उसका वन करोड़ सिक्सटी लाख तो उसके कैपिटल अकाउंट में ही है, तो बीस करोड़ का तीस परसेंट छह करोड़ हुआ, प्लस वन करोड़ सिक्सटी लाख तो उसको देना ही पड़ेगा, तो टोटल कितना दे दिया फर्म ने बोलिए? हाँ, सेवन करोड़ सिक्सटी लाख। आराम से सुनना भी। The firm is continued by the remaining partner X and Y, X and Z, profit sharing ratio four is to three. Overdraft is taken from SBI. अभी इतना बड़ा अमाउंट उसको देने का, उसके बैंक अकाउंट में देना है, तो ओवरड्राफ्ट लेना पड़ा बेचारों को। Overdraft was taken from SBI to finance retirement payment to Y. Capital account of Y as on November 30th, 2020 includes revaluation being transferred from surplus.
On Jan 10, 2015, the AO wants to invoke section 45(4) in this case, Sham Associates. The assessee firm is of the view that there is no transfer of goodwill of the firm, as even after the retirement of Y, the firm the firm remains the owner of the goodwill. ये लास्ट दो लाइन है ना, बहुत अच्छे से सुनना, ये लास्ट की तीन लाइन बराबर से पढ़ लेना, ठीक है। फिर हम लोग इस पे चर्चा करते हैं इस क्वेश्चन पे। चलो पढ़ो क्या हो रहा है इस क्वेश्चन के अंदर, और लास्ट की तीन लाइनें भूलना मत, ठीक है। आपके पास भी शीट तो होगी मेरे हिसाब से, अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। हाँ सुन लो अभी मेरा एक एक सवाल सुनो। पहला सवाल, फर्म पार्टनर को क्या दे रहा है? गुडविल दे रहा है कि पैसा दे रहा है? गुडविल ट्रांसफर कर रहा है कि पैसा दे रहा है? पहला सवाल, इस सवाल का पहले जवाब दो क्वेश्चन के अंदर अच्छे से देखकर। फर्म पार्टनर को क्या दे रहा है? गुडविल दे रहा है कि पैसा दे रहा है? नहीं, गुडविल नहीं दे रहा है। श्रेया श्रेष्ठ झा, इतना बड़ा नाम मेरी माँ, श्रेया श्रेष्ठ झा, गुडविल नहीं दे रहा है, क्वेश्चन पढ़ लेना। फर्म पार्टनर को गुडविल नहीं दे रहा है, एक अमाउंट पे कर रहा है। चेक करो, चेक करो, पिछले क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में फर्क है। पिछले क्वेश्चन के अंदर देखोगे ना अगर आप, यहां देखना, goodwill of the business is given to A, दिखता है? अलग कलर से लिखता हूं, दिख रहा है? यहां पर गुडविल वुडविल नहीं दिया है, तेरा जितना भी गुडविल का शेयर है उतना पैसा ले ले, गुडविल वुडविल के साथ दोस्ती नहीं चलती हमारी, गुडविल हमारे पास ही रहेगी, पैसा ले निकल। तुमको दोनों क्वेश्चन का डिफरेंस समझ में आया क्या? पहले ये बोलो। गुडविल हमारी रहेगी फर्म की, तू निकल यहां से, बिना गुडविल के निकल, अपनी खुद की गुडविल बनाना बाद में जाकर। पहले ये बता दो क्या आपको ये डिफरेंस समझ में आया? यहां पर मैं आपको गुडविल नहीं दे रहा हूं, पैसा दे रहा हूं। हाँ, जितनी भी गुडविल का तेरा है हक उतना पैसा ले निकल। तो मुझे बताओ, पार्टनरशिप फर्म पार्टनर को क्या दे रही है? हाँ, फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है, पार्टनरशिप फर्म पार्टनर को क्या दे रही है? पैसा दे रही है। अब अगर पैसा देगी तो नाइन बी अट्रैक्ट हो सकता है क्या? बताओ मुझे, नाइन बी कब अट्रैक्ट होता है? जब आप पार्टनर को या तो असेट देते हो, कैपिटल असेट या स्टॉक इन ट्रेड। मैं ये दोनों में से कुछ भी नहीं दे रहा हूं, तो नाइन बी अट्रैक्ट नहीं हो सकता है। लेकिन क्या मैं फोर्टी फाइव फोर अट्रैक्ट करूंगा? क्या फोर्टी फाइव फोर अट्रैक्ट होगा? फोर्टी फाइव फोर दो चीज देने पर अट्रैक्ट होता है, पैसा देने पर भी अट्रैक्ट होता है और कैपिटल असेट देने पर भी अट्रैक्ट होता है। अब दोनों में से एक चीज तो दे रहा हूं ना मैं आपको, अरे मैं बी दे रहा हूं आपको, सी नहीं दे रहा हूं, चलो बी तो दे रहा हूं ना, तो बी माइनस डी करके कैलकुलेशन करना पड़ेगा मुझे फोर्टी फाइव फोर के अंदर। I hope it is clear to all of you. Therefore अब कैलकुलेशन देखो, व्हाट इज बी? यहां पर सी कुछ नहीं है, सिर्फ बी है, क्योंकि फर्म पार्टनर को गुडविल नहीं दे रहा है, गुडविल के लिए पैसा दे रहा है। फोर्टी फाइव फोर बी सेवन करोड़ सिक्सटी इतना मिला। And what is D? D is one crore twenty. One crore twenty कैसे आया? Capital account, capital account one crore sixty है, लेकिन उसमें से चालीस हजार रुपया तुम्हारा, चालीस लाख रुपया तुम्हारा क्या है? यहां पर देखो रिवैल्यूएशन है, तो रिवैल्यूएशन को आपको कैपिटल अकाउंट में नहीं लेना है। I hope it is clear to you.
बराबर। हितेश्वर अगला अगला क्वेश्चन पढ़ के समझ में आ जाएगा क्या है। अरे is everyone clear with this particular question यार? 6 करोड़ 40 लाख पे फर्म टैक्स भरेगी 45 फोर में, नाइन भी अट्रैक्ट नहीं होगा। नाइन भी अट्रैक्ट करने के लिए आपको या तो कैपिटल असेट या स्टॉक इन ट्रेड ट्रांसफर करना पड़ेगा। फर्म ने ये दोनों में से कुछ भी ट्रांसफर नहीं किया है, फर्म ने पैसा दिया, रोकड़ा दिया, रोकड़ा दोगे तो 45 फोर लगेगा, नाइन भी नहीं लगता है। क्लियर है? अब इस क्वेश्चन के बाद मेरा एक आखिरी सवाल है आप लोगों से, वो ये है, मुझे बताओ ये सब होने के बाद, ये रिकॉन्स्टिट्यूशन होने के बाद गुडविल किसके पास है? Who is the owner of goodwill? Who is the owner of goodwill? अरे ओनर ऑफ गुडविल तो फर्म ही है ना अभी भी, बराबर। अब अगर आगे जाकर गुडविल तो मेरे पास ही, अगर ये गुडविल फर्म किसी को ट्रांसफर करती है तो क्या फर्म को टैक्स लगेगा? हाँ बोलिए। अगला क्वेश्चन उसी पे डिपेंडेंट है। In the above case Shyam and associates having X and Y Z as partner, अब तीन में से दो ही बचे, transfers goodwill self generated of the business to an outsider on 20th August 2021 for 24 lakhs, 24 crore sorry, expenditure on transfer is what 3 lakhs. अब इसको टैक्स कैलकुलेशन लगी हो कैसे? 24 करोड़ का सेल कंसिडरेशन, आराम आराम से, सेल्फ जनरेटेड है तो नील, नील बराबर, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो नील आ जाएगा, सेल्फ जनरेटेड गुडविल का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नील होता है, एंड एक्सपेंसेस ऑन ट्रांसफर 3 लाख रुपए, ठीक है। अब मुझे बताओ क्या अब मैं इसका 24 करोड़ में से 3 लाख निकालू, क्या बचता है? 24 करोड़ ही पकड़ो उसको, तो क्या बचेगा? 23 करोड़ 97 लाख। मुझे बताओ क्या उसके अंदर ऑलरेडी कुछ अमाउंट ऑलरेडी यहां पर टैक्स हो चुका है? डबल टैक्सेशन नहीं हो जाएगा? क्या 7 करोड़ 60 लाख में जो मिस्टर वाई का शेयर था, जो उसको पैसा दिया था, वो गुडविल पे ऑलरेडी आपने टैक्स लगा के रखे हो? अरे बोलो ना भाई, वो गुडविल के लिए दिया था ना उसको पैसा। बेटा डबल टैक्सेशन हो जाएगा, ये चीज दिमाग में रखना। डबल टैक्सेशन किसी भी सर्कमस्टेंस में इनकम टैक्स में पॉसिबल नहीं है, होना ही नहीं चाहिए, डेफिनेटली होगा। और इसीलिए गवर्नमेंट ने यहां पर आपको 6 करोड़ रुपए का रिलैक्सेशन दिया है। अब आप बोलोगे 6 करोड़ कैसे आया? अरे भाई मिस्टर वाई को आपने टोटल 7 करोड़ 60 लाख रुपया दिया था, ठीक है, उसमें से 6 करोड़ रुपया, 1 करोड़ 60 लाख तो चलो उसका कैपिटल अकाउंट में जो बैलेंस था वो दिया था, लेकिन 6 करोड़ रुपया क्यों दिया ऐसी टाइम पास के लिए? उस 6 करोड़ रुपए के ऊपर आपने ऑलरेडी टैक्स भर के रखा है। वही चीज को तो यहां पर रिलैक्सेशन देने के लिए ये पर्टिकुलर पॉइंट आया है बेटा कि consequential amendment has been made in 48 to provide that in case of specified entity the amount included in the total income of such specified entity under 45(4) which is attributable to the capital asset transfer shall be reduced from full value of consideration to compute capital gains chargeable under the head capital gains. This is calculated in the manner to be prescribed. This is to mitigate the double taxation which may have happened, but for this provision in a situation where an asset which was revalued and for which income under 45(4) was brought to tax is transferred subsequently by the specified entity. अगर इस 6 करोड़ रुपए के ऊपर आप यहां पर से रिडक्शन नहीं दोगे तो ये एक क्लियर कट क्या हो जाएगा, clear cut, clear cut double taxation हो जाएगा। इसलिए आपको यहां से 6 करोड़ रुपया लेस करना पड़ेगा बेटा। यही तो रिलैक्सेशन दिया है गवर्नमेंट ने। लेकिन अब इसको कैसे लेस करोगे, क्या लेस करोगे? गवर्नमेंट ने बोला इन सब चीज के लिए हम क्या करेंगे, हम प्रॉपर रूल्स लाएंगे। अब वो प्रॉपर रूल्स क्या होंगे वो मुझे खुद को नहीं पता है, क्योंकि अगर आप देखोगे यहां पर भी गवर्नमेंट ने बोला है we will calculate this in a prescribed manner later on. यहां पर भी अगर आप देखो तो गवर्नमेंट ने बोला हम बताएंगे इसका टोटल एग्जैक्टली इसका रिडक्शन कैसे होगा, क्या होगा, हम आगे प्रिस्क्राइब करेंगे। अभी जो हम लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं और जो मैंने आपको बताया, ये मैंने लॉजिकल बेसिस पे बताया, सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से नहीं बताया, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का रूल और रेगुलेशन क्या बोलता है मुझे खुद को नहीं पता है। अभी मैंने जो भी कैलकुलेशन बताया वो लॉजिकल बेसिस पे बताया। I hope you are clear with this. यहां से रिडक्शन करने का रीजन सिर्फ एक ही है, क्योंकि अगर रिडक्शन नहीं करोगे तो यहां पर हो जाएगा क्लियर डबल टैक्सेशन। इस 24 करोड़ रुपए के ऊपर दो बार टैक्स लग जाएगा आपको। अरे is it clear to all of you? गला दुख गया मेरा। तो ये है ये भयंकर AMENDMENT, एक घंटे से ज्यादा तो इसी को लग गया। तो यहां पर अभी हम लोग आज का सेशन रोकते हैं, ठीक है। मजा आया आप लोगों को? और थोड़ी देर पहले कोई बोल रहा था, <laughs> कोई तो था वो, ये बहुत इजी है सर, AMENDMENT तो बहुत आसान है सर, कोई तो था वो, कौन किधर गया उसको पकड़ो। मजा आया तो अभी फटाफट शेयर कर डालो इस वीडियो को। अभी मैं वीडियो डालने नहीं वाला, उसको प्राइवेट कर दूंगा, ठीक है। चलो bye all of you, take care. तो hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। So yesterday we started with the amendments which are relevant for May 22 exams. Again I am saying these amendments lecture is relevant for those students who have given their exams in earlier attempt and they have not been able to clear. ठीक है, अगर आप ऑलरेडी मेरा मई 22 या नवंबर 22 का रेगुलर या फास्ट ट्रैक बैच कर रहे हो तो आपके बैच के साथ ये सब कुछ कवर हो जाएगा। Thank you Ram, congratulations for your great achievement. तो चलिए शुरू करें, चलो इजाजत दो, shall we start?
Shall we start? तो आज का पहला AMENDMENT, AMENDMENT number nine, AMENDMENT number eight तक हम लोग ने कल कर लिया था। बहुत ही जबरदस्त और भयंकर AMENDMENT था, ठीक है। तो AMENDMENT नंबर नाइन आज शुरू करेंगे, एक छोटा सा AMENDMENT है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं towards some big amendments today also. ये एक छोटा सा AMENDMENT है, ठीक है, पे अटेंशन प्लीज। टेन फोर डी करके एक सेक्शन आया था last year which talks about specified fund. Specified fund की कुछ इनकम्स एग्जेम्प्ट हो जाएगी अंडर सेक्शन टेन फोर डी। वो कौन सी इनकम होगी वो यहाँ पर लिस्ट दी गई है, ठीक है। अब यहाँ जो भी लिखा है ये सब कुछ पिछले साल था ऑलरेडी। अब स्पेसिफाइड फंड का मतलब क्या होता है, what do you mean by specified fund? उसमें एक चेंज आया है। चेंज क्या है सुन लो कान खोल के। स्पेसिफाइड फंड की इनकम गवर्नमेंट ने पिछले साल एग्जेम्प्ट की थी टेन फोर डी के अंदर, फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी का AMENDMENT था कुछ। अब स्पेसिफाइड फंड का मतलब क्या होता है सर? स्पेसिफाइड फंड का मतलब क्या होता है वो यहाँ नीचे लिखा गया है। अब पिछले साल तक स्पेसिफाइड फंड में सिर्फ ये कवर था, अब गवर्नमेंट ने स्पेसिफाइड फंड में एक और इंसान को, इंसान तो नहीं बोलूंगा, एक और एक और कैटेगरी को एड बैक कर दिया। तो till last year specified fund one has only one thing, now specified fund will have two things from finance act 2021। अब ये सेकंड चीज क्या है जरा गौर से देखना, समझने की कोशिश करते हैं इसको, ठीक है। अब पिछले साल क्या था सर स्पेसिफाइड फंड में, चलो वो भी मैं एक बार आपको बता देता हूं अगर आप चाहते हो, अगर वो सुनना चाहते हो तो। सर पिछले साल क्या था स्पेसिफाइड फंड में? Specified fund is a fund which is incorporated in India in the form of trust, company, LLP और बॉडी कॉर्पोरेट, जिसके पास कैटेगरी थ्री एआईएफ का सर्टिफिकेट है और जो आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है और जिसके सारे यूनिट्स नॉन रेसिडेंट्स के पास है अदर देन स्पॉन्सरर और मैनेजर। ये प्रोविजन पिछले साल की बुक में भी होगा, आप जाकर चेक कर लेना, ठीक है। There is nothing new in this. Now what is new? Specified fund में गवर्नमेंट ने सेकंड कैटेगरी ऐड कर दिया है। This is the second category in the specified fund definition, second category. ये पूरा एब्सोल्युटली नेक्स्ट फ्रेश कैटेगरी है ये पूरी, ये पिछले साल तक नहीं था, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, ध्यान से सुनना पड़ेगा, थोड़ा सी टेक्निकल अमेंडमेंट्स है। आज के लेक्चर में बहुत सारे टेक्निकल अमेंडमेंट्स आने वाले हैं, तो उसकी टेक्निकलिटीज को समझना पड़ेगा अपने को साथ में। तो सेकंड पॉइंट क्या बोलता है, investment division of an offshore banking unit which has been blah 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 blah. लेकिन उससे पहले अपने को इस फ्रेज का मतलब समझना पड़ेगा, किसका? Investment division of an offshore banking unit का मतलब क्या होता है। इस फ्रेज का तो पहले मतलब समझ लेते हैं, उसका मतलब नीचे गवर्नमेंट ने डिफाइन किया है। देखो, investment division of an offshore banking unit का मतलब क्या होता है? It means an investment division of a banking unit of a non-resident located in IFSC as referred in section 80 LA and which has commenced operation on or before 31st March 2024. Now listen carefully, what technical amendment है। इसकी टेक्निकलिटी को समझने के लिए कुछ एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं मैं, ठीक है। जैसे स्टैंडर्ड चार्टर्ड, ये कहां की बैंक है? यूके की बैंक है, इंडिया में एक नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। Standard Chartered is UK bank, India में नॉन रेसिडेंट। अब अगर ये आईएफएससी में जाती है, ठीक है, और उधर एक इन्वेस्टमेंट डिवीजन खोलती है, इन्वेस्टमेंट डिवीजन कौन? स्टैंडर्ड चार्टर्ड यूके, ठीक है। तो इस स्टैंडर्ड चार्टर्ड यूके के इन्वेस्टमेंट डिवीजन को जो आईएफएससी के अंदर है उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Investment division of an offshore banking unit. Check करो नीचे, जिसका ऑपरेशन 2024 के पहले शुरू हो जाना चाहिए, एक गवर्नमेंट ने कट ऑफ रखा है, चेक करो। अरे इज इट क्लियर? बोलिए। बहुत गरीब हूं मैं बेटा, पैसे नहीं मेरे पास। गुड इवनिंग। आप रोजाना एक ही टी शर्ट पहनते हो सर? हाँ बेटा, पैसे नहीं है, गरीब हूं मैं बहुत। टी शर्ट वी शर्ट दिलवा दो मुझे यार। देयरफॉर अगर कोई नॉन रेसिडेंट बैंक है, जैसे सिटी बैंक है, जैसे एचएसबीसी है, जैसे स्टैंडर्ड चार्टर्ड है, अगर वो आईएफएससी के अंदर जाकर अपना एक इन्वेस्टमेंट डिवीजन खोलता है, देखो एक बैंक के अंदर बहुत सारे डिवीजन होते हैं, उसमें से एक डिवीजन होता है इन्वेस्टमेंट डिवीजन। वो वो डिवीजन क्या करता है? बैंक के लिए इन्वेस्टमेंट संभालता है। बैंक कहां कहां इन्वेस्ट करे, कहां कहां इन्वेस्ट ना करे, कहां से पैसा रिटर्न्स कमाए एक्सेट्रा। तो ये बैंक के पास इतना सारा पैसा होता है, बैंक करेगा क्या इतने पैसे का? तो बैंक के इन्वेस्टमेंट डिवीजन का अगर आप आईएफएससी में जाकर यूनिट खोलोगे तो उस इन्वेस्टमेंट डिवीजन को आप बोलोगे investment division of offshore banking unit, बराबर। अब इसको गवर्नमेंट ने बना दिया स्पेसिफाइड फंड। कब बनाया? When an investment division of an offshore banking unit which has been granted a certificate of registration as category 1 foreign portfolio investors under the SEBI regulations and which has commenced operations on or before 31st March 2024 and fulfills such other conditions, ये सब बोल बच्चा ने कुछ खास नहीं है इसके अंदर, and fulfills such other conditions including maintenance of separate accounts for its investment division as may be prescribed. Moral of the story का मतलब क्या है इस पर्टिकुलर AMENDMENT का, कि इस सेक्शन के अंदर अब दो स्पेसिफाइड फंड है, एक स्पेसिफाइड फंड ऑलरेडी ऊपर था, अब सेकंड स्पेसिफाइड फंड है एक नॉन रेसिडेंट का इन्वेस्टमेंट डिवीजन जो आईएफएससी के अंदर लोकेट है, 2024 के पहले ऑपरेशन शुरू करता है, तो उसको भी इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर ये सारी इनकम के ऊपर एग्जेम्पशन मिलना शुरू हो जाएगा। Is everyone clear with this? Academically मुझे नहीं लगता है ये कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट AMENDMENT है। Is everyone clear? तो मैं आगे बढ़ता हूं। पहले मैं प्लीज जैसे हो जाएगा ना, एक AMENDMENT हो जाएगा तो प्लीज रिस्पॉन्ड कर दो फटाफट, ताकि समय बर्बाद नहीं हो मेरा भी और आपका भी। अगले AMENDMENT की तरफ बढ़ता हूं। दो नए सेक्शन गवर्नमेंट ने लाए, सेक्शन 10(4E, 10(4F। अब सेक्शन 10 है तो AMENDMENT है और क्या, 10(4D पिछले साल लाया था, 10(4E, 4F इस साल लाया। अब इसमें छोटे छोटे दो AMENDMENT किए, ठीक है। अब इसमें क्या AMENDMENT किया है चलो देख लेते।
पहला AMENDMENT इसके अंदर दो नए सेक्शन है, एब्सोल्युटली न्यू सेक्शन है, कोई पुराने सेक्शन नहीं है, अभी इसी साल आए हैं। ए वाई 22-23 से पहली बार ये सेक्शन आए, इससे पहले सेक्शन थे ही नहीं। पहला AMENDMENT क्या है, जरा गौर से देख लेना। अगर कोई नॉन रेसिडेंट, सुन लो मैं जो हाईलाइट कर रहा हूं चीजें बराबर से आप अपनी बुक में भी हाईलाइट कर लो। अगर कोई non resident non deliverable forward contract जो उसने किसी ऑफशोर बैंकिंग यूनिट के साथ किया है जो आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है, वो अगर वो ट्रांसफर करता है तो उसको ट्रांसफर करने पे जो भी टैक्स आएगा वो गवर्नमेंट एग्जेम्प्ट कर देगी। तो कंडीशन सुन लो, ट्रांसफर कौन कर रहा है? नॉन रेसिडेंट कर रहा है। क्या ट्रांसफर कर रहा है? नॉन डिलीवरेबल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। वो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट आपने किसके साथ एंटर किया है? एक ऑफशोर बैंकिंग यूनिट जो आईएफएससी के अंदर लोकेटेड है, जिसका ऑपरेशन 2024 के पहले शुरू होना चाहिए। तो अगर मैं एक नॉन रेसिडेंट हूं, मैं अगर आपके साथ, आप कौन हो? एक ऑफशोर बैंकिंग यूनिट जो आईएफएससी के अंदर है, आपके साथ जो non deliverable forward contract enter किया था, बैंक के साथ ही करते हो ना फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, और किसके साथ करोगे? तो वो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अगर मैंने ट्रांसफर किया 2024 के पहले ऑपरेशन शुरू हुआ है, तो उससे जो भी कैपिटल गेन्स आएगा वो एग्जेम्प्ट है। चेक कर लो सेक्शन 10(4E में। Is everyone clear with 10(4E? Please बताइए। उसी तरीके से एक और छोटा AMENDMENT आ गया 10(4F। क्या AMENDMENT आया, गौर से सुनना जरा प्लीज। यहां पर देखो, यहां पर आईएफएससी है, ठीक है, यहां पर एक नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। इस नॉन रेसिडेंट ने आईएफएससी के एक यूनिट को लीज पर दिया है, क्या? एयरक्राफ्ट, ठीक है। बदले में ये इसको रॉयल्टी देता है, या अगर फाइनेंस लीज पे दिया है तो इंटरेस्ट देता है, फाइनेंस लीज पे दिया तो इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये अगर एक नॉन रेसिडेंट किसी आईएफएससी के यूनिट को लीज पर एयरक्राफ्ट देता है, बदले में अगर रॉयल्टी या फाइनेंस लीज पर दिया है तो इंटरेस्ट कमाता है, तो ये दोनों चीज गवर्नमेंट ने इसके हाथ में क्या कर दी है? एग्जाम कर दिए। चेक करो। और हेलीकॉप्टर में और एयरक्राफ्ट में इन्होंने हेलीकॉप्टर को भी इंक्लूड कर दिया, चेक करो। एग्जाम क्या किया है? Any income of non resident by way of what? Royalty और interest on account of lease of aircraft paid by a unit of IFSC. IFSC का यूनिट पे कर रहा है, ठीक है। If the operations are commenced on or before 31st March 2024, और एयरक्राफ्ट को डिफाइन किया है, एयरक्राफ्ट में सिर्फ एयरक्राफ्ट नहीं आएगा, हेलीकॉप्टर भी आ जाएगा और उनके इंजन और कोई भी पार्ट भी आ जाएंगे। Is everyone clear with this? ये डायग्राम कॉपी कर लेना। Is everyone clear with this? बोलिए बेटा लोग, इसका फोटो ले लेना और ये कॉपी कर लेना, ठीक है।
छोटे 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 बहुत सारे ऐसे मिसाइल छोड़ा इंस्टीट्यूट ने। इंस्टीट्यूट क्या, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंस्टीट्यूट को क्या गाली दे सकते हो, उनकी क्या गलती है बेचारों की, ये तो गवर्नमेंट ने लाया है सब कुछ। और let me tell you very clearly, ये सब पिछले साल ही आया ना, टेन फोर ई फोर एफ पिछले साल ही आया, बराबर। फाइनेंस एक्ट 21 की AMENDMENT से नए सेक्शन है, मतलब ये लोग कुछ भी सोचे सम, समझते नहीं, AMENDMENT लेकर आ गए, AMENDMENT लेकर आ गए तो इसको थोड़ा सा तो मतलब दो चार साल तो रहने दो। अब फाइनेंस एक्ट ट्वेंटी, फाइनेंस बिल 2022 में जो अभी बजट आया ना फर्स्ट फेब को, उसमें ये सारे सेक्शंस में इन्होंने कुछ ना कुछ चेंजेस किया है, निकाला नहीं है बट चेंजेस करना, इसमें ही चेंजेस कर दिया। एक साल तक भी नहीं रख पाए लोग वैसे का वैसा, एक साल के अंदर इसमें चेंजेस करना भी शुरू कर दिए। पता नहीं क्या सोचते रहते लोग यार। ठीक है, now next one, next one might be important, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है एकेडमिकली आपके लिए और प्रैक्टिकली भी, ठीक है। अब government recognise provident fund, statutory fund, इस पे भी इनकी नजर आ चुकी है। Recognise provident fund, statutory fund पे भी इनकी नजर आ चुकी है। जरा गौर से सुनना यहाँ पर क्या है, ठीक है। अच्छा AMENDMENT है, देखने लायक AMENDMENT है। रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड और स्टैट्यूटरी फंड, आपको पता होगा कि रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड से जो भी पैसा मिलता है, स्टैट्यूटरी फंड से जो भी पैसा मिलता है, वो सेक्शन 10 11 में एग्जेम्प्ट होता है, ठीक है। उसमें पब्लिक प्रोविडेंट फंड भी इंक्लूड है, पीपीएफ भी इंक्लूड है, वो सेक्शन 10 11 में एग्जेम्प्ट होता है। उसी तरीके से सेक्शन 10 12 में भी उसका इंटरेस्ट इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट होता है, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने यहाँ पर छेड़खानी कर दी है। क्या छेड़खानी की है, चलो पढ़ते हैं। The above provisions of 10, 11 and 12, 10, 12 have been amended with effect from AY 22-23 to provide that the above exemption shall not apply to interest accrued during the previous year in an employee's recognized provident or statutory provident fund account to the extent it relates to the amount given below. अभी सब्र करना, पेशेंस रखना, ठीक है। गवर्नमेंट ने क्या बोला है, भाई हम इसको एग्जेम्पशन नहीं देंगे। अब कितना नहीं देंगे, कब नहीं देंगे, सबसे पहले एग्जेम्पशन आपको इंटरेस्ट पे नहीं मिलेगा, ठीक है। अब सवाल ये उठ रहा है कितने इंटरेस्ट पे नहीं मिलेगा, तो गवर्नमेंट ने बोला जो नीचे लिखा है ना उतना, ये इधर जितना लिखा है उतने इंटरेस्ट पे आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। मैंने बोला आप बताओ कितना, जरा गौर से सुनना। देखो दो किस्म के कंट्रीब्यूशन होते हैं, एक कंट्रीब्यूशन जिसमें सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉई कंट्रीब्यूट करता है और एक कंट्रीब्यूशन जिसमें एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं। थोड़ा पोर्शन एम्प्लॉई कंट्रीब्यूट करेगा, थोड़ा पोर्शन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा। मैक्सिमम लोगों को सिर्फ इसी के बारे में पता है कि प्रोविडेंट फंड तो सर ऐसा ही होता है ना सर, जिसमें सिर्फ एम्प्लॉयर एम्प्लॉय दोनों कंट्रीब्यूट करेंगे, आधा ये करेगा आधा वो। लेकिन एक कैटेगरी ऑफ प्रोविडेंट फंड ऐसे भी होते हैं जिसमें एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट नहीं करता है, सिर्फ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है, वो भी होता है। अब उन दोनों के बारे में यहाँ पर पॉइंट नंबर ए और बी में बोला गया है। पॉइंट नंबर ए क्या बोलता है, इंटरेस्ट, गवर्नमेंट ने किस पे हाथ किस पे मारा है, गवर्नमेंट ने इंटरेस्ट पे मारा है। किसका इंटरेस्ट, प्रोविडेंट फंड के ऊपर जो बैलेंस पे इंटरेस्ट आता है ना, उस पर पूरा एग्जेम्पशन नहीं देंगे। गवर्नमेंट बोलता है रिस्ट्रिक्शन डालेंगे, बोला कितना डालेंगे, देखो interest on employees provident fund in excess of 2,50,000 per year if the contribution by employee is in a provident fund in which employer also gives his contribution. मतलब अगर कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर प्लस एम्प्लॉई दोनों करते हैं तो आपको एग्जेम्पशन ढाई लाख रुपए तक मिलेगा, ठीक है, उसके अबाव टैक्सेबल।
किसका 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 एग्जेम्पशन? इंटरेस्ट का। लेकिन अगर आपके इसमें contribution is made only by employee and there is no contribution by employer, then the contribution if it is by only employee, then you will get exemption up to 5 lakh rupees. 5 lakh के ऊपर taxable, above is taxable. तो आपको चेक करना पड़ेगा आपका प्रोविडेंट फंड कैसा है। जिसमें दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं तो उसमें ढाई लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर टैक्सेबल। जिसमें सिर्फ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है तो पांच लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर taxable. Are you clear? Please बोलिए। हाँ, तो टैक्स वैक्स कैसे निकालोगे सर इसका? ये सब गवर्नमेंट बोलती है हम इसके लिए रूल्स लाएंगे, नीचे चेक करो, will bring rules for this. इसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस लाएंगे गवर्नमेंट, देखते अभी क्या रूल्स लाती है। हर चीज के लिए रूल्स ही लाते रहोगे तुम, बस इतना कॉम्प्लिकेटेड करोगे प्रोविजन को, कानून को, इसका कोई एंड ही नहीं है बेटा। ठीक है, आगे बढ़ रहा हूं मैं। Next one is also an important amendment academically. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट AMENDMENT है, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। इसमें क्या AMENDMENT किया है गवर्नमेंट? बहुत सारे इंस्टीट्यूशन से एसोसिएशन है जिनको सेक्शन बोर्ड पे देखो 1023C, बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज है, बहुत सारे कॉलेजेस है, बहुत सारे आपके हॉस्पिटल्स हैं। सुन लो अच्छे से, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और हॉस्पिटल्स, इनको गवर्नमेंट ने सेक्शन 1023C में बोला है कि अगर आपकी एनुअल रिसीट एक करोड़ रुपए तक है तो आपको फुल्ली एग्जेम्प्ट है, आपको टैक्स नहीं लगेगा। एनुअल रिसीट अगर एक करोड़ रुपए तक है तो एग्जेम्प्ट है। अगर आप 1023C में एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की तरह रजिस्टर्ड हो या एक हॉस्पिटल हॉस्पिटल की तरह रजिस्टर्ड हो और अगर आपकी एनुअल रिसीट एक करोड़ रुपए तक है तो वो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। अब गवर्नमेंट ने इसमें भयंकर AMENDMENT लाया है और बोला है कि इस एक करोड़ की सीलिंग को हम बढ़ाकर अब पांच करोड़ कर रहे हैं। और गवर्नमेंट ने बोला कि भाई अब से अगर आप एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हो 1023C में रजिस्टर्ड हो या आप हॉस्पिटल हॉस्पिटल हो 1023C में रजिस्टर्ड हो तो आपकी एनुअल रिसीट अगर पांच करोड़ फाइव करोड़ तक भी है तो भी आपको एग्जेम्पशन मिलता रहेगा। फाइव करोड़ के ऊपर जाएगा तो आप पे टैक्स वैक्स लगाने की बात करेंगे। ये पहला AMENDMENT है इस सेक्शन के अंदर। दूसरा AMENDMENT इस सेक्शन में क्या है सुनो। सपोज मैं एक इंस्टीट्यूशन हूं, मैं एक असेसी हूं और मेरे तीन इंस्टीट्यूशन है, एक education institution, second education institution और एक हॉस्पिटल। तो पहले जो लिमिट थी ना वो वन करोड़ वन करोड़ वन करोड़। एक असेसी की अगर तीन इंस्टीट्यूशन है ना तो एक करोड़ एक करोड़ की लिमिट सबके लिए सेपरेटली एप्लीकेबल होती है। मिसाल के तौर पर मैं एक असेसी हूं, मेरा एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, दूसरा एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, तीसरा हॉस्पिटल है, और पहले की रिसीट्स नब्बे लाख है, दूसरे की रिसीट नब्बे लाख है, तीसरे की रिसीट नब्बे लाख है, तो मुझे तीनों इंस्टीट्यूशन पे कोई टैक्स नहीं लगेगा।
प्रोवाइडेड में 1023 सी में रजिस्टर्ड होना चाहिए। लेकिन अब गवर्नमेंट ने बोला अगर एक असेसी का मल्टीपल इंस्टीट्यूशंस है ना, तो सबका रिसीट्स मिलाकर चेक किया जाएगा कि 5 करोड़ क्रॉस होता है कि नहीं होता है। मिसाल के तौर पर अगर अब मेरे पास 3 इंस्टीट्यूशंस है, एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन 1023 सी में रजिस्टर्ड है, दूसरा भी रजिस्टर्ड है और तीसरा वाला से हॉस्पिटल है 1023 सी में रजिस्टर्ड है। अब पहले वाले से मुझे 2 करोड़ का रेवेन्यू रिसीट्स आ रहा है, दूसरे से 2 करोड़, तीसरे से 2 करोड़। पहले इंडिविजुअली चेक करते थे, अब कंबाइंड अगर एक असेसी के पास 3 इंस्टीट्यूशन है, 4 इंस्टीट्यूशन है और मिलाकर 5 करोड़ क्रॉस होता है तो फिर उसको टैक्स भरना पड़ेगा। अरे आर यू क्लियर? ये AMENDMENT यहां पर हुआ है, दो AMENDMENT. पहला amendment, the above limit of 1 crore has been increased to how much? 5 crore. And to supersede the aforesaid rulings, it has been provided that such limit shall be applicable to an assessee with respect to aggregate annual receipt from universities or education institution as well as hospitals etc. as referred to in clause 2AE and 2AD. अरे I hope it is clear to you beta. Is it clear? बोलिए प्लीज, प्लीज बोलिए ना, मेहरबानी कीजिए ना। अब अगले सेक्शन की तरफ बढ़ता हूं और ये एक बहुत ही विशाल सेक्शन था, ऑलरेडी आपको पता होगा। अब इस सेक्शन में गवर्नमेंट ने ऑलरेडी बहुत सारे AMENDMENT कर दिए। अब देखो मतलब क्या करते हैं बैठे बैठे, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है सीबीडीटी के लोग सोचते वोचते नहीं है क्या प्रोविजन बनाने के लिए? हम्म? बच्चे लोगों की तरह ड्राफ्ट कर रहे हैं। मेरा जरा गौर से सुनना मेरी बात। पता है आपको ये लास्ट ईयर सेक्शन आया था अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी वाला, कि अबू धाबी से इन्वेस्टमेंट इंडिया में आना चाहिए etcetera etcetera, sovereign wealth fund से, पेंशन फंड से। याद है ये लास्ट ईयर आया था? हाँ, लास्ट ईयर आया था प्रोविजन आपके अटेम्प्ट के टाइम। अब इसी सेक्शन के अंदर देखो कितने AMENDMENT कर दिए, जो भी ग्रीन में दिखेगा ना सब AMENDMENT है, इसलिए मैंने पूरा प्रोविजन ही डाल दिया। ऐसे मैं आधा आधा पढ़ूंगा तो कुछ समझ ही नहीं आएगा आपके। मैंने पूरा प्रोविजन डाल के जो भी पुराना है वो काटा है, जो भी नया है वो डाला है। देखो अभी AMENDMENT देखो खाली, ये प्रोविजन यहां से शुरू होता है, ठीक है। ये है पॉइंट नंबर 4 में कुछ चेंजेस, पॉइंट नंबर 5 में कुछ चेंजेस, पॉइंट नंबर यहाँ पर 1 2 2 और 4 में कुछ चेंजेस। फिर यहाँ पर देखो डी ई, ये नए नए पॉइंट डाले, नीचे 3-4 प्रोवाइजोस ऐड कर दिए, नीचे एक डेफिनेशन डाला। इतना चेंजेस मतलब जब लाते हो तब तुमको कुछ पता नहीं रहता है क्या ला रहे हो, हाँ कुछ आइडिया नहीं लगता आपको क्या ला रहे हो। तो बेटा मेरे को प्लीज आपका पूरा ध्यान चाहिए यहाँ पर, एक एक पॉइंट आप बारीकी से पढ़ेंगे। मैं पुराने पॉइंट्स नहीं बोलूंगा, मैं AMENDMENT में जो भी पॉइंट्स आए मैं वो सारे बोलूंगा, क्योंकि अगर मैं पूरा सेक्शन बोलने जाऊँ ना तो 1.5-2 घंटा तो इसी में चला जाएगा। तो मैं AMENDMENT वाले सारे पॉइंट्स बहुत अच्छे से बोलूंगा। सबसे पहला AMENDMENT स्पेसिफाइड पर्सन के डेफिनेशन में, और उसमें जो पांच चौथा पॉइंट था वो पहले क्या था और अभी क्या है मैं दोनों बताता हूँ, ठीक है।
सबसे पहला AMENDMENT चौथे पॉइंट के नीचे इन्होंने एक प्रोवाइजो डाला है, ठीक है। अब चौथा पॉइंट का जो प्रोवाइजो है वो तीसरे और चौथे दोनों के लिए, इसलिए मैं तीसरा और चौथा कंडीशन वापस से एक्सप्लेन करूंगा। स्पेसिफाइड पर्सन के डेफिनेशन में चेंज आया है, सबसे पहला चेंज। तीसरा पॉइंट क्या था, अभी भी वैसा ही है। चौथा पॉइंट क्या था, अभी भी वैसा ही है, लेकिन उसमें दोनों के लिए एक प्रोवाइजो डाला है। अब बहुत ज्यादा आराम से सुनना, ठीक है। तीसरा पॉइंट कि ये स्पेसिफाइड पर्सन, सबसे पहले स्पेसिफाइड पर्सन कौन है? ये अब wholly owned subsidiary of Abu Dhabi Investment Authority, ये पहला है। दूसरा स्पेसिफाइड फंड कौन है? सॉवरेन वेलफेयर फंड। और सॉवरेन वेलफेयर फंड बना के लिए आपको ये सारे कंडीशंस फुलफिल करने पड़ेंगे। पहले ये चीज कंफर्म करो, are you clear with this? ये सारे कंडीशंस पहले वाले पॉइंट के लिए नहीं है, दूसरे सॉवरेन वेलफेयर फंड बनाना है ना अगर आपको अपने फंड को, तो आपको ये सारे कंडीशन फुलफिल करने पड़ेंगे जो इधर लिखे गए। फिर पेंशन फंड तीसरा है। तो स्पेसिफाइड पर्सन के डेफिनेशन में तीन स्पेसिफाइड पर्सन, पहला स्पेसिफाइड पर्सन वो अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी, दूसरा स्पेसिफाइड पर्सन तुम्हारा सॉवरेन वेलफेयर फंड, और तीसरा स्पेसिफाइड पर्सन देखो यहां पर दिया गया ये पेंशन फंड। तो पेंशन फंड में भी चेंजेस आए, अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी में कोई चेंजेस नहीं, वो वैसा ही है जैसे पहला था। अब सॉवरेन फंड में सबसे पहला क्या चेंज आया देखो, इसमें एक कंडीशन नंबर फोर हुआ करता था, कंडीशन नंबर फोर जो अभी भी है। कंडीशन नंबर फोर क्या बोलता है? It's assets, condition number three बोलता हूं पहले, बाद में फोर बोलता हूं क्योंकि थ्री और फोर दोनों के लिए प्रोवाइजन। कंडीशन नंबर थ्री, its earnings are credited either to the government of the foreign country or so that no portion of the earnings inures to the benefit of any person, ठीक है। तो वो जो सॉवरेन वेलफेयर फंड बाहर बैठा है ना, उसके लिए कंडीशन नंबर थ्री क्या बोलता है, बहुत आराम से सुनना बेटा, बहुत अच्छे से दिमाग में घुसेड़ दूंगा तुम्हारे। वो जो सॉवरेन वेलफेयर फंड बाहर बैठा है ना, उसके लिए कंडीशन नंबर थ्री क्या बोलना चाहता है मालूम? वो फंड एक ऐसा फंड होना चाहिए जिसकी सारी अर्निंग उस फंड को जानी चाहिए, किसी प्राइवेट पर्सन या किसी भी थर्ड पर्सन को नहीं जानी चाहिए। तो अब यहां पर गवर्नमेंट को बत्ती छह महीने बाद जली, प्रोविजन तो लेकर आ गया, लेके आने के टाइम पे बाद में बत्ती जली कि सपोज अगर वो सॉवरेन वेलफेयर फंड ने किसी से उधार उधार लिया है या वो सॉवरेन वेलफेयर फंड ने किसी से सामान वामान खरीदा है क्रेडिट पे, तो क्या क्रेडिटर को भी पैसा नहीं देने का, क्या बैंक को भी पैसा लोन के तौर पे वापस नहीं देने का? तुमको क्वेश्चन समझ में आया मैंने क्या बोला? अरे कंडीशन नंबर थ्री तो यही बोलता है उसकी अर्निंग किसी को भी नहीं देने का भाई, अपने पास रखने का। अबे तो क्रेडिटर को भी पैसा नहीं दोगे, बैंक को भी लोन लोगे तो बोरो करोगे तो रीपे नहीं करोगे? बोलो ना बेटा, बस बोल दिया मुंह खोल के कि वो सॉवरेन फंड अपना किसी को भी अपनी इनकम किसी को नहीं देगा। उसी तरीके से पॉइंट नंबर फोर में भी गड़बड़ हो गई। Its assets vest in the government of the foreign country upon dissolution. बड़ी भट से बोला, बहुत शान से बोली कि भाई वो जो फंड है अगर उसका डिसोल्यूशन होता है तो उसका पूरा असेट गवर्नमेंट को जाएगा, गवर्नमेंट के बाप का असेट। अगर बैंक से लोन लिया तो बैंक को नहीं दोगे? हाँ, अगर वो सॉवरेन वेलफेयर फंड ने वहां की बैंक से पैसा लिया तो उसको नहीं दोगे असेट्स, क्रेडिटर से पैसा लिया तो उसको नहीं दोगे। इसीलिए गवर्नमेंट ने बोला अच्छा भाई सॉरी भाई गलती हो गई। Provided that the provisions of subclause 3 and subclause 4 shall not apply to any payment made to creditors or depositors for loan taken or borrowing for the purpose, आगे क्या लिखा है उस पर थोड़ी देर बाद बोलता हूं, other than for making investment in India.
तो भाई अगर माफ करो भाई, अगर वो सॉवरेन वेलफेयर फंड क्रेडिटर को पैसा देता है तो चलेगा, कंडीशन नंबर थ्री एप्लीकेबल नहीं है, कंडीशन नंबर फोर एप्लीकेबल नहीं है, डिसोल्यूशन पे देगा तो भी चलेगा, नॉर्मली देगा तो भी चलेगा। अगर वो बैंक को पैसा देता है तो चलेगा, condition number three condition number four applicable नहीं है। मेहरबानी करके सब लोग बेटा, सब लोग मेरे को पहले बताओ, is everyone clear with this particular proviso? ये पहला AMENDMENT है इस सेक्शन में, प्लीज बोलो बेटा, are you clear with this? तो मैं आगे बढ़ूंगा। अभी दूसरा सेक्शन, दूसरा प्रोविजन में क्या चेंज आया देखो, ये पॉइंट नंबर फोर में पुराना प्रोविजन काटा और पूरा नया प्रोविजन डाला, ठीक है। It does not undertake, ये प्रोविजन पुराना है, it does not undertake any commercial activity whether within or outside India. चलो ठीक है, मतलब वो जो सॉवरेन फंड है वो इंडिया या इंडिया के बाहर कोई भी कमर्शियल एक्टिविटी नहीं करना चाहिए। अब गवर्नमेंट ने कितना काटा है बराबर से देखो, यहां से लेकर यहां तक ये पॉइंट ही काट डाला, ठीक है। अगर ये पॉइंट काट डाला इसका मतलब क्या है, क्या अब वो फंड कमर्शियल एक्टिविटी कर सकता है? कर सकता है, क्योंकि ये पॉइंट काट दिया, बराबर। अब ये पॉइंट काट के ऑल टुगेदर एक नया पॉइंट घुसेड़ दिया इधर, मतलब काटा कुछ और डाला कुछ और। चेक करो बराबर से। पहले बोला था लास्ट ईयर क्या था provision, it does not undertake any commercial activity whether or outside India, whether in India or outside India. चलो ठीक है, वो फंड इंडिया में और इंडिया के बाहर कमर्शियल एक्टिविटी नहीं करना। अब वो सेंटेंस ही निकाल दिया कि undertake any commercial activity within or outside, ये सेंटेंस निकाल के नया सेंटेंस डाल दिया। कैसे पढ़ोगे? It does not participate in the day to day operations of the investee, but the monitoring mechanism to protect the investment with the investee, including the right to appoint directors or executive directors, shall not be considered as participation in day-to-day operations of the investee. अब मैं मतलब समझाता हूं इसका, ठीक है। पिछले साल तक क्या था ये पॉइंट कि वो जो फंड बाहर बैठा है वो इंडिया में या इंडिया के बाहर कोई भी कमर्शियल एक्टिविटी नहीं करना चाहिए। अभी कमर्शियल एक्टिविटी का पॉइंट गवर्नमेंट ने कचरे के डब्बे में फेंक दिया। अब क्या बोला है कि वो बंदा जो बाहर बैठा है, जो इंडिया में इन्वेस्ट कर रहा है, वो इन्वेस्टी के डे टू डे ऑपरेशंस में टांग ना अड़ाए। इन्वेस्टी कौन है? वो इन्वेस्टर है, सॉवरेन फंड इन्वेस्टर है, इंडियन कंपनी जिसमें वो इन्वेस्ट कर रहा है वो इन्वेस्टी है, तो वो इन्वेस्टी के डे टू डे ऑपरेशन में टांग ना अड़ाए। लेकिन क्योंकि उसने हजारों करोड़ रुपया इंडिया में इन्वेस्ट किया है, तो वो अपने इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्शन करने के लिए कि बराबर इंडियन कंपनी पैसा डाल रही है कि नहीं, वो मॉनिटर कर सकता है। और वो करने के लिए अगर वो चाहे तो इस कंपनी में डायरेक्टर्स वायरेक्टर्स भी अपॉइंट करना चाहे तो कर सकता है। उसको आप ये नहीं बोलोगे कि तू डे टू डे ऑपरेशंस में टांग अड़ा रहा है। तो कहानी बराबर से सुन लो, नया AMENDMENT क्या आ गया है, तो इसलिए मैंने बोला निकाला कुछ अलग चीज, डाला कुछ अलग चीज। निकाला क्या कि भाई ये फंड इंडिया में इंडिया के बाहर कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं करना चाहिए। चलो ठीक है, वो निकाल दिया, तो उससे रिलेटेड कुछ AMENDMENT लाते हैं।
AMENDMENT कुछ भलती चीज आई है कि भाई अब से वो फंड इन्वेस्टी के डे टू डे ऑपरेशन में टांग नहीं अड़ाना चाहिए। अच्छा किसको कितना सामान बेचा, अच्छा इससे सामान कितने में खरीदा, अच्छा ये कॉन्ट्रैक्ट, ये सब मत करो आप। हाँ क्योंकि आप, लेकिन अगर आपका इन्वेस्टमेंट इंडिया में है तो आप अपने इन्वेस्टमेंट के प्रोटेक्शन के लिए आप यहां पर उसको मॉनिटरिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डे टू डे ऑपरेशन में टांग मत अड़ाओ। हाँ अपने इन्वेस्टमेंट के प्रोटेक्शन के लिए यहाँ डायरेक्टर्स भी अपॉइंट कर सकते हो ताकि आपके डायरेक्टर्स कंपनी के ऑपरेशंस को देखें, लेकिन डे टू डे ऑपरेशंस में टांग नहीं अड़ाने का। Are you clear with point number five? Please tell me. अभी पढ़ो इंग्लिश, कितने छोटे छोटे AMENDMENT होते हैं यार। अब तीसरा स्पेसिफाइड पर्सन कौन था सेक्शन के अंदर? Pension fund. अब पेंशन फंड में भी AMENDMENT आया। क्या AMENDMENT आया सर? चलो देखते हैं। पेंशन फंड में ये पिछले साल तक ये पॉइंट था, अभी इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया। It is not liable to tax in the foreign. Who is not liable to tax in the foreign country? Pension fund is not liable to tax in foreign country. इसके आगे इन्होंने एक सेंटेंस डाल दिया that pension fund is not liable to tax in foreign country, or even if it is liable to tax, exemption from taxation from all its income has been provided by such foreign country. तो इन्होंने एक सेंटेंस ऐड किया, जो पेंशन फंड बाहर बैठा है it is not liable to tax, वो अपने देश में लायबल टू टैक्स नहीं है, और अगर लायबल भी है तो उसको उस देश में सारी इनकम के टैक्स से एग्जेम्पशन मिल चुका है, तो ही कंडीशन नंबर टू फुलफिल होगा, अदरवाइज ये कंडीशन नंबर टू फुलफिल नहीं होगा। और कंडीशन नंबर थ्री ए जो है ये एग्जैक्टली सिमिलर है इस कंडीशन की तरह जैसे ये था, चेक कर लो, ठीक है, वो मॉनिटरिंग वाला। ये पेंशन फंड को भी बोल दिया है कि भाई आप डे टू डे ऑपरेशंस में यहाँ टांग मत अड़ाओ, लेकिन अपने इन्वेस्टमेंट के प्रोटेक्शन के लिए आप यहाँ पर डायरेक्टर्स वायरेक्टर्स अपॉइंट कर सकते हो, वो सब चीज को अपने इन्वेस्टमेंट के प्रोटेक्शन के लिए आप यहाँ देख सकते हो। आर यू क्लियर? बोलिए बेटा, क्लियर है? अब आगे के AMENDMENT देखते हैं। अब AMENDMENT कहां पर किया इन्होंने? अब AMENDMENT उन्होंने यहां पर किया है, जहां पर इन्वेस्टमेंट कहां पर करेंगे ये लोग, कौन लोग? Abu Dhabi investment trust authority investment कहां करेगी, सॉवरेन वेलफेयर फंड इन्वेस्टमेंट कहां करेगी, और तीसरा कौन था वो? पेंशन फंड इन्वेस्टमेंट कहां करेगी। उसमें चेंजेस किया इन्होंने, चेक करो।
पिछले साल तक क्या था पता है? Investment is made in business trust और पॉइंट नंबर बी और पॉइंट नंबर सी में कुछ था। अब इन्होंने सबसे पहले पॉइंट नंबर सी के साथ छेड़खानी की और पॉइंट नंबर डी और ई ये नए पॉइंट इंसर्ट किए, ठीक है, ये एब्सोल्युटली न्यू पॉइंट इंसर्ट हुए। और अब ये करने के साथ साथ सुन लो, सबसे पहले यहां छेड़खानी की, ये नया पॉइंट इंसर्ट किया, ये नया पॉइंट इंसर्ट किया, प्लस इन तीनों पॉइंट्स के लिए गवर्नमेंट ने एक एक प्रोवाइजोस बना के डाले तीनों के लिए। नीचे देखो, proviso for item C, proviso for item D, proviso for item E. उसके बाद जाकर आपका सेक्शन लगभग खत्म होता है। तो shall we start with this particular discussion now? Please मुझे इजाजत दे दो, मैं शुरू करता हूं फिर। सॉरी, तो सबसे पहले मैं एक बार फिर से मेरे को इनफैक्ट सारे पॉइंट्स बोलने ही पड़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। शुरू करते हैं। Investment is made, point number A, in business trust, चलो ठीक है। Point number B, in a company और enterprise carrying on the business of developing, operating, maintaining infrastructure facility, चलो ठीक है। तो वो लोग इन्वेस्टमेंट कहां करेंगे? सबसे पहले इन्वेस्टमेंट वो लोग बिजनेस ट्रस्ट में करेंगे। दूसरा, अगर बिजनेस ट्रस्ट में बिजनेस ट्रस्ट में इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? वो कंपनीज, वो जो बाहर फंड्स है वो इंडिया में आकर बिजनेस ट्रस्ट के यूनिट्स खरीदेंगे। वो नहीं करना है तो सुनो, उनको बोलो इंडिया में किसी कंपनी या एंटरप्राइज के शेयर्स खरीदो। कैसी कंपनी के? इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी के, और कोई कंपनी नहीं, ठीक है। पॉइंट नंबर सी, अब किसमें इन्वेस्टमेंट करना है, और इसमें गवर्नमेंट ने कुछ छेड़खानी भी किया है। In category one, category two, AIF. AIF क्या आता है? वो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड, वो इन्वेस्टमेंट फंड है ना जो पब्लिक से पैसा लेता है, अलग अलग जगह इन्वेस्टमेंट करता है, फिर कुछ इनकम फंड के हाथ में टैक्सेबल है, कुछ इनकम इन्वेस्टर के हाथ में टैक्सेबल है। तो अब इन इन फंड्स को बोलो जो बाहर बैठे हैं, sovereign welfare fund, pension fund, Abu Dhabi investment authority, उनको बोलो इंडिया में आओ और एआईएफ में इन्वेस्टमेंट करो, और कम से कम 50% इन्वेस्टमेंट उनमें से जो भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो इन कैटेगरी, यहां पर AMENDMENT किया है। पहले 50% वाला पॉइंट नहीं था, पहले क्या पॉइंट था मैं आपको बता देता हूं। देखो पहले क्या पॉइंट था मैं वो आपको बता देता हूं, ठीक है। जो पहले नहीं था ना वो काट देता हूं, ये सब काट देता हूं, ये सब काट देता हूं, ये सब काट देता हूं, ठीक है। ये ग्रीन वाला पोर्शन पहले नहीं था। तो पहले क्या था? Investment is made in AIF regulated under SEBI regulations having investment in one or more companies or enterprise or entity given in point number B. तो पहले पिछले साल तक क्या था कि वो जो बाहर बैठा है कौन, फंड, वो एक ऐसे इन्वेस्टमेंट फंड में इन्वेस्ट करे। मैं इसका पूरा मोडस ऑपरेंडी यहाँ पे बता देता हूँ। ये फंड्स है, ये सॉवरेन फंड है, ठीक है। यहाँ पर एक इन्वेस्टमेंट फंड है, ये एक ऐसे इन्वेस्टमेंट फंड में इन्वेस्ट करे जो इस कैटेगरी की कंपनी में इन्वेस्ट करता है। तुमको समझ में आया? ठीक है, बराबर यही बोलना चाह रहा है ना ये पुराना प्रोविजन। प्लीज पहले इसका कंफर्मेशन दो।
अरे बोलिए यार प्लीज। अब गवर्नमेंट ने इसमें क्या बोला है? अच्छा अच्छा, इन्वेस्ट करते समय आपको यह भी ख्याल रखना होगा कि आपका इसका इसमें इन्वेस्टमेंट किसका, गौर से देखना, इसका इसमें इन्वेस्टमेंट 50% से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट ने यहाँ पे 50% का क्राइटेरिया डाल दिया, चेक करो। तो अब क्या बोला है, in a AIF regulated under SEBI regulations having not less than 50% of the investment in what, in the entity given in point number B, और B के साथ पॉइंट नंबर D और E को भी घुसेड़ दिया है। मतलब अब जो ये AIF है ना, AIF पॉइंट नंबर B में भी इन्वेस्ट कर सकता है और D और E में जो नई एंटिटीज गवर्नमेंट ने घुसेड़ी है फाइनेंस एक्ट 21 के अंदर, उसमें भी इन्वेस्ट कर सकता है। तुमको समझ में आया बेटा क्या AMENDMENT है? फिर D और E पढ़ता हूं मैं। तो पहले सिर्फ B वाली कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकते थे, अब D और E में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अब D में कौन कवर्ड है, चलो देखते हैं। D और E तो एकदम फ्रेश एंट्री, अभी अभी मारा है, एकदम ताजा तरीन, ठीक है। Investment is made in point number D. Point number D में कौन है? एक डोमेस्टिक कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो जो फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद रजिस्टर हुई है, पुरानी नहीं नई कंपनी है, और इस डोमेस्टिक कंपनी का 75% इन्वेस्टमेंट पॉइंट नंबर बी वाली कंपनी में। अब देखो मतलब हर एक के लिए क्या रेफरेंस डाला है। इसका इन्वेस्टमेंट किधर होना चाहिए? इधर, इधर और इधर। 50% इन्वेस्टमेंट इधर होना चाहिए। अच्छा, इसका इन्वेस्टमेंट किधर होना चाहिए? इसका, इसका 75% इन्वेस्टमेंट इस वाली कंपनी में होना चाहिए। तुमको कुछ समझ में आ रहा है बेटा कि पल्ले पड़ रहा है क्या दिमाग के ऊपर से जा रहा है सब कुछ? प्लीज बोलिए। भयंकर AMENDMENT किया है, ये सिर्फ ऐसे बोलने से खत्म नहीं होगा, आप लोगों का मुझे कंफर्मेशन चाहिए। और पांचवा और आखिरी पॉइंट जो यहां पर एंटर किया है इन्होंने, पांचवा, investment is made in NBFC. अब एनबीएफसी में भी वो सॉवरेन फंड इन्वेस्ट कर सकता है। देखो पिछले साल तक वो सॉवरेन फंड सिर्फ किसमें इन्वेस्ट करता था? एक बिजनेस ट्रस्ट या एक इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी में। अब पॉइंट नंबर ए बिजनेस ट्रस्ट में भी कर सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी से उसमें भी कर सकता है, ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड में भी कर सकता है जो बी, डी और ई में इन्वेस्ट करता है एटलीस्ट 50%, और फिर बाद में एक डोमेस्टिक कंपनी में भी इन्वेस्ट कर सकता है जो अभी अभी रजिस्टर हुई है फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद, और वो पॉइंट नंबर बी वाली इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी में 75% इन्वेस्टमेंट करता है। और पॉइंट नंबर ई क्या है कि अब से वो सॉवरेन फंड एक एनबीएफसी में भी इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन फिर से एनबीएफसी के लिए भी क्राइटेरिया डाला है कि वो एनबीएफसी अपना 90% लेंडिंग कौन सी कंपनीज को करेगी। ये एनबीएफसी अपनी 90% लेंडिंग अपनी किसको करने वाली है? पॉइंट नंबर बी। तो हर जगह से सी को भी, डी को भी, ई को भी बोला है कि आपको घूम फिर के कहां जाना है, पॉइंट नंबर बी वाली कंपनीज को मदद करना है। अरे are you able to understand this?
सी डी ई इन सबको बोलना है। सी को क्या बोला है? पॉइंट नंबर बी वाली में इन्वेस्ट करो, डी में भी इन्वेस्ट करो, ई में भी इन्वेस्ट करो। डी वाली कंपनीज को क्या बोला है? आप बी वाले में 75% इन्वेस्ट करो। ई वाली को क्या बोला है? आप 90% लेंडिंग बी वाले को दो। अरे I hope it is clear to all of you. अगर ये सब करोगे तो आपका हम क्या क्या चीज माफ करने वाले, देखो यहां पर डिविडेंड माफ करेंगे, इन कंपनी से जो भी डिविडेंड आएगा वो माफ, इंटरेस्ट माफ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स माफ, ये सब माफ होने वाला है, ठीक है सर। पूरा माफ हो जाएगा? हाँ पूरा माफ हो जाएगा, लेकिन अभी उसमें भी रिस्ट्रिक्शन डाल के रखा है। चल आई गो अहेड, यहां तक सबको क्लियर है कंफर्मेशन तो, तो मैं आगे बढ़ता हूं बेटा। यहां तक सबको क्लियर है क्या? तो मैं आगे बढ़ता हूं। अब जैसे कि मैंने बोला पॉइंट नंबर सी वाली कंपनीज के लिए एक प्रोवाइजो डाल के रखा है, पॉइंट नंबर डी वाली कंपनीज के लिए एक प्रोवाइजो डाल के रखा है, पॉइंट नंबर ई वाली कंपनीज के लिए एक प्रोवाइजो डाल के रखा है। क्या प्रोवाइजो डाल के रखा है सुनो, आइए कुछ फालतू पॉइंट से पहले मैं उठा लेता हूं, ठीक है। ये तो पहले भी था, ये पहले भी था, AMENDMENT नहीं है इसमें, तो मैं इसमें बात नहीं करना चाहता क्योंकि ये पुराना पॉइंट है। पॉइंट नंबर सी में कौन आता है? जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी। पॉइंट नंबर सी में एआईएफ आता है। एआईएफ को क्या बोला है कि अपना 50% इन्वेस्टमेंट बी, डी और ई में करो, ठीक है। तो मेरे को बताओ, अगर एआईएफ ने अपना 70% इन्वेस्टमेंट बी और डी और ई वाली कंपनीज में डाल दिया है तो ये वैलिड, ये तो ये वैलिड असेसी है। बोलो ना बेटा, एआईएफ ने पॉइंट नंबर सी में जो एआईएफ कवर्ड है उसने अपना 70% इन्वेस्टमेंट बी, डी और ई में डाल दिया है, तो ये वैलिड असेसी है, वैलिड असेसी है, ठीक है। कंडीशन तो उसने फुलफिल कर लिया क्योंकि उसके लिए तो सिर्फ 50% का क्राइटेरिया है, लेकिन उसका एग्जेम्पशन उसको जो ऊपर है ना, ये जो इनकम है ना, ये जो इनकम जिसका उसको एग्जेम्पशन मिलने वाला है, एग्जेम्पशन उसको पूरे अमाउंट का नहीं मिलेगा, एग्जेम्पशन भी उसको फिर 70% इनकम का ही मिलेगा। चेक कर लो, ये बोलना चाह रही है गवर्नमेंट। और इसको हम प्रोपोर्शनेटली कैसे निकालेंगे? गवर्नमेंट बोलती है इसके लिए भी हम क्या लाएंगे, वो रूल्स लाएंगे। सिमिलरली पॉइंट नंबर डी में क्या बोला है आपको? पॉइंट नंबर डी में कि आपका 75% इन्वेस्टमेंट बी वाली कंपनी में होना चाहिए। हाँ, तो इस सेक्शन में बने रहने के लिए 75% तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अच्छा, 75 से ज्यादा इन्वेस्ट करते हो, 85 इन्वेस्ट करते हो, 90 इन्वेस्ट करते हो तो एग्जेम्पशन मिलेगा, लेकिन प्रोपोर्शनेटली मिलेगा। अगर आप चाहते हो कि पूरा इनकम एग्जेम्प्ट हो तो 100% इन्वेस्ट करना चाहिए। अरे did you understand what I am trying to say? Similarly point number E के लिए क्या बोला है? पॉइंट नंबर ई के लिए भी बोला है, उसमें क्या बोला है? एनबीएफसी में आप इन्वेस्ट करो और एनबीएफसी का 90% लोन किसको जाना चाहिए? पॉइंट नंबर बी वाली कंपनी को जाना चाहिए। हाँ, तो 92 93% अगर लोन आप पॉइंट नंबर बी वाली कंपनी को देते हो तो यू विल गेट एग्जेम्पशन, लेकिन फिर आपको प्रोपोर्शनेट एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, पूरा नहीं मिलेगा। अरे did you understand what I said? Just मेरे को एक सेकंड देना।
चलिए आगे बढ़े। Is everyone clear with this? ये तीन प्रोवाइजो डालने का कारण क्या था गवर्नमेंट का? नाउ एक आखिरी प्रोवाइजो है और फिर गवर्नमेंट ने यहां पर भी लायबल टू टैक्स को डिफाइन किया है, वो वही डेफिनेशन है जो अपन ने कल पढ़ा था, याद करो। और वहां पर ही मैंने बोला था ये लायबल टू टैक्स का डेफिनेशन आपको दो जगह काम आएगा, एक आपको डीम रेसिडेंट के कॉन्सेप्ट में और एक 1023 FE में। याद आता है? याद आता नहीं है आपको कुछ जिंदगी में, ठीक है। एक लास्ट प्रोवाइजो यहाँ पे डाल दिया है कि सॉवरेन वेलफेयर फंड जो second second category of specified person था और पेंशन फंड, यहाँ पे तीन स्पेसिफाइड पर्सन में तीन लोग हैं बराबर, एक अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी, एक सॉवरेन वेलफेयर फंड और एक पेंशन फंड। तो सॉवरेन वेलफेयर फंड और पेंशन फंड के लिए लास्ट प्रोवाइजो है। In case a sovereign welfare fund or pension fund has loan or borrowing directly or indirectly for the purpose of making investment in India, तो अगर ये सॉवरेन वेलफेयर फंड और ये लोग लोन लेते हैं क्या करने के लिए, इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, डायरेक्टली लोन ले रहे हैं इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, तो इनको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है, गवर्नमेंट इनको बोल रही है भाई अपने को अगर इन्वेस्ट करना है तो अपनी जेब के पैसे से इन्वेस्ट करो, वो आप बाहर के बैंक से लोन वोन लेकर इंडिया में इन्वेस्ट मत करो। अपनी जेब से इन्वेस्ट करोगे तो ये एग्जेम्पशन मिलेगा, अगर बाहर की बैंक से लोन वोन लेकर इंडिया में इन्वेस्ट करोगे तो एग्जेम्पशन नहीं मिलने वाला, चेक कर लो। In case a sovereign welfare fund or pension fund has loan or borrowing directly or indirectly for the purpose of making investment in India, such fund shall be deemed to be not eligible for exemption under section 1023 FE. I hope it is clear to you. Is it clear? बोलिए। तो ये सारे AMENDMENTS हैं इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर, तो आप देख सकते हो कितना भयंकर चेंज कर दिया गवर्नमेंट ने एक साल के अंदर इसको। पिछले साल ही लाया था और इस साल ही इसको सब्सटैंशियली चेंज कर दिया है। Are you clear with this? तो मैं आगे बढ़ता हूं टुवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट।
ठीक है। AMENDMENT नंबर 14 को मैं होल्ड पे रख रहा हूं। I will be discussing after some time, maybe today और tomorrow, because this is dependent on some other provision. किसी और प्रोविजन पे ये डिपेंडेंट है, ठीक है, इसलिए मैं अभी उस पर बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। Pay attention please. AMENDMENT number 15, shall we go ahead with amendment number 15? Please tell me. 15 में दो नए सेक्शन इंसर्ट किए गवर्नमेंट ने, both of them are absolutely new section, एकदम नए नवेले सेक्शन, न्यू सेक्शंस, ठीक है। Shall we start? एकदम सिंपल है, इसके अंदर कुछ खास नहीं है। दो सेक्शन गवर्नमेंट ने ऐड किए, 1048D, 1048E। अब इसमें क्या है, कुछ एग्जेम्पशन ही होगा और क्या, सेक्शन 10 में अगर कुछ एडिशन होता है तो वो एग्जेम्पशन ही होता है और कुछ नहीं होता है। तो चलो देखते क्या है। By virtue of this provision, any income accruing or arising to an institution established for financing infrastructure and development set up under the Act of Parliament and notified by central government will not be chargeable to tax for a period of 10 years. तो अब गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक AMENDMENT लाया, एक नया सेक्शन इंसर्ट किया है कि बोला है कि अगर कोई इंस्टीट्यूशन आप सेटअप करते हो, ठीक है, और इस इंस्टीट्यूशन को सेटअप करने का ऑब्जेक्टिव क्या है, फाइनेंस करना। किसको फाइनेंस करना? इंफ्रास्ट्रक्चर। और ये इंस्टीट्यूशन कौन, कहां कहां सेटअप हो रहा है? पार्लियामेंट के अंदर, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस इंस्टीट्यूशन को सेटअप कर रही है। तो अगर कोई एक ऐसी इंस्टीट्यूशन सेटअप हो रही है जो पार्लियामेंट के लॉज में सेटअप हो रही है और इंस्टीट्यूशन का objective is to finance what? Finance infrastructure. India में जहां पर भी इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोग्राम्स चल रहे हैं वहां पर फाइनेंस कर रही है, रोड्स बनाने, रेलवेज बनाने, एयरपोर्ट्स बनाने। तो ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज की जो भी इनकम है, any income accruing arising to an institution established for financing infrastructure, तो ऐसी इंस्टीट्यूशन की इनकम हम लोग 10 साल के लिए क्या करेंगे, एग्जेम्प्ट कर देंगे, beginning from the year in which the institution was set up. अरे आर यू क्लियर? बोलिए जल्दी बोलिए। Yes, CA final second group. अब उसी तरीके से पॉइंट नंबर सेकंड, तो पॉइंट नंबर 1 क्या था, 1048D, एक इंस्टीट्यूशन सेटअप हो रही है सेंट्रल गवर्नमेंट और पार्लियामेंट के अंदर, सेंट्रल गवर्नमेंट सेटअप कर रही है पार्लियामेंट के लॉज के अंदर टू फाइनेंस इंफ्रास्ट्रक्चर, 10 साल के लिए प्रॉफिट माफ। उसी तरीके से सेकंड पॉइंट में भी ऐसा ही कुछ सिमिलर इंस्टीट्यूशन है, चेक करो। Any income accruing or arising to a developmental financing institution, License by RBI under the Act of Parliament referred to in 1048 notified by central government will not be chargeable. ठीक है, तो यहां पर भी गवर्नमेंट ने एक डेवलपमेंटल फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन, अब ये क्या पर्पस के लिए फाइनेंस कर रही है उसके बारे में नहीं लिखा है, यहां पर स्पेसिफिकली पर्पस मेंशन था कि किस पर्पस के लिए फाइनेंस कर रही है। 1048D में it was very clearly that we are financing for the purpose of what, बोलिए, for the purpose of infrastructure. लेकिन 1048E में ये पर्पस भी मेंशन नहीं किया गया, डेवलपमेंटल फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन बोल दिया है। अब गवर्नमेंट आगे जाकर उसका पर्पस वर्पस लिखेगी किसी नोटिफिकेशन में। इनके कितने साल की इनकम एग्जाम कर दी है गवर्नमेंट ने? गवर्नमेंट ने इनकी पांच साल की इनकम एग्जाम कर दी है और गवर्नमेंट चाहे तो पांच और साल इसको एक्सटेंड कर सकती है, बट प्रोविजन में स्पेसिफिकली पांच साल की इनकम एग्जेम्प्ट होगी, बट अगर गवर्नमेंट चाहे तो उसको पांच साल का और एक्सटेंशन दे सकती है। देयरफॉर यहां पर आप बोल सकते हो फाइव प्लस फाइव का आपको एग्जेम्पशन मिल सकता है। चेक कर लो बराबर। आर यू क्लियर? बोलिए। तो ऐसे छोटे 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 बहुत AMENDMENT किए गवर्नमेंट ने, बहुत ज्यादा। Now some amendments with respect to equalisation levy. Equalisation levy से रिलेटेड कुछ अमेंडमेंट्स है। अभी आप सभी को पता होना चाहिए ये चीज जो अभी मैं बोलने जा रहा हूं कि इनकम टैक्स में दो किस्म की इक्वलाइजेशन लेवी है। There are two types of equalisation levy under income tax law. एक इक्वलाइजेशन लेवी जो 2016 में ऐड की थी गवर्नमेंट ने, वो जो ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट सर्विस के लिए लगाई जाती है, जो सिक्स परसेंट है। और एक इक्वलाइजेशन लेवी जो 2020 फाइनेंस एक्ट में आई थी आपके एग्जाम के पहले, ठीक है, आपके एग्जाम के लिए दिसंबर 21 में, जो टू परसेंट लगाता है फॉरवर्ड, वो जो वेबसाइट वेबसाइट वाले लोग हैं अमेजॉन अमेजॉन जैसी कंपनीज के ऊपर। याद आता है? ये वाला equalisation levy section 165 of finance act 2016 में लगता है और ये वाला equalisation levy section 165 A of finance act 2020 में लगता है। अब जो AMENDMENT आया ना वो यहां आया है। यहां गवर्नमेंट ने कुछ तीन AMENDMENT किए, जिसमें से एक के बारे में तो मैंने आपको लास्ट ईयर ही बोला था कि भाई ये मिस्टेक है, ठीक है, शायद शायद ही किसी ने पूरे इंडिया में बोला होगा ये मिस्टेक है, बट अपन ने डंके की चोट पे बोला था कि ये गवर्नमेंट की मिस्टेक है, तो गवर्नमेंट ने देखो वो मिस्टेक को इस साल रेक्टिफाई कर दिया है। याद करना, अगर आपको बाय एनी चांस याद आता है, याद है सेक्शन 1050 के अंदर गवर्नमेंट ने AMENDMENT लाया था और बोला था फर्स्ट अप्रैल 2021, लेकिन मैंने बोला था फर्स्ट अप्रैल 2021 नहीं होना चाहिए, ये फर्स्ट अप्रैल 2020 होना चाहिए। याद आता है आपको? अगर आपको याद आता है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं याद आता है तो जाने दो, गवर्नमेंट ने उसको चेंज करके फर्स्ट अप्रैल 2020 कर दिया, वो भी रेट्रोस्पेक्टिवली। तो रेट्रोस्पेक्टिव ही करना पड़ेगा ना, गलती पिछले साल की थी तो पिछले साल से ही सही करना पड़ेगा।
अरे बोलो ना बेटा, ये याद है क्या आपको? ये याद है आपको? मैंने बताया था आपको, कमेंट करो नीचे, बताया था कि नहीं बताया था? ईमानदारी से बोलो, बताया था कि नहीं बताया? ईमानदारी से बोलो, ठीक है। तो ये पहली गलती गवर्नमेंट ने की थी कि भाई सेक्शन 2020 से लाते हो, एग्जेम्पशन 2021 से देते हो, ये क्या बात हो गई? तो सेक्शन 2020 से लाते हो तो एग्जेम्पशन भी 2020 से ही देना चाहिए था, तो गवर्नमेंट ने वो डेट चेंज करके अपनी सुन लिया, लेक्चर वेक्चर देख लिया लगता अपना, अपनी सुन के गवर्नमेंट ने इसको 2020 कर दिया। नहीं याद है ऋषभ को, चलो ठीक है कोई बात नहीं, अपनी जाके बुक चेक कर लेना। मैंने बुक के अंदर सम में भी डाला था कि it is a mistake done by the government, जाके चेक करना, सम के अंदर भी लिखा था। I have written in the question also, जब हमने सम किया था ना इस पर, तो वहां पर भी मैंने लिखा था कि भाई ये गवर्नमेंट की मिस्टेक है, ठीक है, ये पहली चीज है। अब दूसरी चीज, दूसरा AMENDMENT जो आया इस सेक्शन के अंदर, पहला AMENDMENT सबको क्लियर है, क्लियर है। दूसरा AMENDMENT, ठीक है, सुनो, सुन लो सुन लो सुन लो। इक्वलाइजेशन लेवी का कॉन्सेप्ट कब एप्लीकेबल है पता है? जब कोई नॉन रेसिडेंट यहां पर है, यहां पर इंडिया में कोई रेसिडेंट है फॉर एग्जांपल, ये इसको कुछ सर्विस देता है, बदले में ये इसको कुछ पेमेंट करता है, ठीक है, तो और इसका इंडिया में कोई पी भी नहीं है, तब इक्वलाइजेशन लेवी का कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है, तब तब इक्वलाइजेशन लेवी का कॉन्सेप्ट है। जैसे 2016 वाले में भी पीई का कॉन्सेप्ट मेंशन है और 2020 वाले इक्वलाइजेशन लेवी में भी पीई का मेंशन है। 2016 वो फेसबुक वाला केस, अगर फेसबुक का पीई इंडिया में है तो फिर इक्वलाइजेशन लेवी का सवाल ही नहीं उठता है, फिर तो उसको इनकम टैक्स लगेगा। अब क्योंकि उसका पीई इंडिया में नहीं है इसलिए उसको इक्वलाइजेशन लेवी चार्ज करना पड़ेगा, ठीक है। सिमिलरली अगर वेबसाइट है, नॉन रेसिडेंट वेबसाइट है, अगर उसका इंडिया में पीई नहीं है तो इक्वलाइजेशन लेवी लगेगा, अगर पीई है तो इक्वलाइजेशन लेवी का सवाल ही नहीं उठता है। अब यहाँ पर एक बहुत टेक्निकल AMENDMENT किया है गवर्नमेंट ने। सपोज ये नॉन रेसिडेंट है, ठीक है, ये अपने को कोई सर्विस दे रहा है, सर्विस दे रहा है, ठीक है, और ये सर्विस के बदले में हम लोग इसको पेमेंट कर रहे हैं, और पेमेंट जो कर रहे हैं वो है in the nature of royalty, ठीक है, ये रॉयल्टी है एफटीएस के नेचर में पेमेंट है। हो सकता है बेटा कि नॉन रेसिडेंट अपने को जो सर्विस दे रहा है बदले में अपन उसको जो पेमेंट कर रहे हैं वो एक नॉर्मल पेमेंट नहीं है, वो रॉयल्टी और एफटीएस के नेचर का पेमेंट है। तो ऐसे केस में क्या असेसी ये बोल सकता है कि भाई मेरे केस में आप क्या करो, इक्वलाइजेशन लेवी लगवा दो और फिर मेरी इनकम जो है, ये नॉन रेसिडेंट बोल सकता है कि मेरे को दो परसेंट या छह परसेंट का इक्वलाइजेशन लेवी लगवा दो और सेक्शन टेन फिफ्टी में मेरा क्या गेम एडवांस लेवल का गेम है यार, दिमाग नहीं चलेगा तुम्हारा, वैसा गेम है। तो ध्यान से सुनना यहाँ पर असेसी का क्या कहना था। असेसी क्या बोलता है, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, आप मुझे पेमेंट कर रहे हो, तो अपन क्या करेंगे, इसमें इक्वलाइजेशन लेवी लगा देंगे क्योंकि मेरा तो इंडिया में पी नहीं है, भले आप मुझे रॉयल्टी पे कर रहे हो तो क्या हुआ, आप मुझे इक्वलाइजेशन लेवी लगा दो और दो परसेंट या छह परसेंट जो भी टैक्स है जिसके ऊपर भी लायबिलिटी आती है वो भर देगा और सेक्शन टेन फिफ्टी में जाकर रॉयल्टी और एफटीएस का क्या एग्जेम्पशन ले लेगा। कर सकता है कि नहीं कर सकता है असेसी? कर सकता है कि नहीं कर सकता है? बिकॉज इनकम टैक्स तो चालीस तक का है नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी के ऊपर, लेकिन इक्वलाइजेशन लेवी तो दो और छह टक्का है खाली।
तो इसीलिए गवर्नमेंट ने बोल दिया है, आप याद करो, याद करो, मैंने भी आपको बोला है कि रॉयल्टी एफटीएस ये इनकम्स के लिए इंडिया में पीवी होने का कोई जरूरत नहीं है, उसके बगैर भी वो इनकम इंडिया में हमेशा चार्जेबल टू टैक्स है। या रॉयल्टी इनकम के लिए, एफटीएस इनकम के लिए सेक्शन 9 में एक्सप्लेनेशन है, जाकर चेक करना नॉन रेसिडेंट का चैप्टर, जिसमें क्लियरली लिखा है एक नॉन रेसिडेंट की FTS income, royalty income India में always chargeable to tax, whether or not they have a place of business, business connection, permanent establishment, it doesn't matter. Therefore, government ने यहां पर क्लैरिफिकेशन दिया है, चेक करो क्या clarify. Further, it has been clarified that the exemption under 1050 shall not include and shall never be deemed to have been included, retrospectively बोला है, which is chargeable to income tax as royalty or fees for technical services in India. Did you understand the reason of this amendment? Please tell me. Yes, Rishabh Maurya, utilization important होता है रॉयल्टी और एफटीएस में। इंडिया में सर्विसेज यूटिलाइज होना जरूरी है, इंडिया में ब्रांच होना जरूरी नहीं है, पीई होना जरूरी नहीं है, ऑफिस होना जरूरी नहीं है, प्लेस ऑफ रेसिडेंस होना जरूरी नहीं है, बिजनेस कनेक्शन होना जरूरी नहीं है। तो ये असेसीज अपना एडवांस लेवल का दिमाग लगा रहे, दे रहे हैं रॉयल्टी वाली सर्विस, एफटीएस वाली सर्विस, और बोल रहे हैं हमको इक्वलाइजेशन लेवी में कवर कर लो, हमारा तो ब्रांच नहीं है इंडिया में। अरे तो भाई तुम्हारे लिए ब्रांच का जरूरत ही नहीं है इनकम टैक्स लगाने के लिए। I hope everyone is clear with this. ठीक है, अब इसके आगे के AMENDMENT समझाने के लिए मेरे को थोड़ा सा अभी प्रोविजन दिखाना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं थोड़ा सा अभी आप लोगों को प्रोविजन दिखाता हूं, दिखाओ इक्वलाइजेशन लेवी चैप्टर नंबर 56। अब सुनो, ये आपका इक्वलाइजेशन लेवी का टॉपिक है जो आपने पढ़ा था पिछले साल भी और अभी भी पढ़ोगे। ठीक है, अब जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें पहला AMENDMENT, ये डेट वाला AMENDMENT आ चुका है, दिख रहा है आपको यहाँ पर, ये फर्स्ट अप्रैल 2021 को काट के 20 कर दिया। ठीक है, ये पहला चेंज करना बहुत जरूरी था और मिस्टेक थी गवर्नमेंट की।
अब दूसरा AMENDMENT जो है वो है ये 1050 वाला रॉयल्टी एंड एफटीएस वाली इनकम है, तो उसमें तो हमेशा टैक्स लगेगा, उसमें सेक्शन 1050 का एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा, ठीक है। अब 2016 वाले इक्वलाइजेशन लेवी में कोई चेंज नहीं है, चेंज है तो 2020 वाले इक्वलाइजेशन लेवी में, ठीक है। यहां पर चेक करना, यहां पर कुछ डेफिनेशंस गवर्नमेंट ने यूज किया है, उस डेफिनेशंस में कुछ AMENDMENT आया है। जैसे ई कॉमर्स सप्लाई और सर्विसेज का मतलब क्या होता है, इट मींस, इसके लिए आपको पहले चार्जिंग सेक्शन देखना पड़ेगा, ये चार्जिंग सेक्शन है, ठीक है। With effect from 1 April 2020, ये पिछले साल का प्रोविजन, कुछ नया नहीं पढ़ रहा हूं। Equalisation levy shall be charged at the rate of 2% of the amount of consideration received or receivable by e-commerce operator from e-commerce supply of goods and services made or provided or facilitated to a person resident in India, person uh, non-resident India in certain specified circumstances, or to person who is using the IP address of India. तो इसका मैंने अपने क्लास में बहुत एग्जांपल्स भी दिया था कि यहाँ पर Amazon है, ठीक है, और Amazon क्या कर रहा है, आपको ई कॉमर्स की कुछ सर्विस दे रहा है, तो Amazon कौन हो गया, ऑपरेटर, ठीक है। तो ये अभी आपको कुछ सर्विस दे रहा है, ठीक है। कैसी सर्विस दे रहा है, ई कॉमर्स सप्लाई और ऑफ गुड्स और सर्विसेज। तो सवाल ये उठ रहा है what do you mean by e commerce supply of goods और सर्विसेज, तो उसका डेफिनेशन गवर्नमेंट ने पिछले साल ही दिया था, दिखता है ये डेफिनेशन था, उसमें गवर्नमेंट ने बोला था ई कॉमर्स सप्लाई और सर्विसेज का मतलब क्या होता है, it means online sale of goods owned by Amazon. Amazon अगर खुद के गुड्स बेचेगा तो वो e commerce supply of goods and services माना जाएगा। It means online provision of services provided by e commerce operator. Amazon अगर खुद सर्विसेज दे रहा है तो वो भी ई कॉमर्स सप्लाई सर्विसेज में आ जाएगा। या तीसरा, ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स और services facilitated by e commerce operator, या Amazon अभी खुद नहीं दे रहा है, सेलर के लिए बिहाफ पे सर्विसेज दे रहा है, मतलब Amazon अभी सिर्फ एक वेबसाइट की तरह काम कर रहा है और आपको सर्विसेज कौन दे रहा है, सेलर दे रहा है, सर्विस प्रोवाइडर दे रहा है, तो वो भी ई कॉमर्स सप्लाई और सर्विसेज में कवर होगा। तो ई कॉमर्स सप्लाई और सर्विसेज में तीन कैटेगरी ऑफ असेसी कवर्ड है। अगर Amazon खुद अपने गुड्स बेच रहा है तो वो भी कवर्ड है, उस पर इक्वलाइजेशन लेवी लगेगा। Amazon खुद सर्विस दे रहा है तो उस पर भी इक्वलाइजेशन, या Amazon के वेबसाइट पे जो सेलर लिस्टेड है वो अगर गुड्स और सर्विस दे रहा है तो वो भी कवर्ड है। अब यहां पर एक लड़ाई शुरू हो गई कि what do you mean by online sale of goods and online provision of service. तो गवर्नमेंट ने इन दो शब्दों को देखो फाइनेंस एक्ट 2021 में डिफाइन किया है। Did you understand what is the definition over here? Amendment क्या है समझ में आया कि डेफिनेशन के अंदर डेफिनेशन? अरे डिड यू अंडरस्टैंड बेटा? तो अब गवर्नमेंट ने ये फ्रेज को डिफाइन कर दिया, online sale of goods and online provision of services का मतलब क्या है? An explanation has been inserted in section 164 CB blah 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 to provide that for the purpose of defining e-commerce supplier services, online sale of goods and online sale of service shall include one or more of the following. अगर इनमें से कुछ भी हो जाता है तो आप बोल सकते हो कि ये जो एक्टिविटी हो रही है वो ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स या ऑनलाइन सेल ऑफ सर्विसेज हो रही है, ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विसेज हो रही है। क्या सर इनमें से कोई भी एक्टिविटी, वन और मोर, इनमें से कोई भी एक्टिविटी अगर हो जाती है तो ऐसा समझो ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स और ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विसेज है ये। सर क्या सर, अगर shall include one or more of the following activities taking place online, इनमें से कुछ भी अगर ऑनलाइन हो जाता है, जैसे अगर आपने ऑफर ऑनलाइन एक्सेप्ट कर लिया सेल का, तो ये माना जाएगा कि आपकी पूरी activity online sale of goods है या ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। या आपने ऑनलाइन ऑर्डर परचेज कर लिया, ठीक है, तो ये माना जाएगा आपका ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स है या ऑनलाइन प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। या आपने परचेस ऑर्डर का एक्सेप्टेंस ले लिया, तो ये माना जाएगा आपकी सर्विस जो है ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स है। या अगर आपने सिर्फ पेमेंट ऑनलाइन कर दिया, ट्रांसफर कर दिया गूगल पे एक्सेट्रा किसी के थ्रू, इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू, तो ये माना जाएगा आपका ट्रांजैक्शन। मतलब कोई भी एक ट्रांजैक्शन में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं यार, ऑफर एक्सेप्ट करना, ऑर्डर प्लेस करना, पेमेंट करना, ऐसा इसमें से कोई भी एक्टिविटी अगर ऑनलाइन हो जाती है तो ये माना जाएगा आपका transaction online sale of goods या online provision of services. Supply of goods और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज पार्टली और होलली, या आपको सर्विसेज जो सामने वाला दे रहा है वो अगर ऑनलाइन सर्विस दे रहा है पार्टली या होलली, तो वो भी ऑनलाइन सेल ऑफ गुड्स और सर्विस माना जाएगा। तो अब गवर्नमेंट ने डेफिनेशन के अंदर डेफिनेशन को डालकर उसका एक क्लैरिफिकेशन दिया और कुछ नहीं कि अगर एक असेसी कोई, अगर अमेज़न पेमेंट ऑनलाइन एक्सेप्ट करता है या परचेस ऑर्डर ऑनलाइन एक्सेप्ट करता है या सर्विसेज या गुड्स ऑनलाइन देता है, कुछ भी ऑनलाइन करता है, तो ये माना जाएगा online goods, online provision of goods and services. अरे are you clear with this particular amendment, please बोलिए। अरे रिप्लाई करो भाई। ओके बेटा, ठीक है। अब इसमें तीसरा और आखिरी AMENDMENT क्या है, ठीक है, वो भी मैं यहीं से बता देता हूं, ठीक है, बता दूं उसके लिए फिर से ये पूरा प्रोविजन एक बार मैं आपको बता देता हूं, यहीं से, यहीं से, ये यहां से पढ़ लो या AMENDMENT शीट से पढ़ लो, बात तो एक ही है। ये जो आपका इक्वलाइजेशन लेवी पिछले साल आया था, अमेज़न के ऊपर टारगेट कर रही है कि वो गवर्नमेंट बोल रही है अमेज़न जैसी कंपनी सब इक्वलाइजेशन लेवी कलेक्ट करेगी, ठीक है, और फिर भरेगी, ठीक है, जरा गौर से सुनना। With effect from 1st April 2020, equalization levy shall be charged at the rate of 2% of the amount of consideration received or receivable by e-commerce operator from e-commerce supply of goods and services. अब सुनो जरा गौर से, ठीक है, मुझे बताओ क्या ये फ्रेज डिफाइंड है लॉ में, e commerce supply of goods and services? The answer is yes. कहां डिफाइंड है? यहां ऊपर डिफाइंड है। E commerce supply of goods and services, e commerce supply और सर्विसेज ऊपर डिफाइंड है, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने एक और चीज को भी डिफाइन कर दिया है कि भाई कंसिडरेशन रिसीव्ड और receivable by e commerce operator का मतलब क्या हुआ? ई कॉमर्स ऑपरेटर कौन है? अमेज़न। अमेज़न कौन कौन से कंसिडरेशन रिसीव करेगा तो उसको इक्वलाइजेशन लेवी कलेक्ट करना है, कौन कौन से, उसको गवर्नमेंट ने डिफाइन किया है। देखो यहां पर उसमें ये दो पॉइंट डालने का टाइम पास है, एक पॉइंट गुड्स के लिए, एक पॉइंट सर्विसेज के लिए, ठीक है। पहला वाला पॉइंट गुड्स के लिए, दूसरा पॉइंट सर्विसेज। मैं पहला वाला पॉइंट एक्सप्लेन कर देता हूं, सेकंड वाला नहीं भी करूंगा तो चलेगा क्योंकि सेकंड वाला एग्जैक्टली सेम है सर्विसेज के लिए, ठीक है। अब जरा ध्यान से पढ़ना पड़ेगा आपको, इस तरीके से देखो, अभी सोचना है आप प्लीज बेटा, AMENDMENT इंपॉर्टेंट है ये। यहां पर अमेज़न है, ठीक है, नॉन रेसिडेंट है, वो आपको गुड सेल कर रहा है, ठीक है, ऑनलाइन, वो आपसे कंसिडरेशन ले रहा है, तो इस पे इक्वलाइजेशन लेवी लेने का क्या नहीं लेने का, ठीक है। उसके लिए आपको ये फुलफिल करना पड़ेगा कि अमेज़न जो कर रहा है वो कंसिडरेशन रिसीव्ड और रिसीवेबल के डेफिनेशन में आना चाहिए। तो कंसिडरेशन रिसीव्ड और रिसीवेबल को गवर्नमेंट ने डिफाइन किया, हाँ अभी अभी डिफाइन किया है फाइनेंस 21 में, मतलब पिछले साल जब लाया तभी गवर्नमेंट को खुद को नहीं पता था ये सब चीज के लिए क्या करने का, ठीक है। तो चलो ठीक है, अब क्या कर सकते हैं। Now the consideration received or receivable from e-commerce supplier services shall include, आराम से सुनना, consideration for sale of goods irrespective of whether the e-commerce operator owns the goods. So however that it shall not include consideration for sale of such goods which are owned by, अब मैं पूरा एग्जांपल लिखवाता हूं, which are owned by a person resident in India or by a permanent establishment in India of a person non-resident in India if the sale of such good is effectively connected with such permanent establishment. एक बार ये पूरा का पूरा पैराग्राफ सब लोग पढ़ो, ठीक है, फिर इस पे बात करते हैं, पढ़ो जल्दी, इस पे एग्जांपल भी लिखेंगे, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर ज्यादा किस पे फोकस किया पता है कि कंसिडरेशन रिसीव्ड और रिसीवेबल में क्या नहीं आएगा, ठीक है, क्या नहीं आएगा उस पर ज्यादा फोकस किया है। अब क्या नहीं आएगा सुनो, सपोज ये अमेज़न है, ठीक है, ठीक है, ये कौन है? ये ई कॉमर्स ऑपरेटर है। नाउ यहां पर मैं लिख देता हूं what will not be included in consideration received or receivable. So there are two things which will not be included, और उन दो चीजों पे therefore no equalization levy. वो कौन से दो चीजें? अगर Amazon यहां पर कोई इंडिया का रेजिडेंट है, ये ओन करता है गुड्स और Amazon इसके गुड्स सेल करता है, नो इक्वलाइजेशन लेवी। या इंडिया में कोई नॉन रेसिडेंट है जिसका इंडिया में पी है, ठीक है, उसका गुड्स है, उससे गुड्स लेता है और फिर सेल करता है, नो इक्वलाइजेशन लेवी। चेक करो, क्योंकि वो दोनों केस में ये जो इंडिया में जो नॉन रेसिडेंट लोग हैं बेचारे और ये जो रेसिडेंट लोग हैं, मुझे बताओ ये दोनों केस में इनको ही इंडिया में इनकम टैक्स लगेगा कि नहीं लगेगा, बताओ मुझे, please tell me. Consideration received और रिसीवेबल में ये दो चीजें नहीं आएगी। अरे आर यू क्लियर, प्लीज बोलो यार बेटा, और इसको फिर कॉपी कर लो या तो फोटो ले लो, जो भी करना है करो, फोटो ले लोगे तो बेटर होगा, टाइम बचेगा। अरे बोल दो भाई, तो इसका फोटो ले लो प्लीज। अब प्रोविजन पढ़ना बराबर, देखो यही वर्ड्स लिखे गए वहां पर। यस CA FINAL सेकंड करो, क्या कर सकते हैं, भगा दो मार मार के सब, ठीक है। तो चलो अब हम लोग चलते हैं अपने ट्रेडिशनल AMENDMENT शीट में। देखो यहां पर भी वही है, दिखता है, ठीक है। अगले AMENDMENT की तरफ बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट AMENDMENT है ट्रस्ट के ऊपर। ट्रस्ट, इस पे भी मैं आपको डिटेल में पूरा एग्जांपल लिखवाऊंगा, ठीक है। मुझे आप लोग पहले बताओ जल्दी से, अगर आप एक ट्रस्ट हो, सेक्शन 11 या 1023 सी में रजिस्टर्ड ट्रस्ट हो, सेक्शन 11 वाले ट्रस्ट हो, 12 डबल ए वाले ट्रस्ट हो, 12 ए बी वाले ट्रस्ट हो, ठीक है। अगर आप एक ट्रस्ट हो, गौर से सुनना मेरी बात, तो मुझे सब लोग जल्दी से बताओ फटाफट करके एक बात, अगर आप एक ट्रस्ट हो तो, और अगर आपको कॉर्पस डोनेशन मिलता है, कॉर्पस डोनेशन, तो ट्रस्ट के हाथ में उसका क्या ट्रीटमेंट है, जल्दी बताओ, फटाफट बताना बेटा, फटाफट। ट्रस्ट को अगर कॉर्पस डोनेशन मिलता है तो उसके हाथ में क्या ट्रीटमेंट है?
यहां पर मल्टीपल अमेंडमेंट्स किए और सारे ऐसे AMENDMENT है जो आपको सब में काम आने वाले। बेटा इसका आंसर मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं यार, प्लीज बता दो। एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है। अगर एक ट्रस्ट को कॉर्पस डोनेशन मिलता है तो एग्जेम्प्ट है, बराबर। लेकिन अब गवर्नमेंट देखो हर जगह पे मुंह मार रही है, ठीक है, हर जगह पर इनको मतलब टैक्स चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इन्होंने ये एग्जेम्पशन हटा दिया, मैं ये नहीं कह रहा हूं, ये नहीं कह रहा हूं कि अगर एक ट्रस्ट को कॉर्पस डोनेशन मिलेगा तो अब से टैक्सेबल है, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं। लेकिन अब गवर्नमेंट ने क्या किया पता है, बोला है अब से अगर एक ट्रस्ट को कॉर्पस डोनेशन मिलता है तो उसको कुछ कंडीशंस फुलफिल करना पड़ेगा, तभी जाकर उसको एग्जेम्पशन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। मतलब गवर्नमेंट ने अब कॉर्पस डोनेशन के एग्जेम्पशन पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस डाल दिए, बराबर। क्या रिस्ट्रिक्शन डाली है सुनो जरा आराम से, पढ़ने पे पढ़ने नहीं पड़ेगा आपके, पढ़ेगा तो अच्छी बात है, तो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं विद एन एग्जांपल। तो चलो देखते हैं। The following amendments have been made in the scheme of section 11 with effect from AY 22-23। पहला पहला AMENDMENT ये कॉर्पस डोनेशन के लिए गवर्नमेंट ने कुछ ना कुछ यहाँ पर छेड़खानी की है। दूसरा AMENDMENT लोन और बोरोइंग, तीसरा AMENDMENT यहाँ पर, चौथा AMENDMENT, चार AMENDMENT हुए ट्रस्ट के चैप्टर में, ठीक है। चलो देखते हैं पहला वाला। Section 11 subsection 1 clause D provides that voluntary contribution made with a specific direction, specific direction मतलब कॉर्पस वाला, that they shall form part of the corpus of the trust shall not be included in the income of the trust or institution. In respect of such voluntary contribution, a few a few restrictions have been imposed. दिख रहा है आपको? A few restrictions have been imposed which are given below. यहां से अपना AMENDMENT एक्चुअली शुरू होता है। क्या रिस्ट्रिक्शन इंपोज किया है गवर्नमेंट ने, देखो क्या किया है, बोलूं मैं, यहां से लेकर यहां तक ये पहला AMENDMENT यहां खत्म होता है। Shall we start? इजाजत दो, इजाजत दीजिए ना। तो चलो अभी सुनो क्या किया है रिस्ट्रिक्शन, देखो। Exemption to such voluntary contribution which will be available only, पढ़ने पे पढ़ने नहीं पढ़ने वाला, पूरा एग्जांपल दूंगा। Exemption to such voluntary contribution will be available only if such contributions are invested or deposited in one or more of the forms or the mode specified in 11.5 maintained specifically for such purpose. तो पहले सबसे पहले मैं इधर से लेकर इधर से लेकर इधर तक का मतलब समझा देता हूं, ठीक है, इतने पार्ट का मतलब समझा देता हूं, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने क्या बोला है ये पढ़ लो, अपनी बुक में से पढ़ लो, मैं यहां पर उसका एग्जाम्पल लिखवा रहा हूं। Point number one, suppose in previous year 21-22 a trust received rupees 1 CR as corpus donation. Now it wants it to exempt, then it has to invest rupees 1 crore in the modes specified under section 11 subsection 5. Moral of the story क्या है? अगर आपको कॉर्पस डोनेशन मिलता, आपको अगर कॉर्पस डोनेशन मिलता है, आप अपने बैंक अकाउंट में उसको नहीं रख सकते हो, आपको उसको क्या करना पड़ेगा, इन्वेस्ट करना पड़ेगा in the mode specified under section 11(5। Is everyone clear with this, with this first point? पहले ये चीज बोलो, ये पहला पॉइंट है इसका, फिर आगे बढ़ता हूं मैं दूसरे पॉइंट की तरफ। अगर इसको इन्वेस्ट करोगे in the mode specified in section 11 subsection 5 तो ही आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, नहीं तो आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलने वाला है। Are you clear with this? ठीक है, अब कहानी खत्म नहीं है। मुझे बताओ आगे जाकर इस पैसे का क्या करोगे? ऑब्वियसली आपको कॉर्पस डोनेशन मिला है तो इसको किसी ना किसी पर्पस के लिए यूज करोगे ना आप, नहीं तो फिर किस बात का कॉर्पस? कॉर्पस डोनेशन तो यूज करने के लिए होता है दुनिया में। तो आप इस पैसे को आगे जाकर विड्रॉ करोगे, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट ने आगे क्या गेम खेला है पता है? Suppose in next year, in previous year 22-23, trust withdraws rupees say 60 lakhs and applies the money, ठीक है, करेगा ना अगले साल पैसा विड्रॉ करके अप्लाई। सवाल क्या उठेगा, क्या इस 60 लाख रुपए का जो मैं एप्लीकेशन कर रहा हूं, क्या उसका मुझे एप्लीकेशन का डिडक्शन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? ये क्वेश्चन उठेगा कि नहीं उठेगा? उठेगा ये क्वेश्चन। देखो इस क्वेश्चन को तो उठा लिया पढ़ने, लेकिन इस क्वेश्चन पे गवर्नमेंट ने पानी डाल दिया। पढ़ो जल्दी पढ़ो। Application out of such corpus shall not be considered as application for charitable or religious purpose under section 11 1 AB. Moral of the story, जब कॉर्पस आया तो तूने इन्वेस्ट कर दिया तो तुझे 1 करोड़ का एग्जेम्पशन मिल गया। अब जाके अगले साल विड्रॉ करके वो खर्चा करेगा तो खर्चे का डिडक्शन नहीं मिलने वाला तेरे को। I did you understand this point? तो मैं यहां लिख देता हूं इसका tax treatment. Now assessee won't get deduction of rupees 60 lakhs. ये गेम खेल दिया है भाई, एप्लीकेशन का डिडक्शन नहीं देंगे। Are you clear till here? तो मैं आगे बढ़ता हूं। ये पहला साल, ये दूसरा साल। Are you clear till here? तो मैं आगे बढ़ता हूं।
अब तीसरे साल की तरफ बढ़ रहा हूं मैं, आगे कुछ तो खुशखबरी है। Further it has been provided that when it is invested and deposited back into one or more of the forms or more specified in 11(5) maintained specifically for such corpus from the income of the previous year, such amount shall be allowed as application in the previous year in which it is deposited, deposited back and to the extent it is deposited back. मिसाल के तौर पर नेक्स्ट ईयर, अभी मैं इसका मतलब समझाता हूं, आप अपनी बुक से पढ़ो चाहिए तो। Suppose in previous year 23-24 trust earns rupees 3 crore, ठीक है, and out of rupees 3 crore trust invested back rupees 60 lakhs to the modes under section 11(5), then assessee would get deduction of rupees 60 lakhs under section 11. कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला? वो पैराग्राफ पढ़ो बराबर से, क्या बोलता है ये paragraph? It has been provided that when the money is invested or deposited back in one of the forms or more specified in 11(5) maintained specifically for such corpus from the income of the previous year, 2023-24 की इनकम में से पैसा निकाल कर वापस से डिपॉजिट कर दिया, तब तक उसका एग्जेम्पशन या डिडक्शन देंगे। Did you understand this entire scheme? देखो तो स्कीम बहुत अतरंगी हो गई अभी, सब कॉम्प्लिकेटेड कर रही है गवर्नमेंट, मतलब सिंप्लीफिकेशन के नाम पे इनकम टैक्स की धज्जियां उड़ रही है यहाँ पर। इतना कॉम्प्लिकेट हो गया ना इनकम टैक्स लास्ट कुछ सालों में, तो आप इमेजिन नहीं कर सकते हो यार, इतना कॉम्प्लिकेटेड पहले नहीं हुआ करता था, सॉरी टू से। तो क्या बोल दिया, पहले कितना सिंपल था अभी पिछले साल तक, कॉर्पस डोनेशन आया एग्जेम्प्ट है, अभी ऐसा नहीं है। सबसे पहला जब आया तब एग्जेम्प्ट कब होएगा, अगर तू उसको मोड में इन्वेस्ट करेगा तो एग्जेम्प्ट, उसके बाद उसमें से पैसा निकाल के खर्चा करेगा तो खर्चे का डिडक्शन नहीं मिलेगा। अच्छा वापस से अगर फंड में पैसा डाल देगा तू, तो जो जितना भी पैसा वापस डालेगा उतना तेरे को एप्लीकेशन मिल जाएगा। Did you understand the discussion of this? Please tell me if yes. ये पूरा एग्जांपल कॉपी कर लो बेटा, ये एग्जाम्पल आपको कहीं भी किसी भी बुक में मिलने नहीं वाला है, इंस्टीट्यूट के मटेरियल वटेरियल में भी इस पे कोई डिस्कशन नहीं है, कुछ नहीं है, आप कॉपी कर लो, मतलब इसका फोटो ले लो फटाक से, जल्दी ले लो। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल बैक करता हूँ, स्क्रॉल अप करता हूँ, इतना फोटो ले लो, और जो आईसीएआई का एमसीक्यू बुकलेट आया ना, ऑलरेडी उस पर एक क्वेश्चन इस पे आ चुका है एमसीक्यू के अंदर। तो मैंने एमसीक्यू की रीजनिंग डालना शुरू कर दिया हूँ यूट्यूब पे, आप चेक करो, उसके अंदर मैंने बोला भी हूँ ये AMENDMENT के बारे में। आया ना आईसीएआई का case case study, case scenario MCQ कुछ आता है आईसीएआई, बहुत अच्छे एमसीक्यू। इसका फोटो ले लो, मैंने स्क्रॉल कर लिया, इसका भी फोटो ले लो, ठीक है। तो ये पहला AMENDMENT है ट्रस्ट का। दूसरे AMENDMENT की तरफ बढ़े, चलिए दूसरा AMENDMENT, तीसरा AMENDMENT, चौथा AMENDMENT बहुत सिंपल है, ठीक है। दूसरा AMENDMENT पढ़ने के साथ समझ में आ जाएगा, तीसरा तो एक टाइम पास है खाली, बस एक टेक्निकल AMENDMENT है, चौथा भी समझ में आ जाएगा। हाँ, दूसरा amendment, application from loans and borrowing shall not be considered as application for charitable और religious purpose for the purpose of section 11 1A और 1B। When, however, such loan or borrowing is repaid from the income of the previous year, such repayment shall be allowed as application in the previous year in which it is repaid and to the extent it is repaid. अब इसका मतलब क्या है, ये वाले AMENDMENT का मतलब क्या है? चलो बहुत सिंपल है, ये बहुत इजी है, इसमें कुछ ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं। सपोज मैं ट्रस्ट हूं, मैंने एक एक करोड़ रुपए का लोन लिया, अब उस लोन को लेकर मैंने खर्चा किया, ठीक है। सपोज मैंने एक करोड़ रुपए का लोन लिया और उससे मैंने साठ लाख रुपए का खर्चा किया ट्रस्ट के लिए, तो मुझे डिडक्शन नहीं मिलेगा। लोन लेकर खर्चा करोगे तो डिडक्शन नहीं मिलेगा। हाँ, जब आप लोन रीपे करोगे ना बैंक को, उस टाइम पे आपको डिडक्शन मिलेगा। चेक करो, are you clear, are you clear? ठीक है, क्लियर है, I hope it is clear. अब तीसरा AMENDMENT बहुत सिंपल है, कुछ नहीं, यहां पर गवर्नमेंट को ट्वेल्व डबल ए के साथ साथ एक ट्वेल्व ए बी भी घुसेड़ना था, तो गवर्नमेंट ने यहां पर एक रेफरेंस इंसर्ट किया है। देखो एक ही लाइन का AMENDMENT है, ट्वेल्व डबल ए के साथ साथ अब ट्वेल्व ए बी का भी रेफरेंस उधर इंसर्ट कर दिया है, बस और कुछ नहीं है, चेक कर लो, कोई खास AMENDMENT नहीं है ये वाला। ट्वेल्व डबल ए के साथ साथ ट्वेल्व ए बी का रेफरेंस इंसर्ट किया है ना। चौथा वाला AMENDMENT बहुत इंपॉर्टेंट है। ये AMENDMENT क्या बोलता है, याद करो, इसके बारे में हमने पहले पढ़ा है, तो अब जो पढ़ा था उसको निकालो क्योंकि अब AMENDMENT आ चुका है। क्या पढ़ा है सुन लो अच्छे से। चौथा AMENDMENT क्या बोलता है कि सपोज ये प्रीवियस ईयर 2021 है, ठीक है, और एक ट्रस्ट ने इनकम कमाया, कितना इनकम कमाया, से एक करोड़ रुपए। अब आपको पता है एक ट्रस्ट को पंद्रह परसेंट का डायरेक्ट एग्जेम्पशन मिलता है, पंद्रह लाख रुपया तो यही एग्जेम्प्ट हो गया, ठीक है, एटी फाइव लाख बच गया, ठीक है। अब एटी फाइव लाख बच गया, उसमें से ट्रस्ट ने एप्लीकेशन एप्लीकेशन कर दिया, कितना एप्लीकेशन से नाइनटी लाख का एप्लीकेशन कर दिया। आप बोलोगे एटी फाइव में से नाइनटी का एप्लीकेशन कैसे कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता है? ट्रस्ट की इनकम एक करोड़ है, पंद्रह परसेंट तो उसको डायरेक्ट एग्जेम्पशन मिल रहा है, मतलब ट्रस्ट के पास जेब में एक करोड़ रुपया है, ठीक है, तो एक करोड़ में से पंद्रह परसेंट तो आंख बंद करके उसको एग्जेम्पशन मिल रहा है, तो एक करोड़ में से नब्बे लाख का खर्चा वो क्यों नहीं कर सकता है, उसने किया। तो ट्रस्ट को यहाँ पर कितना हो गया, पांच लाख रुपए का लॉस आ गया। तो अपन ने अपन क्या करते थे इसको पिछले साल तक, अगले साल का जो भी इनकम होएगा 21 22, यहां पर जो भी ट्रस्ट की इनकम होएगी से एक्स वाई जेड अमाउंट, उस इनकम से इस लॉस को हम लोग क्या कर देते थे, सेट ऑफ कर देते हैं। याद है, it was allowed as deduction. और आप स्पेसिफिकली आपकी बुक के अंदर ये पॉइंट भी लिखा गया है कि excess application of earlier year can be allowed as deduction in next year. पिछले साल का एक्सेस एप्लीकेशन, यहां पर जो एक्सेस एप्लीकेशन आप पिछले साल में कर रहे हो ये अगले साल में आप डिडक्शन के तौर पे ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर। अब गवर्नमेंट ने इसको मना कर दिया है, चेक करो, तो बहुत इंपॉर्टेंट AMENDMENT है, ये सम के अंदर काम आने वाला है, ये चेक करो जल्दी से, पढ़ो। नहीं मिलेगा, अब नहीं मिलेगा। No set off or deduction of allowance of any excess application of any of the year preceding the previous year shall be allowed. नहीं मिलेगा deduction. Is it clear to everyone? अबे जिंदा विंदा हो गया, मर गए हो? ठीक है, चलो ठीक है। Now the next amendment is something which was very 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 much needed and they have done it now. And what is this amendment? याद करो कि अगर आप एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन पे करते हो तो आप कब तक पे करोगे तो आपको डिडक्शन मिलेगा। 139(1 की ड्यू डेट तक पे करोगे तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आप एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जो पे करते हो वो कब तक पे करोगे तो डिडक्शन मिलेगा, उस पर डिबेट है। याद आता है डिबेट क्या है? डिबेट यह है कि अगर आप एक्ट पढ़ोगे तो एक्ट में लिखा है कि अगले महीने की 15 दिन तक, मतलब द फंड्स ड्यू डेट, याद आता है? लेकिन बहुत सारे हाईकोर्ट के जजमेंट है, जैसे दिल्ली हाईकोर्ट का जजमेंट था in the case of ML limited, Uttarakhand high court का जजमेंट था in the case of Kichha sugar limited, जिसमें बोला था कि नहीं यहां पर भी आप 139(1 की ड्यू डेट तक पे कर दोगे तो चल जाएगा। Do you remember this issue कि एम्प्लॉई का कंट्रीब्यूशन पे बहुत डिबेट था, कब तक भरूंगा तो अप्रैल का कंट्रीब्यूशन 15 मई तक भरूं या due date of filing of return तक भरूंगा तो भी डिडक्शन मिलेगा, डिबेट था। कुछ लोग बोलते थे 15, आप आंसर भी दो लिखते थे एग्जाम में, याद करो। लेकिन अब गवर्नमेंट ने इस पे लगा दिया है मोहर, फुल स्टॉप। क्या फुल स्टॉप लगाया गवर्नमेंट ने? गवर्नमेंट ने बोल दिया भाई कि जो एम्प्लॉई का कंट्रीब्यूशन है वो due date of filing of return तक नहीं चलेगा, वो आपको फंड ड्यू डेट तक ही भरना पड़ेगा। भाड़ में जाए सारे हाईकोर्ट के जजमेंट। और अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस पे कानून बना दिया है और बोला है सेक्शन 43 बी में भी AMENDMENT लेकर आया, सेक्शन 36 सबसेक्शन 1 क्लॉज 5 ए में भी AMENDMENT लेकर आया, दोनों जगह पे क्लैरिफिकेशन डाल दिया है कि अब से किसी को कोई डाउट नहीं आना चाहिए कि अब से ये जो डिडक्शन है आपको सिर्फ तब मिलेगा, एम्प्लॉयर का आप भरो ड्यू डेट तक, कोई टेंशन नहीं है, मिलेगा डिडक्शन, लेकिन एम्प्लॉय का आपको अगले महीने की 15 तारीख तक भरना ही पड़ेगा। I hope everyone is clear with this amendment. So this is what the amendment is all about.
ठीक है, I hope it is clear to you, is it? अरे बोलिए भाई। नाउ अगला AMENDMENT भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Shall I start the next one? बहुत इंपॉर्टेंट AMENDMENT है। अब इसका भी लिंक है किसी आगे के प्रोविजन के साथ। तो अगला AMENDMENT कौन से सेक्शन पे है सर? सेक्शन 43 सीए पर है। 43 सीए क्या बोलता है सर? सुनो, देखो दो सेक्शन है, एक है सेक्शन 50 सी और एक है सेक्शन 43 सीए। अब दोनों में फर्क क्या है? फर्क सिर्फ ये है कि ये कैपिटल असेट के लिए एप्लीकेबल है और ये स्टॉक एंड ट्रेड के लिए एप्लीकेबल है। ठीक है सर, क्या फर्क है जरा गौर से सुनना। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट AMENDMENT है, यहाँ पर मल्टीपल इंप्लीकेशन अभी आने वाले हैं, इस पे क्वेश्चन भी है, वो क्वेश्चन भी देखेंगे हम लोग थोड़ी देर के अंदर। 50 सी क्या बोलता है? अगर आप लैंड और बिल्डिंग किसी को बेचते हो as a capital asset, capital not as stock and trade, तो आपको स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कंपेयर करना पड़ेगा एक्चुअल कंसिडरेशन से, व्हिचएवर इज हायर। और उसमें भी नाटक है कि stamp duty value has to be more than 110% of actual consideration, उतना 10% का मार्जिन दिया गवर्नमेंट। 43 सीए कब एप्लीकेबल है? अगर मैं एक बिल्डर हूं और मैं लैंड और बिल्डिंग बेचता हूं as a stock in trade, तो 43 सीए मेरे लिए एप्लीकेबल है। ठीक है, और 43 सीए में भी वो 10% का ब्रैकेट है कि बिल्डर के लिए भी अगर वो सेल कंसिडरेशन और स्टैम्प ड्यूटी के बीच में 110% से ज्यादा का फर्क है तो ही 43 सीए एप्लीकेबल है, नहीं तो एक्चुअल कंसिडरेशन के हिसाब से आप कैलकुलेशन करो। Clear? I hope it is clear. अब the question is, pay attention please. ठीक है, यहां पर क्वेश्चन क्या है पता है? AMENDMENT कहां आया है? AMENDMENT यहां नहीं आया है, AMENDMENT यहां आया है। कुछ केसेस में रिलैक्सेशन दिया है गवर्नमेंट, कुछ केसेस में गवर्नमेंट ने इसको 110% से बढ़ाकर 120% कर दिया है, कुछ केसेस में, सब केस में नहीं। मेजॉरिटी केस में तो अभी भी 110% का ही क्राइटेरिया है, लेकिन कुछ केसेस में 43 सीए में 120% कर दिया है। अपने को वही पढ़ने का, वो कौन से केस है, वो कौन से खुशनसीब लोग हैं, चलो देखते हैं। 43 CA was inserted in with effect from AY 1415 by virtue of this provision on transfer of land or building other than capital asset. Stamp duty value adopt, assessed or assessable by stamp duty authority shall be deemed to be full value of consideration for the purpose of computation of income under the head PGBP if the stamp duty value exceeds 110% of sale consideration. अब वो कौन से केसेस है जहां पर गवर्नमेंट ने इसको 120% कर दिया है, बराबर से देखना। The above provisions of 43 CA has been amended with effect from AY 21-22 to be increased from 110 to 120% if the following conditions are satisfied. आपको कुछ कितने कंडीशन, तीन कंडीशन फुलफिल करने हैं। अगर आप तीन कंडीशन फुलफिल कर लेते हो तो आपके लिए फिर 120% तक का रिलैक्सेशन है। अरे आप सुन पा रहे हो मुझे कि लेक्चर अटक गया बीच में? सुन पा रहे हो?
हाँ ठीक है। अब वो क्या कंडीशन है, ठीक है सुनो, कंडीशन नंबर वन, ये ट्रांजैक्शन किसके बीच में, बिल्डर और कस्टमर के बीच में, ठीक है, बिल्डर और कस्टमर, ठीक है। अगर कोई रेसिडेंशियल यूनिट ट्रांसफर हो रहा है और 12 नवंबर 2020 से लेकर 30 जून 2021 के बीच में ट्रांसफर हो रहा है, रेसिडेंशियल यूनिट, कमर्शियल यूनिट नहीं, नॉट कमर्शियल यूनिट। अगर इस पीरियड के बीच में बिल्डर आपको रेसिडेंशियल यूनिट ट्रांसफर कर रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, ये आपका फर्स्ट अलॉटमेंट है, मतलब ये आपकी जिंदगी का पहला घर है। The transfer is by way of first allotment of the residential unit to any person. ये आपका पहला घर है, ठीक है, इसके पहले आपने कभी कोई घर नहीं खरीदा, ठीक है। तीसरा, और the consideration of the house does not exceed two crore rupees. Consideration घर का दो करोड़ रुपए तक है। सेल कंसिडरेशन अगर बिल्डर जो घर बेच रहा है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू नहीं, सेल कंसिडरेशन दो करोड़ रुपए तक है, तो उस केस में बिल्डर के पास सेफ हार्बर दे दिया है गवर्नमेंट ने। कितना, छह सात महीने का गवर्नमेंट ने उसको सेफ हार्बर दिया था, वो कोविड के टाइम पे सेफ हार्बर दिया और कुछ नहीं, को रिलैक्सेशन दे दिया बिल्डर कि बेच चल, थोड़ा कम भाव में भी बेच, कोई टेंशन नहीं है। डिफरेंस अगर 120% तक रहेगा तो भी चलेगा। केसेस क्या क्या है बराबर से सुन लो, तीन कंडीशन फुलफिल करना है। मैं बिल्डर हूं, आप कस्टमर हो। अगर मैं आपको एक रेसिडेंशियल यूनिट बेचता हूं 20 नवंबर 2012 से 12 नवंबर 2020 से, सॉरी 12 नवंबर 2020 से लेकर 30 जून 2021 के बीच में, ये बीच का आ, सेल पीरियड होना चाहिए। दूसरी चीज, ये आपका पहला घर होना चाहिए और घर होना चाहिए रेसिडेंशियल यूनिट, कमर्शियल यूनिट नहीं। तीसरी चीज, टोटल कंसिडरेशन जितना मैं आपसे ले रहा हूं वो दो करोड़ रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए, अप टू टू करोड़। तो आ, अपने बीच में जो भी अंडरस्टैंडिंग है उसमें 120% का डिफरेंस भी चल जाएगा। Is everyone clear with this? If you are clear, I would like to show you a similar amendment made in section 56 210। 56 210 में कुछ AMENDMENT है। अब यहां AMENDMENT किया तो 56 210 में भी करना पड़ेगा झक मारा के, नहीं तो क्या होगा, यहां पर तो आप 20% का मार्जिन दे रहे हो और अगर वहां 20% का मार्जिन नहीं दोगे तो वहां उसके हाथ में इनकम फ्रॉम अदर सोर्स लग जाएगी। अरे बेटा कुछ समझ आया मैंने क्या बोला? तो इसीलिए ऐसा एक सिमिलर AMENDMENT गवर्नमेंट ने 56 210 में भी किया है। वो कहां पर किया है मैं बताता हूं। ये दिखता है 56 210। 56 210 क्या बोलता है, अगर आप किसी से इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदते हो और अगर उसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और कंसिडरेशन का डिफरेंस पचास हजार से ज्यादा है और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और कंसिडरेशन में 110% से ज्यादा का डिफरेंस है, तो आपके हाथ में डीम्ड इनकम मानी, आपके हाथ में इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। तो यहां पर भी जैसा 43 सीए में सेलर को रिलैक्सेशन दिया है ना, वैसे ही यहां पर 56 210 में बायर को भी तो रिलैक्सेशन देना पड़ेगा। तो एग्जैक्ट सेम प्रोविजन देखो बायर के लिए भी इधर डाला है, दिखता है आपको, ताकि बायर के हाथ में गिफ्ट टैक्स ना लग जाए। अरे दिखता है भाई।
ठीक है। अब यहां पर एक AMENDMENT है, चलो यहां पर एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाओगे आप मुझे? अच्छा, 56 210 के लिए क्या क्या चेक करना है? Seller, buyer, stamp duty value और सेल कंसिडरेशन का difference should be greater than 50,000 plus safe harbour should be greater than 110 और 120%। अगर AMENDMENT वाले केस में आता है तो 120% से ज्यादा का डिफरेंस होना चाहिए, और अगर AMENDMENT वाला केस नहीं है तो 110% का डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। और AMENDMENT वाले केस में कब आओगे? 2 करोड़ तक का सेल कंसिडरेशन है तो आओगे, प्लस उस पीरियड के बीच में अगर वो खरीदा है तो ही आओगे। तो इसके ऊपर हम लोग एक क्वेश्चन कर लेते बेटा, चलो टेल मी, चलो ये क्वेश्चन देखते हैं। X purchases a newly constructed residential unit, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है residential unit, under first allotment. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है कि नहीं फर्स्ट अलॉटमेंट? बोलिए बेटा, बोलिए, फर्स्ट अलॉटमेंट इंपॉर्टेंट वर्ड है कि नहीं है? बोलिए, क्योंकि ये सेक्शन जो AMENDMENT आया है सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट अलॉटमेंट वालों के लिए ही है, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर आपको बहुत सारा इंफॉर्मेशन दिया गया, सिचुएशन 1, सिचुएशन 2, सिचुएशन 3। अपन एक एक सिचुएशन का आंसर करते हैं। पहले सिचुएशन 1 उठाते हैं, सब कुछ एक साथ नहीं देखेंगे। अग्रीमेंट कभी हुआ? 14 अक्टूबर 2020। चलो ठीक है। कंसिडरेशन कितना है? 2 करोड़ का exact consideration. Advance paid on October 14 2020 through NEFT 20 lakhs. Stamp duty value 2.4 crore. Date of conveyance deed and its registration 6 March 2021, ये डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। Stamp duty value on the date of registration 2.5 crore. X and DEF builders wants to know the tax implication of the aforesaid transaction under section 43 CA and 56 210. अभी आपको मुझे आंसर देना है। 43 CA में सेल कंसिडरेशन क्या होगा और 56 210 में क्या उसको गिफ्ट टैक्स लगेगा। चलो दिमाग लगाओ, गलत तो गलत चलेगा। इसके लिए आपको पुराने प्रोविजन भी याद रहने चाहिए। अगर पुराना प्रोविजन याद है तो ही आपको ये समझ आएगा, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। अगर पुराना प्रोविजन नहीं है तो आप ब्लंडर करोगे, अगर ब्लंडर करोगे तो करो, फिर सिचुएशन 1 में एक्सप्लेन करता हूँ, फिर 2 एंड 3 आप आंसर कर दोगे। अब इसको समझाने के लिए आपको मुझे पुराना प्रोविजन भी आना चाहिए। बताओ चलो क्या होगा इसमें, सेल कंसिडरेशन क्या होगा उसका, मैं कितना सेल कंसिडरेशन लूं, अपना टाइम लो चलेगा।
याद करो, अगर डेट ऑफ अग्रीमेंट प्रोविजन पढ़ाया था मैंने आपको, डेट ऑफ अग्रीमेंट और डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन अगर सेम नहीं है तो आप डेट ऑफ अग्रीमेंट वाला स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले सकते हो, प्रोवाइडेड उस डेट या उससे पहले आपने एडवांस लिया है और वो भी ऑनलाइन एडवांस लिया है, तो याद आता है, तो आप ये वाला स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ले सकते हो। याद आता है? डेट ऑफ अग्रीमेंट वाला स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू आप कब ले सकते हो? अगर डेट ऑफ अग्रीमेंट या उससे पहले आपने एडवांस लिया है, वो भी ऑनलाइन लिया है, कैश वैश में बेरर चेक में लिया है तो फिर नहीं चलेगा। I hope you should know this particular provision. ऐसा कोई प्रोविजन था इनकम टैक्स में, था क्या है अभी भी? देयरफॉर अभी मुझे आप एक एक करके स्टेप बाय स्टेप, गलती हो तो कोई दिक्कत नहीं है, गलती से सीखेंगे हम लोग। इसका सेल कंसिडरेशन कितना लूं मैं, कितना लूं सेल कंसिडरेशन? इसका सेल कंसिडरेशन दो करोड़ लेना पड़ेगा। क्यों? क्या इसके केस में 43 सीए एप्लीकेबल होगा? क्या इसको, बहुत सारे सवाल पूछ रहा हूं, क्या इसको AMENDMENT का जो फायदा है वो मिलेगा? ये सारे सवाल है मेरे, सारे सवालों का जवाब दो। क्या यह AMENDMENT में जो कंडीशंस दिए गए हैं वो फुलफिल करता है? क्या इसको 120% का सेफ हार्बर मिल जाएगा? बोलिए। सबसे पहला सवाल, क्या इसका प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन एक्सेट्रा वो पीरियड में हो रहा है जिस पीरियड को गवर्नमेंट ने बोला है 12 नवंबर 2020 से लेकर? हाँ हो रहा है। क्या इसका कंसिडरेशन दो करोड़ है? हाँ है, दो करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एग्जैक्ट दो करोड़ चलेगा। और क्या इसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और उसके बीच में 120% तक का डिफरेंस है? हाँ है, इसको ये बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। देयरफॉर इसका सेल कंसिडरेशन दो करोड़ हो जाएगा। चेक करो, यहां पर बहुत अच्छे से मैंने आंसर बनाया हूं, चेक करो। Condition number one, residential unit transfer during this period, the answer is yes. Is it transferred by way of first allotment? The answer is yes. Does the consideration exceed 2 crore? The answer is yes. Does not exceed 2 crore. Whether the safe harbor rule will be how much percentage? 20%. Sale consideration 2 crore है, 2.4 करोड़ है, therefore stamp duty value ले लोगे आप 2.4 crore. Whether the stamp duty value exceeds 120%? No. तो उसका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन 2 करोड़ हो जाएगा और फिर कस्टमर के हाथ में कुछ भी 56 टू 10 में लग ही नहीं सकता है। अरे क्लियर है? क्लियर है? बहुत ब्यूटीफुली वेल ड्राफ्टेड क्वेश्चन है। अरे मेरा CA FINAL ग्रुप टू कहां चला गया? अच्छा सेकंड का आंसर आप लोग दो, चलो फटाक से।
सेकंड का आंसर आप लोग दो। हो जाएगा तो बताओ फिर क्या आंसर है। सेलर और बायर दोनों के हाथ में बताओ। सब लोग, सब लोग बेटा। सेकंड केस में 2.7 करोड़ होगा। अब ये 120% का इसको बेनिफिट मिलेगा, मिलेगा, लेकिन ये 120% से ज्यादा होता है वैसे भी। देयरफॉर 2.7 करोड़ सेल कंसिडरेशन और इसके हाथ में 70 लाख रुपए का income from other source, correct? अरे बोलो बेटा, उस सामने वाले के हाथ में 70 लाख रुपए का अदर सोर्स होगा कि नहीं होगा? अच्छा थर्ड का आंसर दो। 70 लाख ऋषभ, 70,000 नहीं बेटा, हाँ पता है मिस्टेक हो गई किसी, चलेगा। थर्ड केस का क्या होगा? थर्ड केस में उसको 120% का बेनिफिट मिलेगा कि 110% वाला लेना पड़ेगा? हाँ थर्ड केस में तो उस डेट में फॉल नहीं करता है, 12 नवंबर 2020 से लेकर 30 जून 2021 की डेट में फॉल नहीं करता है, 110% वाला बेल्ट लेना पड़ेगा। तो 110% वाले बेल्ट को वो क्रॉस करता है, बराबर करता है कि नहीं करता है क्रॉस वो?
देयरफॉर यहां पर सेल कंसिडरेशन कितना लेना पड़ेगा, 2.3 करोड़, और सामने वाले के हाथ में 30 लाख रुपीस का income from other source. I hope everyone is clear with this. ठीक है, शैल we go ahead बेटा? कहां पर थे हम लोग? यहां पर। चलो अगले AMENDMENT की तरफ बढ़ते हैं। आ जाओ AMENDMENT नंबर 20 की तरफ। ठीक है ना, एक छोटा सा AMENDMENT है, कुछ नहीं, तुम सबको पता होगा कि पिछले साल गवर्नमेंट ने एक AMENDMENT लाया था, अभी वापस से इसमें चेंज किया। ठीक है, हर चीज में जो पिछले साल आया था उसको इस साल चेंज कर रहे हैं। पता है गवर्नमेंट ने बोला था कि जो बिजनेस करता है, जो बिजनेस करता है उनको टैक्स ऑडिट कब करवाना होता है? अगर उनका टर्नओवर 1 करोड़ क्रॉस होगा तो टैक्स ऑडिट करवाना होता है। लेकिन गवर्नमेंट ने बोला था कि तुम्हारे लिए हम लोग लिमिट 5 करोड़ कर देंगे अगर आप 5% से ज्यादा रिसीट और 5% से ज्यादा पेमेंट कैश में नहीं करोगे तो। बराबर, याद आता है बेटा आपको? याद आता है? पहले ये बोलो, याद आता है कि नहीं आता है? बोलो। अब सबसे पहला AMENDMENT गवर्नमेंट ने इस 5 करोड़ को बढ़ाकर 10 करोड़ कर दिया है। ठीक है, ये पहले मार्क कर लो। ठीक है, दूसरा AMENDMENT क्या है सुन लो अच्छे से, कि आपका जो कैश रिसीट है और जो आपका कैश पेमेंट है वो 5% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो सर सवाल उठ रहा है कैश मतलब क्या? कैश मतलब रोकड़ा। हाँ, रोकड़ा तो आएगा ही कैश में, कैश को डिफाइन नहीं किया था। तो अब गवर्नमेंट ने बोला है कैश में रोकड़ा तो आएगा ही, लेकिन कैश में क्या नहीं आएगा वो भी बता दिया। कैश में जो अकाउंट पे ही चेक या अकाउंट पे ही बैंक ड्राफ्ट नहीं है वो भी कैश माना जाएगा। मिसाल के तौर पर कैश मतलब क्या हो गया अभी? रोकड़ा तो हो ही गया, रोकड़ा इज कैश, और बैरर चेक भी कैश है, ये भी कैश, और बैरर ड्राफ्ट भी कैश, और जो नॉर्मल क्रॉस चेक होता है वो भी वो भी कैश। तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए? गवर्नमेंट ने कैश वर्ड को डिफाइन कर दिया। देखो नीचे, फॉर द पर्पस पेमेंट और रिसीट बाय चेक और draft which is not account payee, जो अकाउंट पेई चेक और अकाउंट पेई ड्राफ्ट नहीं है, it is deemed to be considered as cash, उसको हम कैश मान के चलेंगे। मतलब अगर आप चाहते हो कि आपका जो पेमेंट है वो रिसीट है, वो कैश नहीं माना जाए, तो आपको अकाउंट पे ही चेक से पैसा लेना है, अकाउंट पे ही चेक से पैसा देना है, अकाउंट पे ड्राफ्ट से पैसा लेना है, अकाउंट पे ड्राफ्ट से पैसा देना है। अगर आप बेरर चेक से पैसा लोगे या नॉर्मल क्रॉस चेक से पैसा लोगे या दोगे तो वो कैश के गिनती में चला जाएगा। Did you understand what I said? बोलिए। तो ये दो AMENDMENT यहां पर हुए, ठीक है। अब यहां पर भी एक क्वेश्चन डाल दिया मैंने, इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते जरा और आप लोग मुझे इसका आंसर दो। X and company, a partnership firm engage in the manufacturing and trading of silk yarn, gives the following information. इसका इंफॉर्मेशन दिया है यहाँ पर देखो, ये रिसीट का डिटेल है, पेमेंट का डिटेल है, ये कैश रिसीट, ये अदर देन कैश, ये टोटल और ये परसेंटेज, ठीक है। यहाँ पर भी ये कैश में कितना पैसा दिया, अदर देन कैश कितना पैसा दिया, टोटल कितना और cash as a percentage of total, ठीक है। अब चलो नीचे आते हैं। अब ये जो कॉलम है लास्ट वाला, ठीक है, ये cash as a total percentage, individually मेरे को कोई लेना देना नहीं है, टोटल बताओ, टोटल टोटल रिसीट्स बताओ। तो कैश रिसीट इज 4.58 और यहाँ पर कैश पेमेंट इज 1.61%। तो मुझे बताओ क्या इस असेसी को ये पर्टिकुलर 10 करोड़ रुपए तक ऑडिट नहीं करवाने का प्रोविजन फॉलो करना पड़ेगा? जल्दी बोलो, 10 करोड़ वाला प्रोविजन इसके लिए एप्लीकेबल होगा कि नहीं होगा? जल्दी बोलिए। अरे बोलिए बेटा। तो इसके लिए एप्लीकेबल हो जाएगा, बराबर, ये 10 करोड़ वाला प्रोविजन। तो चलो देखते हैं क्यों, क्योंकि इसका जो कैश रिसीट है ये 5% से कम है, कैश पेमेंट भी 5% से कम है, बराबर। अब इसका सवाल क्या उठ रहा है देखो नीचे, इसके सवाल का जवाब देते हैं। यहाँ पे सवाल खत्म होता है, उसके बाद जवाब है। For AY 21-22 X and company has a long term capital loss of 20.5 lakhs. इसको 21.5 lakhs का इसके पास कुछ लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस पड़ा है। It wants to know whether it requires audit under 44 AB for the AY 21-22। बताओ क्या इसको ऑडिट की जरूरत है कि नहीं है? पहले सवाल का जवाब जल्दी से दो, क्या इसको ऑडिट की जरूरत है कि नहीं है? जल्दी बताइए सब लोग फटाफट।
अरे क्या इसको ऑडिट की जरूरत है? द आंसर इज नो, इसको ऑडिट की जरूरत नहीं है क्योंकि ये जो प्रोविजन है उसके सारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा है, ठीक है, इसको ऑडिट की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, तो इसने ऑडिट वॉडिट नहीं करवाया, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है मालूम? What are the tax consequences if the firm gets its account audited under 44AB for the assessment 21-22 and submits the audit or return of income during September 2021? मुझे बताओ, इसको ऑडिट नहीं एप्लीकेबल है, फिर भी ये डेढ़ शाना बन के ऑडिट करवा रहा है और सितंबर में रिटर्न भर रहा है, सितंबर में टैक्स ऑडिट रिपोर्ट भर रहा है, नहीं चलेगा, इसको ऑडिट एप्लीकेबल ही नहीं है। इसके लिए due date of filing of return क्या होगी? जुलाई वाली डेट होगी। अब ये जानबूझकर उसको क्या लग रहा है मालूम कि यार जुलाई वाली डेट मेरी निकल गई, साला मेरे पास 20 लाख रुपए का लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस है, तो मैं क्या करता हूं, मैं ऑडिट करवा लेता हूं। अबे ऑडिट करवाना कि नहीं करवाना वो तेरी मर्जी से नहीं चलेगा। अगर तेरा 95% पेमेंट चेक और 95% रिसीट चेक में आता है, 5% से कम पेमेंट और रिसीट कैश में होता है, तो तेरे को ऑडिट एप्लीकेबल ही नहीं है, ऑप्शन ऑप्शन नहीं है इसके अंदर। तो यहां पर असेसी क्या कर रहा है, डेढ़ शाना बन रहा है, उससे ड्यू डेट मिस हो गई 31 जुलाई की, तो वो क्या बोल रहा है, भले मेरा 5% से कम कैश है तो क्या हुआ, मैं ऑडिट करवाऊंगा और 30 सितंबर को रिटर्न भरूंगा। भर तू रिटर्न, कोई टेंशन नहीं है, वो बिलेटेड रिटर्न माना जाएगा, लेकिन तेरे को लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने नहीं मिलेगा। Did you understand what I said? Next section की तरफ बढ़ता हूं। 44 एडीए में भी AMENDMENT आया है। 44 एडीए क्या है? वो जो स्पेसिफाइड प्रोफेशनल्स के लिए है ना, 50% of gross receipt will be deemed to be income, याद आता है? स्पेसिफाइड प्रोफेशनल्स के लिए गवर्नमेंट ने बोला 50% of profits will be deemed to be income. अरे याद आता है कि नहीं आता है आपको? बराबर। तो अब इसमें एक मामूली सा AMENDMENT आया। AMENDMENT क्या है कि पिछले साल तक ये सेक्शन सारे रेजिडेंट असेसीज के लिए था, सारे, लेकिन अब गवर्नमेंट ने बोला ये सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल रेजिडेंट असेसी और partnership firm resident assessee LLP को भी नहीं मिलेगा, एचयूएफ के लिए भी ये सेक्शन हटा दिया है, चेक करो। अब ये सेक्शन सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल के लिए है और पार्टनरशिप फर्म के लिए, एलएलपी के लिए भी नहीं है, एचयूएफ के लिए भी नहीं है, और वो भी दोनों रेजिडेंट होना चाहिए, इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म। क्लियर है? अरे क्लियर है, ठीक है। नेक्स्ट प्रोविजन की तरफ बढ़ता हूं मैं। इसको समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं पहले बोर्ड पे लिखकर। ये कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए एक छोटा सा प्रोविजन पढ़ा था अपन ने, एक सेपरेट टॉपिक की तरह ही, सेक्शन 44 डीबी। और मैंने बोला था अगर दो कोऑपरेटिव बैंक, एक कोऑपरेटिव बैंक ए है फॉर एग्जांपल और यहां पर कोऑपरेटिव बैंक बी।
ठीक है, अगर इन दोनों का अमेलगमेशन होता है, गौर से सुन लेना, ठीक है, बहुत अच्छे से पूरा प्रोविजन सुन लो। अगर इनका अमेलगमेशन होता है तो इनके अमेलगमेशन के अंदर एक गवर्नमेंट ने, इनके अमेलगमेशन के टाइम पर गवर्नमेंट ने एक प्रोविजन लाया 44 डीबी करके एक प्रोविजन, और बोला कि इनके सेक्शन 32, सेक्शन 35 डी, 35 डी डी और 35 डी डी ए, ये सारे जो खर्चे हैं, ये एक्सपेंडिचर्स जो है या allowance जो है, ये ईयर ऑफ अमेलगमेशन में, सुन लो अच्छे से, इन दोनों के बीच में क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे। कैसे डिवाइड होंगे? ये डिवाइड होंगे as per the provisions of section 44 DB। जरा कान खोल के आराम से सुनना, घाई नहीं करना। तो ये जो गवर्नमेंट ने क्या बोला था कि भाई ये करंट ईयर में अगर अमालगमेशन होता है एक कोऑपरेटिव बैंक का दूसरे कोऑपरेटिव बैंक से, जो भी डेप्रिसिएशन है दोनों आपस में बांट लेंगे। उसका फॉर्मूला है A into B divide by C, जाकर चेक कर लेना। और बहुत सिंपल है यार, मतलब फर्स्ट अप्रैल से लेकर अमालगमेशन के एक दिन पहले तक का खर्चा पहले वाली बैंक को मिलेगा, अमालगमेटिंग बैंक को, और अमालगमेशन से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक का खर्चा अमालगमेटेड बैंक को मिलेगा 44 डीबी में। कौन सी बैंक? Cooperative bank. साथ साथ में और भी और भी चीजें थी, मैं बता देता हूं। अब ये अमालगमेटिंग बैंक है, ए बी अमालगमेटेड बैंक है, इन दोनों का अमालगमेशन हो रहा है। तो अमालगमेटिंग बैंक अमालगमेटेड बैंक को जो भी असेट्स ट्रांसफर करेगी उस पर कैपिटल गेन्स माफ है सेक्शन 47 में। सिमिलरली अमालगमेटिंग बैंक के जो शेयर होल्डर्स होंगे वो लोग अपने शेयर्स लौटाएंगे, बदले में उनको अमालगमेटेड कोऑपरेटिव बैंक से जो शेयर्स मिलेंगे वो भी कैपिटल गेन्स माफ। साथ साथ में अमालगमेटिंग बैंक के जो लॉस और यूएडी है वो भी अमालगमेटेड बैंक कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ कर सकती है। तो मैंने आपको चार प्रोविजन बताया, इन चारों को कान खोल के फिर से सुन लेना। पहला, ये चार खर्चे दोनों के बीच में डिवाइड होंगे, पहला। दूसरा, अमालगमेटिंग से अमालगमेटेड कंपनी में जो भी असेट्स ट्रांसफर होंगे उस पर कैपिटल गेन्स एग्जेम्प्ट है 47 में। अमालगमेटिंग कंपनी के, अमालगमेटिंग कोऑपरेटिव बैंक के जो शेयर होल्डर्स है वो लोग अपने शेयर्स लौटाएंगे, बदले में अमालगमेटेड कंपनी के शेयर लेंगे, उस पर भी टैक्स नहीं लगेगा। ये तीसरा। चौथा, अमालगमेटिंग कोऑपरेटिव बैंक के जो लॉसेस और यूएडी होंगे वो यहां ट्रांसफर होंगे एज पर सेक्शन 72 AB। ये सब जाकर आप प्रोविजन पढ़ना अपनी बुक के अंदर। अब AMENDMENT क्या है सुन लो। अब गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने खुद ये ये नोटिफिकेशन लाया और बोला है कि अब से एक कोऑपरेटिव बैंक सिर्फ कोऑपरेटिव बैंक के साथ नहीं, एक नॉर्मल बैंक के साथ भी अगर अमालगमेट होना चाहती है ना, नॉर्मल बैंक मतलब अगर कोऑपरेटिव बैंक एसबीआई के साथ भी अमालगमेट होना चाहती है ना तो वो भी चलेगा। वो अलाउ किया आरबीआई ने 2019 या 2020 में।
तो अब से एक नॉर्मल बैंक, एक कोऑपरेटिव बैंक का अमालगमेशन किससे हो रहा है? एक नॉर्मल बैंक से। तो क्या उन सब केसेस में भी उनको बेनिफिट मिलेगा? तो गवर्नमेंट ने चार में से तीन जगह AMENDMENT किया, एक जगह गलती से नहीं किया या जानबूझ के नहीं किया, उसका जवाब मैं नहीं दे सकता हूं। पहला AMENDMENT, अगर एक कोऑपरेटिव बैंक का अमालगमेशन एक नॉर्मल बैंक के साथ होता है 44 डीबी का बेनिफिट मिलेगा, मतलब ये चारों खर्चे दोनों के बीच में डिवाइड। दूसरा AMENDMENT, यहां से जो भी असेट्स यहां ट्रांसफर होंगे सब एग्जेम्प्ट, इसके शेयर होल्डर्स अपने शेयर्स लौटाएंगे और नई जो नॉर्मल बैंक के शेयर्स लेंगे उस पर उनको कैपिटल गेन्स माफ। लेकिन जो लॉस कैरी फॉरवर्ड करने की बात आती है सेक्शन 72 AB में, वहां गवर्नमेंट ने AMENDMENT नहीं किया। अब वो जानबूझ के नहीं किया या गलती से नहीं किया मुझे नहीं मालूम, ठीक है। I hope you are clear with exact words what I tried to say you. Check करो यहां पर, ठीक है। 44 डीबी, यस। सबसे पहले RBI has permitted voluntary transition of primary cooperative bank, urban cooperative bank into a banking company, allow किया उन्होंने, ठीक है। ये उसका सर्कुलर नंबर है पूरा, आरबीआई ने कहां पर कौन से सर्कुलर में अलाउ किया। The above provision has been amended that 44 DB will apply when a primary cooperative bank is converted into a banking company. Capital asset जो ट्रांसफर कर रहे हो वो भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा, शेयर्स जो देकर जो शेयर्स ले रहे हो वो भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा, लेकिन there is no corresponding amendment in section 72 AB. Are you clear with this particular amendment? Please tell me all of you बेटा। अबे मर गए क्या तुम लोग? जिंदा हो? बोलो ना जरा, क्लियर है? जिंदा है? चलो ठीक है। अगला AMENDMENT बड़ा AMENDMENT है तो और ज्यादा अच्छे से जिंदा रहना, ठीक है। उसके बाद दो तीन वो चिंदी AMENDMENT आने वाले हैं, फटाफट उड़ाएंगे। शुरू करूं? CA FINAL ग्रुप तो भाग गया।
This is a big one, but easy है, ऐसा कुछ नहीं, इजी है, ऐसा कुछ नहीं, मैं आपको समझा देता हूं पूरा। यहां पर गवर्नमेंट का इंटेंशन क्या है सुनो, ठीक है। दो शब्द यहां पर यूज किए गए अगले वाले AMENDMENT में, से आउटसाइड इंडिया है और यहां पर हमारा देश इंडिया, ठीक है, ठीक है। अब मैं दो शब्द यूज कर रहा हूं, गौर से देखना। यहां पर एक शब्द यूज कर रहा हूं ओरिजिनल फंड और यहां पर उसके ओनर्स, यहां पे रिजल्टेंट फंड, ठीक है। अब गवर्नमेंट का इंटेंशन क्या है सुनो। गवर्नमेंट का इंटेंशन ये है कि ये जो ओरिजिनल फंड जो इंडिया के बाहर है उसको हम लोग एक इनविटेशन दे रहे हैं। क्या इनविटेशन पता है? तुम भाई या इंडिया आ जाओ, you come to India. अगर आप इंडिया में आ जाओगे तो हम आपका जो भी कैपिटल गेन्स ट्रांसफर होगा वो सब कुछ एग्जेम्प्ट करवा देंगे। गवर्नमेंट चाहती है कि बाहर के फंड्स इंडिया आके इंडिया में मर्ज हो जाए, ये रिजल्टेंट फंड के साथ। तो सबसे पहले अपने को मतलब यहां पर क्या चल रहा है, फंड का relocation. There is a relocation which is going on of this fund. तो इस रीलोकेशन में बहुत सारे इसके सवाल होंगे। पहला सवाल, ये फंड बोलता है कि जो हम यहाँ फंड वहां से यहाँ आएगा तो वहां से ओरिजिनल फंड से जो रिजल्टेंट फंड में असेट्स ट्रांसफर होंगे उस पर कैपिटल गेन्स लगेगा कि नहीं लगेगा। गवर्नमेंट बोलती है हम माफ करवा देंगे। साथ साथ में हमारे जो ओनर्स हैं वो ओनर्स को भी अपने फंड के यूनिट्स या अपने फंड के शेयर्स लौटा कर नए फंड के अंदर शेयर्स लेना पड़ेगा, यूनिट्स लेना पड़ेगा। क्या वो भी एग्जेम्प्ट करवाओगे? गवर्नमेंट ने बोला वो भी एग्जेम्प्ट। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, ओरिजिनल फंड और रिजल्टेंट फंड का मतलब समझ लेते हैं, ठीक है। Let us try to understand the definition of these two terms first of all. उसके बाद हम लोग आएंगे प्रोविजन के ऊपर, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ओरिजिनल फंड का मतलब समझते हैं। ओरिजिनल फंड मतलब क्या सर? जैसे कि मैंने बोला ओरिजिनल फंड कहां पर है, बाहर है। बाहर से हम लोग को उसको इंडिया में खींच के लाना है। Original fund means a fund incorporated और रजिस्टर्ड आउटसाइड इंडिया, इंडिया के बाहर है। It collect funds from its members for the investing it for their benefit and fulfils the following condition. अब ये जो कंडीशन है ना, ये सारे के सारे वही सिमिलर कंडीशंस है जो अगर आपने जिंदगी में कभी सेक्शन 9A पढ़ा है ना, ऑफशोर फंड वाला प्रोविजन, तो वहां पर भी ये सारे प्रोविजन सेम थे। जाकर चेक करना है, सेम टू सेम तीनों कंडीशन वहां पर भी मिलेंगे आपको। तो सबसे पहले ओरिजिनल फंड कहां पर इनकॉर्पोरेटेड है, बाहर है। वो क्या करता है, अपने मेंबर से पैसा लेता है और इन्वेस्ट करता है। और, और भी कंडीशन है, original fund should not be a person resident in India, वो इंडिया का रेजिडेंट नहीं होना मांगता है। सेकंड, ओरिजिनल फंड एक ऐसे देश का होना चाहिए जिसके साथ इंडिया का क्या है, डीटी डबल ए है, इंडिया का उस देश के साथ। मतलब ओरिजिनल फंड एक ऐसे देश में नहीं होना चाहिए जिसके साथ इंडिया का डीटी डबल ए है ही नहीं।
Original fund should be located in a country जिसके साथ हमारा डीटी डबल है, ये पहला पॉइंट। और अगर डीटी डबल ए नहीं है, सपोज ओरिजिनल किसी ऐसे देश, ओरिजिनल फंड किसी ऐसे देश में जिसका इंडिया के साथ डीटी डबल ए नहीं है, तो फिर इंडियन गवर्नमेंट उस पर्टिकुलर कंट्री को कम से कम नोटिफाई करना चाहिए। तो चेक करो, यहाँ पर दो पॉइंट इसलिए लिखे गए that original fund, the fund, the fund, the fund is a resident of a country with which India has DT double A और it is established or incorporated in a country as is notified by central government. एक ऐसे देश में या तो उस देश के साथ हमारा डीटी डबल ए होना चाहिए, या अगर डीटी डबल ए नहीं है तो वो देश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नोटिफाई करना चाहिए। तीसरा पॉइंट, ओरिजिनल फंड ऐसे देश में होना चाहिए जहां पर सेबी जैसे रेगुलेशंस होने चाहिए। चेक करो पॉइंट नंबर सी। और पॉइंट नंबर डी बोलता है ओरिजिनल फंड को कुछ और कंडीशंस भी फुलफिल करने पड़ेंगे। तो ये सारे कंडीशंस आपको सेक्शन नाइन ए में मिल जाएंगे, जाकर चेक कर लेना। Are you clear with the definition of original fund? Simple शब्दों में अगर आप मुझे पूछो तो ओरिजिनल फंड क्या है? इंडिया के बाहर जो फंड है वो ओरिजिनल फंड है, और क्या, सिंपल शब्दों में। फिर आगे उसमें बहुत सारे कंडीशन है, वो आपको याद रखना है। अब रिजल्टेंट फंड की बात करते हैं। <coughs> रिजल्टेंट फंड, रिजल्टेंट फंड कहां पर है? इंडिया में है, लेकिन इंडिया में भी कहीं पे भी नहीं चलेगा, एक स्पेसिफिक लोकेशन बता दिया गवर्नमेंट ने। और इंडिया का सबसे स्पेसिफिक लोकेशन और सबसे प्यारा लोकेशन गवर्नमेंट को क्या लगता है? आईएफएससी। ठीक है, तो चेक करो, resultant fund means a fund established in India in the form of a trust के तौर पे होगा, या तो कंपनी या एलएलपी के तौर पे होगा। वो जो फंड इंडिया में है वो ट्रस्ट, एलएलपी या या कंपनी के तौर पे, और उसके पास कैटेगरी वन, कैटेगरी टू एआईएफ या कैटेगरी थ्री एआईएफ की तरह वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो जो रिजल्टेंट फंड इंडिया के अंदर है वो उसकी कैटेगरी क्या होनी चाहिए? वो एक एआईएफ है, alternative investment fund, category one, category two, category three. ठीक है, और वो कहाँ रजिस्टर्ड है? ऑब्वियसली इंडिया में रजिस्टर्ड है, और इंडिया में भी कहां पर? बहुत ही स्पेसिफिक लोकेशन आईएफएससी के अंदर। ठीक है, तो गवर्नमेंट उस ओरिजिनल फंड को खींच के कहां ला रही है? इंडिया में तो ला रही है, और इंडिया में भी कहां? स्पेसिफिक लोकेशन पे जहां आईएफएससी है। ठीक है, दैट इज गुजरात। चेक करो, and is located in international financial service centre. Is everyone clear till here? तो मैं आगे बढ़ता हूं फिर। अभी क्या, बस ये डेफिनेशन देख लिया, आप टैक्स इंप्लीकेशन देखना, और क्या, कुछ बहुत खास नहीं है उसमें। Is everyone clear with this? अरे बोल दो भाई। हाँ, तो अब मैं पढ़ रहा हूं। क्लॉजेस 7AC 7AD, ये दो क्लॉज गवर्नमेंट ने ऐड किया, have been inserted in section 47 to exempt capital gains, exempt capital gains arising on the following transfer. पहला, any transfer in a relocation of a capital asset. Relocation ही हो रहा है ना, कहां से रिलोकेट हो रहा है? बाहर से इंडिया के आईएफएससी के अंदर रिलोकेट हो रहा है। By the original fund to the resulting fund is exempt under section 47। तो जैसे मैंने बोला, ओरिजिनल फंड से जितने भी असेट रिजल्टिंग फंड में इंडिया में आ रहे हैं वो ट्रांसफर पे capital gains, it is just like amalgamation, there is nothing new. Original fund से रिजल्टिंग फंड में जितने भी असेट्स आ रहे हैं सब एग्जेम्प्ट है। सिमिलरली ओरिजिनल फंड के जो शेयर होल्डर है वो भी तो अपने शेयर्स लौटाकर रिजल्टिंग फंड में शेयर्स लेंगे। चेक करो, any transfer by share holder और यूनिट होल्डर और interest holder in relocation of a capital asset being share, unit और interest held by him in the original fund in consideration for share or unit in the resultant fund is also exempt under section 47 7 AD. Is it clear to all of you?
Is it clear to all of you? It is just like amalgamation यार, एक फंड बाहर है उसको उठा के इंडिया में खींच के लाओ। कहां गया था CA FINAL ग्रुप टू, ठीक है। तो वहां से अगर फंड इंडिया में ट्रांसफर होता है तो फंड जो भी असेट्स ट्रांसफर करता है ओरिजिनल से रिजल्टिंग फंड एग्जेम्प्ट, उसके यूनिट होल्डर शेयर होल्डर जो भी शेयर्स देकर यहां पर शेयर्स लेते हैं वो भी एग्जेम्प्ट, ठीक है। अब साथ में एक इंपॉर्टेंट शब्द का मतलब भी अपने को देख लेना चाहिए। वो इंपॉर्टेंट शब्द क्या है कि रीलोकेशन का मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट ने वो भी डिफाइन किया है, देखो यहां पर। अबे रीलोकेशन मतलब वहां से यहां पर आना और क्या, ठीक है। Relocation means a transfer of asset of the original. Tea पीने गया था, ठीक है। CA FINAL ग्रुप टू, तेरा नाम क्या है? CA FINAL ग्रुप टू, तेरा नाम क्या है? एससीएमपी है तेरा नाम, हाँ, इलेक्टिव है तेरा नाम, डीटी है तेरा नाम, आईडीटी है, क्या नाम क्या है तेरा? Relocation means transfer of assets of the original fund और of its wholly owned special purpose vehicle. Original fund के असेट ट्रांसफर कर रहे हो या ओरिजिनल फंड के कोई स्पेशल पर्पस व्हीकल है, कोई स्पेशल कंपनी है, उसके भी असेट्स ट्रांसफर कर रहे हो, तो वो दोनों कवर्ड है। प्लस थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार तेईस के पहले होना चाहिए, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार तेईस के पहले होना चाहिए। और फिर बदले में उनको क्या मिलेगा? उनको शेयर मिलेगा, शेयर होल्डिंग को असेट्स मिलेगा एक्सेट्रा, वही भाषण दिया गया है, ठीक है। तो कुछ खास नहीं है इसके अंदर, बस यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार तेईस के पहले आपका ट्रांसफर होना चाहिए, ठीक है। क्लियर है? अरे बोलो बेटा, बोल दो बोल दो बोल दो बोल दो बोल दो भाई और बहनों, ठीक है। आगे बढ़ता हूं, कुछ छोटे AMENDMENT है यहाँ पर, छोटे सेक्शंस आए बहुत सारे, उन पे बात करता हूं। सैंतालीस के अंदर कैपिटल गेन्स में रिलैक्सेशन देने के लिए, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं, ये नए सेक्शन है, न्यू सेक्शंस, ये दोनों के दोनों क्या है इसके अंदर। अगर आप कोई ट्रांसफर करते हो कैपिटल असेट का, कौन करता है? ट्रांसफर हो रहा है कैपिटल असेट का, कौन कर रहा है? By infrastructure finance company limited. तो ट्रांसफर कौन कर रहा है? Infrastructure by India infrastructure finance company limited to an institution established for financing the infrastructure and development set up under the Act of Parliament shall not be treated as transfer. तो सुन लो बहुत ज्यादा अच्छे से, ठीक है, पे अटेंशन। यहां पर बस आपको यही आइडेंटिफाई करना है, ट्रांसफरर कौन है, ट्रांसफरर कौन है। ट्रांसफरर है India infrastructure finance company limited, ठीक है, ठीक है। क्या ट्रांसफर कर रही है? कैपिटल असेट ट्रांसफर कर रही है। किसको कर रही है? टू हुम?
एक ऐसे इंस्टीट्यूशन को जिसको बनाया गया है for financing infrastructure and development और सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको बनाया। Okay okay okay, is everyone clear with this? तो बहुत बेसिक सा AMENDMENT है, कुछ खास नहीं है, वो पढ़ के ही समझ में आ जाएगा क्या है उसमें। तो अगर एक India infrastructure finance company limited अगर कोई भी कैपिटल असेट ट्रांसफर करती है, किसको ट्रांसफर करती है? एक ऐसे इंस्टीट्यूशन को जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया है to finance infrastructure and development, तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। Is everyone clear? अगला AMENDMENT भी सिमिलर लेवल का ही है। अगले AMENDMENT में कौन ट्रांसफर कर रहा है, गौर से देखना, ट्रांसफरर कौन है अगले AMENDMENT में। अगर एक पब्लिक सेक्टर कंपनी ट्रांसफर करती है किसको? दूसरे पब्लिक सेक्टर कंपनी को या सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट को, ठीक है, चेक करो, तो ये कैपिटल गेन्स एग्जेम्प्ट है, दिखता है आपको, चेक कर लो। By a public sector company to a notified public sector company और टू सेंट्रल गवर्नमेंट और state government, it is not subject to tax, it is exempt under a plan approved by central government. ऐसे छोटे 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 बहुत सेक्शंस डाले गवर्नमेंट ने इस बार। देखो ना, पहले पहले भी आया था ten four E, ten four F, ये भी ऐसे सिमिलर लेवल्स के छोटे छोटे सेक्शंस थे, ये अभी फिर से आ गया forty seven four E, forty seven four F. Is it clear? Shall I go ahead? अगला AMENDMENT भी एक छोटा सा AMENDMENT है। ये दो सेक्शंस की वैलिडिटी गवर्नमेंट बढ़ाई जा रही है हर साल, हर साल बढ़ाई जा रही है, ठीक है। पहले इन दोनों सेक्शंस को खत्म होना था मार्च 2019 में, फिर इसको गवर्नमेंट ने 2020 तक बढ़ाया, फिर 2021, अब गवर्नमेंट ने इन दोनों सेक्शंस की वैलिडिटी को 2021 से 2022 कर दिया है। चेक कर लो फटाक से, कोई बहुत बड़ा AMENDMENT नहीं है, सिर्फ ड्यू डेट बढ़ाई है गवर्नमेंट ने, चेक करो, दिखता है आपको? अरे भाई प्लीज रिप्लाई कर दो ना। इन दोनों सेक्शंस की ड्यू डेट को गवर्नमेंट ने अब बढ़ाकर बोला है कि अगर 54 जीबी में आप 31 मार्च 2022 तक भी अगर ट्रांसफर करोगे तो एग्जेम्पशन मिलेगा, और 80 IAC में आप 31 मार्च 2022 तक भी अगर कंपनी इनकॉर्पोरेट करोगे या एलएलपी इनकॉर्पोरेट करोगे, क्योंकि एलएलपी और कंपनी के लिए है 80 IAC, तो भी आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो छोटे छोटे AMENDMENT है, खुशियां मनाने वाली बात। इसके बाद वाला AMENDMENT हमने ऑलरेडी कर लिया, 56 210 रीड विद 43 CA। यहां पर बड़े शब्दों में लिख लो, द इंक्रीज, लिख लो ये, in threshold is not applicable for section 50C। 50C में ऐसा कोई AMENDMENT नहीं आया जो 43 CA में आया है।
क्लियर है? अच्छा, इसी क्वेश्चन का एक सेकंड पार्ट भी था, वो भी जरा इसका भी आंसर कर दो अगर कर सकते हो तो। सिचुएशन टू का एक सेकंड पार्ट था, जरा इसका आंसर करो। इजी है, ऐसे कुछ खास नहीं है, बट स्टिल इसका आंसर कर दो। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। सेकंड पार्ट का आंसर करो। क्या होगा इसमें बेटा? क्लियर? अरे बोल दो यार, मत बैठो यार। In the above case, advance money of 20 lakhs is paid through NEFT in situation 2 on October 28, 2020 and not on 14th October. तो क्या हो जाएगा फिर? अगर आप इस डेट पर नहीं पे करते हो, फोर्टीन अक्टूबर को नहीं पे करते हो, बट कि उसके बाद पे करते हो एडवांस, तो फिर आपको क्या लेना पड़ेगा? स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 2.4 करोड़ लेना पड़ेगा, बराबर। और अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 2.4 करोड़ लोगे तो आप सेफ हार्बर के अंदर आ जाओगे 20% के, और सेफ हार्बर के अंदर आ जाओगे तो आपको क्या करना पड़ेगा? फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन भी 2 करोड़ लेना पड़ेगा, और फिर बाद में 56 टू 10 के अंदर आपके सामने वाले के हाथ में टैक्स भी नहीं लगेगा। Is everyone clear with this? ठीक है, आगे बढ़ रहा हूं मैं, 56 210, 56 210 क्या है? गिफ्ट वाला सेक्शन है। अब गिफ्ट वाले सेक्शन में अगर आपको बताएगा तो गवर्नमेंट ने बोला है बहुत सारे केस में अगर आप गिफ्ट लोगे तो टैक्स नहीं लगता है। जैसे अगर आप रिलेटिव से गिफ्ट लोगे तो टैक्स नहीं लगता है, जैसे अगर आप शादी में गिफ्ट लोगे तो टैक्स नहीं लगता है, आप इनहेरिटेंस में गिफ्ट लोगे तो टैक्स नहीं लगता है। वैसे ही बोला है कि सेक्शन 47 के बहुत सारे क्लॉजेस के अंदर अगर आपको कुछ मिलता है तो टैक्स नहीं लगता है। तो उसमें सेक्शन 47(1 गिफ्ट कवर्ड है, 47(4 अमालगमेशन, डीमर्जर, ये सब कवर्ड है। उसके बाद में होल्डिंग सब्सिडरी, ऐसे बहुत सारे क्लॉजेस है। उसमें गवर्नमेंट ने जो चार नए क्लॉज आए ना अभी आज जो पढ़ा, 47(7 AC, original fund, resulting fund, और अभी जो दो क्लॉज और पढ़े 47 AEF, इसको भी गवर्नमेंट ने यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है। बस इतना ही AMENDMENT है और कुछ नहीं है कि इन सब सर्कमस्टेंसेस में भी अगर आपको असेट मिल रहा है तो वो गिफ्ट टैक्सेशन के एम्बिट में, ब्रैकेट में नहीं आएगा। I hope it is clear to you. जल्दी जल्दी बताओ, शैल आई गो अहेड? जल्दी बोलो, टाइम वेस्ट मत करो बेटा प्लीज। आपका समय मेरे समय से शायद ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज की तारीख में, आप अपना समय बचाओ, ठीक है। तो यहां पर गवर्नमेंट ने चार सेक्शन जो अभी अभी आपने पढ़े उसको इंसर्ट किया है और कुछ नहीं। 47 7 AC AD क्या है, वो ओरिजिनल रिजल्टिंग फंड वाले क्लॉजेस है, और 47 AEAF क्या है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर वाला पॉइंट, और वो public sector company, public sector company को असेट देती है एक्सेट्रा, वो वाले पॉइंट्स मेंशन है, ठीक है। आगे बढ़ रहा हूं मैं, यहां पर ये AMENDMENT number 29 affordable rental housing. अब इसके बारे में थोड़ा सा बात करना चाहता हूं मैं, उसके बाद ही मैं, मैं इस पर्टिकुलर प्रोविजन पे बात करूंगा। याद है 80IBA करके एक सेक्शन गवर्नमेंट ने बनाया था कुछ 4-5 साल पहले 2016 में, जिसमें बोला है कि अगर आप अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम बनाओगे, अफोर्डेबल हाउसिंग घर बनाओगे, तो गवर्नमेंट ने बोला है अफोर्डेबल हाउसिंग घर बना के, कान खोल के सुनना, बिल्डर को बोला है कि तू अफोर्डेबल हाउसिंग घर बना और फिर उसको बेच, तो उसको बेच के जो भी प्रॉफिट आएगा वो तेरा प्रॉफिट हम लोग 100% एग्जेम्प्ट कर देंगे। और उसमें बहुत सारे कंडीशन डाले कि तेरा प्रोजेक्ट 5 साल के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए, तेरा प्रोजेक्ट इस पीरियड के बीच में ब्ला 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 ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, ऐसे बहुत सारे कंडीशन गवर्नमेंट ने डाले, अगर आपको पता है। फिर मैंने आपको क्लास में भी बोला था कि आपके घर का साइज वो 60 मीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, वो 40-30 मीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 90 मीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, वो प्लॉट ऑफ लैंड 1000 मीटर से बड़ी होनी चाहिए, 2000 मीटर से बड़ी होनी चाहिए, बिल्डिंग की हाइट 90, 90 मीटर कम से कम होनी चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ऐसे बहुत सारे कंडीशंस मैंने आपको बताए थे। याद आ रहा है आपको अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम? प्लीज बोलो। अरे बोलो भाई, याद आ रहा है कि नहीं? तो वो प्रोविजन किसके लिए था? 80IBA, कि अगर एक बिल्डर अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम बनाता है, प्लस उसमें एक और भी कंडीशन था, एक घर अगर आपको मिल गया तो आपके बीवी को नहीं मिलेगा, आपके बच्चों माइनर बच्चों को नहीं मिलेगा, एक्सेट्रा, ऐसे प्रोविजन भी थे उसमें, ठीक है। अब उसमें गवर्नमेंट ने एक AMENDMENT लाया। क्या AMENDMENT लाया? उस प्रोविजन में कोई AMENDMENT नहीं है, AMENDMENT नहीं बोल सकते हो आप, बोल सकते हो एडिशन लाया, एडिशन, एक एक्स्ट्रा चीज लाया। क्या? अब गवर्नमेंट ने बिल्डर को बोला कि सुन इधर बिल्डर, अब तू घर बना और बेच मत, अफोर्डेबल प्राइस पे लोगों को रेंट पे दे।
तो पहले क्या था, अफोर्डेबल प्राइस पे बेच रहा था, अभी अफोर्डेबल प्राइस पे अगर रेंट पे भी देगा ना तो उन लोगों को भी गवर्नमेंट डिडक्शन देगी, प्रोवाइडेड आपको यहां पर कुछ कंडीशंस फुलफिल करने पड़ेंगे जो यहां पर लिखे गए। Subsection 1A has been inserted, जिसके लिए मैं, इसलिए मैंने आपको बोला कि इसमें एडिशन हुआ है, कोई AMENDMENT नहीं हुआ है, पुराना प्रोविजन वैसा ही है। In section 80 IBA to provide 100% deduction of the profits and gains derived from business of developing and building affordable rental project. For this purpose, the rental housing project means a project which is notified by central government on or before 31st March 2022 and fulfills such other conditions as may be notified. तो अभी अपने को इस पर्टिकुलर प्रोविजन के बारे में कोई क्लैरिटी नहीं है। गवर्नमेंट इसको नोटिफाई करेगी 31 मार्च 2022 तक। अब 31 मार्च 2022 बहुत ज्यादा दूर तो नहीं है, कब कब नोटिफाई करेगी मुझे नहीं पता। मुझे पर्सनली लगता है कि इसका एक्सटेंशन आ जाएगा। Are you clear with this? Objective समझो इस सेक्शन का क्या है, इस AMENDMENT का। AMENDMENT का ऑब्जेक्टिव समझना ज्यादा जरूरी है। Are you clear with this? जल्दी बोलो रे पागल लोग, प्लीज। ठीक है, अब अमेलगमेशन में कुछ चेंजेस लाया गवर्नमेंट ने। ठीक है, अमेलगमेशन के अंदर आपको पता है, अमेलगमेशन ऑफ कंपनीज में, अमेलगमेशन ऑफ कंपनीज में गौर से सुनना, सेक्शन 72 एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है जहां पर आपको जो भी अमेलगमेटिंग कंपनी के लॉसेस होते हैं, अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन होते हैं, वो कैरी फॉरवर्ड करने का मौका मिलता है। बट ये चीज दिमाग में रखना, गवर्नमेंट हर एक किस्म की कंपनीज को नहीं अलाउ करती है, उसमें कैटेगरी बनाई है। अब उसमें किस किस केसेस में लॉसेस कैरी फॉरवर्ड करना अलाउड है? क्या आप ऐसा समझ के चल रहे हो कि कोई भी कंपनी का अमालगमेशन किसी भी दूसरी कंपनी से हो जाएगा? यस स्मिथ बेटा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा बेटा, ठीक है। I'll put the link of the in the description of the notes, don't worry, okay? I'll do it after the lecture. तो एक कंपनी है, उसका अमालगमेशन किसी दूसरी कंपनी से हो रहा है, तो क्या लगता है आपको, क्या आप ऐसे ही लॉस कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ कर सकते हो? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी ऐसे ही आप लॉस कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ नहीं कर सकते हो। उसमें कैटेगरी ऑफ कंपनीज डाली है गवर्नमेंट ने, हर कंपनीज को नहीं दिया है। तो अब उस कैटेगरी ऑफ कंपनीज में गवर्नमेंट ने चेंजेस लाया है। कौन कौन कवर्ड है चलो देखते हैं। दिस सेक्शन अप्लाइज, चेक करो, where there has been an amalgamation of a company owning industrial undertaking। अगर आपकी एक इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग है तो आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो लॉस, या आप शिप हो या होटल हो, या there is an amalgamation of banking company और इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग को गवर्नमेंट ने डिफाइन किया है। वो सब पुराने प्रोविजन है, वो मैंने ऐसे ही डाल दिया आपके रेफरेंस के लिए, मेरे को नहीं डालने की जरूरत थी, लेकिन फिर भी मैंने डाल दिया। AMENDMENT क्या है, मेरा मेरा मकसद ये है आपको बताना, AMENDMENT क्या है। AMENDMENT यहाँ पर जो तीसरी कैटेगरी ऑफ कंपनी है ना, उसके लिए गवर्नमेंट ने AMENDMENT लाया। क्या AMENDMENT लाया? पहले क्या था पता है, एक पब्लिक सेक्टर कंपनी का अमालगमेशन अगर होता है तो उसको अपने लॉस कैरी फॉरवर्ड करने मिलेंगे, लेकिन सिर्फ अगर वो एयरक्राफ्ट कंपनी है तो ही मिलेंगे, दूसरी किसी पब्लिक सेक्टर कंपनी को लॉस कैरी फॉरवर्ड करने नहीं मिलता था। मिसाल के तौर पर अगर बीएसएनएल का अमालगमेशन किसी और के साथ होता है तो उसको लॉस कैरी फॉरवर्ड करने नहीं मिलेगा, because BSNL is not an aircraft company.
ठीक है, क्योंकि amalgamation of a public sector company with another public sector company was allowed to carry forward loss only if it is, it was an aircraft company. अब गवर्नमेंट ने ये पॉइंट काट दिया और बोला one or more public sector company with one or more public sector company will be allowed amalgamation. अरे बेटा समझ में आया बेटा मैंने क्या बोला? अब इसको वाइडन अप कर दिया, एक पीएसयू का दूसरे पीएसयू से अगर अमालगमेशन होता है तो वो एयरक्राफ्ट कंपनी होना जरूरी नहीं है, कोई भी कंपनी का अमालगमेशन होगा तो चलेगा, एग्जेम्पशन मिलेगा, एग्जेम्पशन नहीं सॉरी लॉस कैरी फॉरवर्ड और यूएडी कैरी फॉरवर्ड करने मिल जाएगा। Is it clear to all of you? तब मैं जाता हूं अपने दूसरे पॉइंट की तरफ। अरे बोलो ना भाई, जिंदा हो क्या? बच्चे लोग को शांति नहीं है, सुकून नहीं है। अभी मालूम है मेरा लेक्चर चल रहा है तो भी डाउट पूछ रहे। ठीक है, अब सुनो, तो आपसे पहला AMENDMENT क्या है यहाँ पर 72 ए के अंदर? पहले एक सिर्फ एयरक्राफ्ट वाली पब्लिक सेक्टर कंपनी का अमालगमेशन होता था तो उसका लॉस कैरी फॉरवर्ड करने मिलता था। अब किसी भी पब्लिक सेक्टर कंपनी का दूसरी पब्लिक सेक्टर कंपनी के साथ अमालगमेशन होगा तो आपको लॉस कैरी फॉरवर्ड करने मिल जाएगा। ठीक है, अब दूसरा जो पॉइंट डाला है इन्होंने यहाँ पर, ये बहुत ही क्लियर शब्दों में एक अगर नॉलेजेबल इंसान है तो उसको पता चल जाएगा इकाई के लिए डाला है, ये एयर इंडिया के डिसइन्वेस्टमेंट के लिए डाला गया है। पता है सबको एयर इंडिया का डिसइन्वेस्टमेंट हो गया। ठीक है, तो डिसइन्वेस्टमेंट का आपको मैं प्रोसीजर समझाता हूं कैसे डिसइन्वेस्टमेंट होता है। डिसइन्वेस्टमेंट मतलब एयर इंडिया को आप किसने ले लिया? टाटा ने ले लिया। वैसे पहले भी एयर इंडिया टाटा का ही था 1950 के टाइम पे, आजादी के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उससे कंपलसरीली एक्वायर कर लिया था। ठीक है, अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वापस उन्हीं को दे रही है। देखो कर्मा इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं कर्मा का सर्कल। ठीक है, घूम के वापस वहीं पर आ गया चीज, बराबर। अब सुनो जरा, डिसइन्वेस्टमेंट का मैं आपका प्रोसीजर बताता हूं। तो 2021 में क्या हुआ था, टाटास और एयर इंडिया के बीच में शेयर परचेज अग्रीमेंट एंटर हुआ।
टाटा ने बोला हम आपके 51% शेयर्स खरीद लेंगे, ठीक है, लेकिन आप वादा करो बीच में आप किसी को और को बेचोगे नहीं, ये वादा करना पड़ता है, they have to make a promise. हम आपके शेयर्स खरीदेंगे लेकिन आप बीच में और किसी को बेचोगे नहीं, ये प्रॉमिस करो, ठीक है। एयर इंडिया ने प्रॉमिस किया। और उसके बाद में अभी कुछ दिनों पहले, कुछ 28 या 27 जैन को 2022 स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट हो गया, हो गया ऑफिशियली हो गया। पता है आपको ये चीज? अरे पता है, कुछ पता है दुनिया में आपको क्या नहीं पता है? ठीक है। तो अब सवाल ये यहां पर ये उठ रहा है कि अगर ये टाटा का, ये एयर इंडिया का जो लॉस है, क्या ये टाटा को मिलेगा? और यूएडीए क्या वो टाटा को मिलेगा? देखो पॉइंट नंबर थ्री के हिसाब से तो नहीं मिलने वाला है। क्यों नहीं मिलने वाला है? क्योंकि पॉइंट नंबर थ्री में एक पीएसयू का अमालगमेशन दूसरे पीएसयू से होना चाहिए तो ही मिलेगा, बराबर। अब टाटा पीएसयू नहीं है भाई, टाटा पब्लिक कंपनी है, वो अलग कंपनी है, वो गवर्नमेंट कंपनी नहीं है, बराबर। तो यहां पर इस पर्टिकुलर चीज को रिलैक्सेशन देने के लिए गवर्नमेंट ने पॉइंट नंबर फोर लाया। तुमको समझ आया मैंने क्या बोला? कुछ समझ आ रहा है, पल्ले पड़ रहा है कि मैं लॉजिक वॉजिक नहीं बताऊं, डायरेक्ट घुसू AMENDMENT के अंदर? रिप्लाई कर दो प्लीज मेहरबानी करके। यार आदित्य चतुर्वेदी तू कहां गया यहाँ पर? तो अब गवर्नमेंट ने क्या दिया है? That is an erstwhile PSC, public sector company. Who is erstwhile PSC? And erstwhile PSC is Air India with one or more company if the share purchase agreement enter into under the strategic disinvestment restricted immediate amalgamation of the said PSC. Yes, पिछले साल शेयर परचेज अग्रीमेंट हुआ था जिसमें एयर इंडिया ने government of India, sorry Tata ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बोला था कि आप किसी और के साथ अब अमालगमेशन मत करना, मैं आपके साथ शेयर परचेज अग्रीमेंट कर रहा हूं, अगले साल अपन इसको डिसइन्वेस्टमेंट को फुलफिल कर लेंगे। तो कुछ सितंबर या अगस्त में कुछ हुआ था लास्ट ईयर 2021 में share purchase agreement. And the amalgamation is carried out within five years from the end of the previous and with the restriction on amalgamation in the said purchase ends. मतलब गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन क्या डाला है कि अगर शेयर परचेज अग्रीमेंट 2021 में हो रहा है तो जो इन्वेस्टमेंट, जो जो डिसइन्वेस्टमेंट है वो पांच साल के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर शेयर परचेज अग्रीमेंट 2021 में हो रहा है और अगर डिसइन्वेस्टमेंट उसके एंड से पांच साल के अंदर कंप्लीट हो जाता है तो जो भी लॉसेस तुम्हारे वहां पर पड़े थे एयर इंडिया के पास, वो यूएडी और लॉसेस जो भी 72 के अंदर कवर्ड है वो सारे लॉसेस एयर इंडिया कंटिन्यू कर सकता है। किसके थ्रू कंटिन्यू कर सकता है? टाटा के पास। टाटा उस लॉस को कैरी फॉरवर्ड करके सेट ऑफ करते रहेगा। अरे are you clear with this? ठीक है, उसके नीचे वही भाषण दिया है कि भाई उतना ही लॉस कैरी फॉरवर्ड करने मिलेगा जितना पब्लिक सेक्टर कंपनी का यहां पर आज की तारीख में है। कौन बड़े लोग हैं आदित्य?
In point four, तो ये पॉइंट फोर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ये चीज दिमाग में रखना, ये एग्जाम में पूछ सकता है आपको क्योंकि ये प्रैक्टिकलिटी है, बहुत ही फेमस डिसइन्वेस्टमेंट है देश का। Air India, one of the biggest disinvestment of India, one of the most famous I can say, more importantly than biggest, biggest से ज्यादा फेमस, ठीक है। फिर यहां पर इन्होंने बोल दिया in case of point four the accumulated loss and unabsorbed depreciation of the amalgamating company shall be deemed to be, amalgamating company कौन है? Air India, shall be deemed to be the amalgam uh, loss or unabsorbed depreciation of the amalgamated company. Amalgamated company कौन है? Tata. But it shall not be more than the accumulated loss or unabsorbed depreciation of the Air India as on the date on which the public sector company ceases to be public sector company as a result of the strategic disinvestment. तो जिस दिन वो सीज हो गई उसके बाद अगर उसने कुछ लॉस वॉस किया है तो वो लॉस हम कैरी फॉरवर्ड करवाने नहीं देंगे। जब तक वो कंपनी एग्जिस्ट कर रही थी तब तक उसके जितने भी लॉस थे वो सारे लॉसेस कौन कैरी फॉरवर्ड करेगा? टाटा कैरी फॉरवर्ड करेगा। Is everyone clear with this? जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए। नाउ नेक्स्ट AMENDMENT, छोटा सा AMENDMENT है, कुछ खास नहीं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके लिए इस पे मैं ज्यादा बात नहीं कर रहा हूं, पे अटेंशन प्लीज। बोलो मैं सेक्शन 79 आप सभी को पता होगा जो क्लोजली हेल्ड कंपनीज के लिए एप्लीकेबल है। क्या बोलता है क्लोजली हेल्ड कंपनीज के लिए सेक्शन 79? बोलता है कि अगर आप एक क्लोजली हेल्ड कंपनी हो तो जिस साल में आपको लॉस होता है और जिस साल में आप लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो, जिस साल में लॉस हो रहा है और जिस साल में लॉस कैरी फॉरवर्ड करवाना चाहते हो, उन दोनों सालों में आपके 51% शेयर होल्डर सेम होना चाहिए। याद आता है आपको? 51% शेयर होल्डर सेम होना चाहिए क्लोजली हेल्ड कंपनी के लिए। अब यहां पर कुछ गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन दिया है कि कुछ लोगों के लिए ये कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है। वो कौन है? वो ओरिजिनल फंड, रिजल्टेंट फंड वाले केसेस में वो कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है, उनके लिए सेक्शन 79 एप्लीकेबल नहीं है। कि अगर आपका एक ओरिजिनल फंड है, ओरिजिनल फंड है और ओरिजिनल फंड के बाद आप एक रिजल्टेंट फंड में कन्वर्ट हो रहे हो, तो अगर आपके 51% शेयर होल्डर सेम नहीं भी रहेंगे तो भी चलेगा, आपको लॉस कैरी फॉरवर्ड करने मिल जाएगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। एक मामूली सा AMENDMENT है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, डोंट वरी अबाउट इट। अगला AMENDMENT छोटा सा AMENDMENT है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पता होगा गवर्नमेंट ने घर खरीदने पर, याद है फर्स्ट अप्रैल 2019 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 के बीच में अगर आपका लोन सैंक्शन हुआ है रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी के लिए, subject to many other condition, कि आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू इतने से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो आपको हम 2 लाख रुपए का जो इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलता है वो तो मिलेगा ही, प्लस 1.5 लाख का एक्स्ट्रा डिडक्शन मिलेगा। तो अब गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक छोटा सा AMENDMENT किया। AMENDMENT ये है कि यहाँ पर इस पीरियड को बढ़ाकर गवर्नमेंट ने 2021 से 2022 कर दिया। चेक कर लो फटाक से, 2021 से गवर्नमेंट ने इसको बढ़ाकर कितना कर दिया, 2022 कर दिया, चेक कर लो। आर यू क्लियर? अरे बोलो भाई, ठीक है, तो छोटा सा AMENDMENT है। बहुत सारे डेट्स का एक्सटेंशन गवर्नमेंट ने इस बार किया है। 54 जीबी में एक्सटेंशन किया है, फिर बाद में 80 आईएससी में एक्सटेंशन किया है, यहाँ एक्सटेंशन कर दिया, एक एक साल के लिए एक्सटेंशन किए जा रहे हैं। ठीक है, चलो ठीक है। अब 80LA करके एक सेक्शन है जो आपके चैप्टर 6 के अंदर बुक में मिलेगा आपको। इसमें एक छोटा सा AMENDMENT किया है गवर्नमेंट ने कि पहले ये एक बैंक के लिए एप्लीकेबल था, एक फॉरेन बैंक के ऑफशोर यूनिट के लिए एप्लीकेबल था और एक आईएफएससी के यूनिट के लिए भी एप्लीकेबल था। अब एक और इनकम के लिए भी गवर्नमेंट ने इसको एप्लीकेबल करवा दिया। अब 80IA में क्या बेनिफिट क्या है आपको? बेनिफिट ये है कि आपका 100% प्रॉफिट माफ हो जाता है पहले 5 साल के लिए, अगले 5 साल के लिए 50%, और उसमें भी जो आईएफएससी वाले केसेस है उनके लिए तो 10 साल तक प्रॉफिट माफ होगा, उसमें भी उनको रिलैक्सेशन दिया कि पहले 15 में से 10 साल आप सिलेक्ट करो। ठीक है, तो ये पहले दो वालों के लिए तो 5 + 5, ठीक है, और ये तीसरी केस के में आपको 10 आउट ऑफ 15 100% प्रॉफिट्स माफ हो जाएंगे। अब पॉइंट नंबर डी गवर्नमेंट ने यहाँ पर ऐड किया, ठीक है। अब पॉइंट नंबर डी में एक एडिशनल इनकम को गवर्नमेंट ने डाल दिया। अब वो इनकम क्या है चेक कर लेते हैं। Income arising from transfer of an aircraft which was leased by a unit of an IFSC to a person, subject to the condition that the unit has commenced operation on or before 31st March 2024। और एयरक्राफ्ट का मतलब यहाँ पर क्या है, एयरक्राफ्ट में एयरक्राफ्ट भी आएगा, हेलीकॉप्टर भी आएगा, उसका इंजन भी आएगा, एक्सेट्रा। इससे पहले भी एयरक्राफ्ट का एक बार डेफिनेशन आ गया था। तो चलो समझते हैं एग्जैक्टली इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर गवर्नमेंट ने क्या रिलैक्सेशन दिया और किसको दिया है। ठीक है, Income arising from transfer of an aircraft, इतना तो पता चल गया है कि आपको एयरक्राफ्ट बेचना है। ठीक है, एयरक्राफ्ट बेचकर जो इनकम आएगी उसके ऊपर, एयरक्राफ्ट बेचकर जो आपको इनकम आएगी वो यहां पर माफ हो रही है। ठीक है, income arising from transfer of an aircraft which was leased by a unit of an IFSC to a person. ठीक है, अब सुनो जरा, मैं कहां पर हूं? मैं आईएफएससी में। ठीक है, income arising from transfer of an aircraft which was leased by an IFSC, मैंने एयरक्राफ्ट लीज पर लिया है, ठीक है, लीज पर लिया, ठीक है। अब ये जो लीज है बहुत लंबे समय की लीज होती है, 15 साल, 20 साल, 25 साल, ऐसे लंबे लंबे लीज है, क्योंकि एयरक्राफ्ट की लाइफ भी बहुत लंबी होती है। तो मैंने क्या किया, मैंने किसी से लीज पे लिया और फिर मैंने उसको बेच दिया, ठीक है, आई ट्रांसफर दैट। तो इससे जो मैंने इनकम कमाया, ये इनकम यहां पर गवर्नमेंट ने बोल रही है क्या, 100% हम आपको क्या करवा देंगे, एग्जेम्प्ट करवा देंगे, ठीक। अब इनके अग्रीमेंट में होगा एक्चुअली ऐसे कि आप लीज करके बेच सकते हो ना, तो प्रैक्टिकली नॉर्मली आप क्या, अगर आप किसी से कुछ लीज पे लोगे तो आप बेच सकते हो क्या, मुझे बताओ आप। आप नॉर्मली अगर आप खरीदोगे किसी से कुछ खरीद रहे हो तो आप लीज नहीं कर सकते, बट इनके अग्रीमेंट के अंदर होगा शायद ऐसा कि आप लीज पर ले रहे हो तो आप बेच भी सकते हो, जब लौटाने की बारी आएगी तो आप खरीद के लौटा देना, और क्या, या कोई और तरीके से लौटा देना, या सामने वाले को पैसा दे देना, जो भी तरीका है। तो यहां पर देखो वर्डिंग से तो यही पता चलता है, income arising from transfer of an aircraft, aircraft भेजकर कोई कुछ इनकम आ रही है, ठीक है, <clears throat> which was leased by a unit of IFSC, जो हमने खरीदा नहीं है, हमने खुद ने किसी से लीज पे लिया है और फिर हम किसी पर्सन को वो दे देते हैं। और ये सब कुछ आपको कब करना है, 31 मार्च 2024 के पहले करना है। Is everyone clear with this? तो मैं आगे बढ़ता हूं, जल्दी बोलो प्लीज।
ठीक है। सेक्शन 89 ये एब्सोल्युटली न्यू सेक्शन इंसर्ट किया है गवर्नमेंट ने, एब्सोल्युटली न्यू सेक्शन। अब इस न्यू सेक्शन को इंसर्ट करने का भी लॉजिक मैं आपको बताता हूं, ठीक है। इसको क्यों इंसर्ट किया गया है और इसमें अब अभी कोई क्लैरिटी नहीं आई, इसमें भी पेंडिंग क्या है, पेंडिंग रूल्स है। गवर्नमेंट रूल लाएगी, रूल्स लाएगी, उसके बाद में हम देखेंगे क्या करना है, ठीक है। अभी गवर्नमेंट ने इसमें कुछ लाई नहीं है। अब ये सेक्शन भी क्या है सुनो जरा, ये यहीं पर लिखकर एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाए। सपोज प्रीवियस ईयर 15-16, ठीक है, UK, previous year 15-16 UK, mister A a non resident, ठीक है। या मैं थोड़ा सा इसको ना अच्छे पेज पे लिखता हूं, यहाँ पे बहुत जगह नहीं है। Suppose previous year 15-16 UK, mister A India में नॉन रेसिडेंट, इसने यूके में, बेटा आप फालतू कमेंट्स ना करो बेटा प्लीज, इसने यूके में एक रिटायरमेंट फंड खोला है, ठीक है, जो यूके के कानून के हिसाब से as per UK laws it is taxable in the year of receipt, ठीक है। बहुत अच्छे से सुनो, ऐसे बहुत सारे इंडियंस हैं ना जो बाहर रहते हैं, ऐसे बहुत सारे हैं कि नहीं जो बाहर रहते हैं, बाहर बाहर ही नौकरी करते, बाहर ही रिटायरमेंट फंड खोलते, बाहर ही पैसा डिपॉजिट करते, ठीक है। और बाहर के कानून के हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट लाइन ये जो रेड में लिखा हुआ मैंने, बाहर के कानून के हिसाब से जब भी उसको वो पैसा रिसीव होगा वो यूके में रिसीट बेसिस पे टैक्सेबल होगा, ठीक है। अब सवाल उठता है कि क्या हुआ क्या फिर आगे से, प्रीवियस ईयर 21-22 में उसको ये पैसा रिसीव हुआ, ही रिसीव्ड रिटायरमेंट फंड, ठीक है, रिटायरमेंट फंड रिसीव हुआ उसको, लेकिन जब उसको रिसीव हुआ ना वो इंडिया में आ चुका था, mister A is now settled in India. अब अगर इंडिया में सेटल्ड हो रहा है वो, ठीक है, तो यहां का क्या बन चुका है वो, यहां सेटल हो गया तो यहां का रेसिडेंट बन जाएगा, ठीक है। तो अब सवाल ये उठ रहा है इसको टैक्स कैसे लगेगा, इस पर कहां लगेगा, कौन से ईयर में लगेगा, ये सारे क्वेश्चन अभी उठ रहे हैं, ठीक है। बहुत अच्छे से पहले सिचुएशन समझ लो। असेसी कहां पर है? आज इंडिया में, आज इंडिया का रेसिडेंट है। जब पैसा मिला ना तब इंडिया का रेसिडेंट है।
तो इंडिया का रेजिडेंट है तो यहाँ पे भी टैक्स लग सकता है। लेकिन पैसा मिला कहां पर? पैसा मिला यूके में, तो वहां पे भी टैक्स लग सकता है। तो सवाल ये उठ रहा है कब टैक्स लगेगा, कैसे लगेगा, कितने अमाउंट पे लगेगा, कौन से देश में लगेगा। Did you understand the question? Please tell me. Thank you CA final second group, thank you बेटा, थैंक यू फॉर अंडरस्टैंडिंग। बोलो ना बेटा, did you understand the question? Did you understand the question? अब बोलोगे नहीं ना तो मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। तो ऐसे केस में क्या होगा, गवर्नमेंट ने बोला ठीक है हम लोग एक सेक्शन लाते हैं 89A और फिर उसके अंदर हम लोग लाएंगे कुछ रूल्स और वो रूल्स बताएगा अपने को क्या करने का। अभी क्लैरिटी नहीं है इसमें, लेकिन कम से कम सेक्शन 89A जो गवर्नमेंट ने लाया वो तो देख लेते, जो लाया वो तो देख लेते। तो गवर्नमेंट ने लाया 89A। In order to address the above hardship, 89A has been inserted with effect from AY 22-23. ठीक है, It provides that the income of a specified person from specified account shall be taxed, shall be taxed in the manner and in the year as prescribed by central government. तो स्पेसिफाइड पर्सन की इनकम स्पेसिफाइड अकाउंट से जो आएगी वो वैसे टैक्स होगी जैसे गवर्नमेंट बताएगी रूल्स में। अब मेरे को नहीं मालूम है वो रूल क्या है, लेकिन मेरे को सिर्फ इतना मालूम है कि भाई स्पेसिफाइड पर्सन और स्पेसिफाइड अकाउंट का मतलब क्या होता है। स्पेसिफाइड पर्सन और स्पेसिफाइड अकाउंट का मतलब वही होता है जो मैंने आपको ये बोर्ड पे लिख के बताया। इधर देखो, अभी यहीं से वो चीज सेम टू सेम लगेगी आपको, ठीक है, चेक करो। Specified person for this purpose means a person resident in India, आज की तारीख में वो रेजिडेंट है, who opened a specified account in notified country UK while being non-resident in India in res and resident in that country. तो जब उसने अकाउंट खोला था तभी वो वहां का रेजिडेंट था, लेकिन आज वो यहां का रेजिडेंट है। इज एवरीवन क्लियर? तो वो बन जाएगा स्पेसिफाइड पर्सन। बोल दो ना प्लीज, ठीक है। अच्छा, स्पेसिफाइड अकाउंट मतलब क्या? Specified account is defined as an account maintained in a notified country, that is in UK, which is maintained for retirement benefits, and income from such account is not taxable on accrual basis and is taxed by UK at the time of withdrawal or on redemption. मतलब यूके में वो रिसीट बेसिस पे टैक्स होता है, जो यहां पर मैंने रेड के अंदर आपको लिख के बताया, देखो बराबर से। तो ऐसे केस में टैक्स कहां लगेगा, कितना लगेगा, कौन से साल में लगेगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस पर आएगी रूल्स लेकर। Are you clear with this? Please बोलो, प्लीज बोलो, ठीक है ना। अब मैं एक दो छोटे AMENDMENT उठा लेता हूं, बड़े बड़े वाले मैं कल उठाऊंगा, ठीक है।
छोटे छोटे वाले AMENDMENT उठा लो, एक दो छोटे छोटे एकदम जो इजी वाले, ठीक है। बिलेटेड रिटर्न के टाइम में चेंज हो चुका है, क्या चेंज हो चुका है कि पहले बिलेटेड रिटर्न आप कब तक भरते थे? Before the end of relevant AY। अब गवर्नमेंट ने बोला है before the end of relevant AY नहीं, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक भरना पड़ता है। जैसे पहले क्या था, प्रीवियस ईयर 21-22 का बिलेटेड रिटर्न आप कब तक भरोगे? हाँ, थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक अलाउड था ना बिलेटेड रिटर्न। अब गवर्नमेंट ने इसको और तीन महीने से घटा दिया है, तो अब आपको थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 तक ही भरना पड़ेगा। Are you clear? Are you clear? अब मेरे को खुद बताओ, इतना घटा के कोई मतलब है? कोई मतलब है इतना घटा के? आज की तारीख में साला अपना जो ओरिजिनल रिटर्न है वो भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक भर के नहीं होता है। आज भी हम लोग रिटर्न भर रहे हैं, तुम खुद सोचो बेटा। <laughs> आज भी हम लोग आज भी रिटर्न भर रहे हैं। आज तो टैक्स ऑडिट का लास्ट डेट है और एक महीने बाद तक रिटर्न भर सकते हो, पंद्रह मार्च तक। ये हंसने वाली बात है कि नहीं, तुम खुद सोचो। सिमिलरली AMENDMENT यहां पर भी आया, देखो इधर भी बोला है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, बड़ी बड़ी बात खाली, प्रैक्टिकलिटी में तो लाओ उसको जरा। इधर भी वही सेम AMENDMENT लाया, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक रिटर्न रिवाइज करा। थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक यहाँ लोग रिटर्न भर नहीं पा रहे, रिवाइज कहां से करेंगे? क्लियर है? मैं बोलो बेटा, ये बहुत छोटे छोटे से AMENDMENT इसलिए बोल रहा हूं। और कल के लेक्चर में कुछ भयंकर AMENDMENT आने वाले हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट AMENDMENT वो कल के लिए ही रखे अपन ने। ये लोग कम इसलिए कर रहे हैं टाइम क्या कि असेसी सब फास्ट फास्ट करे, आजकल सब कुछ ऑनलाइन होता है, इसलिए गवर्नमेंट चाहती है कि सब कुछ फास्ट हो, और कोई रीजन नहीं है। अगर असेसी चाहे तो कर सकता है, ठीक है। असेसी भी बहुत बड़ा आलसी होता है, इसलिए समय पे कोई काम ही नहीं करता असेसी, ठीक है। नाउ कल के लेक्चर में हम लोग जो करने वाले हैं ना भयंकर, एक दो और छोटे AMENDMENT मैं आज के लिए बोल देता हूँ। कल के लेक्चर में भयंकर AMENDMENT क्या पता है तुमको? पता है गवर्नमेंट ने कितना भयंकर AMENDMENT किया है इस साल? जो सर्च एंड सीजर असेसमेंट था ना, 153A, 153B, पता है इतना भयंकर AMENDMENT पड़ा लेक्चर में, इतना टाइम लगा था, पूरा निकाल दिया है, रिमूव्ड, पूरा निकल गया है। और बदले में जो आपने सेक्शन 147 पढ़ा था ना पहले, वो भी निकाल दिया। और ये दोनों निकाल के गवर्नमेंट ने न्यू 147 लाया और दोनों असेसमेंट को इधर एक साथ मर्ज कर दिया है। और वो कैसे मर्ज किया है, क्या किया है, अब दोनों के लिए एक ही असेसमेंट। तो जब मैं पहले क्लास में चिल्लाता था there are four types of assessment, अब मैं चिल्लाऊंगा नहीं, अब मैं चिल्लाऊंगा there are three type of assessment, 143 subsection 3, 144 and 147, that's it. 147 के अंदर ही सर्च एंड सीजर को भी कवर कर लिया, ठीक है। उस सब के बारे में मैं कल बात करूंगा, तो कल का सेशन तो बिल्कुल भी मिस करने के बारे में सोचना भी मत, ठीक है। हाँ, एक और छोटा AMENDMENT है, एक दो छोटे AMENDMENT है, वो मैं बोल देता हूँ, ठीक है। ये दो छोटे AMENDMENT बोल देता हूँ, उसके बाद में अपना लेक्चर आज का एंड कर देता हूँ। 139 सबसेक्शन 9 पता है आपको, डिफेक्टिव रिटर्न के लिए, और गवर्नमेंट ने बोला है उसमें लिस्ट दी है लंबी, ये भी डिफेक्ट है, ये भी डिफेक्ट है, ये भी डिफेक्ट है, ये भी, इसमें से कोई भी डिफेक्ट हुआ तो आपका रिटर्न डिफेक्टिव। फिर ये आपको नोटिस भेजेगा, आपको 15 दिन के अंदर वो डिफेक्ट ठीक करना पड़ेगा, तभी जाकर आपका डिफेक्ट ठीक होगा, नहीं तो आपका रिटर्न इनवैलिड रिटर्न माना जाएगा। अब गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक प्रोविजन डाला है जिसमें बोला है कि central government that is board will specify certain class of person, कुछ क्लास ऑफ असेसीज के लिए गवर्नमेंट बोलेगी कि सारे डिफेक्ट आर नॉट एप्लीकेबल, कुछ क्लास ऑफ असेसीज के लिए ये डिफेक्ट एप्लीकेबल नहीं है, ये डिफेक्ट एप्लीकेबल नहीं है, ये डिफेक्ट एप्लीकेबल नहीं है। तो चेक कर लो, यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आने वाली है इस पर, ठीक है। जब आएगी तब बात करेंगे, अब तक तो कुछ आया नहीं है ऐसा। और बहुत सारी चीजें लोग ऐसा बोल के भूल जाते हैं बाद में, याद भी नहीं रहता उनको, कितनी सारी चीज तो बाद में लाते भी नहीं है लोग, बोल देते खाली बस एक्ट में। तो यहाँ पर देखो ना क्या डाला है उन्होंने, A proviso has been inserted in the said explanation, empowering the board to specify that any of the above conditions shall not apply for a class of assessees or shall apply with such modification as may be specified in such notification. चलो ठीक है, अच्छी बात है भाई। And one last thing for the day, ठीक है, 142.1 क्या है 142.1? एओ आपको नोटिस भेजता है, ठीक है। क्यों भेजता है नोटिस? ताकि आप रिटर्न भरो। अगर आप समय पर रिटर्न नहीं भरोगे तो एओ नोटिस भेजता है कि नहीं भेजता है? 142 सबसेक्शन 1 क्लॉज 1 एओ भेजता है, बराबर। अब गवर्नमेंट ने बोला है कि एओ तो भेजते रहेगा, प्लस हम सेंट्रलाइज तरीके से भी इसको भेजेंगे और हम बहुत सारे दूसरी प्रिस्क्राइब इनकम टैक्स अथॉरिटीज को भी बोलेंगे कि आप भी भेजना शुरू करो। फर्स्ट अप्रैल 2021 से प्रोविजन एप्लीकेबल है। तो अब ये नए प्रोविजन में एओ तो भेजेगा ही, plus few more income tax authority will be prescribed. और कैसे भेजेंगे लोग? सेंट्रलाइज मैनर में। अरे are you clear? Are you clear? ठीक है, तो ये कुछ छोटे छोटे से AMENDMENT से मैं सोचा अभी अपना दिमाग थोड़ा बहुत हैवी हो गया है, तो ये छोटे छोटे से अमेंडमेंट्स मैं आपको अभी बोल देता हूँ, ठीक है। बहुत सारे हैवी अमेंडमेंट्स हमने आज पढ़ लिए, ठीक है। तो ये छोटे अमेंडमेंट्स को हम लोग हटा देते हैं यहाँ से। बाकी कल डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। I don't know whether I will be able to complete tomorrow और नॉट, मुझे नहीं पता, मुझे घाई नहीं करना है, जो भी हो, मेरे को जल्द जल्दबाजी नहीं करना। अगर कंप्लीट कल होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो मैं एक और दिन एक दो घंटे ले लूंगा, तो कोई दिक्कत किसी को होनी नहीं चाहिए, ठीक है। हम्म so thank you very much, God bless you all, take care. आप लोगों को कुछ पूछना है तो पूछ लो, नहीं तो मैं चलता हूँ और आप भी चलो। कुछ पूछना है तो पूछ।
ठीक है, तो कल मिलते हैं 5 बजे same time. Take care all of you, ध्यान रखो सब लोग। तो hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। ठीक है, तो अगले AMENDMENT की तरफ बढ़ते हैं। AMENDMENT number 35, it's a small amendment where they have made three clarifications. तीन क्लैरिफिकेशन किया है इस AMENDMENT में, that is section 115 AD। 115 AD जो आपके नॉन रेसिडेंट के चैप्टर में आता है, 115 AB और 115 AC के बाद वो तीन सेक्शन हमने क्लास में इकट्ठा किए थे, 115 AB, 115 AC और फिर 115 AD। याद आता है आपको? ये तीन सेक्शन हमने इकट्ठा किए थे क्लास के अंदर। तो अब 115 AD जो तीसरा सेक्शन है जो FIIs के लिए एप्लीकेबल था, FIIs और FIIs के साथ साथ स्पेसिफाइड फंड के लिए भी एप्लीकेबल था। स्पेसिफाइड फंड कौन होता है? जो सेक्शन 10 क्लॉज 4D में मेंशन्ड है। तो 10 4D के अंदर आपको याद है, अभी स्पेसिफाइड फंड के अंदर याद करो, अपन ने पिछले AMENDMENT लेक्चर में भी पढ़ा था, स्पेसिफाइड फंड में पहले सिर्फ और सिर्फ एक AIF आता था, लेकिन अब एक investment division of offshore banking unit भी आना शुरू कर चुका है। याद आता है आपको? तो वहां पर क्योंकि स्पेसिफाइड फंड में एक के बदले अब दो असेसी है, इसलिए यहां पर भी अब गवर्नमेंट ने investment division of offshore banking unit को घुसेड़ दिया है। Is everyone clear with this first amendment? ये पहला AMENDMENT है। 10 4D में जाकर चेक करना, अपन ने पढ़ा था कल या इससे पहले वाले लेक्चर में। ये स्पेसिफाइड फंड में एक और एक और असेसी को घुसेड़ा है, that is investment division of an offshore banking unit. मैंने उसका मतलब भी समझाया था, investment division of an offshore banking unit का मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है कि अगर कोई नॉन रेसिडेंट है, उसका अगर कोई यूनिट है, बैंकिंग यूनिट है, इन्वेस्टमेंट डिवीजन है उसका IFSC के अंदर, तो वो माना जाएगा investment division of an offshore banking unit. ठीक है, अब दूसरा AMENDMENT यहां पर एक क्लैरिफिकेशन है, तीसरा AMENDMENT भी क्लैरिफिकेशन है, ये दोनों अमेंडमेंट्स क्लैरिफिकेशन। दूसरा AMENDMENT अगर आपको याद है कि 115 AD के अंदर ही 194 LD का मेंशन है। 115 AD में लिखा है कि जो इंटरेस्ट 194 LD में कवर्ड है उस पर आपको 20% टैक्स नहीं लगेगा, बल्कि उस पर आपको जो टैक्स लगेगा वो 5% ही लगेगा 194 LD के हिसाब से। तो क्योंकि अब यहां पर स्पेसिफाइड फंड का डेफिनेशन वाइडन अप हो चुका है, तो क्या स्पेसिफाइड फंड को भी वो 5% का बेनिफिट मिलेगा? जरूर मिलेगा, डोंट वरी अबाउट इट. ठीक है, तो यहां पर स्पेसिफाइड फंड को भी 5% का बेनिफिट मिलेगा 194 LD के अंदर, अगर 194 LD वाले केस में आप आते हो तो। तीसरा, अगर टीडीएस कहां कटता है सर इसका? 115 AD का 115 AD वाले केसेस का टीडीएस 196 डी में कटता है 20% पे। लेकिन फिर से यहां पर एक क्लैरिफिकेशन दिया है, 20% subject to the rate mention in DTAA। अगर DTAA में 15% या 10% रेट मेंशन है तो हम सभी को पता है विच एवर इज लोअर के हिसाब से आपका टैक्स कटेगा।
देयरफॉर यहाँ पर तीन AMENDMENT है, उसमें से दो तो क्लैरिफिकेटरी है। पहला वाला AMENDMENT चलो मैं मानता हूं AMENDMENT है, बाकी दोनों क्लैरिफिकेशन। पहला AMENDMENT क्या है? स्पेसिफाइड फंड के अंदर एक और असेसी को घुसेड़ना था, वो घुसेड़ दिया यहाँ पर, ठीक है, investment division of offshore banking fund. दूसरा AMENDMENT, स्पेसिफाइड फंड को भी कंसेशनल टैक्स रेट 194 एलडी का मिलेगा अगर वो 194 एलडी वाला इंटरेस्ट है तो, ठीक है। तीसरा AMENDMENT, अगर आप इंटरेस्ट पे करते हो तो टीडीएस काटना पड़ेगा 196 डी के अंदर, और अगर टीडीएस काट रहे हैं तो डीटी डबल ए के रेट से कंपेयर करो, जो भी लोअर है उस हिसाब से टीडीएस कटेगा। Is everyone clear with this? Please let me know so that I can go ahead with the next one. अगले AMENDMENT की तरफ बढ़ता हूं मैं। अगला AMENDMENT क्या बोलता है? मैट के ऊपर है, मैट। अगले कुछ अमेंडमेंट्स मैट से रिलेटेड है, ठीक है। तो एक एक करके मैं मैट में क्या चेंजेस आए वो बताता हूँ। पहला चेंज मैट में जरा गौर से सुनना क्या है। तुमको पता है फॉरेन कंपनी के लिए मैट में कुछ चीजों पे टैक्स नहीं लगता है, मतलब मैट नहीं लगता है फॉरेन कंपनी के लिए, सिर्फ फॉरेन कंपनी के लिए वो बेनिफिट्स है। मैं बता दूं क्या आपको, बहुत स्पेसिफिकली मैंने क्लास में भी पढ़ाया था कि वो कौन कौन सी केसेस है जिसमें फॉरेन कंपनी को मैट नहीं लगता है। पहला केस क्या है? अगर foreign company capital gain on security कमाती है, मैट नहीं लगता है। दूसरा, फॉरेन कंपनी अगर इंटरेस्ट कमाती है, रॉयल्टी कमाती है, एफटीएस कमाती है, all those incomes are not subject to MAT. Do you remember that? लेकिन उसमें गवर्नमेंट ने एक कंडीशन डाला है, मैट कब नहीं लगेगा? अगर आपका नॉर्मल रेट, याद करना ये भूलना मत, अगर आपका नॉर्मल टैक्स रेट और मैट रेट, मैट का टैक्स रेट कितना है? 15% है, और नॉर्मल टैक्स रेट अगर इससे ज्यादा है तो मैट नहीं लगेगा, और अगर नॉर्मल टैक्स रेट इससे कम है, इससे 12% है तो मैट लगेगा। याद आता है आपको? प्लीज बोलो ये चीज। और मैंने इसका लॉजिक भी बताया था क्यों, ताकि नॉर्मली आप इन चीजों पे टैक्स नहीं लगा रहे हो, मतलब कम रेट पे टैक्स लगा रहे हो 10% 5%, तो और मैट में 15% लगा रहे हो, तो ये इनजस्टिस हो जाएगा उन असेसीज के साथ। Do you remember that? Please बोलो बेटा, प्लीज थोड़ा इंटरैक्टिव बनो। Do you remember that? ठीक है, तो क्यों दिया था गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन? ताकि फॉरेन कंपनीज इंडिया में आके इन्वेस्ट करे कैपिटल गेन स्टॉक मार्केट में, ताकि फॉरेन कंपनी इंडियन कंपनीज को लोन दे और कंसेशनल टैक्स रेट पे चार्ज हो 194 एलबी एलसी एलडी में 5-5% का टैक्स रेट है। अब आप ऑन वन हैंड यू से 5% टैक्स और फिर दूसरे जगह आप 15% मैट लगा दोगे तो धोखा हो जाएगा उनके साथ, ठीक है। देयरफॉर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, रिलैक्सेशन दे दिया। अब इन इनकम्स के अंदर एक और चीज को गवर्नमेंट ने जोड़ दिया है, वो क्या है? वो है डिविडेंड्स। तो अब गवर्नमेंट ने इन इनकम्स के साथ capital gains, interest, royalty and technical services के साथ साथ अब ये बेनिफिट गवर्नमेंट ने किसको देना शुरू कर दिया है? डिविडेंड इनकम को भी देना शुरू कर दिया है। Is everyone clear with this particular amendment? Shall I go ahead? Is everyone clear with this amendment? Reply कर दो भाई।
बोलो प्रियंका, सुमित, काजल, जैनिश, चरणजीत, श्रेया, आज इंजमाम नहीं आया, हितेश्वर, यश, सुमित, ठीक है। तो अब यहां पर आपको interest, royalty, FTS, capital gains के साथ साथ डिविडेंड भी ऐड कर देना है। उस पर भी मैट नहीं लगेगा अगर डिविडेंड का tax rate is less than 15%। अगर 15% से ज्यादा है तो मैट लगेगा, ठीक है। Now coming to this next one, and this is a very very dangerous one. Present, yes, present Inzamam, yes, this is the dangerous one. हाँ? तैयार हो आप लोग इस पर्टिकुलर AMENDMENT के लिए? जबरदस्त AMENDMENT है, दिमाग घुमाने वाला है। इसके लिए मैंने पूरा एग्जाम्पल लिख के लाया हूं आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है। जरा मैं चाहता हूं आप लोग एक बार इसको पढ़ो, ठीक है, इसको पढ़ो एक बार, ठीक है, ये पूरा AMENDMENT एक बार पढ़ो जरा, और जरा पहले एक बार पढ़ो और जरा अपना जिंदगी का समय बर्बाद करो। सब लोग पढ़ो इसको एक बार। Amendment number 37, you guys are going to read once, everybody. अपना टाइम बर्बाद करो जिंदगी का एक बार, बर्बाद नहीं करना बोलते इसको, एफर्ट डालना बोलते हैं, कोशिश करो, ठीक है। उसके बाद मैं आता हूं। पढ़ लिया, बर्बाद हो गए जिंदगी के समय, कुछ अलग बात कर रहा है ये, ठीक है। आपके आईसीआई मटेरियल में क्या लिखा गया वो भी देख लेते, आपको आपके आईसीआई मटेरियल से पढ़ाता हूँ, थोड़ा सा, थोड़ा पढ़ना पड़ेगा इसको, इंटरनेट कनेक्ट नहीं हो रहा।
चलो ठीक है, यहीं से समझाता हूँ, कोई बात नहीं। कुछ बहुत भयंकर प्रोविजन है, क्या बोलता है? In case of a company, there is an increase in the book profit of the previous year due to in, due to the income of the past year or years included in the book profit on account of advance pricing agreement or on account of secondary adjustment. The AO shall, on an application made by the assessee, recompute the profit of the past year and tax payable, if any, by the assessee during the previous year under 115 JV. अब सबसे पहले आपको एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट क्या है वो पता होना चाहिए और सेकेंडरी एडजस्टमेंट क्या है वो भी पता होना चाहिए। मैं ये उम्मीद नहीं लगा रहा हूं कि आपको ये पता ही नहीं है। अगर आपको ये दो चीजें नहीं पता है तो आप ये प्रोविजन नहीं समझ पाओगे। तो मैं अजम्पशन ले रहा हूं कि आपको एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट क्या है पता है, मैं अजम्पशन ले रहा हूं कि आपको सेकेंडरी एडजस्टमेंट क्या है वो पता है, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनना, इसको समझाने के लिए मैंने एक एग्जांपल बनाया हूं, ठीक है, पे अटेंशन प्लीज, ठीक है। ये एग्जांपल आपको सामने दिख रहा है, बहुत आराम से सुनना पड़ेगा एग्जांपल को, इतनी आसानी से ये एग्जांपल आपके समझ में नहीं आने वाला है, मैं पहले ही बोल रहा हूं आपको। सपोज ये पास्ट ईयर है, ठीक है, पास्ट ईयर को हम लोग ले लेते हैं प्रीवियस ईयर 2021 पास्ट ईयर, मतलब लास्ट ईयर। ये करंट ईयर है, प्रीवियस ईयर 21-22 ये करंट ईयर, ठीक है। लास्ट ईयर का बुक प्रॉफिट 90 लाख था लास्ट ईयर का, मतलब पास्ट ईयर का। करंट ईयर का बुक प्रॉफिट 95 लाख था, ठीक है, 95 लाख, ठीक है। पास्ट ईयर का बुक प्रॉफिट 90 लाख, करंट ईयर का बुक प्रॉफिट 95 लाख, ठीक है। अब सपोज मैंने एपीए के लिए एप्लीकेशन दिया लास्ट ईयर में, पास्ट ईयर में मैंने एपीए के लिए एप्लीकेशन दिया, ठीक है, या मेरा सेकेंडरी एडजस्टमेंट हुआ, कोई भी एक एंगल से सोचो क्योंकि प्रोविजन दोनों के लिए सेम है। चलो एपीए के एंगल से सोचते हैं क्योंकि एपीए सेकेंडरी एडजस्टमेंट के सामने थोड़ा कम कॉम्प्लिकेटेड प्रोविजन है, ठीक है बेटा, ये बहुत ही भयंकर प्रोविजन है, अच्छे अच्छे के पल्ले नहीं पड़ा। तो सपोज लास्ट ईयर मैंने एप्लीकेशन दिया सीबीडीटी को कि भाई मेरा एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट साइन कीजिए। अब सीबीडीटी अपने मोड में रहती है भाई, वो आराम आराम से साइन करती है, ठीक है। अब सीबीडीटी ने एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट साइन किया अगले साल, अगले साल साइन किया, अगले साल आर्म्स लेंथ प्राइस डिसाइड हुआ, आर्म्स लेंथ प्राइस डिसाइड हुआ कि भाई आर्म्स लेंथ प्राइस में इतना इंक्रीज होएगा, तो अगले साल सीबीडीटी ने 35 लाख रुपए का आर्म्स लेंथ प्राइस बढ़ा दिया, ठीक है। अब मुझे बताना वो आर्म्स लेंथ प्राइस कौन से साल का है? बहुत आराम से बेटा, बहुत भयंकर प्रोविजन है। पिछले साल मेरा 90 लाख बुक प्रॉफिट था और एक आध ट्रांजैक्शन के लिए मैंने लास्ट ईयर में एप्लीकेशन दिया सीबीडीटी को, मेरा एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट इस ट्रांजैक्शन के लिए मेरा एपीए साइन करके दो, ताकि हम लोग अगले 5 साल तक, I hope you know that advance pricing agreement is signed for 5 years, ताकि अगले 5 साल तक इस ट्रांजैक्शन का एएलपी इतना ही रहे। तो सीबीडीटी ने अगले साल 21-22 में एग्रीमेंट साइन किया और पता चलता है इनकम 35 लाख रुपए से बढ़ाया, 35 लाख रुपए से इनकम अगले साल बढ़ा दिया। अब जैसे ही 35 लाख रुपए से इनकम अगले साल बढ़ाया, वो इनकम कौन सी साल की है? वो इनकम तो है पिछले साल की है 2021 की, बराबर, लेकिन बढ़ाया कौन से साल में? अगले साल में 21-22 में। तो इसलिए मेरा now my book profit as per the accounting system, मेरे को बुक्स ऑफ अकाउंट्स में 35 लाख रुपए बढ़ाया तो मेरे को बुक्स ऑफ अकाउंट्स में भी 35 लाख रुपए बढ़ाना पड़ेगा। तो 130 लाख रुपए का मेरा बुक प्रॉफिट हो गया अगले साल। क्यों हुआ? Because of the increase in the past year's income. Why? Because of advance pricing agreement getting signed in the current year. अरे are you clear till here?
कंफर्मेशन दो यहां तक प्लीज। अब मेरे को बताओ करंट ईयर के प्रॉफिट में पास्ट ईयर की इनकम है या नहीं है? हाँ, करंट ईयर के प्रॉफिट में पास्ट ईयर की इनकम है, ठीक है। अब इसको पढ़ते हैं एक बार, अभी भी समझ में नहीं आएगा, सब्र करना पड़ेगा थोड़ा। Subsection 2D has been inserted in section 115 JB to provide that where in the case of a company there is increase in the book profit of previous year. How much increase is happening in my case? 35 lakhs due to the income of the past years included in the book profit on account of advance pricing agreement or on account of secondary adjustment. The AO shall on an application made by the assessee, अगर assessee application देगा तो AO तुम्हारा book profit recompute the book profit of the past year and tax payable if any by the assessee during the previous year under section 115 JB in prescribed manner. तो प्रिस्क्राइब मैनर में आपका बुक प्रॉफिट कंप्यूट करेंगे, रिकम्प्यूट करेंगे, आपको कुछ रिलीफ विलीफ देंगे। तो आप प्रिस्क्राइब मैनर बोला है तो उसके लिए कुछ मैनर तो प्रिस्क्राइब होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो सवाल ये उठ रहा है क्या गवर्नमेंट ने कोई मैनर प्रिस्क्राइब किया? And the answer is yes. Government ने एक रूल लाया, उसका नाम है रूल 10 आरबी। दिख रहा है आपको रूल 10 आरबी, यहां पर मैंने लिख दिया उसका नंबर। अब वो रूल क्या बोलता है, ठीक है, वो रूल क्या बोलता है मैं बताता हूं आपको, ठीक है। इसलिए मैं अभी यहाँ पर आईसीएआई मटेरियल खोल के बता रहा हूं वो रूल क्या बोलता है, ठीक है। वो रूल यहां पर दिख रहा होगा आपको, ठीक है, you will be able to see that. Accordingly rule 10 RB has been inserted, ठीक है, to provide that tax payable by the assessee company under 115 JB for the previous year shall be reduced by the following amount. बहुत आराम से सुनना, रूल 10 आरबी आपको कुछ रिलैक्सेशन देने आ रहा है। क्या रिलैक्सेशन दे रहा है? Rule 10 RB sub rule 1 has inserted to provide that the tax payable by the assessee company under section 115 JB for the previous year, previous year मतलब कौन सा साल बोलिए, प्रीवियस ईयर मतलब करंट ईयर ना यार, shall be reduced by the following. तो जितना भी तुम्हारा करंट ईयर का टैक्स आएगा उतने में से ये जो अमाउंट आएगा वो रिड्यूस होएगा। पहले, पहले ये चीज समझो, पहले ये दो लाइनों का मतलब समझो जो ऊपर लिखी गई है कि भाई करंट ईयर का जो भी टैक्स आएगा उसमें से A minus B minus D minus C को रिड्यूस करोगे तुम, जो भी आंसर इधर आने वाला है वो रिड्यूस होएगा। ये मैकेनिज्म रूल्स ने दिया है। तो सवाल ये उठ रहा है what is A, what is B, what is C, what is D. A क्या है, बी क्या है, सी क्या है, डी क्या है, ये सारी चीजें समझने के लिए पहले आपको ये एग्जाम्पल दिमाग में अच्छे से घुसड़ना पड़ेगा। पास्ट ईयर का बुक प्रॉफिट कितना है? 90 लाख। करंट ईयर का book profit including increased income कितना है? 130 लाख। इंक्रीज्ड इनकम कितना है? 35 लाख। Are you clear with these numbers? अरे बोलो भाई, are you clear with these numbers?
तो अब आप लोग मेरे को सब्स्टिट्यूट करेंगे और बताएंगे ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, डी क्या है। जस्ट वेट, जस्ट वेट। हाँ, ए पढ़ते, tax payable by the assessee company under 115 JB, बहुत आराम से, tax payable by the assessee company under 115 JB on the book profit of the previous year including past year's income. मतलब मेरे को यहां पर पॉइंट नंबर ए में कितने पे टैक्स निकालना है बताओ मुझे, पढ़ो इंग्लिश और बताओ नंबर्स, इसलिए मैंने बोला आप दिमाग में रखिए। पॉइंट नंबर ए में मुझे टैक्स कितने पे निकालना है? Tax payable by the assessee company under 115 JB, MAT के हिसाब से टैक्स निकालना पड़ेगा on the book profit of the previous year including past year's income. Can I say I have to compute tax on 130 lakhs? Therefore what is A? Board पे देखो, A is this plus this, that is tax on 130 lakhs. Are you clear? अब जब मैं 130 lakhs पे टैक्स निकालता हूं तो टैक्स इतना आता है, वो सब कैलकुलेशन छोड़ो, मेरे पे छोड़ो। सर ये कैलकुलेशन कैसे आया सर आपको? कुछ नहीं, 130 लैक्स पे आपको 15% टैक्स और कंपनी है तो 7% सरचार्ज भी मारना पड़ेगा क्योंकि 1 करोड़ से ज्यादा प्रॉफिट है, 10 करोड़ से कम है, 4% cess. Is everyone clear with point number A? Point number B पढ़ते हैं, पढ़ो सब लोग। अभी आगे क्या लिखा है? However, no, where no tax is payable under 115 JB on book profit of that previous year, ये A का सेकंड पार्ट, वो इतना रेलेवेंस नहीं है उसका। However, where no tax is payable under 115 JB subsection 1 on book profit of that previous year including past year income, the value would be deemed to be zero. अगर कोई टैक्स नहीं आता है तो फिर उसको जीरो ले लो, A को जीरो ले लो। पॉइंट नंबर बी, बी का आंसर बताओ। Tax payable by the assessee company under 115 JB on the book profit of the previous year after reducing the book profit with the past income. बताओ अब कितने पे टैक्स निकालना पड़ेगा? What is B? What is B? अरे बोल दोगे आप तो फिर मैं दिखा दूंगा यार। B is tax on 130 lakhs minus 35 lakhs, that is tax on 95 lakhs, बराबर। तो 95 lakhs पे टैक्स आता है 14 लाख 82,000। और A माइनस B चाहिए अपने को, तो A माइनस B का आंसर आता है 687,960। Is everyone clear till here?
Are you clear? उसके बाद क्या करेंगे अपन, सी ढूंढेंगे क्या डी ढूंढेंगे? डी ढूंढते, डी डी ढूंढते, डी सी बाद में ढूंढते। डी क्या है पढ़ो, क्योंकि सी माइनस डी नहीं है, डी माइनस सी है, गड़बड़ हो जाएगी ना तो अपने से जो फॉर्मूला देता है उस ऑर्डर में चलते। Aggregate of tax payable by assessee company under 115 JB on the book profit of the past year or year referred to in point number C after increasing the book profit with the relevant past incomes of the such year or years. अब पढ़ो जरा डी के अंदर क्या लिखा है, डी कितने पे टैक्स निकालोगे? Aggregate of tax payable by the assessee company under 115 JB on the book profit of past year or years referred to in item C after increasing the book profit with the relevant past income of the year or years. बताओ कितने पे टैक्स निकालू, आना चाहिए आपको। यहां पर टैक्स निकालोगे आप 90 lakhs प्लस 35 lakhs। क्यों, क्या, क्यों, क्यों ऐसे क्यों? क्योंकि यहां बोलता है aggregate of tax payable by the assessee company under 115 JB on the book profit of past year. Book profit of past year कितना है? 90 lakhs है, प्लस पास्ट ईयर की इनकम जो करंट ईयर में टैक्स हो रही है वो कितना है? वो 35 लाख है। तो 90 प्लस 35 125 लाख पे आपको निकालना पड़ेगा। चेक करो डी का आंसर क्या है, 90 प्लस 35 125 लाख पे टैक्स आता है 2086 500। Are you clear? अब सी देखो, सी का आंसर आप बताओ चलो क्या, कितने पे टैक्स निकालोगे? टैक्स कंप्यूटेशन में करके आया हूं, वो होमवर्क में को आता है। Aggregate of tax payable by the assessee company under 115 JB on the book profit of those past years or year to which the past income belongs. बताओ कितने पे? पॉइंट नंबर सी क्या है? Aggregate of tax payable by the assessee company under 115 JB on the book profit of those past year or years to which the past income belongs. कितने पे निकालोगे? डायरेक्टली 90 लाख पे, करेक्ट? ये आ जाएगा आपको। अब सरचार्ज नहीं लोगे क्योंकि डायरेक्ट 90 लाख पे टैक्स निकाल रहे हो, नो सरचार्ज। एक करोड़ से कम बुक प्रॉफिट है, सरचार्ज नहीं लगेगा। पहले तीनों केस में सरचार्ज लगेगा। ये आ जाएगा आपका डी माइनस सी। उसके बाद ए माइनस बी और डी माइनस सी आ गया, आ गया। A minus B minus D minus C will give you the amount as 5460 और इतना आपको रिलीफ मिलने वाला है क्योंकि प्रोविजन पढ़ो क्या बोलता है, जो भी यहां पर आंसर आएगा ना वो will be reduced by the following amount, मतलब करंट ईयर के टैक्स में से उतना अमाउंट निकाल दो, चेक करो उतना आपको रिलीफ मिलेगा। So now I request you all to do one thing, कि आप काम करो एक बेटा कि आप इसका फोटो ले लो प्लीज, इसका फोटो ले लो। मुझे नहीं पता ये एग्जाम में आएगा कि नहीं आएगा, I don't know, मुझे पर्सनली नहीं लगता इतना हाई फंडू चीज एग्जाम में आएगी। इसका फोटो ले लो, ठीक है, पॉज करके चाहिए जैसे भी करके चाहिए फोटो ले लो इसका, ठीक है। I hope you have taken the photograph of this. A minus B plus C D minus C का आपको पता होना चाहिए, ए क्या है, बी क्या है, सी डी क्या है, सी क्या है, ठीक है। ये पहली चीज। दूसरी चीज, आप इसका भी फोटो ले लो, तो छोटा कर दूं क्या, एक ही पिक्चर में पूरा आ जाएगा, ठीक है, कि बड़ा रखूं, जैसे आप बोलोगे वैसे रखो, इसमें पिक्चर में पूरा आ जाएगा। हाँ ये ले लो फोटो, ठीक है, चलो ठीक है, I hope it is done by you. तो ये भयंकर AMENDMENT गवर्नमेंट ने लाया है, ठीक है, ये मेरे को अपने रेगुलर बैच वालों को भी पढ़ाना है, उनके उनको जब मैंने बैच लिया था तभी आया नहीं था, तो मैं उनको भी अलग वीडियो के थ्रू पढ़ा दूंगा, ठीक है, डोंट वरी। अगर आप में से कोई रेगुलर बैच वाला मई 22 का देख रहा है, आप लोगों को मैं वीडियो भेज दूंगा, या आप यहाँ भी देख सकते हो, बाकी सबको अपन ने किया ये क्लास में, ठीक है। चलो इसको क्लोज करता हूँ, यहाँ पर आता हूँ कुछ छोटे अमेंडमेंट्स की तरफ। ये बहुत मामूली से अभी एक दो AMENDMENT है वो, वो खत्म करते हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट फंड का मतलब क्या होता है, जो आपने पढ़ा है ना, A I F, A I F, A I F, A I F, ठीक है, उसके अंदर अभी एक छोटा सा टेक्निकल AMENDMENT है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। क्या AMENDMENT है? पहले इन्वेस्टमेंट फंड लोग सिर्फ और सिर्फ सेबी रेगुलेशंस में रजिस्टर्ड होते थे, मतलब सेबी के एक्ट में रजिस्टर्ड होते थे, Securities and Exchange Board of India Act 1992। अब से उनके लिए एक सेपरेट एक्ट भी आ चुका है, that is International Financial Service Centre Authority Authority Act 2019, उसमें भी रजिस्टर्ड है तो भी चलेगा। क्लियर है? ये कोई एकेडमिक क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, ये प्रैक्टिकली रेलेवेंट हो सकता है, एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट नहीं है। कि पहले एआईएफ सिर्फ सेबी के कानून में रजिस्टर होते थे, अब से वो आईएफएससी के कानून में भी सेपरेट कानून गवर्नमेंट ने 2019 में लाया आईएफएससी के लिए, उस कानून में भी रजिस्टर हो सकते हैं। Are you clear with this? ठीक है। Now there are some important amendments now, very important amendments, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। ये वाला AMENDMENT 139(1) में कुछ AMENDMENT किया है गवर्नमेंट ने। क्या AMENDMENT किया है गवर्नमेंट ने? AMENDMENT किया है ड्यू डेट्स में। बताओ मुझे ड्यू डेट्स क्या होती है, ठीक है। इनकम टैक्स में तीन ड्यू डेट्स है। पहला ड्यू डेट क्या है बोलिए? 31 जुलाई, दूसरा ड्यू डेट 31 अक्टूबर एंड तीसरा ड्यू डेट 30 नवंबर, ठीक है। अब आप सभी को पता होगा, याद करो ना बेटा, ये प्रोविजन सबको पता होगा कि अगर एक पार्टनरशिप फर्म अगर ऑडिट करवाती है तो पार्टनरशिप फर्म का ड्यू डेट क्या हो जाएगा? अक्टूबर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर पार्टनरशिप फर्म का ड्यू डेट अक्टूबर हो जाएगा तो पार्टनर का ड्यू डेट भी तो अक्टूबर करना पड़ेगा, यस और नो? ये सबको पता है, ये प्रोविजन पुराना है। उसमें पिछले साल एक AMENDMENT आया था कि पहले सिर्फ वर्किंग पार्टनर का अक्टूबर होता था, स्लीपिंग पार्टनर का जुलाई होता था, लेकिन अब गवर्नमेंट ने बोल दिया नहीं, अगर फर्म ऑडिट करवाती है और फर्म का ड्यू डेट अक्टूबर है तो सारे पार्टनर, वर्किंग हो या स्लीपिंग हो, सारे पार्टनर का ड्यू डेट हो जाएगा October. Are you clear with this? पहले ये बताइए मुझे, प्लीज कंफर्मेशन दीजिए, रिप्लाई कीजिए, ऐसे बैठो मत भोंदू की तरह, ठीक है। ये AMENDMENT पिछले साल आ गया, छोटा सा AMENDMENT है कि पहले सिर्फ वर्किंग पार्टनर के लिए पॉइंट था, अभी सारे पार्टनर। अगर फर्म अक्टूबर में भरेगी तो सारे पार्टनर अक्टूबर में, फर्म जुलाई में भरेगी तो पार्टनर भी जुलाई में। लेकिन यहां गवर्नमेंट ने एक ब्लंडर किया है कितने सालों से, मान लो अगर वो पार्टनरशिप फर्म ट्रांसफर प्राइसिंग के अंदर आती है तो मुझे बताओ वो पार्टनरशिप फर्म नवंबर में रिटर्न भरेगी?
तो अगर पार्टनरशिप फर्म ट्रांसफर प्राइसिंग के अंदर कवर हो जाती है, जो बहुत रेयर है, ज्यादातर ट्रांसफर प्राइसिंग में कंपनीज कवर होती है, लेकिन पार्टनरशिप फर्म पे भी ट्रांसफर प्राइसिंग एप्लीकेबल है, वो भी हो सकती है। तो अगर पार्टनरशिप फर्म ट्रांसफर प्राइसिंग में कवर होती है तो पार्टनरशिप फर्म का ड्यू डेट थर्टीएथ नवंबर हो जाएगा। उस केस में गवर्नमेंट ने नहीं बोला है कि पार्टनर का ड्यू डेट भी नवंबर हो जाएगा, उस केस में नहीं बोला है, अक्टूबर वाले केस में बोला है। नवंबर वाले केस में पार्टनर का ड्यू डेट जुलाई होता था। अब मुझे बताओ जुलाई को कैसे भरेगा पार्टनर रिटर्न जब फर्म नवंबर में भर रहा है? Are you able to understand the problem? Problem में ही सोल्यूशन है, बोलिए ना प्लीज। तो पहला AMENDMENT यहां पर क्या आया है कि अब से अगर partnership firm transfer pricing applicable है, नवंबर में भरती है, तो उसके पार्टनर भी ड्यू डेट क्या होगी, नवंबर हो जाएगा। Are you clear? Are you clear? ये पहला AMENDMENT है, ठीक है, पहला AMENDMENT. दूसरे AMENDMENT की तरफ बढ़ू। दूसरा AMENDMENT समझने के पहले आपको एक सेक्शन समझना पड़ेगा, सेक्शन फाइव ए, जो बहुत पुराना सेक्शन है, अभी नहीं आया है, लेकिन ये सेक्शन आपको कभी जिंदगी में किसी ने पढ़ाया नहीं होगा, ना इंस्टीट्यूट के मटेरियल में था ये सेक्शन, कहीं पर भी नहीं था। मतलब इनकम टैक्स एक्ट में था लेकिन इंस्टीट्यूट के मटेरियल में नहीं था, इंस्टीट्यूट के मटेरियल में ये पर्टिकुलर सेक्शन नहीं था। ये सेक्शन क्या है जरा ध्यान से सुनना, एक नई चीज समझने मिलेगी आपको आज। यहां पर कुछ स्टेट्स के नाम है, वो स्टेट्स के नाम दिमाग में रख लो, कुछ यूनियन टेरिटरीज है, एक गोवा है, एक दादरा एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव, ठीक है। अब ये जो स्टेट्स है, गोवा, दादरा एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव, पता है तुमको इनके साथ क्या होता था और अभी भी क्या होता है इनके केस में? गोवा, थोड़ी कहानी बता देता हूं। दादरा एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव, इसमें से ये एक स्टेट है और ये जो दोनों है ये दोनों यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। जब 1947 में अपने को आजादी मिली, ठीक है, 1947 में अपने को आजादी मिली, ठीक है, तो अंग्रेज चले गए देश छोड़ के, लेकिन पोर्चुगल वाले, पोर्चुगल वाले, पोर्चुगल वालों का इन स्टेट्स पे कंट्रोल था, ये स्टेट्स पे पोर्चुगल वालों का कंट्रोल था, वो छोड़ के नहीं गए, वो लोग थे, वो लोग 1947 के बाद भी थे, 50 के बाद भी थे, 55 के बाद भी थे, 60, 62 के बाद वो लोग गए, ठीक है। तो आजादी के भी 14-15 साल तक पोर्चुगीज लोग का यहाँ पर पूरी तरीके से कंट्रोल था और यहाँ पर इन स्टेट्स में और इन यूनियन टेरिटरीज में पोर्चुगल लॉ एप्लीकेबल होते थे, ठीक है, Portugal law, Portugal law applicable. उसमें से एक लॉ का नाम क्या है जो यहां पर आप देख सकते हो, Portuguese civil code 1860, known as Comunhão dos Bens, ये उनका उनके उनके फ्रेज में, उनकी लैंग्वेज में। अपनी इंग्लिश में अगर पूछो तो पोर्चुगीज सिविल कोड 1860। इसमें क्या होता था पता है, इस कानून के हिसाब से क्या होता था, इस कानून के हिसाब से अगर एक हस्बैंड है और एक वाइफ है, ठीक है, ये लोग जो भी इनकम कमाएंगे ना, जो भी income, whatever income they will earn, husband will earn और wife will earn, it will be considered as their joint income. वो माना जाएगा वो उनकी जॉइंट इनकम है और दोनों में फिफ्टी फिफ्टी बटेगा, ठीक है। मतलब मिसाल के तौर पर हस्बैंड ने एक प्रॉपर्टी खरीदा, ठीक है, हस्बैंड ने प्रॉपर्टी खरीदा और हस्बैंड ने प्रॉपर्टी खरीद के उसको रेंट पे चढ़ाया, तो उससे पांच लाख रुपए रेंट आया। तो पोर्चुगीज लॉ के हिसाब से जो उन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में एप्लीकेबल है, हस्बैंड ने प्रॉपर्टी खरीदा, हस्बैंड ने रेंट चढ़ाया, रेंट पे चढ़ाया, हस्बैंड को फाइव लाख मिला, लेकिन उनकी नजर में टू लाख फिफ्टी थाउजेंड हस्बैंड का है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड वाइफ का है। उसी तरीके से वाइफ का कोई बिजनेस है, उसने उसमें प्रॉफिट कमाई पचास लाख, तो पोर्चुगीज लॉ के हिसाब से जो वहां पर रहता है उनके हिसाब से पच्चीस लाख हस्बैंड का, पच्चीस लाख वाइफ। उसी तरीके से हस्बैंड गया केबीसी, केबीसी में जाके पांच करोड़ जीत के आया, तो वाइफ बोलेगी ढाई करोड़ मेरा। उनका कानून है वहां पर, कुछ नहीं कर सकते। सिर्फ एक इनकम बढ़ती नहीं है, वो इनकम सिर्फ उसी के हाथ में रहेगी जो कमाएगा, वो है सैलरी इनकम। हस्बैंड अगर नौकरी पे जाकर नौकरी करता है तो वाइफ उसमें से शेयर नहीं मांग सकती है, वाइफ अगर नौकरी करती है तो हस्बैंड उसमें से शेयर। इनकम फ्रॉम सैलरी छोड़कर बाकी सारी इनकम दोनों के बीच में फिफ्टी फिफ्टी डिवाइड होती है। तो सर अभी होती थी ना, अभी छोड़ो ना, अभी अपने को क्या, अभी भी होता है, अभी भी होता है, अभी भी, आज भी ये पोर्चुगीज लॉ वहां पर एप्लीकेबल है। वहां के लोग उसको निकालने नहीं दे रहे, गवर्नमेंट अगर निकालना भी चाहे तो निकाल नहीं पा रही है, अभी भी एप्लीकेबल है। आज दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस में भी वो पोर्चुगीज सिविल कोड अभी भी एप्लीकेबल है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या हो गया, ये स्टेट्स के अंदर या यूनियन टेरिटरीज के अंदर अभी भी अगर हस्बैंड कुछ कमाता है तो आधा वाइफ का, वाइफ कुछ कमाता है तो आधा हस्बैंड का, ठीक है। ऐसा कानून क्यों बनाया था सर? ताकि उधर इसलिए बनाया था ताकि वो डाइवोर्स वाइवोर्स ज्यादा, डाइवोर्स को रोकने के लिए ये सब चीज बनाया गया था, ठीक है, ताकि जो भी कमाए आपस में मिल बांट के रहे, ठीक है, ज्यादा मगजमारी नहीं, झगड़ा नहीं हो, उस हिसाब से बनाया था वो कानून। अब वो कानून इतने सालों से चलते आ रहा है, आजादी के पहले से है, आजादी के बाद भी है, पोर्चुगीज लोग चले गए उसके बाद भी है, और दो हज़ार इक्कीस में मोदी जी है फिर भी है, ठीक है, फिर भी वो कानून है। पहले मेरे को बताओ यहां तक सबको क्लियर है क्या, फिर हम लोग बात करते हैं इनकम टैक्स में इसकी क्या जरूरत थी अभी इसको अचानक से इंट्रोड्यूस करने की। तो अब इनकम टैक्स आता है बीच में, सेक्शन फाइव ए क्या बोलता है मालूम? सेक्शन फाइव ए कि भाई ठीक है भाई, तो फिर पोर्चुगीज में अगर कोई हस्बैंड ने पैसा कमाया तो हस्बैंड का आधा इनकम, वाइफ का आधा इनकम। हस्बैंड ने रेंट कमाया दस लाख तो आधा रेंट इनकम पांच लाख वाइफ की इनकम में ऐड करूंगा, पांच लाख हस्बैंड की इनकम, दोनों टैक्स भरो। हस्बैंड ने बिजनेस कमाया, बिजनेस से पचास लाख प्रॉफिट, पच्चीस लाख हस्बैंड, पच्चीस लाख वाइफ, इस तरीके से कैलकुलेशन होगी, ठीक है। सैलरी इनकम को छोड़ के इनकम टैक्स ने भी बोला हम तुम जो रूल फॉलो करते हैं हम वो रूल अप्लाई कर देंगे इनकम टैक्स में। अब सवाल यहां पर क्या उठ रहा है, गौर से सुनना बेटा, आराम से सोचना प्रैक्टिकली और मेरे को बताना। एक पार्टनरशिप फॉर्म है जिसमें हस्बैंड पार्टनर है, हस्बैंड पार्टनर है और पार्ट, वाइफ पार्टनर नहीं है, हस्बैंड पार्टनर है, एक पार्टनरशिप फर्म है और हस्बैंड को उधर से रेम्यूनरेशन मिलता है। एक पार्टनरशिप फर्म है उसमें हस्बैंड पार्टनर है, हस्बैंड ये स्टेट्स में रहता है, ये लोग स्टेट्स, ये स्टेट्स में या ये यूनियन टेरिटरीज में रहने वाले लोग हैं, पार्टनरशिप फर्म है, हस्बैंड पार्टनर है, फर्म से रेम्यूनरेशन मिलता है उसको, और वो फर्म का ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर। तो मुझे बताओ हस्बैंड का भी ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर हो जाएगा? पहला सवाल का जवाब, हस्बैंड का ड्यू डेट भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब हस्बैंड को फर्म से रेम्यूनरेशन मिलने वाला है जो हस्बैंड अपनी पीजीबीपी इनकम में दिखाएगा। लेकिन अगर ऐसे हस्बैंड को जिसका फर्म ऑडिट करवाता है उसको से दस लाख रुपए का रेम्यूनरेशन मिलता है और वो गोवा में रहता है, वो दीव दमन दादरा नगर हवेली में देता है, तो वो हस्बैंड पूरा दस लाख रुपए अपनी इनकम में नहीं दिखा सकता है, क्योंकि remuneration from partnership firm is not a salary income, it's a PGBP income, तो आधा वाइफ को दिखाना पड़ेगा। तो उस केस में मुझे बताओ अगर हस्बैंड का ड्यू डेट अक्टूबर है तो वाइफ का जुलाई हो सकता है क्या? तो वाइफ का जुलाई नहीं हो सकता है, इसलिए गवर्नमेंट ने बोला if the assessee is covered by five A, similar provision is also applicable to the spouse of the partner. Check करो, did you understand? Did you understand this great amendment made by Finance Act 2021? But I am really sorry to say कि अब तक सो रही थी क्या गवर्नमेंट? ये एक कानून तो पचास साल से। सिमिलरली अभी मेरे को एक और सवाल का जवाब दो। एक पार्टनरशिप फर्म है जिसका ट्रांसफर प्राइसिंग एप्लीकेबल है और उसमें वाइफ पार्टनर है। पार्टनरशिप फर्म है जिसका ट्रांसफर प्राइसिंग एप्लीकेबल है, वाइफ पार्टनर है, वाइफ को उधर से रेम्यूनरेशन मिलता है, हस्बैंड रिटर्न कभी भरेगा? ट्रांस ये गोवा में रहता है ऐसा सोचो, या दीव दमन नागरा हवेली जो भी है वहां, ठीक है। एक पार्टनरशिप फर्म है जिसमें पार्टनरशिप फर्म का ट्रांसफर प्राइसिंग एप्लीकेबल है, उसको वाइफ पार्टनर है, वाइफ को रेम्यूनरेशन मिलता है, हस्बैंड रिटर्न कब भरेगा? Clear Kajal, clear clear Priyanka, Shreya, Jainish, नवंबर में भरेगा। As simple as that, common sense वाली बात है ना। ये पर्टिकुलर AMENDMENT यहां पर हुआ है। Is everyone clear with this? तो यहां पर कितने AMENDMENT आए? दो AMENDMENT आए। पहला AMENDMENT कि भाई ट्रांसफर प्राइसिंग वाले लोग अगर पार्टनरशिप फर्म है उसका पार्टनर है तो उसका पार्टनर भी थर्टी नवंबर को, और दूसरा ये चार स्टेट और यूनियन टेरिटरी वालों के लिए जो AMENDMENT लाया government. I hope it is clear to all of you. उसके बाद ये AMENDMENT नंबर 40, 41, 42, 43 अपन ने कल पढ़ लिया था, ठीक है। 44 पे आते हैं, 45 पे आते हैं, 46 पे आते हैं, 47 पे आते हैं। छोटे छोटे AMENDMENTS है लेकिन इंपॉर्टेंट AMENDMENTS है ये सारे के सारे। 143.1, ठीक है, 143.1 में आपको याद है बहुत सारे मिस्टेक्स है जो सॉफ्टवेयर पकड़ता है, एड बैक करता है। उनमें से एक मिस्टेक जो सॉफ्टवेयर एड बैक करता है कि on account of disallowance of expenditure indicated in the tax audit report but not in taken into account in computing the total income. Tax audit report के अंदर अगर कोई एक्सपेंडिचर डिसअलाउंस के बारे में लिखा गया है लेकिन असेसी ने आईटीआर में उस खर्चे को डिसअलाउ नहीं किया है तो सॉफ्टवेयर पकड़ेगा, एड बैक कर देगा। Do you remember that?
आरुषि बेटा मैं बाद में बताता हूँ बेटा, ठीक है, फिर वो पासवर्ड पासवर्ड नहीं रहेगा ना अगर यहां बोल दूंगा तो। आरुषि ये जो नंबर ऊपर चल रहा है ना कॉन्टैक्ट नंबर, उस पर WhatsApp कर, तेरे को मिल जाएगा, ठीक है। तो अब यहां पर एक बारीक सा AMENDMENT किया है कि टैक्स ऑडिट रिपोर्ट क्या पकड़ता है, एक्सपेंडिचर में अगर कुछ डिफरेंस है तो पकड़ता है। अब सवाल ये उठ रहा है इस लाइन के हिसाब से मेरे को बताओ कि अगर एक असेसी है उसके टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में कुछ इनकम दिखाया गया है ऑडिटर ने कि असेसी ने इतनी इनकम नहीं दिखाया है, और सॉफ्टवेयर के अंदर वो सॉरी सॉरी टैक्स ऑडिट रिपोर्ट के अंदर कोई इनकम डिस्क्लोज किया है टैक्स ऑडिटर ने और आईटीआर में वो इनकम दिख नहीं रही है, तो क्या सॉफ्टवेयर एड बैक करेगा उस चीज को? नहीं करेगा, क्योंकि यहां पर सिर्फ एक्सपेंडिचर को एड बैक करने की बात आ रही है। देयरफॉर यहां पर गवर्नमेंट ने AMENDMENT कर दिया that even it will allow adjustment on account of increase in income. Did you understand this small amendment? Small, तो एक्सपेंडिचर स्लैश इनकम इनकम कर दिया गवर्नमेंट ने अभी। Are you clear? Clear है? क्लियर है अनामिका, काजल, ऋषभ, इंजमाम, जैनिश, ठीक है। नेक्स्ट AMENDMENT मैं बहुत ही दिनों से, मतलब बहुत सालों से चिल्ला रहा हूं, बहुत सालों से, तो गवर्नमेंट ने वो गलती को अभी ठीक कर दिया, रेक्टिफाई कर दिया। लेक्चर सुन रहे लगता है गवर्नमेंट वाले अपने, ठीक है। देखो 80ISC करके एक सेक्शन है, ठीक है, जिसमें बोला है 80ISC नहीं, एक सेकंड, गवर्नमेंट बोलती है कि अगर आपको एनी, बोर्ड पे देखो, if you want to claim any profit link deduction, कोई भी प्रॉफिट लिंक डिडक्शन क्लेम करना है, इसका मेरे को कंफर्मेशन तो आपको पता है कि नहीं पता है, कोई भी प्रॉफिट लिंक डिडक्शन क्लेम करना है तो आपको आईटीआर समय पे भरना पड़ेगा। Do you remember that? कोई भी, तो आपको आईटीआर समय पे भरना पड़ेगा। अगर समय पे नहीं भरेगा तो खर्चा प्रॉफिट लिंक डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। लेकिन जब मैं 143.1 में जाता हूं तो वहां पर कोई भी नहीं लिखा है, वहां पर सिर्फ 5-6 प्रॉफिट लिंक डिडक्शन का ही मेंशन है, सारे प्रॉफिट लिंक डिडक्शन मेंशन नहीं है, प्लस टेन डबल ए का मेंशन है, बराबर। तो मैं क्लास में बोलता भी था, अगर आपने मुझसे रेगुलर बैच में पढ़ा है तो मैं इतना डेप्थ डेप्थ में घुसता था, मैं फास्ट ट्रैक वास्ट ट्रैक में इन सब चीजों में नहीं घुसता हूँ। मैं क्लास में बोलता भी था कि भाई देखो उधर तो सारे प्रॉफिट लिंक डिडक्शन को मना किया है, लेकिन यहाँ सॉफ्टवेयर में AMENDMENT नहीं हुआ है। तो अब गवर्नमेंट ने सॉफ्टवेयर में AMENDMENT कर दिया और बोला any provisions under 80HH to 80RRB, that is all profit link deduction, only profit link deduction will be disallowed, no payment link deductions will be disallowed. दिखता है आपको?
दिखता है 80 एसी में लिखा था वो। यस यस अनामिका, क्लियर। तो ये कुछ गलतियां थी गवर्नमेंट की, वो रेक्टिफाई कर रहे हो लोग। मैं बहुत सालों से ही बोल रहा हूँ, 3-4 साल से ही बोल रहा हूँ कि भाई यहाँ पर अगर आप सारे प्रॉफिट लिंक डिडक्शंस के लिए due date of filing of return के पहले रिटर्न भरने के लिए कह रहे हो तो सॉफ्टवेयर में भी सबको मेंशन कर दो। सॉफ्टवेयर में 5-6 क्यों मेंशन है, तो सॉफ्टवेयर में भी सारे मेंशन कर दिए अभी, ठीक है। I hope it is clear. Next, what is the time limit to send intimation? It has to be sent within 1 year from the end of the financial year in which the return is furnished. तो गवर्नमेंट ने अब इसको 3 महीने से घटाकर 9 मंथ्स कर दिया है। मतलब अगर आप प्रीवियस ईयर 21-22 हो और से अगर आप आरओआई फाइल कर रहे हो, कभी फाइल कर रहे हो, फाइल ऑन से ऑन फिफ्टींथ ऑफ जुलाई 2022, तो अब आपको इंटीमेशन कब तक आ जाना चाहिए? 1 year from the end of the financial year in which the return was furnished, that is 31st December 2023. Is everyone clear? पहले ड्यू डेट क्या था? 31st मार्च 2024 था। अब गवर्नमेंट ने इसको भी 3 महीने से घटाकर 31st दिसंबर 2023 कर दिया। Is everyone clear with this? ये छोटे छोटे AMENDMENT है लेकिन बहुत काम आएंगे आपको एमसीक्यूज के अंदर। केयरफुल रहना बेटा, आप पुराने दुनिया में रहोगे। कौन सी दुनिया में? पिछले साल तक की दुनिया में, और सब पुराने आंसर लिख के आ जाओगे और एमसीक्यू के अंदर पुराने आंसर्स भी होंगे ताकि आपका AMENDMENT टेस्ट किया जाएगा एग्जाम में। क्लियर है? अरे रिप्लाई करो जैनिश, काजल, प्रियंका, इंजमाम, सुमित, अनामिका, श्रेया, ठीक है। Next is also a small amendment to serve scrutiny notice. Scrutiny notice government कब तक सर्व कर देती है बताओ मुझे? स्क्रूटिनी नोटिस सर्व करने का टाइम लिमिट क्या है? Scrutiny notice 6 months from the end of the financial year in which the return was furnished. तो गवर्नमेंट ने अब उसको भी घटाकर 6 मंथ से कितना कर दिया, देखो 3 मंथ्स कर दिया, दिखता है। तो पहले अपने हमेशा हर क्वेश्चन के अंदर जब भी हम लोग सॉल्व करते थे तो 30 सितंबर आता था, अब आपका 30 जून के तक आपको नोटिस सर्व कर देनी होती है। सर्व मतलब असेसी को मिल जाना चाहिए। क्लियर है? इसके बाद ये भयंकर सेक्शन आता है, इसको मैं एंड में उठाता हूं आज के लेक्चर में। ये पूरा एक साथ करना पड़ेगा अपने को, ठीक है, थोड़ा पेशेंस रख के करना पड़ेगा, आराम से इसको पूरा एंड में उठाते, ठीक है। उससे पहले दूसरे अमेंडमेंट्स हम लोग कर लेंगे आज पहले, फिर एंड में पूरा समय ताकि हम लोग 147 को दे सके। नाउ 153 में AMENDMENT आया। What is the time limit to complete a regular assessment and best judgment assessment? The time limit to complete regular assessment and best judgment assessment is 12 months from the end of the relevant AY। तो अब इसको भी गवर्नमेंट ने 3 महीने से घटाकर 9 months from the end of relevant AY कर दिया है। चेक करो तो क्या क्या गवर्नमेंट ने 3 महीने से घटाया है, याद करो। 139.4 घटाया है, 139.5 घटाया है, बराबर 3-3 महीने से। 143.1 घटाया है, 143.2 घटाया है, और ये असेसमेंट का टाइम लिमिट भी 3 महीने से घटा दिया। Are you clear with this? बोलिए प्लीज बेटा।
तो यहां पर हम लोग कंक्लूड कर लेते हैं। 139 4, 139 5, 143 1, 143 2 एंड 153 1, ये सब कुछ तीन महीने से घट चुका है, reduce by three months. Clear? Next, next वाला भी बहुत, ये सब बहुत सिंपल सिंपल AMENDMENTS, अच्छी बात है, चलो खुश खुशियों वाली बात है हमारे लिए। अब सपोज यहां पर एक बिजनेस ट्रस्ट है जिसको आप एक और नाम से भी बुला सकते हो, that is REIT, real estate investment trust. यहां पर एक एसपीवी है, पता है एसपीवी के अंदर बिजनेस ट्रस्ट के शेयर्स होते हैं, ठीक है। बदले में एसपीवी इनको क्या देता है? डिविडेंड देता है, ठीक है। अब ये जो डिविडेंड है वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में एग्जेम्प्ट है। अब अगर ये डिविडेंड बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में एग्जेम्प्ट है तो एसपीवी को क्या टीडीएस काटने की जरूरत है? No need to deduct any TDS. तो उसी के ऊपर गवर्नमेंट ने एक सेक्शन 194 में क्लैरिफिकेशन लाया, चेक करो। As per section 194, TDS shall not be deducted when the dividend is paid by SPV to what? To business trust. इधर से इधर पेमेंट होगा तो उसको टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है। Are you clear? ठीक है। अब याद करो, आपको अगर पता है तो मैंने कल के लेक्चर में आपको बोला था कि अब से zero coupon bond infrastructure companies के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड्स भी जीरो कूपन बॉन्ड्स इशू कर सकते हैं। याद आ रहा है? कल मैंने आपको बताया था कि जीरो कूपन बॉन्ड इशू करने का पावर अब गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड्स को भी दे दिया है, along with certain infrastructure companies and scheduled bank and public sector bank. अब even infrastructure debt funds can issue zero coupon bond, तो अब वो लोग भी जीरो कूपन बॉन्ड इशू करेंगे, ठीक है। ये अपन ने कल पढ़ा था। तो अभी आज क्या पढ़ने का है, 194 ए के अंदर बोला गया है, अगर आपको याद है, मैंने पहले भी आपको पढ़ा है कि अगर आप जीरो कूपन बॉन्ड की मैच्योरिटी पे पैसा इन्वेस्टर को पे करते हो तो उस पर टीडीएस नहीं कटता है। तो पिछले साल तक कौन कौन पे करता था तो नहीं कटता था? इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड और फिर बाद में तुम्हारा जो public sector bank, schedule bank etcetera, ये लोग पे करते तो नहीं करता। उधर अभी एक और आदमी को मेंशन करना पड़ेगा, वो एक और आदमी कौन है? इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड को भी मेंशन करना जरूरी है, चेक कर लो। ये एक छोटा सा एक टेक्निकल AMENDMENT है, एकेडमिकली इंपॉर्टेंट नहीं है। एकेडमिकली ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स थे जो पीछे थे ना, ये सब ड्यू डेट्स वाले बहुत इंपॉर्टेंट थे। क्लियर है? अरे बोलिए।
अब एक बहुत, अब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज ऑफ AMENDMENTS आने वाले, बहुत important series of amendments, extremely important series of amendments. इस पे आपको बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना पड़ेगा अब एक एक चीज। Shall I start? अगला वाला, ये एकदम नया सेक्शन गवर्नमेंट ने इंसर्ट किया है for certain specified senior citizens, ठीक है, ये न्यू सेक्शन है for certain specified senior citizen. इधर देखो जरा, अब गवर्नमेंट कुछ सीनियर सिटीजन्स को जिंदगी में तकलीफ नहीं देना चाहती है, ठीक है, और बोल रही है कि अगर हम जो कंडीशंस बोलेंगे अगर आप वो फुलफिल कर देते हो तो कुछ सीनियर सिटीजन्स को हम लोग फिर तकलीफ नहीं देंगे। कैसी तकलीफ सर? आईटीआर भरने की तकलीफ। आप लोगों को आईटीआर भरने की जरूरत नहीं है। अब वो कौन है, वो कौन से सीनियर सिटीजन है, क्या है एक्सेट्रा, उन सबके बारे में अभी अपने को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, सब्र से पढ़ना पड़ेगा, पेशेंस के साथ, घाई नहीं करना, कंडीशंस याद रखो। न्यू सेक्शन आया है फर्स्ट अप्रैल 2021 से। स्पेसिफाइड सीनियर सिटीजन का मतलब क्या होता है, ठीक है, हम लोग देखते हैं स्पेसिफाइड सीनियर सिटीजन का मतलब क्या होता है, चलो देखते हैं। सबसे पहला कंडीशन, स्पेसिफाइड सीनियर सिटीजन वो होता है जो एक रेजिडेंट होना चाहिए, ठीक है, रेजिडेंट इंडिविजुअल होना चाहिए जिसकी एज 75 इयर्स या उससे ज्यादा होना चाहिए at any time during the previous year, ठीक है। प्रीवियस ईयर कौन सा? प्रीवियस ईयर 21-22 में उसकी एज 75 इयर्स या उससे ज्यादा है तो वो स्पेसिफाइड सीनियर सिटीजन माना जाएगा। और 75 इयर्स की एज होने के लिए उसको सेकेंड अप्रैल 1947 के पहले पैदा होना पड़ेगा, मतलब फर्स्ट अप्रैल 1947 या थर्टी फर्स्ट मार्च 1947 या थर्टीएथ मार्च 1947 या उससे पहले अगर पैदा हुआ है, या सेकेंड अप्रैल के बाद पैदा हुआ है, second only if he was born before second April 1947 he will be called as what, 75 years. अगर उसने first April, second April, third April, fourth April 1947 को पैदा हुआ है तो उसको ये बेनिफिट ये साल तो नहीं मिलेगा, ये बेनिफिट उसको अगले साल मिल सकता है क्योंकि अगले साल फिर वो 75 इयर्स का हो जाएगा। Are you clear with this? I hope it is clear to you. तो ये बेनिफिट किसके लिए कि नो आईटीआर। गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट तो बहुत अनाउंस कर देती है, बहुत, अरे सीनियर सिटीजन को कोई आईटीआर भरने की जरूरत नहीं है, ऐसा अनाउंस करके निकल गई हमारी फाइनेंस मिनिस्टर। और जब बाद में हमने बिल पढ़ा और जब एक्ट पढ़ा तो इतने कंडीशन है। पहला कंडीशन, वो रेजिडेंट होना चाहिए, नॉन रेजिडेंट, 75 इयर्स की एज होना चाहिए। थर्ड, उसको सिर्फ पेंशन मिलता है उसके पेंशन अकाउंट से, और कोई इनकम नहीं कमाता है। मतलब वो बूढ़ा है बेचारा, वो पुराने बहुत पहले काम करता था, अभी गवर्नमेंट का एक पेंशन अकाउंट है, उससे पेंशन मिलता है। पेंशन के साथ साथ उसको उसी बैंक से, जिस बैंक से उसको पेंशन मिलता है ना, उसी बैंक से उसको कुछ इंटरेस्ट इंटरेस्ट भी मिलेगा। अभी बैंक के अंदर पेंशन पड़ा होगा तो पेंशन को पड़े पड़े कुछ ना कुछ इंटरेस्ट भी तो मिलेगा ना, हाँ तो वो इंटरेस्ट मिलेगा तो भी चलेगा। मतलब ये अंकल के पास सिर्फ दो इनकम होनी चाहिए, एक pension income from certain specified bank जो गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी, और उसी बैंक से कुछ इंटरेस्ट, ये दो इनकम उनके पास होनी चाहिए और कोई भी इनकम अंकल की नहीं होनी चाहिए, अंकल या आंटी जो भी है, ठीक है। ये also has to declare furnish declaration to the bank, bank को डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि भाई इन इनकम्स के अलावा मैं और कुछ भी नहीं कमाता हूं, और कुछ भी नहीं कमाता हूं। तो बैंक क्या करेगी पता है, बैंक उनका इन इनकम्स पे जो भी टैक्स आता है वो काट लेगी, गवर्नमेंट को भर देगी। कितने रेट पे काटेगी, जो भी उनका एग्जैक्ट रेट है वो रेट पे काटेगी। अगर स्लैब रेट में जो भी रेट है वो एग्जैक्ट टैक्स, सपोज अंकल की पंद्रह लाख रुपए की पेंशन एग्जाम्पल और उस पर इंटरेस्ट आ रहा है तो पंद्रह लाख रुपए की पेंशन और उस बैंक के ऊपर जो इंटरेस्ट आ रहा है उस पर जो भी एग्जैक्ट टैक्स आएगा बैंक काट के गवर्नमेंट को दे देगी।
क्या बैंक 80C टू 80U का कंसिडरेशन लेगी? हाँ लेगी। क्या बैंक 87 का रिबेट लेगी? हाँ रिबेट में अगर अंकल आते हैं आंटी आते हैं तो वो भी कंसिडर करेगी, बैंक जरूर करेगी, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनिए, सब्र रखना, ठीक है। उसके बाद कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, कोई टेंशन, नया सेक्शन है तो डाउट्स भी आ सकते हैं। असेसी कौन है? रेजिडेंट है, 75 ईयर की एज हो जानी चाहिए, सिर्फ पेंशन मिलता है उनको सर्टेन स्पेसिफाइड बैंक से जो गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी, उसी बैंक से, दूसरे किसी बैंक में खाता भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर दूसरे किसी बैंक में खाता है तो दूसरे बैंक से इंटरेस्ट मिलेगा और दूसरे बैंक से इंटरेस्ट मिलेगा तो कंडीशन वायलेट हो जाएगी। सिर्फ उसी बैंक से उनको इंटरेस्ट मिल रहा है जिसमें उनका पेंशन है। प्लस बैंक को डिक्लेरेशन दे दिया कि भाई और कोई इनकम नहीं कमाता हूं मैं, प्लस बैंक ने उस पर टीडीएस काट दिया, एटीसी एटीडी कुछ है तो बैंक को दे दो आप, बैंक उस हिसाब से फिर आपका टीडीएस काटेगी। अब पहला ब्लंडर जो गवर्नमेंट ने यहां पर किया वो है कि टीडीएस बैंक कब काटेगी, ऑन पेमेंट और ऑन क्रेडिट, वो गवर्नमेंट ने मेंशन करना भूल गया, चेक करो। बहुत डंके के चोट पे बात करता हूं मैं, ठीक है, मैं हवा हवा में नहीं, कई सेक्शन में दिखा दो, मान जाओ 194 पी के अंदर, it is not mention in 194 P, 194 P में बोलना भूल गया, ठीक है, चलो ठीक है, ये टाइमिंग ऑफ डिडक्शन बोलना पड़ेगा ना, पेमेंट पे काटो, क्रेडिट पे काटो, कब काटो, वो बोलना भूल गई, चलो ठीक है, वो गवर्नमेंट का हेडेक है। ये सारी कंडीशंस अगर फुलफिल करते हो तो अंकल को रिटर्न भरने की जरूरत नहीं है, ठीक है, चेक कर लो, no need to file ITR. अब आईटीआर लेके करोगे क्या उनका, सारा तो टैक्स काट लिया बैंक ने, ठीक है, अब क्या करोगे आईटीआर लेके, चेक करो, are you clear with this provision, please let me know, please बेटा। और अगर कोई भी डाउट है तो बिंदास पूछना। आर यू क्लियर? ठीक है, ठीक है, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन हो सकता है, ये चीज दिमाग में रखना, बहुत। किसी भी और बैंक में खाता नहीं होना चाहिए, क्योंकि किसी और बैंक में खाता होगा तो फिर वहां पर इंटरेस्ट आ जाएगा, और इंटरेस्ट आ जाएगा तो फिर आपका कंडीशन वायलेट होगा। नाउ ये भी एक बहुत जबरदस्त सेक्शन है, बहुत ही बाप प्रोविजन लेकर आ गया गवर्नमेंट ने अब दिमाग खराब करने के लिए। पता है मैं हमेशा चिल्ला चिल्ला कर बोलता था क्लास के अंदर कि भाई गुड्स खरीदने पर जनरली आपको टीडीएस वीडीएस नहीं लगता है, याद आता है? गुड्स खरीदोगे पेमेंट करोगे तो टीडीएस नहीं लगता है, 194 सी में सर्विसेज पे लगता है, गुड्स पे नहीं लगता है, ठीक है। लेकिन अब से गवर्नमेंट ने बोला है कि अगर बायर कोई गुड्स खरीदता है सेलर से तो भी टीडीएस काटना पड़ेगा। मतलब मैं बायर हूं, आप सेलर हो, मैं आपसे गुड्स खरीद रहा हूं तो मेरे को टीडीएस काटना पड़ेगा। कब काटना पड़ेगा सर? आराम से, घाई नहीं करना।
TDS on purchase of goods, TDS बहुत कॉम्प्लिकेटेड कर दिया 194 Q, who is the buyer? Under 194Q, tax is deductible by buyer of goods. Buyer for this purpose means whose total sales, gross receipts or turnover from business carried on by him exceeds 10 crore during the financial year immediately preceding the financial year in which the purchase of goods is carried out. अब ये सेक्शन कब से एप्लीकेबल है? प्रीवियस ईयर 21-22 से एप्लीकेबल है। तो अगर आपको इस सेक्शन में कवर होना है तो आपके पिछले साल का, that is previous year 2021 का जो टर्नओवर है, it has to be greater than 10 crore. Exact 10 crore भी नहीं चलेगा। अगर बायर का पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है और अगर बायर इस साल किसी से सामान खरीदता है तो टीडीएस काटेगा। अब कितने का सामान खरीदता है तो टीडीएस काटेगा, कितने रेट पे काटेगा, वो सब चीजों पे मैं बात करता हूं, ठीक है। आगे कौन टीडीएस काटेगा? बायर काटेगा। किसका टीडीएस काटेगा? सिर्फ रेजिडेंट सेलर का। सामने वाला सेलर रेजिडेंट होना चाहिए। और कितने का सामान खरीद रहा हूं तो 50 लाख रुपए से ज्यादा का सामान पूरे साल में खरीद रहा हूं तो टीडीएस काटेगा। और फर्स्ट जुलाई 2021 से ये सेक्शन एप्लीकेबल है। और रेट ऑफ टीडीएस कितना है? 0.1% पे टीडीएस कटेगा। कितने अमाउंट पे कटेगा? सिर्फ एक्सेस अमाउंट पे, पूरे अमाउंट पे नहीं। मतलब अगर मैंने 70 लाख 70 लाख का गुड्स खरीदा तो 70 लाख पे टीडीएस नहीं कटेगा, सिर्फ 20 लाख पे टीडीएस कटेगा, 0.1%। तो अब थोड़ी क्लैरिटी आना शुरू हो जाएगी अपने को, ठीक है। मैं वापस से बोल रहा हूं, मैं कौन हूं? बायर। बायर कौन है? बायर मतलब वो जिसका पिछले साल का बिजनेस करके टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है तो टीडीएस के लिए लायबल है। किसका टीडीएस काटेगा? सेलर से कोई गुड्स खरीद रहा हूं तो। कितने का गुड्स खरीद रहा हूं? 50 लाख से ज्यादा खरीद रहा हूं तो। सेलर कैसा होना चाहिए? रेजिडेंट सेलर होना चाहिए। अगर 2 करोड़ का गुड्स खरीद रहा हूं तो टीडीएस कितने पे काटू? 2 करोड़ पे क्या 50 लाख के एक्सेस अमाउंट पे? 50 लाख के एक्सेस अमाउंट पे, मतलब 1.5 करोड़ पे 0.1%। क्लियर है? अच्छा, अगर सेलर पैन नहीं देगा तो? जनरली सेलर पैन नहीं देगा और सामने वाला पैन नहीं देगा तो जनरली 20% टीडीएस काटना पड़ता है, लेकिन यहां पर गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन दिया है कि सिर्फ 5% काटो, क्योंकि 0.1% को 20% से कंपेयर करोगे तो कोई दूर दूर तक दोनों का लेना देना नहीं है। 0.1 और 20 बहुत दूर दिखते, तो यहां पर गवर्नमेंट ने 0.1 के बदले 20% को हटाकर 5% कर दिया अगर पैन नहीं देगा तो। क्लियर है? सेक्शन कब से एप्लीकेबल है? फर्स्ट जुलाई 2021। ये भूलना मत, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी पे क्वेश्चन बनने वाले एग्जाम में। बायर कौन है बता दिया, सेलर कौन है बता दिया, कितने अमाउंट पे टीडीएस काटना है वो भी बता दिया, कितने रेट पे टीडीएस काटना है वो भी बता दिया, और किस दिन से ये सेक्शन एप्लीकेबल है वो भी बता दिया। अब सवाल ये उठ रहा है कि सर अगर जुलाई के पहले खरीदा तो टीडीएस काटना है, नहीं काटना है? सर जुलाई के बाद खरीदा तो काटना है। लेकिन सर 50 लाख का लिमिट क्रॉस होता है कि नहीं होता है, उसके लिए जुलाई के पहले का भी परचेज कंसिडर करने का क्या करने का। मिसाल के तौर पर अगर जुलाई के पहले 30 लाख रुपए का सामान खरीदा है, टीडीएस मत काटो, और जुलाई के बाद 40 लाख रुपए का सामान खरीदा तो टोटल 50 लाख क्रॉस होता है कि नहीं होता है, उसके अंदर वो जुलाई के पहले का परचेज भी काउंट करने का। तो जुलाई के पहले का 30 लाख, जुलाई के बाद का 40 लाख, टोटल 70 लाख आ गया आ गया। अब टीडीएस कितने पे कटेगा? सिर्फ एक्सेस अमाउंट पे जो 50 के ऊपर है, मतलब 20 लाख पे। Are you clear with this? पूरा एग्जांपल नीचे डाला हूं मैंने, बट स्टिल एक ओरली एक बार पहले समझा देता हूं।
ऐसे सिमिलर AMENDMENTS आपने पिछले साल भी बहुत पढ़े होंगे, वो टीसीएस बीसीएस में भी ऐसे ही कुछ आए थे। अरे बोलो भाई, शरणजीत, अनामिका तो बोल दी बेचारी, जैनेश, प्रियंका, यश, एडवोकेट वाहिद शेख भी आए थे आज हमारा लेक्चर सुनने, बहुत बड़े एडवोकेट है हमारे देश के, एडवोकेट वाहिद शेख। आप गूगल करो कभी एडवोकेट वाहिद शेख के बारे में, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने कुछ रिलैक्सेशन लाया, ठीक है, कि कब कब, एक सेकंड ना, ये बच्चे लोग इतना मैसेज करते रहते हैं दिन भर। हाँ, रिलैक्सेशन क्या लाया देखो, कब कब इस सेक्शन में टीडीएस नहीं कटेगा, सुन लो कब कब नहीं कटेगा, बहुत अच्छे से उसमें जो सेकंड वाला पॉइंट है वो तो बहुत अच्छे से देखना। When tax is not deductible, चलो देखते समझते इसको। Tax is not deductible in the following cases. Case one, if the tax is deductible under any other section, अगर किसी और सेक्शन में आपको टीडीएस काटने के लिए लायबल है तो फिर यहां मत काटो, किसी और सेक्शन में काटो, ठीक है। सुनो, अगर किसी और सेक्शन में टीडीएस के ब्रैकेट में आप आते हो और वहां नहीं काटा ना तो भी यहां मत काटो। सुन लो गौर से मेरी बात, अगर 194 क्यू के साथ कोई और section of TDS is getting clashed, TDS का कोई और सेक्शन क्लैश होता है, ठीक है, तो क्या करूं, तो फिर आप वहां काटो, 194 क्यू में मत आओ। अच्छा, वहां मैं लायबल हूं काटने के लिए, लेकिन मैं वहां भूल गया काटने को, तो भी यहां आके नहीं काट सकते हो। वहां भूल गया, वहां नहीं काटने की जो सजा है वो गवर्नमेंट आपको देगी। Did you understand the first point? यहां पर पढ़ो राइट हैंड साइड पे ये भाषण है। Did you understand the first point? Second वाले को तो मैं लिख के बताऊंगा। अरे बोलो भाई, सेकंड वाला समझाने के लिए मैं कुछ लिखता हूं पहले, फिर मैं समझाता हूं। मुझे बताओ, मैं बायर हूं, ठीक है, यहां सेलर है, ठीक है। अब सपोज मैंने इससे कुछ खरीदा अल्कोहल, इस अल्कोहल गुड्स, क्या अल्कोहल को गुड्स बोल सकता हूं? बोलिए, क्या अल्कोहल गुड्स है? या मैंने इससे खरीदा टिम्बर, क्या टिम्बर गुड्स है? आंसर इज यस, ठीक है। तो अब सवाल ये उठ रहा है, मैंने इससे खरीदा अल्कोहल, कितना? 50 लाख से ज्यादा, ठीक है, तो यहां 194 क्यू आ जाएगा बीच में, ठीक है। एट द सेम टाइम यहाँ सेलर के ऊपर भी तो 206C लग जाएगा, 1C क्यों लग जाएगा 206C 1C? TCS का कॉन्सेप्ट याद आता है आपको?
अबे अगर कोई अल्कोहल बेचता है, टिम्बर बेचता है, मोटर व्हीकल बेचता है, याद आता है मोटर व्हीकल बेचेगा तो 2061F लग जाएगा। तो साला मैं टीडीएस काटू या सामने वाला टीसीएस कलेक्ट करेगा? क्वेश्चन समझ में आया मैंने क्या बोला? तो मैं टीडीएस काटू या सामने वाला टीसीएस कलेक्ट करे, या दोनों करे, या दोनों में से एक करे, क्लैरिटी चाहिए उसमें। पूरा इंडस्ट्री परेशान है इसमें। <laughs> कितने लोग ने तो मेरे को फोन करके बोले सर इसका इंटरप्रिटेशन क्या होएगा। मैं बोला क्लियरली लॉ में लिखा है, पढ़ो ना रे तुम लोग, पढ़ने को प्रॉब्लम होती है क्या? लिखा है सर लॉ में? मैं बोला यहाँ देखो आप पढ़ो इंग्लिश अच्छे से। चलो आप लोग बताओ बेटा, तुम लोग बताओ इसका मतलब क्या हुआ। ए ऋषभ बराबर पढ़ा, मैं नहीं कह रहा हूं तू गलत है, लेकिन पूरा पढ़। क्या बोलता है सेक्शन? सेक्शन ये बोलता है जो मैं अभी आपको बोर्ड पे दिखाने जा रहा हूं, बस सिंपल शब्दों में चेक कर लो। अगर आपने इससे कोई ऐसी चीज खरीदी है जिसमें 206C में टीसीएस कलेक्ट होता है अदर देन 1H, तो टीसीएस लगेगा, टीडीएस नहीं लगेगा। और अगर 1H वाली चीजें खरीद रहे हो तो फिर टीडीएस लगेगा, टीसीएस नहीं लगेगा। Is everyone clear with this diagram? ये आपको क्लैरिटी देता है डायग्राम? अरे देता है क्लैरिटी? इसका फोटो ले लो जल्दी। सेक्शन 194Q versus 206C, TDS versus TCS की क्लैरिटी, ठीक है। इसका फोटो ले लिया, I hope you have taken it. Now let us do one question on this. चलो फटाफट सब लोग मेरे को इसका आंसर देंगे, ठीक है। इसलिए मैंने लास्ट कॉलम को छुपा रहा हूं, ठीक है। The following information blah blah blah, ये बायर है, ये सेलर है, ठीक है। ये लास्ट ईयर है, ये करंट ईयर है। सेक्शन कब से एप्लीकेबल है? फर्स्ट जुलाई से। पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़, करंट ईयर का टर्नओवर 14 करोड़। अप्रैल से जून, सेक्शन आने के पहले 40 लाख का सामान खरीदा, सेक्शन आने के बाद 90 लाख का। टीडीएस काटू के नहीं काटू, बस ये बोलो। टीसीएस के एंगल से मत बोलो, टीडीएस के एंगल से बोलो बस। टीडीएस काटू के नहीं काटू?
नहीं कटेगा। क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा होना चाहिए तो ही टीडीएस एप्लीकेबल है, बायर ने तो टीडीएस नहीं काटने वाला, ठीक है। सेकेंड एग्जांपल में टीडीएस काटू के नहीं काटू? आराम से, घाई नहीं करना। और फिर अगर आंसर हाँ है तो आपको बताना पड़ेगा कितने अमाउंट पे कटेगा, कितना परसेंट है, वो तो सिंपल है 0.1%। सेकेंड वाले में सबको सोचना पड़ेगा, जो घर पर बैठे हैं, जो बाद में रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं वो भी सुनो, सोचो। टीडीएस काटना पड़ेगा? यस। क्यों काटना पड़ेगा? क्योंकि पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है। करंट ईयर का टर्नओवर मैटर नहीं करता है, करंट ईयर का टर्नओवर नहीं देखना है, लास्ट ईयर का। अब कितने पे कटेगा? टोटल 50 लाख क्रॉस हो रहा है, हाँ हो रहा है, तो सिर्फ 20,000 पे 0.1%। Are you clear? सिर्फ 20,000 पे 0.1%, क्लियर है? थर्ड केस, चलो सबको आंसर सही आया। चौथे केस में टीडीएस कटेगा। हाँ, यहाँ पर एक चीज मैं बोलना भूल गया कि बायर में अगर वो बायर नहीं आएगा जो गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है। देखो, buyer does not include a person who is notified by central government. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी बायर को नोटिफाई किया है तो फिर वो बायर बायर के डेफिनेशन में नहीं आएगा और फिर ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होगा। चलो ठीक है, वो एक छोटा सा पॉइंट है। थर्ड वाला केस, क्या टीसीएस आए, टीडीएस आएगा? टीडीएस थर्ड में लास्ट ईयर का टर्नओवर पंद्रह लाख दस करोड़ से ज्यादा है और करंट ईयर में 40 पहले खरीदा और 80 बाद में, टीडीएस आएगा? कितने पे आएगा अगर आएगा तो कितने पे आएगा? बहुत अच्छा बेटा, बहुत अच्छा, 70 लाख पे आएगा, बराबर, क्योंकि 40 लाख तो पहले ही पे हुआ है सेक्शन आने के पहले, और 10 लाख रुपए आपका 50 लाख को एग्जॉस्ट कर देगा, बचे 70 लाख पे आपको टीसीएस काटना पड़ेगा, ठीक है, टीडीएस। अभी A limited, F limited, last year का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा, करंट ईयर का टर्नओवर भी 10 करोड़ से ज्यादा, सेक्शन आने के पहले 1 करोड़ पे टीडीएस काट, 1 करोड़ पे किया, परचेस किया था, सेक्शन आने के बाद 2 करोड़ टीडीएस कटेगा, और अगर कटेगा तो कितने पे और नहीं कटेगा तो क्यों नहीं? टीडीएस कटेगा? हाँ कटेगा, क्यों नहीं कटेगा सर? कितने पे कटेगा? 2 करोड़ पे कटेगा, बराबर, जो पेमेंट बाद में किया उस पर कटेगा, और क्या, ठीक है। 2.5 करोड़ पे थोड़ी कटेगा, 50 लाख का आपको एग्जेम्पशन तो मिलेगा ना टोटल में से। टोटल 3 करोड़ पेमेंट किया है, उसमें से 50 लाख एग्जेम्पशन ले लो, और 50 लाख तो आपने पहले पेमेंट किया है, 2 करोड़ पे कटेगा बेटा, 2.5 गलत है Jainish. B limited second last, last year का टर्नओवर 17 करोड़, करंट ईयर का 8 करोड़, टीडीएस कटेगा?
हाँ, ये पूरे 1.7 पे नहीं कटेगा, सिर्फ 10 लाख पे कटेगा, बराबर, सिर्फ 10 लाख पे 0.1%। लास्ट वाले में नहीं कटेगा क्योंकि बायर नोटिफाइड पर्सन है, लास्ट वाले में बायर नोटिफाइड पर्सन है तो टीडीएस नहीं कटेगा। अब सेलर को पैन देना पड़ेगा, नहीं तो 5%। यस और नो, यस और नो, बराबर। अच्छा, टीडीएस नहीं काटा तो क्या डिसअलाउंस भी होगा सर सेक्शन 40 के अंदर? यस, डिसअलाउंस भी हो जाएगा, नीचे चेक करो। टीडीएस नहीं काटा तो डिसअलाउंस भी हो जाएगा, रेजिडेंट को पे कर रहे हो, टीडीएस नहीं काट रहे हो, 30% डिसअलाउ होएगा, दिखता है 30% डिसअलाउ, क्लियर? ठीक है, ये नीचे भाषा ने सबका एक्सप्लेनेशन दिया है जो अपन ने डिस्कस किया। अब गवर्नमेंट बोल रही है अगर कोई डिफिकल्टी आएगी तो उसको रिमूव करने के लिए हम नोटिफिकेशन लाएंगे, ठीक है, लाना और क्या। आगे बढ़ू, ये नेक्स्ट वाला अपन ने ऑलरेडी कर लिया यार थोड़ी देर पहले, ये डुप्लीकेट हो चुका है, दो बार आ गया, चेक करो। ये 115 एडी जब पढ़ रहे थे ना तब कर लिया था यार, ये नहीं कि 20% और DT double A whichever is lower, उस हिसाब से टीडीएस काटना है आपको, याद आता है? तो रिपीटेशन हो गया, सॉरी फॉर दैट, ठीक है। इसका अगला वाला भी मैंने अभी अभी आपको बता दिया। जनरली अगर आप पैन नहीं दोगे तो 20% टीडीएस कटता है, लेकिन दो सेक्शन में 20 के बदले 5% है, एक 194 ओ में जो लास्ट ईयर पढ़ाया था और एक 194 क्यू में जो अभी अभी पढ़ाया, दिखता है 194 ओ वो अमेज़न वाला केस, अमेज़न जब पेमेंट करता है अपने सेलर को तो टीडीएस काटता है, सेलर पैन नहीं देगा तो 5%, नॉट 20%। याद आता है? बोलो प्लीज, ठीक है। तो ये अपन ने ऑलरेडी ऊपर कर लिया है, लेकिन मैंने सेपरेटली भी इसको डाल दिया ताकि ये एक सेपरेट AMENDMENT की तरह आपको दिखे। सेक्शन 206 डबल ए में चेंजेस आए, ठीक है। Now coming to something very important now, once again some new sections again introduced by the government, absolutely new sections, new sections, ठीक है। अब बहुत ज्यादा ध्यान से देखना अभी इसको, ठीक है। पहले मैं इसका लॉजिक बता देता हूं आपको। सपोज यहां पर एक पेयर है और यहां पर एक पेई है, ठीक है, और मैं इसको कुछ पेमेंट वेमेंट कर रहा हूं। पेमेंट करते समय मैं अलग अलग सेक्शन में टीडीएस काटता हूं, ठीक है। क्यों काटते हैं हम लोग टीडीएस? टीडीएस काटने का लॉजिक क्या है? टीडीएस काटने का लॉजिक बहुत सिंपल है। तो गवर्नमेंट को उससे चीजें ट्रेस होती है और कुछ नहीं। गवर्नमेंट को पता चलता है भाई कौन से बंदे को कितनी इनकम मिल रही है, क्या मिल रही है, कैसे मिल रही है, कौन से सोर्स से मिल रही है, कौन सा नेचर ऑफ इनकम कमा रहा है।
ताकि सामने वाले को गवर्नमेंट पकड़ सके और उससे गवर्नमेंट क्या ले सके, सवाल पूछ सके कि भाई तुम्हारा इतना टैक्स कट रहा है, तुम्हारी इतनी इनकम है, आप डिस्क्लोज क्यों नहीं कर रहे हो, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने टीडीएस के प्रोविजन को ना बाय एंड लार्ज और भयंकर बना दिया है। भयंकर क्या बोलती है मालूम गवर्नमेंट, तुम इमेजिन नहीं करोगे ऐसा प्रोविजन लाया उन्होंने। बोलती है अगर इस बंदे ने लास्ट दो साल का आईटीआर अगर नहीं भरा है, इस इस बंदे ने अगर लास्ट दो साल का आईटीआर नहीं भरा, ठीक है, तो subject to some condition, some more conditions, कुछ और कंडीशंस अगर फुलफिल होते हैं तो अब से पेयर इसका टीडीएस काटते समय ना जितना भी उसका एक्चुअल रेट है ना उसको मल्टीप्लाई बाय टू करेगा और उससे रेट पे काटेगा। मतलब अगर सामने वाला बंदा आईटीआर समय पे भरता है तो मैं उसका टीडीएस भी ईमानदारी से नॉर्मल रेट जो है वो काटूंगा। सेवन नाइनटी फोर सी में वन परसेंट टू परसेंट है तो वन परसेंट टू परसेंट। लेकिन अगर सामने वाले ने आईटीआर नहीं भरता है और कुछ और कंडीशंस अगर गवर्नमेंट ने जो इस सेक्शन में लिखे वो फुलफिल करता है तो फिर मैं वन के बदले टू और टू के बदले चार और दस के बदले बीस और बीस के बदले चालीस और तीस के बदले साठ, उतना टीडीएस काटूंगा। कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला, क्या करना चाह रही है गवर्नमेंट, समझ पा रहे हो कुछ? बोलिए। अरे सर हमको कंडीशन क्या है बता दो जरा जल्दी से सर, देख लेते सर, हमारे खानदान में तो कोई इसमें नहीं आता है, अगर आता है तो आज ही जाके समझा देते उनको, समझा दो समझा दो, ठीक है। Special provision for TDS for non filers of ITR. ITR नहीं भरते हो? हाँ नहीं भरते, सुनो अभी। The provision of 206 AB inserted with effect from July 1st, 2021 are given below. 206 AB is applicable if the amount paid or payable to a specified person. Specified person, ये पे ही कौन होना चाहिए, ये पे ही कौन होना चाहिए बेटा? Specified person. अब स्पेसिफाइड पर्सन मतलब क्या सर, हमको बताओ जरा, बता रहा हूं। अगर वो ये सारे कंडीशंस फुलफिल करेगा तो वो स्पेसिफाइड पर्सन बन जाएगा। पहला, it means a person who has not filed his income tax return for underline both of the two assessment years relevant to the two previous year immediately prior to the previous year in which tax is required to be deducted for which the time limit of filing of return under 139(1) has expired. ये एग्जैक्टली वैसा ही प्रोविजन है जैसा आपके 194N के अंदर आया था। याद है वो बैंक आपको पेमेंट करती है तो जनरली कितना टीडीएस काटती है? वन परसेंट, टू परसेंट, टू परसेंट है कुछ 194N में। लेकिन अगर सामने वाले बंदे ने पिछले तीनों साल का आईटीआर नहीं भरा है तो उसके लिए स्लैब्स अलग है, 20 लाख से 1 करोड़ तक 2% है और 1 करोड़ के ऊपर 5% है। याद आता है आपको? वैसा ही सिमिलर प्रोविजन इधर दिया है, प्लीज बोलो।
लेकिन यहां पर दो साल और स्ट्रिक्ट है, वहां तो तीन साल तक नहीं भरेगा, तो यहां दो साल नहीं भरेगा तो भी बैंड बजाएंगे इसकी। बोलो इंजमाम जी, कैसे पता चलेगा दो साल का रिटर्न नहीं भरा है? अरे भाई जब मैं पे करूंगा ना सामने वाले को, तो सामने वाले से डिक्लेरेशन लूंगा कि भाई डिक्लेरेशन दे और मेरे को आईटीआर का कॉपी दे लास्ट दो साल का। पेयर की जिम्मेदारी बढ़ गई अभी। अच्छा सवाल है इंजमाम का। कोविड रेट सब नहीं लगते बेटा, वो थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार इक्कीस पे खत्म हो गए। पेयर को सामने वाले से आईटीआर की कॉपी लेनी पड़ेगी पिछले दोनों साल की। अगर सामने वाला आईटीआर की कॉपी नहीं देता है तो ट्वाइस रेट पे काटो, और देता है तो अच्छी बात है, तो मत काटो, फिर नॉर्मल रेट पे काटो। पेयर की जिम्मेदारी बढ़ गई। Are you clear Jainish? Are you clear Inzamam? And are is are other students clear about the practical difficulty in this section? इसमें ये प्रैक्टिकल डिफिकल्टी आ सकती है, ठीक है। तो सबसे पहला स्पेसिफाइड पर्सन होना चाहिए सामने वाला बंदा, पेई। मैंने बोला ना कुछ कंडीशंस फुलफिल करना है तो ही। तो सामने वाला बंदा कौन है? एक ऐसा बंदा है जिसने पिछले दो साल का आईटीआर नहीं भरा है, अगर भरा है तो दो लाख के पेयर को। Second, the aggregate of tax deducted and tax collected in his case is fifty thousand or more in each of the two previous year. उसका टीडीएस और टीसीएस मिलाकर पिछले दोनों सालों का, इसका टीडीएस प्लस टीसीएस पिछले दोनों सालों का पचास हजार रुपए से ज्यादा होना चाहिए, तो ये सेक्शन एप्लीकेबल है। मतलब छोटे छोटे पेई को कवर नहीं किया है, पचास हजार से ज्यादा टीडीएस या टीसीएस है तो ही एप्लीकेबल है, नहीं तो नहीं। दोनों साल का टीडीएस और टीसीएस मिलाकर पचास हजार से ज्यादा होना चाहिए। Are you clear? और थर्ड, स्पेसिफाइड पर्सन कोई भी हो सकता है, रेसिडेंट भी हो सकता है, नॉन रेसिडेंट भी हो सकता है, उससे फर्क नहीं पड़ता है। मतलब पेई कोई भी हो सकता है, रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट, उससे फर्क नहीं पड़ता है। However, specified person shall not include a non-resident who does not have a PE in India. मतलब स्पेसिफाइड पर्सन में कौन नहीं आएगा? Specified person is not equal to a non-resident plus who does not have a what? PE in India. मतलब जो नॉन रेसिडेंट इंडिया के बाहर बैठा है उसका इंडिया में पी नहीं है, वो स्पेसिफाइड पर्सन के डेफिनेशन में नहीं आएगा। और अगर वो स्पेसिफाइड पर्सन के डेफिनेशन में नहीं आएगा तो उसका डबल टीडीएस काटने की आपको जरूरत नहीं है। Are you clear? ठीक है, अब सुनो जरा, ठीक है, अब जरा ध्यान से देखना। तो मतलब अगर सामने वाला बंदा पिछले दो साल का आईटीआर नहीं भरता है और पिछले दोनों सालों में उसका टीडीएस और टीसीएस मिलाकर पचास हजार पचास हजार से ज्यादा कट चुका है, और सामने वाला बंदा रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट से फर्क नहीं पड़ता है, तो अब उसके साथ क्या करेंगे हम? हम वो करेंगे जो इधर लिखा है। If a person is required to deduct tax in respect of payment or credit to a specified person, the tax is deductible underline at twice the applicable rate or 5% whichever is higher. ठीक है, फाइव परसेंट का एक कैप रखा है, मतलब वन टू हो जाएगा और टू फोर हो जाएगा, लेकिन टेन ट्वेंटी नहीं होगा। ठीक है, थर्टी सिक्सटी नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर मैक्सिमम क्या क्या रखा है गवर्नमेंट ने, फाइव परसेंट और twice the rate whichever is higher. तो ये कौन से सेक्शंस को मेनली टारगेट कर रहा है, one ninety four C, one ninety four C को ही टारगेट कर रहा है ना, और किसको टारगेट कर रहा है, ठीक है। और तो कोई यहाँ पर मुझे नहीं लगता, यहाँ पर छोटे छोटे सेक्शन जहाँ पर टैक्स रेट कम है उनको टारगेट कर रहा है, और क्या। तो ट्वाइस द रेट और five percent whichever is higher. Sorry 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 मैंने गलत बोल दिया, I am really sorry. The tax is deductible, अरे यार बच्चे लोग परेशान ना करो मैसेज करके। The tax is deductible at the applicable rate और the rate of five percent whichever is higher. तो फाइव परसेंट को कंपेयर करोगे आप ट्वाइस द एप्लीकेबल रेट, मतलब अगर एप्लीकेबल रेट टेन परसेंट है तो ट्वेंटी परसेंट और five percent whichever is higher. Sorry sorry sorry, पहले मैंने गलत बोला था, आपने उसको करेक्ट कर रहा हूं। तो आपका फाइव परसेंट स्टैग्नेंट है, स्टैटिक है, वो अमाउंट वो नंबर सेम रहेगा, प्लस अलग अलग सेक्शन में जो भी रेट्स है उसको डबल करते रहो, और दोनों में से जो भी हायर है वो, मतलब वन नाइनटी फोर सी के केस में कितने पे कटेगा फाइव परसेंट, और वन नाइनटी फोर जे के केस में कितने पे कटेगा ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि जे में टेन परसेंट रेट है, टेन का ट्वाइस ट्वेंटी परसेंट, और सी में वन और टू परसेंट है, वन और टू का ट्वाइस विल बी बिकमिंग इधर टू परसेंट और फोर परसेंट। अरे आर यू क्लियर? अब ये सेक्शन कुछ कुछ सेक्शन पे अप्लाई नहीं करोगे आप, नॉट एप्लीकेबल फॉर सैलरी के लिए एप्लीकेबल नहीं है, वन नाइनटी टू ए के लिए एप्लीकेबल नहीं है, और लॉटरी और हॉर्स रेस के लिए एप्लीकेबल नहीं है, वन नाइनटी फोर एलबीसी और वन नाइनटी फोर एन के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है। ये कुछ सेक्शंस के लिए आपको ट्वाइस द रेट करने की जरूरत नहीं है, इन सेक्शन को छोड़कर बाकी सब जगह ट्वाइस द रेट करो, compare with five percent whichever is higher. अरे क्लियर है? अरे जल्दी बोलो, ठीक है। अब यहां पर एक सवाल उठेगा, सपोज यहां पर एक पेयर है, ठीक है, और यहां पर एक स्पेसिफाइड पर्सन है, मैं इसको पेमेंट कर रहा हूं, सुन लो अच्छे से, ये पॉइंट भी नोट डाउन कर लेना, मैं इसको पेमेंट कर रहा हूं, ठीक है, ये स्पेसिफाइड पर्सन है, तो से मैं वन नाइनटी फोर सी का पेमेंट कर रहा हूं और ये स्पेसिफाइड पर्सन इंडिविजुअल है, स्पेसिफाइड पर्सन में आ गया, ये टू जीरो सिक्स ए बी में कवर हो गया, ठीक है। तो अब मुझे बताओ मेरा टैक्स रेट कितना होगा, कितने पे टीडीएस काटू इसका, टू जीरो सिक्स ए बी के हिसाब से काटू, कितना टीडीएस रेट होगा बताओ इसका, जल्दी बोलो। इट विल बी वन परसेंट का ट्वाइस और five percent whichever is higher, and therefore the answer will come to five percent, right. इस तरीके से डिराइव करोगे, डेरिवेशन ऐसा ही होगा ना इसका।
अब मान लो ये बंदा पैन नहीं दे रहा है, नो पैन, अगर वो पैन नहीं दे रहा है ना तो फिर आपको वो भी फॉलो करना पड़ेगा जो पैन नहीं देने पर करना होता है। इसको आपको कंपेयर करना पड़ेगा 206 डबल ए में, और 206 डबल ए में क्या बोला है, एक्चुअल रेट और 20% which ever is higher, तो इवेंचुअली उसका टीडीएस 20 टक्के पे कटेगा। देखो यहां पर क्या लिखा है, पढ़ो। जो भी रेट आप डिराइव करोगे 206 एबी में, उसको 206 डबल ए से कंपेयर करोगे, इवेंचुअली भी 20% के हिसाब से काटना पड़ेगा। Are you clear? तो ये नोट डाउन कर लेना कहीं पर बाद में, ठीक है। ये ये लास्ट तीन लाइनों का मतलब है, ये ये इसका मतलब है, ठीक है। आगे अब अगला सेक्शन अगर आप देखो तो एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट है पिछले सेक्शन का, कॉपी पेस्ट। क्या है सर इसमें फर्क? ये कि यहां पर टीसीएस के नॉन फाइलर्स को भी वही सजा मिलेगी जो टीडीएस के नॉन फाइलर्स को मिलती थी। चेक करो, बाकी कुछ भी फर्क नहीं, चेक कर लो, पूरा सेम है। ये टीसीएस भी ट्वाइस कलेक्ट करने का, अगर बायर कौन है, पिछले दो साल का रिटर्न नहीं भरता है, पूरा प्रोविजन सेम है, पढ़ूंगा भी नहीं हूं। दो साल का आईटीआर नहीं भरा, पचास हजार से ज्यादा आपका टीडीएस है, नॉन रेसिडेंट रेसिडेंट कोई भी हो सकता है, देख लो पूरा सेम है, same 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 copy paste. फर्क इतना है, एक टीडीएस के लिए एक टीसीएस के लिए। Are you clear? Clear. अब अगले कुछ छोटे AMENDMENTS है। AMENDMENT नंबर 58 एक छोटा सा AMENDMENT है, उसमें मैं पहले बोल देता हूं बेटा आप लोगों को। AMENDMENT नंबर 58 क्या बोलता है, सुन लो अच्छे से कान खोल के। पता है पिछले साल तक 234F की लेट फाइलिंग फी क्या थी? अगर आप आईटीआर के बाद भरते हो और दिसंबर तक भरते हो तो 5000, और दिसंबर के बाद भरते हो तो 10,000। पता है आपको, याद है? और अगर आपकी टोटल इनकम 5 लाख तक है तो 1000। तीन अलग अमाउंट था ना, दिसंबर तक भरा तो 5000, दिसंबर के बाद आईटीआर भरा तो 10,000, और अगर टोटल इनकम 5 लाख तक है तो 1000। अब सवाल ये उठ रहा है, अब से गवर्नमेंट ने ड्यू डेट बिलेटेड रिटर्न को घटाकर दिसंबर कर दिया, तो दिसंबर के बाद आईटीआर भरने का सवाल ही नहीं उठता है ना बेटा। 139(4 में गवर्नमेंट ने ड्यू डेट को घटाकर बिलेटेड रिटर्न के ड्यू डेट को घटाकर 139(4 में दिसंबर कर दिया कि नहीं कर दिया? यस सर, कर दिया। तो अगर गवर्नमेंट ने दिसंबर कर दिया है मार्च की डेट को, तो अब 10,000 वाला फी तो ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाएगा ना, तो अब फी दो ही बची, 5,000 या 1,000, that's it. Are you clear with this? 10,000 वाली फी उड़ा दो।
नेक्स्ट, अगर आपने इंटीमेशन नहीं किया आधार का, आधार का इंटीमेशन नहीं किया, गवर्नमेंट ने बोला है कि आधार इंटीमेट करो करो करो, नहीं कर रहे हो, तो आप पर एक हजार रुपए की फी लग जाएगी। चेक करो, गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगी fee, but that shall not exceed one thousand rupees. वो साल बहुत सालों से गवर्नमेंट बोल रही है इंटीमेट करो आधार, इंटीमेट करो आधार, इंटीमेट करो आधार, वो आधार को लिंक करो पैन के साथ, लिंक करो, लिंक करो, लिंक करो, बहुत सालों से बोल रही है। तो एक छोटा सा AMENDMENT. क्लियर? क्लियर है? Now some big amendments now, which is the first big amendment? पहला AMENDMENT, कान खोल के सब लोग सुन लो। सबसे पहले जाओ और अपनी बुक में से, अगर आप पुरानी बुक से पढ़ रहे हो और अगर नई बुक मेरी प्रिंट आउट मार ली आपने तो बहुत अच्छी बात है, मैं तो रिकमेंड करूंगा नई बुक प्रिंट आउट मार के उसमें से पढ़ो। सबसे पहले जाओ और काट दो the chapter of settlement commission. मेरी नई बुक के अंदर भी सेटलमेंट कमीशन का चैप्टर है, लेकिन वो काट दो, वो आपके सिलेबस से निकाल दिया इंस्टीट्यूट ने भी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी। Settlement commission is discontinued, discontinue कर दिया उसको, ठीक है। ये पहली खुशखबरी। सर सेटलमेंट कमीशन निकाल दिया? हाँ निकाल दिया। बदले में कुछ नहीं लाया, बदले में लाया एक नई कमेटी। कौन सी कमेटी? Dispute resolution committee. Sir ऐसा काई को किया, हमको बताओ ऐसा क्यों किया, मैं आपको उसका लॉजिक बताता हूं। सेटलमेंट कमीशन के अंदर जो लोग बैठते थे वो कौन होते थे? वो रिटायर्ड जज of supreme court, retired जज of high court, chief justice of high court etcetera, ये लोग होते थे। अब सेटलमेंट कमीशन में जब इतने बड़े बड़े लोग होते थे तो उनकी जो बेंच है ना वो आधे से ज्यादा टाइम खाली होती थी। क्यों? क्योंकि इतने लोग देश में, इतने काबिल लोग देश में ढूंढोगे कहां से आप? इतने सारे जज देश में ढूंढोगे कहां से आप? इतने सारे chief justice of high court ढूंढोगे कहां से आप? इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला है सेटलमेंट कमीशन को हटाओ, एक नई कमेटी लाओ, जिस कमेटी के अंदर कोई जज वज की जरूरत नहीं है, कमिश्नर वमिश्नर लोग मैटर सॉल्व कर लेंगे खुद से। तो गवर्नमेंट ने उस पर्टिकुलर चैप्टर को पूरा निकाल दिया है, इंस्टीट्यूट ने भी अपने मॉड्यूल से निकाल दिया है, और उसके बदले में एक छोटा सा सेक्शन लाया डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी, ठीक है। तो चलो उस कमेटी के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी क्या है? The central government shall constitute one or more underline dispute resolution committee. जैसे इंडिया में बहुत सारे सेटलमेंट कमीशन थे, बॉम्बे में था, दिल्ली में था, पंजाब में है, बहुत जगह पर है। वैसे ही यहां पर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी भी सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सारी बनाएगी, ठीक है।
The DRC shall resolve disputes of such person or class of person as may be specified by the board. तो गवर्नमेंट बताएगी कि किसका मैटर डीआरसी सॉल्व कर सकती है और किसका मैटर डीआरसी सॉल्व नहीं कर सकती है, कौन डीआरसी के पास जा सकता है, कौन डीआरसी के पास नहीं जा सकता है। जैसे सेटलमेंट कमीशन में भी बोला था ना गवर्नमेंट ने, ये सर्च एंड सीजर वाला केस है तो 50 लाख से ज्यादा का इनकम पे टैक्स चुराया है तो, और अगर नॉर्मल केस है तो 10 लाख रुपए का टैक्स चुराया है तो ही जा सकते हो। याद है वहां पर हर कोई नहीं जाता था सेटलमेंट कमीशन, वैसे यहाँ पर भी हर कोई नहीं जा पाएगा, कुछ गवर्नमेंट ने कैटेगरी बनाई है, वो कैटेगरी क्या है वो देख लेंगे अभी। ऑप्शनल स्कीम ऑब्वियसली आपको जाना है जाओ, नहीं जाना है मत जाओ, आपकी मर्जी। जब कोई आपके सर पे गन पॉइंट पर आपको नहीं बोल रहा है कि नहीं आपको सेटलमेंट कमीशन के पास जाना ही पड़ेगा, ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, जाना है जाओ, नहीं जाना है मत जाओ, ठीक है। तो सवाल ये उठ रहा है अब कौन जा सकता है, ठीक है, चलो इस पे बारे में पढ़ते हैं। Only those disputes where the return income is 50 lakhs or less if there is a return and the aggregate amount of variation proposed in the specified order is rupees 10 lakhs or less shall be eligible to be considered by DRC। ठीक है, अभी बहुत आराम से पहले ये तीन लाइन को इवैल्यूएट करते हैं, ठीक है। अभी तक मैंने जो भी बोला मैं बोल देता हूँ। सेटलमेंट कमीशन गया सर, सेटलमेंट कमीशन गया तो जो सेटलमेंट कमीशन के पेंडिंग केसेस है वो हाँ, वो कंटिन्यू होंगे, वो सब खत्म होने तक चलेगा बस। हो सकता है ना सेटलमेंट कमीशन गवर्नमेंट ने अचानक से निकाल दिया भाई, तो इसके जो पेंडिंग केस होंगे वो पेंडिंग केस खत्म करके बंद होएगा, ठीक है, ठीक है सर। तो अभी डीआरसी की नई कमेटी बनाएगी गवर्नमेंट, यस, एक या एक से ज्यादा बना सकती है अलग अलग शहरों में। ऑप्शनल स्कीम है, आपको जाना है जाओ, नहीं जाना है मत जाओ। कौन जा सकता है, कौन से डिस्प्यूट्स कवर्ड है, पहले ये तीन लाइन समझना बहुत जरूरी है। Only those disputes where the return income is 50 lakh or less if there is a return. आपका रिटर्न इनकम 50 लाख या उससे कम होना चाहिए, उससे ऊपर वाले केस नहीं जाते। And the aggregate amount of variation propose in the specified order is 10 lakh or less shall be eligible to be considered by DRC. तो एओ आपको परेशान कर रहा है, एओ आपके केस में 10 लाख रुपए से ज्यादा का ऑर्डर में वेरिएशन मार रहा है, तो ही आप जा सकते हो, नहीं तो आप नहीं जा सकते हो। तो बराबर से पहले ये तीन लाइन समझ लो, क्योंकि जो भी है ये तीन लाइन में ही है, जो भी है ये तीन लाइन, आगे कुछ भी नहीं है, सेक्शन में कोई दम नहीं है, ठीक है। Only those disputes where the returned income is 50 lakh or less if there is a return, ठीक है। And the aggregate amount of variation proposed in the specified order is rupees 10 lakh or less shall be considered by DRC. Board will prescribe some other conditions in due course which would also need to be satisfied being an eligible. ठीक है, ये चलो ठीक है, गवर्नमेंट और कोई कंडीशंस भी स्पेसिफाई करेगी जो आपको एलिजिबल असेसी बनाने के लिए वो फुलफिल करने पड़ेंगे, ठीक है, चलो ठीक है। If however the specified order is based on search initiated under 132 or requisition made under 132 है और survey in, under 132 133 है और information received under an agreement referred to in section 1990 है, such specified order shall not be eligible for considered by DRC. मतलब क्या हुआ, अगर सर्च हो चुका है आप पे, या आप पे सर्वे हो चुका है, या आपका कोई फॉरेन अथॉरिटी से इंफॉर्मेशन असेसिंग ऑफिसर मंगवा रहा है, तो वो केसेस डीआरसी के पास नहीं जा सकते। Are you clear till here? तो मैं आगे बढ़ता हूं।
अब डीआरसी के पास जाने का फायदा क्या है? फायदा यह है कि डीआरसी आपकी पेनाल्टी को वेव करेगा या रिड्यूस कर देगा, ठीक है। जैसे सेटलमेंट कमीशन आपकी पेनाल्टी को वेव करता था, रिड्यूस करता था, ठीक है, और इम्यूनिटी दे सकता है आपके प्रोसिक्यूशन से, आपको जेल में जाने से बचा सकता है। तो काम वही करेगा जो आपका सेटलमेंट कमीशन करता था, ठीक है। तरीका अलग है, लोग अलग है, ठीक है, काम वही करेगा, काम कुछ अलग नहीं करने वाला, देख लो। अभी बहुत सारे लोगों को गवर्नमेंट ने डीआरसी में जाने से मना कर दिया। यहाँ पर गवर्नमेंट ने लंबी लिस्ट डाली है कि ये सब लोग भाई डीआरसी में नहीं जा सकते। अब ये कौन लोग हैं, चलो देखते हैं। अब ये सब चीज हम लोग प्रैक्टिकल लाइफ में मतलब याद नहीं रख सकते, प्रैक्टिकल लाइफ में हम लोग देख के ही इसको समझेंगे, याद रट्टा कोई नहीं कर सकता है। आप भी रट्टा ना करो, एक बार पढ़ो छोड़ दो, ठीक है। ये सब लोगों को गवर्नमेंट ने मना कर दिया है, बोले आप डीआरसी के पास नहीं जा सकते। अब इसमें कौन कौन है? Who is not qualified to opt for dispute resolution and assessee would not be eligible for the benefit of this provision in cases given below. पहला, इन द केस, मतलब इन शॉर्ट बोलो ये सब लोग चोर लोग हैं, बहुत उच्च स्तर के चोर लोग हैं, छोटे मोटे चोर नहीं है, बड़े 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 कांड करके जो बैठे हैं ना अलग अलग कानून में, उन सबको गवर्नमेंट ने बोला डीआरसी का रास्ता देखना भी मत कभी, ठीक है। अब कौन है वो लोग? In the case of a person in respect of whom an order of detention has been made under the provision of Conservation of Foreign Exchange and Prevention of Smuggling Act 1974, अगर इस कानून में तेरे पर ऑर्डर ऑफ डिटेंशन चल रहा है, अब डीआरसी वीआरसी के पास आकर कोई उम्मीद मत लगाना, कोई पेनाल्टी कोई प्रोसिक्यूशन वेव नहीं होने वाला है, पेनाल्टी भी लगेगी और जेल भी जाना पड़ेगा, ठीक है। Next, in respect of whom, ये सब मतलब भयंकर कानून है, कभी कभी तुमको सुना सुना भी नहीं होगा ये सारे नाम तुमने कभी, या अगर सुन भी रहे हो तो आपको सुन के ही डर लग जाएगा, ठीक है। In respect of whom prosecution for any offence punishable under the provisions of Indian Penal Code, IPC में फंस चुके हो, अनलॉफुल एक्टिविटी उसमें फंस चुके हो, नारकोटिक ड्रग्स लॉ में फंस चुके हो, बेनामी ट्रांजैक्शन कानून में फंस चुके हो, Prevention and Corruption Act 1988, Prevention of Money Laundering, ये सारे कानून में फंस चुके हो। And such person has been convicted of any offence punishable under those act. Convict होना चाहिए आपका, अक्विट नहीं होना चाहिए। कन्विक्ट मतलब आपके ऊपर जो आपका जो इल्जाम है वो साबित हो जाना चाहिए। सिर्फ आपके ऊपर खाली केस फाइल हुआ तो कुछ नहीं, तो जा सकते हो, इल्जाम साबित हो गया तो नहीं जा सकते हो, कन्विक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। Next, in respect of whom prosecution has been initiated under the Income Tax Authority for any offence punishable under the provisions of the Act or Indian Penal Code or enforcement of any civil liability, blah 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 blah. Or if he is a person who is notified under section 3 of Special Trial of Offences relating to Transaction in Securities Act 1922 or who fulfills such other conditions by as may be prescribed. तो ये सारी चीजें, मतलब ये सब भयंकर भयंकर चीजों के अंदर ये फंस चुका है, तो फिर भाई डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के रास्ते में मत आना, माफ करना, ठीक है। I hope it is clear to all of you. Plus ये जो प्रोसीडिंग है अब ये फेसलेस होने वाली है, गवर्नमेंट ने बोला इस प्रोसीडिंग को भी फेसलेस कर देंगे, और गवर्नमेंट ने बोला यहाँ पर भी अगर कोई डिफिकल्टी आती है तो उसको रिलैक्स करने के लिए हम लोग कुछ नोटिफिकेशन वोटिफिकेशन लाते रहेंगे, ठीक है। तो एक छोटा सा पॉइंट है, कोई बहुत बड़ा पॉइंट नहीं है यहाँ पर, बट तो इसके लिए मैंने बोला आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, बस यही पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, और ये दूसरा पॉइंट कि वो लोग क्या करेंगे, वो लोग वही करेंगे जो सेटलमेंट कमीशन करता था, कोई नया काम नहीं करने वाले, ठीक है। क्लियर है? बढ़ो आगे। अरे बोल दो ना बेटा।
काइंडली अपलोड, क्या अपलोड? अब जैसे सेटलमेंट कमीशन को गवर्नमेंट ने निकाल दिया, वैसे अभी कान खोल के सुन लेना, एएआर जो अथॉरिटी फॉर एडवांस रूलिंग है उसको भी गवर्नमेंट ने हटा दिया और बोला उसके बदले हम लाएंगे एक board for advance ruling BFAR। उसका भी लॉजिक वही है कि अथॉरिटी फॉर एडवांस रूलिंग के अंदर भी बहुत बड़ी बड़ी अथॉरिटीज बैठती थी, जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज, ये सब लोग बैठते थे। तो अभी उनके वजह से बेंच आधे से ज्यादा टाइम खाली पड़ी रहती थी, उन, उनकी अवेलेबिलिटी नहीं होती थी। तो उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, बीएफएआर लिखा, बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग। अब प्लीज मेहरबानी करके एक कान खोल के सुन लो, सेटलमेंट कमीशन का चैप्टर ना पूरा निकल गया है, उसके निकाल के बस खाली ये एक सेक्शन पढ़ने का बस, लेकिन एडवांस रूलिंग का चैप्टर निकला जरूर है, एआर का कॉन्सेप्ट चला गया, लेकिन जो भी कॉन्सेप्ट एआर के अंदर था ना वो सब बीएफएआर के अंदर आ गया। मतलब एआर का पूरा टॉपिक आपको पढ़ना है, सिर्फ आपको क्या करना पड़ेगा, जिधर भी एआर वर्ड आता है उधर बीएफएआर वर्ड डालना है। Board for advance ruling, board for advance ruling, board for advance ruling, board for advance ruling. जैसे एआर में एप्लीकेंट कौन कौन होएगा, याद है आपको? रेजिडेंट भी एप्लीकेंट हो सकता है, नॉन रेजिडेंट भी हो सकता है, पब्लिक सेक्टर कंपनी भी हो सकता है। तो यहां पर भी एप्लीकेंट का डेफिनेशन वही है। जैसे एआर में फीस थी सौ करोड़ तक का अगर ट्रांजैक्शन है तो वो दो लाख है, फिर पांच लाख है, फिर दस लाख है, फिर दस हजार बीएसयू के लिए, यहां पर भी वही है। बेटा did you understand what I said? AR का पूरा टॉपिक आपको पढ़ना है, लेकिन सिर्फ जहां पर भी एआर वर्ड आ रहा है वहां पर आपको बीएफएआर करना है, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पर चलो मैं आपको बताता हूँ, हाँ ये दिख रहा है आपको, ये आपका टॉपिक है, ठीक है। इसमें से कुछ निकला नहीं है, सब कुछ है। एप्लीकेंट का डेफिनेशन वही है। अब जिधर भी बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग आ रहा है उधर मैं बीएफएआर लिख, जिधर अथॉरिटी आ रहा है उधर मैं बीएफएआर, जिधर अथॉरिटी आ रहा है उधर बीएफएआर, ठीक है। ये सब सेम है, जिधर एआर आ रहा है उधर बीएफएआर, जिधर एआर आ रहा है उधर बीएफएआर। ये चैप्टर नहीं निकला है ना तो पता चला पढ़ के नहीं गया आप, फिर बाद में मेरे को गाली देंगे सर आपने बोला था पढ़ के मत जाना। मैं बहुत क्लैरिटी के साथ बात करता हूँ जिंदगी, ठीक है। लेकिन अब गवर्नमेंट ने यहाँ पर दो नए सेक्शन लाए। पहला सेक्शन ऑब्वियसली लाना ही पड़ेगा, क्या कि भाई एक बोर्ड बनाना है बीएफएआर का, तो बोर्ड बनाने के लिए हम लोग एक सेक्शन ला रहे हैं, लाना पड़ेगा ना एक सेक्शन, वो तो लाना ही पड़ेगा। और दूसरा सेक्शन क्या है मैं बताता हूँ। The central government shall constitute one or more board for the advance ruling as may be necessary. और इस बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग में कौन रहेगा? कोई भी अभी जज वज की जरूरत नहीं है। Shall consist of two members, each being officer not below the rank of chief commissioner. तो अब चीफ कमिश्नर बीएफएआर का पार्ट बन जाएंगे, ठीक है। पहले एआर का पार्ट कौन बनते थे? सब जज वज लोग, ठीक है। लेकिन अब बीएफएआर का पार्ट कौन बनेगा?
दो चीफ कमिश्नर या उसके ऊपर की अथॉरिटी, ठीक है। Is everyone clear with this? Are you clear? ठीक है, अब सुनना। हाँ, अब ये एक नई चीज है, this is new which was not there is earlier, not there in AAR. तुमको पता है एआर जो भी ऑर्डर पास करता था वो असेसी पे बाइंडिंग होता था, याद है आपको? एआर जो भी ऑर्डर पास करता था असेसी पे बाइंडिंग, मतलब एआर ने जो बोल दिया पत्थर की लकीर, अब असेसी उसके पीछे नहीं हट सकता है। लेकिन अब गवर्नमेंट ने यहां पर एक नया सेक्शन लाया है और बोला है ऐसा बीएफएआर जो भी बोलेगा वो असेसी के ऊपर बाइंडिंग नहीं है, असेसी चाहे तो हाई कोर्ट में अपील कर सकता है। चेक करो 245W. This is the only difference between AR and BFAR. Has been inserted to provide for appeal to High Court against the order passed by Board for Advance Ruling. This appeal can be filed by applicant as well as by department. Appeal applicant भी file कर सकता है, department भी file कर सकता है within 60 days from the date of communication of such ruling. ठीक है, और अगर आप सफिशिएंट कॉज देते हो तो आपको फर्दर 30 डेज का एक्सटेंशन मिल सकता है। ठीक है, 30 डेज का एक्सटेंशन मिलेगा। इसीलिए अगर आपको मैं बताऊं, यहां पर भी देखो, मैंने यहां पर भी ना ये वाला जो है ना बाइंडिंग नेचर वाला पॉइंट है ना, उसको देखो पूरा काट दिया है, दिखता है आपको समरी के अंदर भी। और यहां मैंने लिख दिया earlier the ruling of AR was binding on applicant and income tax department, but now both can appeal, refer 245W। Are you clear? ये 245W है और ये प्रोसीडिंग भी फेसलेस हो जाएगी। चलो ठीक है, फेसलेस क्लियर है बेटा सबको? बेटा काजल, अनामिका, ऋषभ, जैनिश, इंजमाम, आरुषि, प्रियंका, श्रेया, श्रेष्ठ झा, बोलोगे कुछ? ठीक है, नेक्स्ट, ट्राइब्यूनल की अपील भी पूरी फेसलेस होने वाली है। चलो ठीक है, हाँ राजा दास करूंगा बेटा मैं, I will be merging all the lectures together and I will be uploading. मेरे को और भी चीजें उसमें डालना है, मैं एक साथ करूंगा बेटा राजा, गिव मी दो तीन दिन का टाइम करता हूं बेटा, ठीक है, डोंट वरी। वो लेक्चर में कुछ इशू आ गया था इसलिए मैंने उसको विदहोल्ड कर दिया, ठीक है, क्लैरिटी नहीं आ रही थी उसमें। अपील टू ट्राइब्यूनल फेसलेस होने वाला है, पूरा अपील टू ट्राइब्यूनल फेसलेस। चलो ठीक है, क्या हो गया फेसलेस? नहीं हुआ, नहीं हुआ, अब तक हुआ नहीं है। ये खाली सेक्शन लाया है गवर्नमेंट ने, उस पर नोटिफिकेशन नहीं लाया है। तुमको पता होगा कि फेसलेस को गवर्नमेंट फेसलेस, जो भी गवर्नमेंट फेसलेस कर रही है उसका गवर्नमेंट का प्रोसीजर कैसा है तुमको समझ आ गया होगा अब तक कि गवर्नमेंट पहले सेक्शन लाती है, सेक्शन लाने के बाद गवर्नमेंट उस पर एक नोटिफिकेशन लाती है लंबी कि पूरा प्रोसीजर कैसे चलेगा। तो वो नोटिफिकेशन अब तक आई नहीं है, ठीक है।
तो चलो ठीक है। 263 रिवीजन बाय सीआईटी, तो यहां पर पहले सीआई प्रिंसिपल सीआईटी और सीआईटी 263 करते थे, अब गवर्नमेंट ने इसमें दो और अथॉरिटी को डाल दिया, प्रिंसिपल चीफ सीआईटी और चीफ सीआईटी को भी ऐड कर दिया है। फर्स्ट नवंबर 2020 से प्रिंसिपल चीफ सीआईटी और चीफ सीआईटी भी सेक्शन 263 में आपका क्या करेंगे, रिवीजन कर सकते हैं। क्लियर है? अरे क्लियर है क्या भाई, बोलिए। ठीक है, नेक्स्ट सेक्शन भी एक छोटा सा सेक्शन है, उसके बाद वाला सेक्शन भी एक छोटा सा सेक्शन है। ये दो सेक्शन कर लेते हैं, फिर हम लोग जाते हैं अपने बड़े AMENDMENT की तरफ, दैट इज 147 वाले। नाउ नेक्स्ट सेक्शन क्या है सर? AMENDMENT 60, AMENDMENT नंबर 64, 281 बी प्रोविजनल अटैचमेंट। अगर आपको पता होगा प्रोविजनल अटैचमेंट क्या होता है, अगर असेसमेंट के टाइम पर, पेंडेंसी ऑफ असेसमेंट के टाइम पर एओ को लगता है कि असेसी की बहुत टैक्स लायबिलिटी आने वाली है भाई, तो इतनी ज्यादा टैक्स लायबिलिटी आने वाली है आगे कि ये बाद में बोलेगा मेरे पास पैसा नहीं है और सब प्रॉपर्टी वॉपर्टी बेच बेच के छुपा डालेगा, तो इसकी प्रॉपर्टी को अटैच कर लो छह महीने के लिए, बराबर। तो ये provision attachment was possible earlier only for pendency of assessment proceeding, सिर्फ असेसमेंट प्रोसीडिंग के टाइम पेंडिंग था। अब इसमें गवर्नमेंट ने एक पेनाल्टी प्रोसीडिंग को भी घुसेड़ दिया है कि अगर आपके ऊपर 271 एएडी की पेनाल्टी लग रही है और अगर आपकी aggregate amount of penalty is likely to be exceeding 2 crore rupees, 271 AAD की पेनाल्टी कौन सी पेनाल्टी है जो पिछले साल ही आई थी, जहां पर आप फेक इनवॉइस बनाते हो, फेक इनवॉइस फेक इनवॉइस बनाते हो, तो आपको पता है जितने का भी फेक इनवॉइस बनाओगे उतने की पेनाल्टी लग जाती है आपको 271 एएडी। अगर उसमें प्रोसीडिंग चल रही है और एओ को लग रहा है भाई इसके ऊपर तो 2 करोड़ रुपए से ज्यादा की पेनाल्टी लगने वाली है, तो अब से वो पेनाल्टी प्रोसीडिंग के टाइम पर भी आपकी प्रॉपर्टी को प्रोविजनली अटैच कर सकता है। Are you clear with this? Are you clear with this? ठीक है, तो मैंने ग्रीन में कर दिया, इसलिए ग्रीन में क्या हो तो आपको आइडेंटिफाई हो जाएगा क्लियरली, और समरी बुक के अंदर भी आपको क्लियरली आइडेंटिफाई हो जाएगा। ठीक है, एंड वन लास्ट AMENDMENT, पता है आपको कुछ केसेस में 234 सी नहीं लगता है, वो ये केसेस है जो बोर्ड पे दिख रहे हैं, long term capital gain, short term capital gains पे 234 सी नहीं लगता है, विनिंग फ्रॉम लॉटरी पे 234 सी नहीं लगता है, अगर पहले साल बिजनेस करते हो, पहले साल बिजनेस एंड प्रोफेशन का 234 सी नहीं लगता है, और डिविडेंड इनकम कमाते हो 115 बीबीडीए वाला, 115 बीबीडीए वाला डिविडेंड कौन सा है, जो 10 लाख रुपए से ज्यादा का डिविडेंड कमाता था उसके ऊपर पहले टैक्स लगता था, लेकिन अभी ऐसा नहीं है, अभी तो एक रुपया भी डिविडेंड कमाओगे तो टैक्स लगेगा। तो मुझे बताओ तुम खुद सोच के, क्या यहां से 115 बीबीडीए का रेफरेंस हटा देना चाहिए और सिर्फ डिविडेंड इनकम लिखना चाहिए? बताइए सब लोग।
पहले क्या था 2020 के पहले जो 10 लाख रुपए से ज्यादा डिविडेंड कमाता था उस पर 10% टैक्स लगता था, बाकी सब पे नहीं लगता था क्योंकि कंपनी डीडीटी भरती थी। अब गवर्नमेंट ने डीडीटी का कॉन्सेप्ट हटा दिया और टैक्स किस पे डाल दिया, शेयर होल्डर पे डाल दिया पूरा का पूरा टैक्स। अब अगर पूरा का पूरा टैक्स शेयर होल्डर को ही भरना है तो फिर 115 बीबीडीए रख के मतलब क्या हुआ, 10% क्या, अभी 1 लाख भी कमाओगे या 10,000 भी कमाओगे तो डिविडेंड पे टैक्स भरना ही है आपको। तो इसलिए गवर्नमेंट ने यहां से टैक्सेबल अंडर सेक्शन 115 बीबीडी हटा दिया और बोला all dividend will be covered except, यहां से सिर्फ एक को बाहर रखा है, दैट इज 222E। 222E वाला कौन सा डिविडेंड है, वो जो लोन वोन देते हो ना उसको बाहर रखा है बस, ठीक है। मतलब उसके ऊपर अगर आपने टैक्स नहीं भरा तो आपको लग जाएगा क्या, 234C का इंटरेस्ट। बाकी सारे डिविडेंड यहां से एक्सक्लूड कर दिए, ठीक है। 234C का इंटरेस्ट नहीं लगेगा और बाकी जो कंडीशंस 234C में वो आपको देखने पड़ेंगे, प्रोवाइजो गवर्नमेंट ने क्रिएट किया उसके अंदर, ठीक है। आर यू क्लियर? बोलिए। अब हम लोग चलते हैं अपने बाप provision. Yes Arushi, I will. और पहले मैं इसका पूरा बैकग्राउंड दे देता हूं आपको, ठीक है, जो अपन ने अब तक पढ़ा है अपनी जिंदगी में इस सेक्शन को लेकर, और फिर हम लोग नया सेक्शन पढ़ेंगे पूरा इनसाइड आउट, ठीक है, डोंट वरी। आज मैं आपको डिटेल में पढ़ा रहा हूं और आपको समरी बुक में इसकी समरी भी मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन समरी भी बहुत ज्यादा समराइज नहीं है, उसमें अभी डिटेल में रखा हूं मैंने ताकि आपको समझ में आए, कुछ चीजें इंपॉर्टेंट चीजें स्किप नहीं हो जाए, ठीक है। Till last year, that is till previous year 2021, what used to happen, क्या होता था पिछले साल तक?
आपके दो असेसमेंट्स थे, एक 147 और एक 153A, 153B, 153B नहीं 153C, 153B में उसका टाइम लिमिट था, ठीक है। यहां पर आपका असेसमेंट होता था कुछ केसेस में चार साल का, कुछ केसेस में छह साल, कुछ केसेस में सोलह साल भी, ठीक है, सोलह साल तक भी नोटिस सेंड होती थी। यहां का आपका असेसमेंट होता था कुछ केसेस में छह साल, कुछ केसेस में दस साल, बराबर। First of all let me know, do you remember these things, please let me know, क्या आपको ये चीजें याद है? ठीक है, पहले ये चीज बोलो मुझे, क्या आपको ये चीजें याद है? ठीक है, बहुत बेसिक चीजें आपको एज ए स्टूडेंट याद होना चाहिए, ठीक है। अब आपको तकलीफ ये होने वाली है कि आपको ये अनलर्न करके फिर से रीलर्न करना है। अब गवर्नमेंट ने ये सेक्शन हटा दिया, ये सेक्शन को तो पूरी तरीके से निकाल ही दिया और दोनों को मर्ज कर दिया, और मर्ज करके नया सेक्शन 147 टू सेक्शन 151 लेकर आ गया। मतलब new 147, new 148, new 149, new 151, और साथ साथ में एक नया सेक्शन भी इंसर्ट कर दिया 148A, जो पहले था ही नहीं, बराबर। ये कुछ चीजें मैं आपसे क्लैरिफाई करवाना चाहता हूँ। ये पहले था लेकिन इसको चेंज किया, ये भी पहले था इसको भी भयंकर बदला, ये भी पहले था इसको भी भयंकर बदला, ये भी पहले था इसको भी भयंकर बदला, लेकिन ये वाला सेक्शन तो पहले कभी था ही नहीं, ये नया सेक्शन आया है। क्लियर है यहां तक? बोलिए। उसके बाद जो आपका 153A है और 153C है, इसको तो निकाल ही डाला, ठीक है, निकाल डाला तो कोई खुशियां मत मनाओ कि आपके ऊपर सर्च एंड सीजर का असेसमेंट नहीं होगा, सब होएगा, ठीक है, सब होएगा, कुछ नहीं छोड़ने वाली गवर्नमेंट, ठीक है। कैसे बैंड बजाएगी, सब्र करो जरा, अभी बहुत ज्यादा ध्यान से देखना अभी मेरी बातें, बोलूं मैं, हाँ ध्यान से सुनना प्लीज। तो अभी अपने को क्या करना है, सेक्शन 147 पढ़ना है, ठीक है। चलो देख लेते गवर्नमेंट का भाषण क्या दिया गवर्नमेंट ने, ऐसा कहीं को किया इन्होंने, चलो पढ़ते जरा। Income escaping assessment, self assessment, section 147 to 151, section 153 to 153C। चलो ठीक है। The provision pertaining to income escaping assessment provide that if the AO has reason to believe that any income chargeable to tax has escaped assessment for any AY, then he may assess or reassess or recompute the total income for such year under 147 by issuing a notice under 148. However, such reopening is subject to the time limits prescribed under 149. बराबर, ये आपका सेक्शन 147 था कि नहीं था? बोलिए, यही था ना आपका सेक्शन 147, बराबर। Now where the search is initiated under section 132, और action is initiated under 132A. The assessment is made in case of assessee or any other person blah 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 under 153A, 153B, 153C, 153D. ये दोनों, ये चारों सेक्शन में असेसमेंट होता था। तो ये पहला पैराग्राफ आपको 147 की याद दिला रहा है और दूसरा पैराग्राफ आपको 153A search and seizure assessment की याद दिला रहा है, ठीक है। अब गवर्नमेंट बोलता है इतने सारे असेसमेंट्स रखे क्या मतलब है? Due to advancement of technology the department is now collecting the relevant information related to transaction of tax payer from third parties under 285 BA statement of financial transaction और रिपोर्टेबल अकाउंट। तो गवर्नमेंट क्या बोलती है, अभी हमको हर एक चीज पता चल जाती है असेसी से। कैसे पता चलती है? हम इतनी सारी इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन से हम लोग एसएफटी भरवाते कि किसी ने 10 लाख रुपए से ज्यादा बैंक में डिपॉजिट किया तो रिपोर्ट, किसी ने 50 लाख से ज्यादा विड्रॉ किया तो रिपोर्ट, किसी ने 10 लाख से ज्यादा म्यूचुअल फंड खरीदा तो रिपोर्ट, किसी ने 50 लाख से ज्यादा की प्रॉपर्टी खरीदा तो रिपोर्ट, किसी ने 10 लाख से ज्यादा शेयर खरीदा तो रिपोर्ट, किसी ने 10 लाख से ज्यादा एफडी खरीदा तो रिपोर्ट। तो हर एक चीज को तो रिपोर्ट करवाने बोल रहे हैं, तो हमको तो सब इंफॉर्मेशन मिल ही जाती है, ठीक है। तो इतनी मगजमारी हम क्यों करेंगे, हम दोनों सेक्शन को मर्ज कर देंगे, अपना खुद का नया सेक्शन बनाएंगे। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात, हमको मल्टीपल सेक्शंस नहीं चाहिए, चलो अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। और हमको third party law enforcement agency से भी पता चल रहा है आजकल बहुत कुछ, ये ईडी वाले बता रहे हैं, सीबीआई बता रही है इसने इतना इनकम छुपाया, ये मनी लॉन्ड्रिंग वाले ये बता रहे हैं, इतनी सारी एनफोर्समेंट एजेंसीज बना के रखी हमने, उनसे भी इंफॉर्मेशन हमको आ रहा है, ठीक है। तो हम इस सेक्शन को रिवाइव करना चाहते हैं। सेवन इंट भी दिख रही है अब सर, सेवन क्या लिख रही है आरुषि, क्या लिख, मतलब क्या है तेरा? ठीक से तो टाइप कर, जो टाइप करती हो। तो गवर्नमेंट ने बोला हम नया सेक्शन लाएंगे, नया 147, नया 148, नया 149, नया 151 और एब्सोल्युटली नया 148 ए, पूरा नया ता, ताजा तरीन सेक्शन, ठीक है, पूरा नया सेक्शन। तो अब चलो पढ़ते हैं, शुरू करें पहले 147। 147 पढ़कर आपको कुछ खास डिफरेंस नहीं लगेगा, डिफरेंस 148 से चालू होगा, ठीक है। शुरू करें, 147 मोर और लेस सिमिलर लगेगा। चलो पढ़ता हूं। Section 147 has been substituted with effect from 1st April 2021 to provide that if any income chargeable to tax in case of an assessee has escaped assessment, income has escaped assessment for any AY, the AO may, subject to the provisions of 148 to 153, assess or reassess such income and also assess or reassess or recompute any other income chargeable to tax which has escaped assessment and which comes to his notice subsequently in the course of proceedings under this section, or recompute the loss or depreciation allowance or any other allowance as the case may be for such AY. अगर आपको पहले वाला प्रोविजन याद है तो आपको इसमें कुछ बहुत ज्यादा फर्क नहीं दिखेगा। कैसे पता है? पुराना वाला 147 भी एओ करता था, ये वाला 147 भी एओ करेगा। पुराने वाले 147 में भी लिखा था सब्जेक्ट टू 148 टू 153, यहां पर भी लिखा है। पुराने वाले 147 में भी लिखा था such income and also any other income subsequently notice, यहां पर भी लिखा है।
तो अभी आप मुझे बताओ ऐसा क्या पुराने प्रोविजन में लिखा था जो यहां नहीं लिखा है, अगर आप बोल सकते हो तो बताओ। चलो पहली चीज सेम ही नहीं है मेरी माँ, यही तो फर्क है ना तुम्हारे पढ़ने में और मेरे पढ़ने में बेटा, इसीलिए तुम स्टूडेंट हो और मैं तुम्हारा गुरु। बोलो ऐसा क्या फर्क है? यस आरुषि, बड़ा फर्क पुराने सेक्शन और नए सेक्शन में क्या है? क्या है? लिख दिया आरुषि ने, चेक कर लो नीचे। बड़ा फर्क क्या है? हाँ, रीजन टू बिलीव वर्ड निकाल दिया है सेक्शन में से, चेक करो। रीजन टू बिलीव नाम की चीज हटा दी है, रीजन टू बिलीव बिलीव नहीं। अभी जो एसएफटी में इंफॉर्मेशन मिलेगा ना उनको, हाँ ये जो बोल रहा हूं ना आप नीचे एनुअल इंफॉर्मेशन सिस्टम एक्सेट्रा, उसमें जो इंफॉर्मेशन मिलेगा ना उसके बेसिस पर 147 कर डालेंगे तुम्हारा। कोई रीजन टू बिलीव ये सब की जरूरत नहीं है। मतलब अब सीबीडीटी देखो क्या अलग लेवल पे जा रही है भाई, वो जमाना गया रीजन टू बिलीव बिलीव वाला। अब सीबीडीटी क्या बोल रही है, बहुत क्लियर बात कर रही है कि भाई हमारे सिस्टम में तेरा इंफॉर्मेशन रिफ्लेक्ट हुआ, हमारी बत्ती जलेगी, तेरे से सवाल पूछेंगे। ठीक है, क्लियर है आपको? अरे क्लियर है। अब कैसे सवाल पूछेंगे सुनो जरा, बहुत आराम से, घाई नहीं करना है जरा भी, जरा भी नहीं, बहुत पेशेंस वाला काम है। 147 करना है तो आपको 148 से लेकर 153 का प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। ये सारे प्रोसीजर्स, उसमें सबसे पहले सेक्शन 148। 148 क्या था क्या है, दोनों सेम है लेकिन कंटेंट बदल गया, हेडिंग सेम है। 148 में क्या करना पड़ता है एओ को? असेसी को वो नोटिस भेजेगा और बोलेगा आईटीआर भर, पिछले सालों का आईटीआर भर, बराबर। 148 में क्या बोलेगा वो? आईटीआर भर, बराबर। पहले भी वही बोलता था, अभी भी वही बोलता है। ठीक है, चलो पहले 148 को करते हैं आराम से बेटा, पेशेंस। हाँ, section 148 has been substituted with effect from 1 April 2022। ये भी सब्स्टिट्यूट हो गया, पुराना वाला निकला नया आ गया। और पुराना वाला दो लाइन का था, दो लाइन क्या था मालूम पुराने वाले में? पुराने वाले में बोल देता हूं मैं, the AO has to serve a notice on the assessee requiring the assessee to file the ITR on or before the date specified in the notice, and before issuing such notice the AO has to record the reasons for doing so. याद आ रहा है ऐसे शब्द आपको? बस खत्म हो गया 148, पुराना वाला खत्म, इतना ही था बस। अब नया वाला देखो, यहां तक जाएगा ये, इधर से लेकर इधर तक। यस राजा दास, वो अपलोड करूंगा यार, बोला मैंने यार, प्लीज अभी ना डिस्टर्ब नहीं करो बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू चल रहा है। पुराना वाला निकाल दिया, नया वाला क्या बोलता है?
This new section provides as follows. इसमें स्टेप वाइज जाना पड़ेगा। Step number one, step number two, step number three. Patience रखना बेटा, मैं मेहरबानी करके, इसलिए अपन ने इसको एकदम एंड में उठाया ताकि अपन अपने कन्वीनियंस से इसको करें आराम से, ठीक है। इधर देखो जरा, एओ को क्या करना होगा, नोटिस भेजना होगा। किसको, असेसी को। 148 की नोटिस भेज के क्या करेगा, मैं कुछ भी पढ़ा नहीं अभी, आप भी मत पढ़ो। एओ नोटिस भेजेगा आपको, ठीक है। यहाँ एओ है, यहाँ असेसी, इसको 147 करना है, तो इसको असेसी को क्या करना पड़ेगा, 148 की नोटिस भेजना। Notice to file what, ITR, income tax return भरिए, चलिए, ठीक है। तो पहले क्या होता था, आप नोटिस भेजते थे फिर वो आईटीआर भरता था, कहानी बस खत्म हो जाती थी। बट ऐसा नहीं है अभी, अब गवर्नमेंट देखो बहुत लंबा चौड़ा भाषण डाल रही है। Before invoking the provisions of 148, the AO is required to conduct an inquiry within the parameters of 148A. 148A में उसको पहले एक इंक्वायरी करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा उसको, एक इंक्वायरी। मतलब एओ ऐसा आंख बंद करके जिसको चाहे उसको नोटिस नहीं भेज सकता है, उसको पहले एक इंक्वायरी करना पड़ेगा 148A में। अगर उस इंक्वायरी का रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो नोटिस भेजो, नहीं तो मत भेजो, ठीक है। क्लियर है आपको? अब वो इंक्वायरी में वो क्या करेगा वो मैं थोड़ी देर बाद बताता हूं, अगले पेज पर है वो, ठीक है। मान लो इंक्वायरी हो गई और इंक्वायरी में पता चला कि ये सही में चोर है साला असेसी, अब क्या, अब नोटिस भेजो। Step number two, after inquiry under 148A but before making the assessment or reassessment or recomputation under 147, AO shall serve on assessee a notice along with the copy of order under 148D requiring him to furnish a return of income or return of any other person in respect of which he is assessable within a specified period. बेटा स्टेप समझो पूरा ना, लॉजिकली समझो इसको। मैं एओ हूं, आप असेसी हो, मुझे आपका असेसमेंट करना है, ठीक है। तो असेसमेंट करने के लिए मुझे नोटिस भेजना पड़ेगा आपको 148 की। किस चीज की नोटिस की, आप आईटीआर भरो, लेकिन वो नोटिस भी भेजने के पहले अब क्या करना पड़ता है, एक इंक्वायरी करना जरूरी है 148 ए में। Are you clear clear? वो इंक्वायरी में क्या होगा वो अगले पेज पर देखते हैं। Are you clear? लेकिन अभी ऐसा समझो कि वो इंक्वायरी मैंने कर लिया और वो इंक्वायरी में मुझे पता चल गया कि आपने कुछ गड़बड़ी की है, तो अब मैं आपको नोटिस भेजूंगा 148 की कि आप रिटर्न भरिए। Are you clear clear? Please tell me. ये असम्पशन ले रहे क्या इंक्वायरी में जो भी है सब पता चल गया, गड़बड़ी चल रही है यहां पर कुछ, ठीक है। सब्र रखना बेटा, तगड़ा सेक्शन है। स्टेप थ्री मेरे साथ एकदम बेटा। स्टेप थ्री, मैं ए हूं, आप असेसी हो, ठीक है। मजा आ रहा है आपको? सॉरी, मजा आ रहा है मुझे आपको 148 की नोटिस भेजने?
कुछ ना कुछ तो मेरे हाथ लगा होगा ना, कैसे रैंडमली भेजोगे सबको? तो गवर्नमेंट ने कुछ कंडीशंस डाले 148 की नोटिस भेजने के लिए, ऐसे नहीं भेज दोगे आप। तो वो कंडीशन देखते हैं। However no notice under 148 shall be issued, अब बराबर से देखना, unless there is an information with the AO which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment in case of the assessee for the relevant assessment year. Moreover, prior approval of the specified authority to issue notice is required. अभी बेटा बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना पड़ेगा, ये नहीं तो सब चले जाएगा तुम्हारे सर के ऊपर से। कहानी की तरह समझो इसको, छोड़ो ये बुक बुक। मैं एओ हूं, आप असेसी हो, मुझे आपका 147 करना है। 147 करने के लिए मुझे 148 में नोटिस भेजना पड़ेगा ताकि आप आईटीआर भरो, ठीक है। लेकिन उससे पहले मेरे को अगले पेज पे जाकर इंक्वायरी करनी पड़ेगी। इंक्वायरी में पता चलता है गड़बड़ी है तो नोटिस भेज सकता हूं, नहीं तो नहीं भेज सकता। तो मान लो मैंने इंक्वायरी की, इंक्वायरी में गड़बड़ी पता चली, तो मान लो मैंने आपको नोटिस भेजा, लेकिन नोटिस भेजने की भी पहले गवर्नमेंट बोलती है कुछ कंडीशंस फुलफिल करना पड़ेगा। इंक्वायरी तो करना ही है आपको, उसके भी पहले कुछ कंडीशन, क्या आपके पास इंफॉर्मेशन होना चाहिए, इसको हाईलाइट कर रहा हूं, which suggest that income chargeable to tax has escaped assessment. आपके पास कोई तो इंफॉर्मेशन होना चाहिए जिससे आपको लगता है कि असेसी ने अपनी इनकम चुराई है, कुछ तो इंफॉर्मेशन होना चाहिए। ऐसे आप रैंडमली किसको भी नोटिस भेज दोगे 148 की, किसकी भी इंक्वायरी कर लोगे 148 में, नहीं, आपके पास कुछ तो इंफॉर्मेशन होना चाहिए। सवाल ये उठ रहा है, ये फ्रेज को दिमाग में घुसड़ लो, यहां पर हाथ पे ना टैटू बना लो उसका, information which suggest that income chargeable to tax assessment. Sir इसका मतलब क्या हुआ? मैं अगर ए हूं, ठंडे दिमाग से सोचो, मैं ए हूं, मैं आंख बंद करके सोच रहा हूं, साला इसका मतलब क्या हुआ? Information which suggest that income chargeable to tax has escaped assessment, उसका मतलब गवर्नमेंट ने नीचे डिफाइन किया है in an explanation to section 147, 148, check करो नीचे। और गवर्नमेंट ने इसमें दो चीज डाली, ए और B. For the purpose information which suggests that income chargeable to tax escaped assessment means any information which is flagged in the case of the assessee for the relevant day by in accordance with the risk management strategy formulated by CBDT from time to time. मतलब सीबीडीटी ने अपना जो इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाया है, अगर उसमें आपका कोई इंफॉर्मेशन फ्लैग हो जाता है, फ्लैग कैसे होएगा? क्योंकि सीबीडीटी ने इतना जबरदस्त सिस्टम बनाया है of annual information system, of statement of financial transaction, कि आप 10 लाख रुपए से ज्यादा का बैंक में डिपॉजिट करोगे तो इंफॉर्मेशन फ्लैग हो जाएगा, कि आप 50 लाख रुपए से ज्यादा की प्रॉपर्टी खरीदोगे तो इंफॉर्मेशन फ्लैग हो जाएगा, कि आप 10 लाख रुपए से ज्यादा म्यूचुअल फंड या आप 10 लाख रुपए से ज्यादा सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करते हो तो फ्लैग हो जाएगा। तो अगर ये इंफॉर्मेशन फ्लैग होता है सीबीडीटी के सिस्टम में, तो इस फ्लैगिंग से एओ को लगेगा।
that information is suggesting that income is chargeable to tax has escaped assessment, और उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर एओ आपकी इंक्वायरी करेगा। इंक्वायरी अगले पेज पर होगी। अगले पेज पर इंक्वायरी होने के बाद मिसाल के तौर पर अगर सीबीडीटी का सिस्टम पड़ा हुआ है, एओ बैठा है, एओ सिस्टम में देखते रहेगा कि भाई कौन से असेसी ने 10 लाख से ज्यादा का ये किया, 50 लाख से ज्यादा का ये किया, 50 लाख से ज्यादा विड्रॉ किया, 10 लाख से ज्यादा डिपॉजिट किया, सपोज मिस्टर ए ने 50 लाख से ज्यादा का विड्रॉल किया, तो एओ को ये इंफॉर्मेशन सजेस्ट कर रहा है। क्या कर रहा है? इंफॉर्मेशन एओ को सजेशन दे रहा है कि भाई देख ये बंदे ने कुछ ना कुछ गड़बड़ी की होगी, तो उस बेसिस पर एओ आपकी अगले पेज पे इंक्वायरी करेगा। अगले पेज पे इंक्वायरी का रिजल्ट अगर पॉजिटिव निकलता है तो एओ आपको 148 में नोटिस भेजेगा। Did you understand what is the procedure? मतलब सेक्शन कितना भयंकर हो गया, तुमको समझ में आ रहा है कि अब रीजन टू बिलीव जैसी मेहनत करने की असेसिंग ऑफिसर को जरूरत नहीं है। असेसिंग ऑफिसर एसएफटी के इंफॉर्मेशन के बेसिस पर भी आपके अगेंस्ट पीछे लग सकता है। सेकंड, और एक चीज डाला है गवर्नमेंट ने इसमें, और ये तो इस साल है फाइनेंस बिल 2022 में तीन और चीज ऐड कर दी है इसमें, 1 2 3। अब वो सब मैं बोलना नहीं चाहता हूं, अगर आपको सुन, सुनना है वो एग्जाम के बाद सुनना। मैंने बिल का डिस्कशन ऑलरेडी करके मेरे यूट्यूब चैनल पे डाल दिया है। फर्स्ट फरवरी को बिल आया, थर्ड फरवरी को पूरा बजट डिस्कस, चेक कर लेना आप मेरे यूट्यूब चैनल पे है, तो वहां पर मैंने बताया और तीन चीज क्या ऐड की है इसमें। बोलू दूसरा point sir, information which suggest that income chargeable to tax has escaped assessment. आ रहा हूं मैं बेटा, आ रहा हूं मैं, सब्र करना बेटा जरा थोड़ा सा, यश मेरे को अभी पूरा सेक्शन ना खत्म करने दे फिर बोलता हूं मैं, ठीक है बेटा। Any final objection raised by CAG to the effect that the assessment in the case of the assessee for the relevant AY has not been made in accordance with the provision of the Act. यहाँ पर एओ बैठा है, सामने असेसी है, या एओ बैठा है, एओ के पास असेसी का सीएजी रिपोर्ट है, असेसी का सीएजी ऑडिट हुआ है और सीएजी ऑडिट में सीएजी ऑडिटर ने ऑब्जेक्शन डाला है कि भाई इसका असेसमेंट ठीक से नहीं हुआ है, गड़बड़ है। ये एओ के लिए सफिशिएंट इंफॉर्मेशन है, सफिशिएंट इंफॉर्मेशन है तुम्हारी बैंड बजाने की। क्लियर है बेटा? क्लियर है? ये दो ही कारण अभी फिलहाल का ले, इसमें से पहला जो कारण है वो बहुत बड़ा, इसमें बहुत सी चीज आ सकती है, बहुत पेशेंस रखना, बहुत बहुत बहुत। तो अभी मैं एक बार आपको फिर से यहां तक का प्रोसीजर बता देता हूं, ठीक है। मैं एओ हूं, आप असेसी हो, मुझे 147 करना है आपका, तो मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन होना चाहिए which suggest that income chargeable to tax has escaped assessment. उसका मतलब या तो सीबीडीटी के सिस्टम में कुछ फ्लैग बैक होना चाहिए तेरे अगेंस्ट कुछ, या तो controller and auditor general of India ने कोई फाइनल ऑब्जेक्शन रेज किया तेरे अगेंस्ट। ये दोनों में से अगर कुछ भी हो जाएगा मेरे को पावर हो जाएगा तो मैं तेरी इंक्वायरी करूंगा। इंक्वायरी का रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो मैं तेरे को सवाल पूछूंगा। कैसे? 148 की नोटिस भेजूंगा, बोलूंगा आईटीआर भर, और आईटीआर जब तू भरेगा तो I will I will charge such income and also any other income, दूसरी इनकम को भी फिर चार्ज कर पाऊंगा क्योंकि इस मेन सेक्शन के अंदर लिखा है सच इनकम भी चार्ज कर सकता है, एनी अदर इनकम भी चार्ज कर सकता है, ठीक है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी मेरा आपसे सवाल है बेटा, क्या 147 का असेसमेंट करने के लिए मुझे ये सारी चीजें फुलफिल करनी पड़ेगी? बोलिए, ये सारी चीजें फुलफिल करनी पड़ेगी क्या? बिना सीबी, बिना एओ के पास इंफॉर्मेशन के क्या एओ 148 ए की इंक्वायरी और 148 में नोटिस भेज सकता है? हाँ, सवाल फिर से कर रहा हूं मैं, क्या बिना इंफॉर्मेशन के क्या एओ 148 ए की इंक्वायरी और 148 में नोटिस भेज सकता है? अब तक तो लग रहा है नहीं, लेकिन अब बहुत ही भयंकर प्रोविजन आने वाला है, एक्सप्लेनेशन 2। ये क्या बोलता है मालूम? ये चार केसेस में, ये जो चार केसेस अभी बताने जा रहा हूं ना, उसमें it is deemed that AO has information which suggests chargeable to tax as income escaped assessment. Check करो, ये चार केसेस में ये डीम किया जाएगा दैट एओ के पास ये इंफॉर्मेशन है, नहीं है तो भी डीम किया जाएगा है। और एक कहां है? अरे डीम टू बी है, डीम टू बी है, अपनी भाषा में बोलता हूं। क्या बात कर रहे हो? वो भी कितने साल के लिए? वो भी तीन साल के लिए। चेक करो, In the cases given below, it shall be deemed that the AO has information which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment for the three AYs immediately preceding the AY relevant to the pre-Y in which the search is initiated or requisition is made or survey is conducted. Sir वो कौन से केसेस है मुझे बताओ जल्दी से बेटा, फटाक से बोलना। फर्स्ट अप्रैल 2021 के बाद सर्च एंड सीजर असेसमेंट खत्म हो गया ना? फर्स्ट अप्रैल 2021 के बाद सर्च एंड सीजर असेसमेंट खत्म। तो इसलिए गवर्नमेंट ने बोला है कि अभी अगर तेरा सर्च फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद होता है, मॉरल ऑफ द स्टोरी देखो, ऑब्जेक्टिव समझो सेक्शन का, कि अगर फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद तेरा सर्च होता है तो तेरा पुराना असेसमेंट तो हो नहीं सकता है। पुराना असेसमेंट 153 ए और 153 सी में तो कर नहीं सकता हूं मैं, क्योंकि वो तो डिसकंटिन्यू हो गया। तो ये डीम किया जाएगा, मतलब तेरे पर सर्च हो गया तो तेरा नक्की 147 होकर रहेगा, फिर कोई नोटिस वोटिस भेजने की जरूरत नहीं है। नोटिस तो भेजेंगे, नोटिस तो भेजेंगे, 148 की नोटिस भेजेंगे, लेकिन उस नोटिस को भेजने के लिए एओ के पास कोई इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं होगी तो भी चलेगा। अरे I hope it is clear to you. मतलब मॉरल ऑफ द स्टोरी, अगर आपके ऑफिस में आपके घर पे सर्च हो गया तो एओ को कोई सेंटेंस फुलफिल करने की जरूरत नहीं है। Information which suggest that income chargeable to tax has escaped assessment, ये सब फुलफिल करने का डायरेक्ट नोटिस भेज, नोटिस भेज डायरेक्ट।
क्या बात है सर। और sir, if a survey is conducted under 133A on or after 1st April 2021, not being the survey under section 133A subsection 2A और 133A subsection 5, इसका मतलब समझाता हूं इसमें कौन सा सर्वे आता है। अगर फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद आपके ऑफिस में सर्वे हो जाता है तो समझ लेना आपकी बैंड बज गई, समझ लेना आपके सर पे 147 की तलवार लटक गई। लेकिन उसमें दो सर्वे को बाहर कर दिया है, 133A सबसेक्शन 2A, ये कौन सा सर्वे चाहिए तो लिख लो। टीडीएस और टीसीएस के लिए अगर सर्वे हो रहा है तो वो 133A सबसेक्शन 2A में कवर्ड है और सबसेक्शन 5 में कवर्ड है। और वेडिंग वेडिंग में जो सर्वे होता है ना, शादी वादी में, वो वो दो सर्वे में डायरेक्टली आपका असेसमेंट नहीं हो सकता है, वो दो सर्वे में डायरेक्टली असेसमेंट नहीं हो सकता है, उसके लिए पूरा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। आर यू क्लियर? चाहिए तो लिख लो उधर। 133A सबसेक्शन 2A में क्या है, 133A सबसेक्शन 5 में क्या है। काफी लोग जुड़ गए भाई, 147 खुला तो अब तक मर रहे थे क्या साले तुम लोग? हम्म, मेरी भाषा ऐसी है, मैं किसी को दिल से नहीं बोलता हूँ, सब अपनी अपना स्टाइल है। AMENDMENT खत्म होने आया तब आए, सबसे इंपॉर्टेंट AMENDMENT के टाइम पे। Third, AO is satisfied with the prior approval of PCIT or CID that any money, bullion, jewelry or other valuable article or thing seized or requisition in case of any other person on or after belongs to the assessee. ये भी सर्च वाले केसेस को कवर करता है। पॉइंट नंबर 3 एंड 4 ये सर्च वाले केसेस है। तो पॉइंट नंबर 1, पॉइंट नंबर 3, पॉइंट नंबर 4 ये सब सर्च वाले केसेस है। और पॉइंट नंबर 2 सर्वे वाला case. Moral of the story क्या है, ये तीन केसेस में, ये चार केसेस में एओ को कोई भी ये दो सेंटेंसेस को सेटिस्फाई करने की जरूरत नहीं है, उसके बगैर भी वो आपको नोटिस भेज के आपका रिटर्न भरवा सकता है। Are you clear till here? तो अभी तक हम लोग जो पढ़े वो रिकैप कर लेते हैं एक बार, ठीक है, इस सेक्शन के अंदर। शैल we shall we? हाँ, तो अभी तक जो मैंने आपको बोला वो सुन लो। मैं हूं एओ, हाँ मैं आरुषि एक बार बोल देता हूं बेटा, ठीक है। मैं हूं एओ, आप हो असेसमेंट, मुझे आपके अगेंस्ट असेसमेंट करना है। तो सबसे पहला स्टेप 1, मुझे इंक्वायरी करनी पड़ेगी 148 ए में, ठीक है, अगले पेज पे आएगा। इंक्वायरी से रिजल्ट अगर आता है पॉजिटिव, किसके लिए पॉजिटिव? एओ के लिए पॉजिटिव, असेसी के लिए नहीं, तो 148 की नोटिस भेजनी पड़ेगी। बट नोटिस भेजने के पहले you need to have information. Which two information? Information number 1 and 2, ठीक है। लेकिन in 4 cases mentioned in explanation 2, No need for any information. Clear? Are you clear? ठीक है, तो चलो अब देखते हैं वो इंक्वायरी में क्या होता है। अगले पेज पे इंक्वायरी में बेसिकली क्या होगा, मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूं पहले, फिर पढ़ेंगे ना तो फटाक से समझ में आएगा। मैं ए हूं, मेरे मेरे सामने सिस्टम है, सिस्टम में फ्लैग हो गया आपका इंफॉर्मेशन, आपने पचास लाख रुपए से ज्यादा का घर खरीदा, इंफॉर्मेशन फ्लैग हुआ, मेरे को शक आने लगा, ठीक है, लेकिन मैं शक के बेसिस पर आपको नोटिस नहीं भेज सकता हूं, मेरे को इंक्वायरी करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा, आपको एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड का शो कॉज नोटिस दूंगा। इंक्वायरी में मैं आपको एक शो कॉज नोटिस दूंगा, show me a cause why 147 और 148 notice should not be send against you. तो आप रिप्लाई करोगे, आप बताओगे कि भाई देखो ये जो मैंने घर खरीदा है ये मैंने वैलिड घर है मेरा, और ये घर मैंने इतने इतने का खरीदा था और ये इसका मेरे पास सोर्स ऑफ इनकम ये है, तो छोड़ देगा। और अगर आप एक्सप्लेन नहीं करते हो तो फिर वो ऑर्डर पास करेगा कि इंक्वायरी कंप्लीट हो गई है और ये चोर है, तो फिर एओ उस ऑर्डर के बेसिस पर आपको 148 की नोटिस भेजेगा। Are you clear with this? बोलिए। तो चलो देखते हैं इंक्वायरी में क्या होगा। 148 has been inserted with effect from April 1st 2021. It provides the provisions regulating the pre-assessment inquiry after providing an opportunity of being heard to assessee before issue of notice under 148. These provisions are reply, replicas of the Supreme Court guidelines rendered in the case of GK and Drive Shafts versus ITO with a few modifications. The provision of 148A are given below. यहां से हमारा भाषण शुरू होता है, इसके पहले जो भी पढ़ा वो टाइम पास था, ठीक है। अब इसमें भी आपको स्टेप वाइज देखना पड़ेगा। Step one, step one 148A subsection A, step two 148A subsection B, step three 148A subsection C, step four 148A subsection D, ठीक है। तो 148A सबसेक्शन ए में क्या बोलता है? ए बोलता है before issuance of notice under 148, 148 की नोटिस भेजने के पहले AO shall conduct enquiries with the prior approval of specified authority. Inquiry करने के लिए भी अप्रूवल लेना पड़ेगा। With respect to the information which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment. AO को सिस्टम से फ्लैग हो गया या एओ को सीएजी के ऑडिट रिपोर्ट से फाइनल ऑब्जेक्शन मिल गया, उसके बेसिस पर आप 148 की नोटिस नहीं भेज सकते हो, आपको हायर अथॉरिटी का अप्रूवल लेना पड़ेगा और असेसी की इंक्वायरी करनी पड़ेगी। क्लियर है फर्स्ट स्टेप सबको? अब ये वाला स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे बड़ा और सबसे क्रिटिकल स्टेप यही है। Now, before issuance of notice, before issuance of notice under 148, the AO shall provide an opportunity of being heard to the assessee with the prior approval of specified authority. अब वो असेसी को एक opportunity of being heard देगा। For this purpose, a notice is required. A notice is required to be served upon the assessee to show cause. Show cause notice भेजेगा कि show me a cause why 148 should not be issued on the basis of information which suggests that income chargeable to taxes escaped assessment. AO को जो सिस्टम में फ्लैग हुआ है उसके बेसिस पर हम आपके अगेंस्ट 148 की नोटिस क्यों ना भेजें, आप रिप्लाई दो। असेसी को रिप्लाई करना पड़ेगा। The notice shall include the results of the inquiry conducted, ठीक है, if any, As per 148A, the time within which the assessee had to send his reply should be specified in the notice. Such time cannot be less than 7 days but cannot be more than 30 days on the date on which the notice is issued. The time can be extended on the basis of application by the concerned assessee. ठीक है, अब ये पूरे पैराग्राफ का मतलब मैं आपको समझा देता हूं बहुत सिंपल शब्दों में। देखो भाई, मैं ए हूं, मैं जैसे जैसे आगे बढ़ूंगा ना, मैं शुरुआत से बोलते रहूंगा, मैं शुरुआत से बोलता रहूंगा तो क्या आपको कंसोलिडेटेड व्यू मिलेगा, पूरा कॉन्सेप्ट क्या है ये, ठीक है। मैं ए हूं, मेरे पास सिस्टम है, सिस्टम के अंदर फ्लैग हो गया आपका इंफॉर्मेशन, आपने 80 लाख रुपए की प्रॉपर्टी खरीदी, 80 लाख की, मेरी बत्ती जली, मैंने आपको नोटिस भेजा 148 ए में इंक्वायरी करना है मेरे को, show me a cause why 148 notice should not be issued to you. आप रिप्लाई करो, कितने दिन में रिप्लाई करोगे? मैं नोटिस में लिखूंगा कितने दिन, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, कुछ भी लिख सकता हूं, लेकिन वो टाइम लिमिट 7 दिन से कम नहीं होना चाहिए और 30 दिन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। 8 दिन हो सकता है, 10 दिन हो सकता है, 25 दिन हो सकता है, 5 दिन नहीं हो सकता है, 7 दिन से कम नहीं, 30 दिन से ज्यादा नहीं। अच्छा, अगर असेसी एक्सटेंशन मांगे तो एक्सटेंशन भी मिल सकता है। Are you clear till here? Please बोलो, ठीक है। अब अब मुझे बताओ, मैंने असेसी को नोटिस भेज दिया तो असेसी क्या करेगा? दो चीज कर सकता है, या तो रिप्लाई करेगा या तो नहीं करेगा, ठीक है। और अगर रिप्लाई में भी दो चीज हो सकती है, या तो सेटिस्फैक्टरी रिप्लाई होगा या घटिया रिप्लाई होगा, ठीक है। तो अब before issuance of notice under 148 the AO shall consider the reply of the assessee furnished if any in response to the above show cause notice, ठीक है। तो अभी फाइनल जजमेंट लेने के पहले एओ को उसका रिस्पांस कंसीडर करना चाहिए, बराबर। और फिर एओ डिसाइड करेगा whether or not it is a fit case to issue notice under 148 on the basis of material record including the reply of the assessee, ठीक है। और फिर एओ क्या करेगा, for this purpose an AO shall An order shall be passed by the AO under section 148D with the prior approval of the specified authority, and such order shall be passed within 1 month from the end of the month in which the reply referred to in section 148C is received by him. Where, however, no such reply is furnished, order can be passed within 2 months from the end of the month in which the time or extended time allowed to furnish a reply as per section 148A expires. अब ये पूरे का मतलब समझाता हूं मैं आपको, ठीक है, बहुत सिंपल है। देखो टाइम लिमिट तो आपको थोड़ा याद रखना पड़ेगा, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। टाइम लिमिट को मैं हाईलाइट कर देता हूँ। Within 1 month from the end of the month in which the reply referred to in one is received by him, or where no such reply, he should pass an order within 2 months from the end of the month in which the time or extended time to reply expires. ठीक है, अब सुनो जरा, शुरुआत से शुरू कर रहा हूं। मैं ए हूं, मेरे को इन्फॉर्मेशन फ्लैग हुआ, मैंने आपको इंक्वायरी के लिए शो कॉज नोटिस, ठीक है। कितने दिन का समय दूंगा मैं आपको रिप्लाई करने के लिए? 7 से लेकर 30 डेज, उसके बीच में एक्सटेंशन मांग सकता हूं, मांग सकता हूं। आपका रिप्लाई आया, आपका रिप्लाई आने के बाद मैं डिसाइड करूंगा whether it is a fit case or not. आपका अगर रिप्लाई आ जाता है तो मैं 1 महीने में डिसाइड करूंगा, और अगर आपका रिप्लाई नहीं आता है तो मैं 2 महीने में, तो फिर तो आपके अगेंस्ट से डिसाइड करूंगा। आपका रिप्लाई आ जाता है तो जैसे रिप्लाई आता है उसके 1 महीने में मैं डिसाइड करूंगा whether it is a fit case or not. और रिप्लाई नहीं आता है तो फिर 2 महीने बाद तो मेरे को ऑर्डर पास करना ही है। Are you clear till here? Please बताइए मुझे।
क्लियर है? ठीक है, अब सुनो, ये इतना लंबा चौड़ा प्रोसीजर आपको फॉलो करना है, करना है, करना पड़ेगा। अब देखो नीचे, ये सब प्रोसीजर करने की कोई जरूरत नहीं है इन केसेस में। कौन से केसेस है देखो, मतलब ये कोई इंक्वायरी इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं है ये सब केस में। कौन से केस है देखो, कौन से केसेस में इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं है, चेक करो। ये वही केस है जो पिछले पेज पे चार केस थे ना, उसमें से तीन केस है। तो वो तीन केस कौन से हैं? सर्वे को छोड़कर बाकी तीन, मतलब सर्च वाले केस में करने की जरूरत नहीं। चेक करो, दिखता है आपको? तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है आप सुन लो। चलो यहां तक अगर आपको समझ में आ गया ना, आगे फिर भी इजी है फिर सब कुछ। आगे की कहानी मतलब आगे फिर एक ही पॉइंट थोड़ा सा ट्रिकी है, बाकी पूरा सेक्शन अभी ऑलमोस्ट खत्म हो गया। मॉरल ऑफ द स्टोरी मैं आपसे सवाल पूछूं बेटा, पहला सवाल पूछूं ताकि सवाल पूछने से आपको क्लैरिटी आ जाएगी। सवाल नंबर वन, मैं एओ हूं, ठीक है, तो क्या सर्वे वाला, अगर मैं एओ हूं, मैंने आपके ऊपर सर्वे कर दिया फर्स्ट अप्रैल के बाद, क्या इंक्वायरी करना पड़ेगा वन फोर्टी एट ए में? मैं ए हूं, आपके ऊपर सर्वे कर दिया फर्स्ट अप्रैल 2021 या उसके बाद, क्या इंक्वायरी करना पड़ेगा वन फोर्टी एट ए में? बोलिए। हाँ, and the answer is what? Yes, क्योंकि यहां पर इंक्वायरी नहीं करने का, करने की जरूरत नहीं है, उसमें सर्वे मेंशन नहीं है, ठीक है। सर्वे के लिए इंक्वायरी जरूरी है, हाँ, लेकिन सर्वे के लिए ये सब जरूरी है। तीन साल का असेसमेंट तुम्हारा होके रहेगा सर्वे के केस में, और सर्वे के लिए एओ के पास information which suggest that income chargeable to tax escaped assessment, वो नहीं होगा तो भी चलेगा। ये चीज याद रखना है, बहुत बारीक बारीक चीज है। I don't know whether even institute will be targeting from these angle और नॉट, उनको पता तो होगा ऑब्वियसली इंस्टीट्यूट को, लेकिन ये इतनी छोटी छोटी चीज टारगेट करेगा कि इंस्टीट्यूट मुझे नहीं पता, ठीक है। ये क्लियर है सबको यहां तक?
तो यहां तक का प्रोसीजर सबको क्लियर हो चुका है। आखिरी बार बोल रहा हूं मैं, मैं ए हूं, आप असेसी हो, मुझे आपका असेसमेंट करना है। स्टेप नंबर वन, इंक्वायरी करो। उसमें से सर्च एंड सीजर वाले केस में इंक्वायरी भी करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट नोटिस। सर्वे वाले केस में इंक्वायरी जरूरी है, इंक्वायरी जरूरी, ठीक है। इंक्वायरी करने के लिए मैं आपको शोकॉज नोटिस भेजूंगा, आप रिप्लाई करोगे, मैं सेवन से लेकर थर्टी डेज का टाइम दूंगा, आप रिप्लाई करोगे तो अच्छी बात है, आपका रिप्लाई कंसिडर करूंगा, नहीं रिप्लाई दोगे तो फिर मैं दो महीने के अंदर ऑर्डर पास कर दूंगा कि भाई इसको भेजो नोटिस। ये सब में स्पेसिफाइड अथॉरिटी का अप्रूवल लेना पड़ेगा, वो देख लेना। एक बार मेरा इंक्वायरी का रिजल्ट आ गया कि भाई इसने तो ये तो चोर है, इसके अगेंस्ट फिर मैं वन फोर्टी एट की नोटिस भेजूं, ठीक है। और वन फोर्टी एट की नोटिस भेजने का दो क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया कि information should suggest that income chargeable to taxes escaped assessment blah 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 जो भी है उसके अंदर क्या क्या आता है। Is everyone clear with this? उसके बाद आप आईटीआर भरोगे वन फोर्टी एट में और आपका असेसमेंट किया जाएगा। Are you clear? Are you clear? अब हम लोग बात करते हैं आगे के सेक्शंस की। 149 सेक्शन क्या हुआ करता था, अभी भी वही है लेकिन सेक्शन बदल गया है, बट हेडिंग वही है कि कितने साल के लिए गवर्नमेंट नोटिस भेजेगी आप, कितने साल के लिए, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने बोल दिया old time limit will be applicable till thirty first March 2021 और फर्स्ट अप्रैल 2021 से न्यू टाइम लिमिट एप्लीकेबल हो जाएगी। तो ओल्ड टाइम लिमिट क्या थी 147 में, चार साल छह साल, बराबर ठीक है। और सर्च एंड सीजर में छह साल दस साल, बराबर। अरे भाई ओल्ड टाइम लिमिट 147 में तीन टाइम लिमिट थी ना, चार छह सोलह, और 153 में छह और दस, ठीक है। अब इतनी सारी टाइम लिमिट्स नहीं है, सिर्फ दो ही टाइम लिमिट है इनकम टैक्स में अब, या तो तीन साल या तो दस साल, ठीक है। मतलब क्या क्या निकल गया, चार साल वाला केस निकल गया, सोलह साल वाला केस निकल गया, बराबर, छह साल वाला केस भी निकल गया। Are you clear? चार साल वाला निकल गया, छह साल वाला निकल गया, सोलह साल वाला निकल गया, अब सिर्फ तीन साल या दस साल, या या तो आपको तीन साल तक आपके सर पे तलवार लटकेगी या कुछ केसेस में दस साल तक भी लटक सकती है, ठीक है। अब देख लेते कब तीन कब दस, पढ़ते। नॉर्मल केसेस में तीन साल और स्पेशल केसेस में दस साल। Notice can be issued within three years from the end of the relevant AY. Notice beyond the period of three years can be issued only in a few cases given below. ठीक है, मतलब अगर प्रीवियस ईयर 21 22 है और असेसमेंट ईयर 22 23 है, ठीक है, तो इसकी नोटिस कब तक इशू होती है? इशू टिल 31 मार्च 2026, ये नॉर्मल केसेस में। और अगर स्पेशल केस है तो इसकी नोटिस कब तक इशू हो सकती है? टिल 31 मार्च 2023 के बदले 33। Are you clear till here? बोलो जरा, स्पेशल केस क्या है वो देखते हैं। क्लियर है? हाँ बोल दो भाई।
ठीक है, अब यहां से थोड़ा सा आपको टेंशन आने वाला है, मैं पहले बोल रहा हूं, ये पार्ट भी थोड़ा टेंशन वाला पार्ट है। अब सर 3 से 10 साल किसको जाएगा सर, चेक करो। Notice can be issued beyond 3 years but not beyond 10 years from the end of the relevant AY, where the AO has in his possession evidence which reveals that income escaping assessment represented in the form of asset is amount to or likely amount to 50 lakhs or more, and the definition of asset includes immovable property being land or building or both or shares and security, loans and advances, deposits in bank account. अगर आपको याद होगा तो ये सेम वही डेफिनेशन है जो सर्च एंड सीजर में था, याद है आपको? 10 साल तक का असेसमेंट करना है, सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ ईयर के लिए असेसमेंट करना है, तो income escapement has to be 50 lakhs और more and it should be represented in the form of asset. याद आता है सर्च एंड सीजर में था ऐसा? वही चीज को इधर गवर्नमेंट ने रेप्लिकेट किया है कि 3 साल से ज्यादा का असेसमेंट करना है और 10 साल का असेसमेंट करना है, तो एओ के पास प्रूफ होना चाहिए कि आपने 50 लाख या उससे ज्यादा की इनकम एस्केप की है और वो इनकम आज की तारीख में it is represented in the form of asset. और असेट को भी गवर्नमेंट ने डिफाइन किया है कि असेट में क्या क्या आता है। फिर से गवर्नमेंट ने, मैंने क्लास में अगर पहले आपने मुझसे पढ़ा है तो मैंने बोला था कि फिर से गवर्नमेंट ने यहां पर असेट में ज्वेलरी को नहीं डाला है, चेक करो, ज्वेलरी नहीं डाला है, यहां पर लिख लो jewellery is not included in asset, jewellery is not included in asset. Asset में ज्वेलरी डालना भूल गया गवर्नमेंट, भूल गया जानबूझ के नहीं डाला, मुझे नहीं पता। क्लियर है? देयरफॉर नॉर्मल केसेस का नोटिस कब तक भेज सकते हो? 3 साल from the end of relevant AY. Relevant AY 22 23, तो 22 23 के एंड से 31 मार्च 2026 तक इशू कर देना। ये डेट तक इशू करना है, सेंड, इशू मतलब सेंड, ये चीज याद रखना, ये डेट तक सेंड हो जाना चाहिए, ठीक है। और स्पेशल केस में जब भी आपका, तो सर ये स्पेशल केस में सर अगर मेरे को नोटिस भेजना है सर, तो सर वो सारे इयर्स का मिलाकर 50 लाख लिमिट क्रॉस होना चाहिए या जिस साल का इनकम 50 लाख से ज्यादा होगा उसी साल में नोटिस भेज पाऊंगा? ये भी सुन लो अच्छे से, जिस साल की इनकम 50 लाख रुपए से ज्यादा एस्केप हुई है सिर्फ उसी साल के लिए नोटिस भेज पाओगे। मिसाल के तौर पर जिस साल की इनकम सपोज 8th ईयर की इनकम 48 लाख रुपीस एस्केप हुई है तो नहीं भेज पाओगे आप नोटिस आप। और 9th ईयर की इनकम 52 लाख की एस्केप हुई है तो भेज पाओगे, और 10th ईयर की इनकम एग्जैक्ट 50 लाख की एस्केप हुई है तो भेज पाओगे, क्योंकि यहां पर 50 लाख और मोर लिखा गया है, चेक करो बराबर से। तो ये जो लिमिट है ना यहां लिख लो चाहिए तो it is applicable for every year, it is not an aggregate limit. पुराने सर्च एंड सीजर के सेक्शन में ना एग्रीगेट काउंट करने का रहता था, 7th 8th 9th 10th year में मिलाकर 50 लाख या उससे ज्यादा छुपाया है तो भी नोटिस आ सकती थी, लेकिन यहां पर वैसा नहीं है, चेक कर लेना। अरे बेटा ये इतनी बारीकी से तुमको बता रहा हूं मैं, कुछ समझ आ रहा है तुम्हारे के फिर जाने दो फिर मैं। हाँ अरे भाई दुनिया में हो, बढ़ो आगे। तो जिस साल में भी फोर्थ ईयर में, फिफ्थ ईयर में, सिक्स्थ ईयर में, सेवेंथ ईयर में, एट्थ ईयर में, नाइन्थ ईयर में, टेंथ ईयर में, जिस साल में भी एस्केप्ड इनकम 50 लाख या उससे ज्यादा और it is represented in the form of asset, वो साल के लिए आप नोटिस भेजो, बाकी साल के नहीं भेज सकते हो। ठीक है, अब कुछ और भयंकर चीज आने वाली, मुझे नहीं पता एग्जाम के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, बट मेरी जिम्मेदारी आपको पढ़ाना, इसलिए मैं पढ़ा दूंगा। ठीक है, पढ़े नीचे के एक एक पॉइंट, अभी बहुत अतरंगी है, अभी इसमें कुछ पॉइंट्स बहुत अतरंगी है। The above time limit is also applicable if the search is initiated under 132 or books of accounts or other documents or any asset requisition under 132A on or after 1st April 2020. अभी सबके लिए यही टाइम लिमिट है, या तो तीन साल या तो तीन साल से ज्यादा दस साल। तीन साल तक नोटिस भेज सकते हो या तीन के बाद दस साल तक भेज सकते हो, दस साल के लिए स्पेशल केस में आना पड़ेगा। ठीक है, सबके लिए वही है। क्वेश्चन ले रहा हूं बेटा, क्वेश्चन ले रहा हूं इस पर, तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। The time limit is as given in 153A or 153CB is only applicable in respect of search initiated under 132 on or before 31st March. तो ये पुराना टाइम लिमिट सिर्फ जो 31st मार्च तक सर्च हुआ है सिर्फ उसी के लिए एप्लीकेबल है। Is it clear? Is it clear? तो फर्स्ट अप्रैल के बाद जो सर्च हुआ है उसके लिए ये नया टाइम लिमिट एप्लीकेबल है, फर्स्ट अप्रैल के पहले जो सर्च हुआ है उसके लिए वो पुराना टाइम लिमिट एप्लीकेबल है। ठीक है, छोड़ दो, क्लियर है? पुराना टाइम लिमिट क्या था? छह साल दस साल। नया टाइम लिमिट क्या है? तीन साल दस साल। ठीक है, अब ये जो पैराग्राफ अगर आप समझ लिए ना तो मैं फिर आपको मान लूंगा, आज मैं आपको अपनी तरफ से एक भारत रत्न दे दूंगा। ठीक है, अगर ये पैराग्राफ आप समझ लेते हो तो। तैयार हो? एग्जाम में दोनों मत याद रखो, सिर्फ नया वाला याद रखो, पुराना वाला छोड़ दो अभी। ठीक है, पुराना वाला जरूरत नहीं है, सिर्फ नया वाला। तैयार हो आप लोग भारत रत्न लेने के लिए मुझसे? भारत रत्न छोड़ो, बहुत बड़ी चीज होती है, उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। मेरी तरफ से एक आपको गुड विशेष मिलेंगे। चलो अगर ये समझ गया आपको तो समझो, पढ़ो इसको। तुम बोलोगे तो पढ़ूंगा यार, ऐसा तुम बैठे रहोगे तो नहीं पढ़ने वाला। भयंकर प्रोविजन है, चलो पढ़ते हैं।
Another restriction has been provided that the notice under 148 cannot be issued at any time in case for the assessment year 21-22 or an earlier assessment year if such notice could not have been issued at that time on account of being beyond the time limit prescribed under the old provision of 149 1B as they stood immediately before the amendment providing the aforesaid new time schedule. ये पढ़ो यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, नीचे का छोड़ो, ये पुराना प्रोविजन रिपीट किया है, ठीक है, ये ये पुराने प्रोविजन को यहाँ पर इन्होंने डाल दिया है कि पहले कब नोटिस। अच्छा मेरे को जरा छोड़ो ना, ये ये पढ़ने के पहले एक चीज मेरे को कंफर्मेशन। अच्छा अंधेरी में फ्लैट चाहिए, आरुषि किधर रहती है तू? मैं खुद गरीब हूं, मेरे खुद के पास अंधेरी में फ्लैट नहीं है, तेरे को कहां से लाके दूं? अच्छा पहले बताओ क्या होता था, चार साल तक नोटिस आती थी 147 में, चार साल तक किसको आती थी? जिसकी एस्केप्ड इनकम एक लाख से कम, और जिसकी एस्केप्ड इनकम एक लाख से ज्यादा उसको छह साल तक, बराबर यही था ना, इसकी एस्केप्ड इनकम एक लाख से कम चार साल, एक लाख या उससे ज्यादा छह साल, बराबर। ये भाषण दिया गया पुराने प्रोविजन के बारे में, ठीक है। अभी पढ़ो आप लोग ये पैराग्राफ, फिर अपन इसका इंटरप्रिटेशन करेंगे। एक बार इंटरप्रिटेशन हो गया फिर खत्म, कुछ नहीं बचा सेक्शन। पढ़ लिया? इसका इंटरप्रिटेशन क्या है सर? मैं बताता हूं ना, मैंने एग्जांपल एग्जांपल सब डाला हूं, टेंशन नहीं लेने का लाइफ में। Another restriction has been provided that the notice under 148 cannot be issued cannot be issued at any time in case for the assessment year 21-22 or earlier assessment year, ठीक है। If such notice could not have been issued at that time on account of being beyond the time limit prescribed under the old provisions of 149 1B as they stood immediately before the amendment providing the aforesaid new time schedule. मतलब क्या हुआ इसका, ठीक है, मैं इसका कितना भी मतलब बोलूँ ना आपको पल्ले नहीं पड़ेगा, उसके लिए मेरे को नीचे एक एग्जाम्पल लेना पड़ेगा, ठीक है। एग्जाम्पल ले लूँ, ये ये एग्जाम्पल अगर मैं लेता हूं तो आपको वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। उससे पहले मेरे को एक और चीज बोलना है कि नोटिस भेजने भेजने के पहले एक अथॉरिटी से आपको सैंक्शन लेना पड़ेगा, वो अथॉरिटी कौन है चेक कर लो। वन अप्रैल 2021 के बाद आपको जो अथॉरिटी बोली गई है, अगर तीन साल या उससे कम का केस है तो principal CIT, principal director general of income tax, principal director of income tax CIT और डायरेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, इनसे अथॉरिटी लेना है, इनसे सैंक्शन लेना है। और तीन साल से ज्यादा वाला केस है तो principal chief CIT, principal director general of income tax, और अगर प्रिंसिपल चीफ सीआईटी और principal director general of income tax नहीं है तो फिर चीफ सीआईटी और director general of income tax. तो ये आप बैठ के जरा रट्टा मार लेना बाद में अपने हिसाब से कि भाई तीन साल तक की नोटिस अगर भेजना है तो किससे अप्रूवल लेना है और तीन साल के बियॉन्ड नोटिस भेजना है तो किससे अप्रूवल लेना है, ठीक है। अब इस पैराग्राफ को समझने की कोशिश करते हैं। ये पैराग्राफ क्या करना चाह रहा है मालूम? पुराने प्रोविजन के साथ नए प्रोविजन को कैसे अप्लाई करोगे आप, उसको एक्सप्लेन करना चाह रहा है, ठीक है। तो चलो यहां पर देखते हैं।
फिर से एक बार इसको पढ़ना पड़ेगा यार, मैं डायरेक्टली इसका एग्जांपल नहीं दिखा सकता हूं आपको। Another restriction has been imposed that provided that notice under 148 cannot be issued. आप 148 की नोटिस नहीं भेज सकते हो कभी भी अर्लियर ईयर्स के लिए, ठीक है। If such notice could not have been issued at that time on account of being beyond the time limit. मुझे बोलो पहले क्या टाइम लिमिट थी 147 में? चार और छह साल ना, चार और छह साल थी ना। अभी क्या टाइम लिमिट है 147 में? तीन और दस साल है, बराबर। पहले टाइम लिमिट क्या थी? चार और छह साल। एक लाख से कम एस्केप्ड इनकम है तो चार साल तक नोटिस भेजो, एक लाख से ज्यादा है तो दस साल, अच्छा छह साल तक नोटिस भेजो। ये दो टाइम लिमिट थी। और सोलह साल वाला तो फॉरेन इनकम थी, वो छोड़ दो, वो तो वो तो फॉरेन एसेट्स के लिए था। बट बेसिकली जो डोमेस्टिक लोगों के लिए वो तो दो ही इनकम, दो ही टाइम लिमिट थी, चार और छह, ठीक है। अब नया टाइम लिमिट क्या आ गया? तीन और दस। तो क्या आप दस दस साल तक पुराने ईयर्स के लिए भी नोटिस भेजना शुरू कर दोगे? ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए, नाइनटीन ट्वेंटी के लिए, एटीन नाइनटीन के लिए, वो बोलना चाह रहा है, ठीक है। चेक करो। चलो ये पूरा एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं, इससे आपको क्रिस्टल क्लैरिटी आए। X wants to know whether the reassessment notice can be issued by AO under 148 for assessment year 10-11 to 2021। 2021 क्या है? ये लास्ट ईयर है। Last year of what? Last year of old provision, बराबर बेटा। ओल्ड प्रोविजन का लास्ट ईयर है कि नहीं है 2021? जल्दी बोलो सब लोग, ठीक है। तो अब एओ को ना इस साल में, ये कौन सा साल है? न्यू ईयर ऑफ प्रोविजन, ठीक है। ये नए साल में उसको, जब से नया साल आ चुका है, मतलब ये जो नया प्रोविजन जब से आया है 21-22 से आया ना, उस साल में उसको पिछले सालों के लिए, पिछले सालों के लिए उसको क्या करना है? उसको नोटिस भेजना है। भेजेगा, चलेगा, भेज सकता है वो, ठीक है। लेकिन क्या वो 10-11 से लेकर 20-21 की नोटिस भेज सकता है? क्या वो 10 साल के लिए नोटिस भेज सकता है? तो उसी चीज का आंसर यहां पर इन्होंने दिया है, ठीक है। देखते हैं, देखो 18-19 से लेकर 2021, सुन लो बेटा प्लीज, बेटा बहुत ध्यान देना, अभी सब कुछ छोड़ दो, सारी दुनियादारी छोड़ो और यहां पर ध्यान दो, बस ये आखिरी चीजें खत्म हो गया, इसके बाद कुछ नहीं है सेक्शन में, सेक्शन भी खत्म, AMENDMENT भी खत्म, सब खत्म, फिर जाओ अपने अपने घर पे आराम करो। लेकिन कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें बोलनी है मुझे, वो सुन के जाना, तो पता चलेगा कुछ मिस हो जाएगा आपसे। सर 18-19 से लेकर 20-21 का नोटिस भेज सकता है? बिल्कुल भेज सकता है। क्यों नहीं भेज सकता है? क्योंकि तीन साल की नोटिस तो भेजने के लिए कोई टाइम लिमिट है ही नहीं, कोई कोई अमाउंट का भी लिमिट नहीं है। 18-19 का नोटिस भेज सकता है तीन साल तक, मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बाईस तक। 19-20 का भी भेज सकता है, 20-21 का भी भेज सकता है। Notice can be issued for these years under 148 during the financial year 21-22. However, the AO has to take the prior approval of principal commissioner, principal director, commissioner, director to issue such notice. ठीक है, ये आपको इनका अप्रूवल लेना पड़ेगा, जो ये ऊपर लिखे गए ना, ये अथॉरिटी का अप्रूवल लेना पड़ेगा। Is everyone clear with the first point? Please बोलो, दिक्कत थर्ड पॉइंट में आने वाली है, पहले और दूसरे में नहीं। प्लीज बोलो ना बेटा यार। अच्छा, करंट ईयर से, अभी करंट ईयर से तीन साल के बियॉन्ड का नोटिस भेजना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? तीन साल के बियॉन्ड तीन साल के बियॉन्ड का नोटिस भेजना है तो क्या करना पड़ेगा? हाँ, अरे बोल दो यार। अरे भाई ये जो नई टाइम लिमिट है वो करंट ईयर से एप्लीकेबल है ना, ये वाली टाइम लिमिट्स। <clears throat> ये टाइम लिमिट्स कब से एप्लीकेबल है? With effect from first April 2021। ये सॉरी, ये तो स्पेसिफाइड अथॉरिटी का नाम है, टाइम लिमिट कहां गया यार? हाँ, with effect from first April 2020 time limit for issue of notice under 148 shall be as follows, बराबर, ठीक है। अरे हाँ या ना, बराबर। अब मेरे को करंट ईयर में नोटिस भेजने का है, 21 22 में नोटिस भेजना है, यहां पर लिखा है 21 20, तो न्यू ईयर में नोटिस भेजना है, जो नया प्रोविजन आ गया उसके बाद तो मेरे को नया प्रोविजन फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो नया प्रोविजन पहले तीन तीन साल तक का नोटिस तो आप किसको भी भेजो, कोई टेंशन नहीं है। तीन साल के बियॉन्ड आप कब भेज सकते हो? अगर पचास लाख या उससे ज्यादा की एस्केप्ड इनकम है, चेक करो तो पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह, सत्रह अठारह की भी नोटिस आप भेज सकते हो। पंद्रह सोलह से क्यों चालू कर रहा हूं? क्योंकि पंद्रह सोलह के एंड से थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बाईस तक छह साल काउंट हो जाएंगे, ठीक है। तो पंद्रह सोलह से लेकर इक्कीस बाईस तक छह साल काउंट हो जाएंगे। अब जरा ध्यान से सुनना प्लीज बेटा, इतना आसान नहीं है समझना। Notice can be issued under 148 during the financial year 21-22 only if the AO has in his possession books of account, document etcetera which has income chargeable to tax has escaped assessment and is represented in the form of asset of rupees 50 lakhs or more underlined per assessment year, plus उसको इन अथॉरिटी से अप्रूवल लेना पड़ेगा, बराबर। अब यहां तक जो है ना, यहां तक, यहां तक गेम एकदम सही है, यहां तक ना कोई टेंशन नहीं है। देखो नोटिस पिछले साल की है, लेकिन टाइम लिमिट नया वाला एप्लीकेबल करवाना पड़ेगा, क्योंकि नोटिस इक्कीस बाईस में इशू कर रहा है। कौन से साल का असेसमेंट कर रहा है? तो बीस इक्कीस, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, सत्रह अठारह, सोलह सत्रह, पंद्रह सोलह, असेसमेंट पिछले सालों का, लेकिन नोटिस क्योंकि करंट ईयर में भेज रहा है ना, तो नए प्रोविजन के हिसाब से टाइम लिमिट देखना पड़ेगा, बराबर। तो अब तक तो मैं यहां तक सबको क्लियर है क्या बेटा? अरे भाई बोल दो, ठीक है बेटा। करंट ईयर में अगर नोटिस जाती है, करंट ईयर कौन सा है? फाइनेंशियल ईयर 21-22, तो आपको कौन सा टाइम लिमिट अप्लाई करना है? न्यू टाइम लिमिट्स, बराबर। न्यू टाइम लिमिट्स क्या है? तीन या दस साल। लेकिन गवर्नमेंट बोलती है नई टाइम लिमिट अप्लाई करते समय आपको यह ख्याल रखना है कि अगर आप नोटिस प्रीवियस ईयर 2021 या उसके अर्लियर ईयर्स के लिए दे रहे हो तो आपको ओल्ड टाइम लिमिट्स का भी रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। Did you understand the logic of this provision?
तो देखो बेटा, मैं ओल्ड टाइम लिमिट का भी रिस्पेक्ट करूंगा, तो मैंने रिस्पेक्ट किया। क्या मुझे बताओ 18 19 से 20 21 क्या नए और पुराने दोनों कानून के हिसाब से आप भेज सकते हो नोटिस? भेज सकते हो। 15 16 से 17 18 क्या दोनों कानून के हिसाब से भेज सकते हो? भेज सकते हो। लेकिन 11 12 से 14 15 आप नए कानून के हिसाब से तो भेज सकते हो, लेकिन क्योंकि नोटिस पिछले सालों की है, पुराने कानून के हिसाब से नहीं भेज सकते हो आप। चेक करो, I don't know whether you got this point और नॉट। ये पुराने कानून में या तो 40 लाख, या तो 4 साल था, या तो 6 साल था, 10 साल का कॉन्सेप्ट नहीं था 147। According to section 149 as amended with effect from first, notice can be issued as stated above only if the assessing officer has income which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment is 50 lakh or more. However, this proposition is subject to first proviso to 149, which provides that in this case for the assessment year 10-11 to 14-15, notice cannot be issued under 148 within the parameters of old provision. पुराने कानून के हिसाब से भेज नहीं सकते हो, तो नए कानून के हिसाब से भी नहीं भेज सकते हो आप, क्योंकि ये फाइनेंशियल ईयर 21-22 की नोटिस नहीं है, पिछले सालों की नोटिस है। तो पिछले सालों की नोटिस पर आपको पुराने टाइम लिमिट को भी रिस्पेक्ट देना पड़ेगा। I don't know whether you got this point और नॉट. क्लियर है सबको? क्लियर है तो आगे बढ़ता हूं, ठीक है। अब सुन लो अच्छे से मेरी बात, एक आखिरी चीज, दैट्स इट। अब नए टाइम लिमिट पे आ जाओ, पुराना वाला छोड़ दो। इसलिए मेरे को नहीं लगता है पुराना वाला टाइम लिमिट पे लोग क्वेश्चन भी पूछेंगे, आई डोंट थिंक सो। इसलिए मुझे ये वाला प्रोविजन पता नहीं कितना इंपॉर्टेंट है, मुझे नहीं पता, ठीक है। मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है, अगर आज मैं खड़ा हूं ना, कौन से साल में खड़ा हूं मैं, 2021-22 में खड़ा हूं ना, नया कानून आ चुका है, नया कानून आ चुका है, ठीक है, आ चुका है नया कानून। तो आप 21-22 या उसके सब्सिक्वेंट ईयर्स के लिए आप 3 से लेकर 10 साल तक का नोटिस भेज सकते हो, लेकिन इसके अर्लियर ईयर्स के लिए तुमको ओल्ड प्रोविजन को भी रिस्पेक्ट देना पड़ेगा। I hope it is clear to all of you, ठीक है ना। One last thing over here, अब गवर्नमेंट नए टाइम लिमिट पे आ जाओ, पुराना अभी फिलहाल लास्ट में, अभी ये पुराने टाइम लिमिट से मुझे अब कोई लेना देना नहीं, जो मुझे बोलना था मैंने बोल दिया। अब नए टाइम लिमिट पे आ जाओ, नए टाइम लिमिट, नया टाइम लिमिट क्या है, 3 साल तक सेंड करो या 6 साल तक सेंड करो। अच्छा मुझे बोलो, ये नोटिस भेजने के बीच में एओ इंक्वायरी करता है 148 ए में? हाँ जल्दी बोलो।
तो इंक्वायरी में समय बर्बाद होता है, समय बर्बाद हो रहा है कि नहीं हो रहा है होगा, ठीक है, तो उसको उतना एक्स्ट्रा समय मिल जाएगा नोटिस भेजने के लिए, मतलब तीन साल प्लस एक्स्ट्रा समय, दस साल प्लस एक्स्ट्रा समय। डिड यू अंडरस्टैंड? यहां पर लिखा गया है वो, चलो देखते हैं। For the purpose of computing the period of limitation for issue of notice under 148, which is 3 years or 10 years, the time or the extended time allowed to the assessee in providing opportunity of being heard or the period during which such proceedings before the issuance of notice under 148 are stayed by an order or injunction of any court. अगर किसी कोर्ट ने प्रोसीडिंग को बीच में रोक दिया है, उसकी वजह से जो समय बर्बाद हुआ है, shall be excluded. If after excluding such period, the time available to the AO for passing the order about fitness of a case for issuance of notice is less than 7 days, the remaining time shall be extended to 7 days. अब इसको समझने के लिए नीचे एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, ये एग्जांपल है, ठीक है, चलो ये एग्जांपल नंबर टू आपको ये पूरा क्लैरिटी दे देगा। ट्वेंटी फरवरी 2022 the AO issue show cause notice under section 148। 148 में शो कॉज नोटिस भेजता है कि नहीं भेजता है? सेकंड पॉइंट के अंदर to X Limited as to why a notice under 148 should not be issued on the basis of information which suggests that rupees 40 lakh chargeable to tax has escaped assessment for AY 1819. Now X Limited has to reply within 10 days. ठीक है, as specified in the notice. 10 days सही है, सही टाइम दिया है उन्हें, 10 डेज चलेगा? अरे 10 डेज चलेगा कि गलत है 10 डेज? हाँ, सात से लेकर 30 डेज कितना भी दे सकता है, बराबर। यस, दस दिन का टाइम दिया उसने और उसमें कोई एक्सटेंशन नहीं, दस दिन मतलब दस दिन, that's it. After considering the reply of X Limited, AO passes an order with the prior approval of PCIT indicating that it is a fit case to issue notice under 148. After recording his finding, the AO issues notice on 6th April 2022. आपको बताना है क्या 6th अप्रैल 2022 को जो नोटिस भेजा उसने 18-19 के लिए, कौन से साल के लिए? 18-19 के लिए 6th अप्रैल को नोटिस भेजा, क्या ये वैलिड नोटिस है क्या इनवैलिड है? बताओ, बताओ ना प्लीज, बताओ ना प्लीज, बताओ, ये वैलिड है या इनवैलिड है? वैलिड है, वैलिड है। कैसे? ए वाई एटीन नाइनटीन चालीस लाख का केस है तो तीन साल तक नोटिस भेज सकता है, मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च 2022। लेकिन दस दिन बर्बाद हो गए इंक्वायरी में तो दस दिन ऐड कर दो तो टेंथ अप्रैल तक भी नोटिस भेजेगा तो भी चलेगा। नोटिस इसने चार दिन पहले ही भेज दिया। Is everyone clear with this? वही भाषा ने नीचे चेक करो, लीगली वैलिड, लीगली एकदम वैलिड नोटिस है, ठीक है।
ठीक है, तो this is what your provision of 147 is all about. तो गवर्नमेंट ने क्या क्या चेंज कर दिया मैं आपको बता देता हूं। 147, 148, 148A, 149, ठीक है, पहले अच्छे से सुन लो भी एक आखिरी बार। 150, 151, 152 एंड 153। अब हर एक के बारे में एक बार बोल देता हूं। ये रीसब्स्टिट्यूटेड, ये रीसब्स्टिट्यूटेड, ये न्यू, ये रीसब्स्टिट्यूटेड, ये सेम, इसके बारे में कुछ बात ही नहीं किया तो सेम, ये रीसब्स्टिट्यूटेड, ये दोनों सेम। ठीक है, are you clear? Are you clear with this new mechanism? चलो अच्छा है, एकेडमिकली देखो तो अच्छा है, दो चैप्टर निकल के एक ही चैप्टर बन गया, सर्च एंड सीजर पढ़ने की जरूरत नहीं। Clear? Yes yes Janish. Now let me tell you few things and then I will conclude my lecture. ठीक है, ये मत सोचना कि आपका अमेंडमेंट्स खत्म हो चुके हैं, मेरे को अभी कुछ चीजें, कुछ बातें करनी है आप लोगों से। ठीक है, अभी तीन चीज मुझे बोलना है। I have to say three things to you all with respect to amendment only. Amendment से रिलेटेड तीन चीज मुझे बोलना है, उसके बाद जो भी थैंक यू वैंक यू बोलना है बाद में बोलो। ठीक है, पहली चीज, फर्स्ट थिंग, अब आपके सिलेबस में फेसलेस, आपने पिछले साल तक क्या पढ़ा था? फेसलेस असेसमेंट पढ़ लिया, फेसलेस सीआईटी अपील भी पढ़ लिया था लास्ट अटेम्प्ट में। बोलो ना, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। अब गवर्नमेंट ने फेसलेस पेनाल्टी भी प्रिस्क्राइब कर दी है, ठीक है, ये भी प्रिस्क्राइब कर दिए। तो सर क्या ये सिलेबस में है? देखो भाई मुझे नहीं पता ये सिलेबस में है कि नहीं, ठीक है, क्योंकि अगर आप इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे जाओ ना और ये पेनाल्टी के चैप्टर पे मैं क्लिक करूं, ये इंस्टीट्यूट का लेटेस्ट बुक है जो आपके एग्जाम के लिए अवेलेबल है, मई 22 नवंबर 22, ठीक है। तो ये पेनाल्टी देखो अभी यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इंस्टीट्यूट ने क्या किया है सर, फेसलेस पेनाल्टी एप्लीकेबल है क्या नहीं सर, तो उसको हम लोग थोड़ा इंटरप्रेट करते हैं। देखो यहाँ पर इंस्टीट्यूट ने फेसलेस पेनाल्टी के बारे में सेक्शन डाला है 274, ठीक है, ठीक है।
और यहां पर नीचे डाल दिया है, देखो accordingly the central government has notified the faceless penalty scheme which is available at blah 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 blah, ठीक है। अब इंस्टीट्यूट ने अपने स्टडी मटेरियल में वो स्कीम को नहीं डाला है। अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो वो स्कीम खुल जाएगी, ठीक है। फेसलेस पेनल्टी स्कीम, इस पर क्लिक करोगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जो भी भाषण है। अब मुझे नहीं पता ये सिलेबस में एप्लीकेबल है कि नहीं, ठीक है, I have no idea, but मैंने अपने रेगुलर बैच वालों को और फास्ट ट्रैक बैच वालों को दोनों को पढ़ा दिया है। I have taught them to be on safer side, और मैंने उनको चार्ट्स में से पढ़ाया। तो अगर आप चाहते हो तो मैं आप लोगों के लिए भी इसका लेक्चर अपलोड कर दूंगा। शैल आई? तो मैं जो कंबाइंड AMENDMENT का वीडियो बना दूंगा उसमें अपलोड कर दूंगा। शैल आई? ठीक है, ये पहली चीज जो मुझे आपके साथ बोलनी थी, ठीक है, क्लियर है बेटा। दूसरी चीज, अगर आपने मेरा मई 21, मई 21 या नवंबर 21, ये मैं अपलोड कर दूंगा, ये मेरे पास लेक्चर रेडी है, तो मैं इसका आपको स्लाइड्स भी दे दूंगा। Lecture will be uploaded along with the slides. Slides मतलब 10-12 स्लाइड से ज्यादा नहीं है, देख लोगे तो बेटर है यार, और सेफर साइड है, ठीक है, तो देख लोगे तो बेटर है, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये फेसलेस कुछ भी। अगर आपने मेरा मई 21 नवंबर 21 का बैच लिया था, how many of you have taken my May 21 और नवंबर 21 batch, can you just comment below? लिया था तो मैंने ट्रस्ट के अंदर आपको एक सेक्शन पढ़ाया था, बहुत भयंकर सेक्शन, सेक्शन 12 AB, जिसका इंप्लीकेशन सेक्शन 1023 सी में भी आता है और जिसका इंप्लीकेशन सेक्शन 80G में भी आता है। पता है मैंने पढ़ाया था आपको ये चीज, पांच छह अलग अलग सर्कमस्टेंसेस थे, गवर्नमेंट से उसमें मिस्टेक भी हुई थी, ठीक है। अब मैंने आपको क्यों पढ़ाया था पता है ये सब कुछ लास्ट ईयर मैंने आपको बोला भी था, because this was applicable from first April 2021, ठीक है। लेकिन फिर बाद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको क्या किया, इसको हटा दिया। This was applicable from sorry first April 2020, initially it was applicable from first April 2020। मैंने आपको लास्ट ईयर पढ़ाया था सब कुछ, ठीक है। लेकिन फिर गवर्नमेंट ने इसको लास्ट ईयर हटा के क्या कर दिया, फर्स्ट अप्रैल 2021 से एप्लीकेबल हो जाएगा ऐसा बोल दिया। तो इसलिए इंस्टीट्यूट ने मई 21 और नवंबर 21 में ये सेक्शंस को नॉट एप्लीकेबल करवा दिया। लेकिन अब मई 22 और नवंबर 22 में ये सेक्शंस एप्लीकेबल है, आपके आईसीएआई मटेरियल में भी कवर्ड है, ठीक है। तो now you have to study these sections, और ये तीनों सेम है, कोई भी एक पढ़ लो तो तीन बाकी दोनों हो जाएगा। तो ये पहला वाला पढ़ लेने का, बाकी दोनों सेम है, कॉपी पेस्ट है, ठीक है। और पहला वाला is more exhaustive than the rest of the two. तो अगर आप लोग बोलो तो मैं इसका भी लेक्चर इसके साथ मर्ज करके I will upload, shall I? अगर आपने लास्ट ईयर पढ़ लिया था तो ठीक है, अगर नहीं भी पढ़ा था, अगर उसके पहले अटेम्प्ट के हो आप, तो आपने नहीं पढ़ा था तो मैं इसका लेक्चर अपलोड कर दूंगा नोट्स के साथ, ठीक है। समरी नोट्स तो आपको समरी बुक से मिल जाएगी, शैल आई? ठीक है, ये दूसरी चीज है।
ठीक है बेटा, ये दूसरी चीज। तीसरी चीज, ये इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, मैं ऑनेस्टली बोलना चाहता हूं, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन तीसरी चीज, तीसरी चीज एंड द आखिरी चीज, आईसीएआई ने कुछ रूल्स डाले आपके सिलेबस में, रूल्स, ठीक है, जो मेरे को सबको पढ़ाना है, मेरे जो रेगुलर बैच वाले हैं उनको भी पढ़ाना है, क्योंकि जब मैंने बैच लिया था तभी आईसीएआई का मटेरियल नहीं आया था, अब मटेरियल आ गया तो मेरे को रूल्स कंसिडर, जैसे मैंने आज पढ़ाया ना आपको रूल टेन आर बी सब रूल वन, वो मैट वाला A minus B plus D minus C, वैसा वैसे जरा थ्री टू फोर रूल्स, वो आप नहीं भी बोलोगे तो उसके लिए ऊपर मैं लेक्चर अपलोड कर दूंगा, ठीक है, लेक्चर अपलोड कर दूंगा, प्लस इसका नोट्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं। Is there any change in twelve double A? twelve double A is not relevant only now. Now what is relevant is twelve A B. twelve A B is relevant. मैंने रिवीजन वीडियो में भी बोला है Rohit, you can check over that, ठीक है। तो ये कुछ चीजें जो मुझे आपको बोलनी थी, जो मैंने बोल दिया। सेफ हार्बर रूल आपके सिलेबस में एप्लीकेबल नहीं है, let me be very clear for May 22 और नवंबर 22। नवंबर 22 का मुझे अभी भी नहीं पता, लेकिन मई 22 के लिए तो सेफ हार्बर रूल एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। ये let me be very clear, नहीं तो ये एक ऐसा मुद्दा है जो स्टूडेंट हमेशा पूछते रहते हैं। Safe harbour rule not applicable आपके आईसीएआई स्टडी मटेरियल में पेपर सिक्स में भी एप्लीकेबल नहीं है और पेपर सेवन में भी नहीं है। You can check over here if you want to see, this is the transfer pricing का chapter and you can see over here, I will just show you, ये आईसीएआई मटेरियल है। Safe harbor rule for AY 22-23 are yet to be notified as on the date of release. These rules when notified will form part of the web hosted statutory update. लेकिन आईसीएआई के वेबसाइट पे ऐसा कोई स्टैट्यूटरी अपडेट अब तक नहीं आया है। दिख रहा है आपको? बहुत क्लैरिटी के साथ काम करते हैं ना बेटा अपन लोग, है ना। टाई के लिए फुकट का कोई भी चीज का कंफ्यूजन रखने का। ये देखो आपको दिख रहा है स्टैट्यूटरी अपडेट कोई दिख रहा है अभी मई 22 के लिए कुछ भी नहीं आया। अगर आएगा तो मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है, ऐसा कुछ आने नहीं वाला है मुझे नहीं लगता, ठीक है। So that's it from my side. अभी इसके आगे आपको तीन चीज मिलेगी जो मैंने आपको बता दिया, वो तीन चीज मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। Don't worry about it, take care, ध्यान रखो सब लोग अपना। बहुत मजा आया और लाइव लेने का रीजन ही ये था आप लोगों के साथ, ताकि आप लोगों के साथ थोड़ा इंटरेक्शन हो जाए। बहुत टाइम से आपको मिला नहीं हूं मैं, देखा नहीं हूं, बात भी नहीं हुई है ढंग से, तो चलो आठ दस घंटे हम मिलकर पढ़ाई भी कर लेंगे, थोड़ी मस्ती भी कर लेंगे, थोड़ा बात भी कर लेंगे। तो thank you very much, God bless you all, take care. चलता हूं मैं, bye all of you.
Now let us move on to the one last proceeding of our syllabus, which has been recently introduced, which was not there till the last attempt. Last attempt November 21 तक ये नहीं था, तो अब ये मई 22 नवंबर 22 से एप्लीकेबल हो सकता है। क्यों हो सकता है? ये इसलिए हो सकता है क्योंकि ये जैन 2021 में आ चुका था और आपके एग्जाम के 6 महीने पहले जो भी चीजें आती है वो आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल होती है। तो इनकेस अगर आप एग्जाम मई 22 में दे रहे हो तो 31 अक्टूबर तक आपके एग्जाम में जो भी नोटिफिकेशंस या सर्कुलर्स आएंगे वो एप्लीकेबल है, उसके बाद जो भी आएगा वो एप्लीकेबल नहीं होता है।
आप अगर नवंबर 22 में एग्जाम दे रहे हो तो थर्टीएथ अप्रैल तक आपके सिलेबस में जो भी नोटिफिकेशन आती है उसमें से सारे एप्लीकेबल नहीं होते, आईसीएआई कुछ सिलेक्ट करती है। सारे नोटिफिकेशन अगर आईसीएआई डालना शुरू कर देगा तो फिर वो बहुत लंबी लिस्ट बन जाएगी, क्योंकि आप वेबसाइट पे जाओ सीबीडीटी के income tax India dot G O V dot in, तो वहां पर तो रोज कोई ना कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर आते रहते हैं। तो it does not mean that every circular will be made applicable, no, only the circulars which are relevant to your sections will be applicable. वो लोग तो रोज कुछ ना कुछ नोटिफाई करते हैं। जैसे अभी तुम कभी जाकर चेक करते हो, अगर चेक करते हो तो आपको पता होगा कि रोज कुछ ना कुछ वो लोग नोटिफाई करते रहते हैं कि ये एरिया का कमिश्नर ये है, ये एरिया का चीफ कमिश्नर ये है, इधर का एडिशनल कमिश्नर, आप चेक करो कभी। अब वो सब थोड़ी एप्लीकेबल हो सकता है। अपने को क्या करने का है, कौन से एरिया का कमिश्नर कौन है, कौन से एरिया का चीफ कमिश्नर कौन है। हाँ, प्रैक्टिकल लाइफ में रेलेवेंट हो सकता है when you have to deal with them, but academic life में अपने को क्या करने का है सब चीज से, छोड़ो जाने दो। देयरफॉर सर्कुलर्स आते हैं, जैसे लास्ट ईयर मतलब नवंबर 21 में आईसीएआई ने AMENDMENT लाया, कितना, छह पेज, बस बस छह पेज। जो भी उन्होंने क्लास में पढ़ा था उसके बाद आईसीएआई ने छह पेजेस का एडिशन डाला। तो six pages are not that great यार, छह पेज कोई बहुत ज्यादा नहीं है, तो उतना तो हम पढ़ ही सकते हैं आसानी से। अगर उतना एडिशन आता है तो कोई टेंशन, तो एडिशन बहुत ज्यादा नहीं आएगा। हाँ, नेक्स्ट ईयर जो बजट आने वाला है 22 वाला, वो आपके एग्जाम के लिए एप्लीकेबल नहीं है, वो एप्लीकेबल नहीं है, वो मैं आपको अभी बोल दे रहा हूं। आपके एग्जाम के लिए फाइनेंस एक्ट 21 ही एप्लीकेबल है। तो जो 21 का बजट है वो मई 22, नवंबर 22 दोनों के लिए एप्लीकेबल है। तो ये चीज याद रखना, जो 2020 का बजट था वो मई 21, नवंबर 21 दोनों के लिए एप्लीकेबल था। इवन तो जब आप एग्जाम दोगे तो अगले साल का बजट भी आ जाएगा, बट वो बजट एप्लीकेबल नहीं है। नेक्स्ट ईयर का बजट आप स्किप कर सकते हो टिल your exams, उसके बाद देखना, नहीं तो क्या है कंफ्यूजन होगा प्रैक्टिकल लाइफ में, क्योंकि आप देखोगे आपके दिमाग में नए नए अमेंडमेंट्स आ जाएंगे, फिर एग्जाम में गलती से वो लिख दोगे तो वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। Anyways, coming to the faceless penalty scheme, the government has told that we will make the penalty scheme also faceless. उसके लिए गवर्नमेंट ने सेक्शन बनाया। क्या सेक्शन बनाया मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। यहां पर हमने पेनाल्टी के चैप्टर में वो सेक्शन पढ़ा भी था, लेकिन हमने उस पर ज्यादा बात नहीं की थी। क्यों नहीं? क्योंकि अभी मतलब नहीं था उस टाइम पे बात करके उस पर। मैं बोला था ये सब चीज हम लोग फेसलेस स्कीम जब तक नहीं आएगी हम बात नहीं कर सकते। तो यहां पर उसका सेक्शन है, देखो ये procedure for imposition of penalty, और यहां पर गवर्नमेंट ने बोल दिया टू इंपार्ट 274 सबसेक्शन 2A करके नया सबसेक्शन डाला, और यहां बोल दिया to eliminate, to impart greater efficiency, transparency and accountability by eliminating the interface between, by optimal utilization of resources, etcetera etcetera etcetera. वही भाषण। हम क्या करने वाले, हम एक नोटिफिकेशन लाएंगे, क्या करने के लिए? पेनाल्टी फेसलेस इंप्लीकेशन लाने के लिए। कब तक लाओगे? 31 मार्च 2022 तक लाओगे। और गवर्नमेंट ने लेकर आ गया, उससे एक साल पहले ही लेकर आ गई। गवर्नमेंट ने डेडलाइन क्या दिया था? 31 मार्च 2022 तक हम नोटिफिकेशन लेकर आएंगे। तो डेडलाइन से काफी पहले गवर्नमेंट ने इस नोटिफिकेशन को लेकर आ गया, ठीक है। तो अब ये नोटिफिकेशन क्या बोलता है, फिर से यहां पर वही सेंटर्स है, नेशनल फेसलेस पेनाल्टी सेंटर जो आपका सेंट्रलाइज्ड बॉडी होगा, रीजनल फेसलेस पेनाल्टी सेंटर जिसके अंदर सारे यूनिट्स आएंगे। Penalty unit will be replacement of what? The officer. Actual आपका पेनाल्टी का प्रोसीडिंग कौन करने वाला है? पेनाल्टी यूनिट। और फिर आपके रिव्यू यूनिट्स आएंगे। Review units will take care of the review of the draft order. अगर सेंट्रलाइज्ड बॉडी को लगता है कि ड्राफ्ट ऑर्डर को एक बार फिर से देखना चाहिए तो वो रिव्यू यूनिट को देगा। वही मोर और लेस प्रोसीडिंग सेम होगी, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एकदम सेम है, फर्क है, कुछ फर्क है, मोर और लेस सेम होगी। तो जैसे असेसमेंट में रिव्यू यूनिट का क्या काम था? ड्राफ्ट ऑर्डर को रिव्यू करता था। फिर ड्राफ्ट ऑर्डर को रिव्यू करके कैसा ऑर्डर बनता है? Final draft order. वैसे यहां पर भी ड्राफ्ट ऑर्डर को रिव्यू करेगा review unit, penalty review unit, और फिर उसका क्या करेंगे हम? फाइनल ड्राफ्ट ऑर्डर बनाएंगे। तो प्रोसीजर पे बात करते हैं, चलो शुरू करते हैं। आराम से, घाई नहीं करना, पेज बाय पेज बात करना है, ठीक है। यहां पर भी कुछ पॉइंट थोड़े से ट्रिकी है, स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं इतने, स्टेप बाय स्टेप, घाई नहीं करना जरा भी। प्रोसीजर इन फेसलेस पेनाल्टी, हाँ वो जो पॉइंट मैंने आपको कल बोले थे ना, वो तीनों पेनाल्टी, तीनों प्रोसीडिंग के लिए एप्लीकेबल है। असेसमेंट, अपील, पेनाल्टी, कौन से वाले? दैट नो पर्सनल अपीयरेंस, कोई किस्म का पर्सनल अपीयरेंस पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। हाँ कुछ सर्कमस्टेंसेस में पर्सनल अपीयरेंसेस अलाउ करेंगे, provided some conditions have to be fulfilled, और वो भी सिर्फ और सिर्फ video conferencing. Physical personal appearance तो इंपॉसिबल है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अलाउ कर देंगे। ये पॉइंट मैंने कल आपको टेक्स्ट बुक से पढ़ के बोला था। सेकंड, ये तीनों तीनों प्रोविजंस के लिए एप्लीकेबल है। Second, all communications has to be communicated through the centralised body. तो असेसमेंट सेंटर में सब communication national faceless assessment centre के थ्रू ही जाएगा। अपील सेंटर में नेशनल फेसलेस अपील सेंटर और पेनाल्टी सेंटर, पेनाल्टी केसेस में नेशनल फेसलेस पेनाल्टी सेंटर के थ्रू ही जाएगा। All communications have to be through the respective respective centralised body. कोई भी गवर्नमेंट को आपके साथ कम्युनिकेशन करना है तो वो लोग कैसे करेंगे? वो या तो आपकी ईमेल आईडी पे भेजेंगे कम्युनिकेशन, या ईमेल आईडी अगर आपका नहीं है तो आपका जो रजिस्टर्ड अकाउंट है, इनकम टैक्स का पोर्टल लॉगिन जो करते हो आप, पैन डालते हो और आप जो भी पासवर्ड सेट करते हो वहां पर जाकर चेक करो माय अकाउंट के अंदर, या तो गवर्नमेंट का मोबाइल ऐप, वो घटिया है छोड़ो, वहां पर चेक मत किया करो ज्यादा। अभी तो वेबसाइट भी घटिया हो गई है, बड़ी मुश्किल से शुरू होती है, बड़ी मुश्किल से, बहुत तकलीफ में डाल दिया मैंने लोगों को, वो अच्छी खासी चल रही थी। तो ये सब कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक होगा, फिजिकल कम्युनिकेशन कुछ नहीं होगा। ये कुछ पॉइंट्स है जो सबके लिए एप्लीकेबल है, कॉमन पॉइंट्स है, तीनों प्रोसीडिंग्स के अंदर वो एप्लीकेबल है। Now coming to the penalty proceedings, तो पेनाल्टी प्रोसीडिंग्स फेसलेस करने के पहले अपने को थोड़ा सा उसका फिजिकल पेनाल्टी कैसे लगती है वो पता होना चाहिए। मतलब अपन ने पढ़ा है पहले, बट एक बार मैं आपको याद दिला देता हूं। याद करो, एओ पेनाल्टी लगाता है। अब एओ को पेनाल्टी अगर लगाना है ना, से सेक्शन 270 ए की भयंकर penalty, 50% of under reported income और 200% ऑफ मिस रिपोर्टेड इनकम, अगर उसको ये पेनाल्टी लगाना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, याद करो, उसको एक शो कॉज नोटिस देना जरूरी है for initiation of penalty, that too what, याद करो, बिफोर, बिफोर व्हाट बोलोगे, passing the assessment order. Do you remember that? Do you remember that?
Yes.
Yes, sir.
Assessment order pass करने के पहले उसको पेनल्टी प्रोसीडिंग शुरू कर देनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि खत्म भी कर देनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। खत्म आप आराम से करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, लेकिन शुरू आप पहले कर दो। अगर आप आराम आराम से जाग रहे हो, असेसमेंट खत्म कर दिया, असेसमेंट खत्म, उसके बाद आप जाग रहे हो और बोल रहे हो कि मेरे को पेनल्टी लगाने का तेरे ऊपर, नहीं लगा सकता है। ये वाली भयंकर पेनल्टी नहीं लगा सकता है। कौन सी वाली? 270 ए की, 200% मिस रिपोर्टिंग, 50% नहीं लगा सकता है। तो मैं फिर से कह रहा हूं कि फेसलेस आने की वजह से पुराने सेक्शंस रिडंडेंट नहीं हुए, वह तरीका बदला है। लगेगी तो पेनल्टी उतनी जो अलग अलग केसेस आपने पहले पढ़े थे डीटी के अंदर। जैसे अगर रिटर्न भरा है तो you will you are you will compare the amount income assessed minus income process. Do you remember बेटा?
Sir.
अब तरीका वही होगा, तरीका वही होगा, मतलब वो प्रोसीडिंग्स में चेंजेस आएगा, सब फेसलेस होगा, वाया एनएफपीसी होगा, national faceless penalty centre, but वो प्रोविजन थोड़ी रिडंडेंट हो जाएंगे।
Yes, sir.
अगर ऐसा होता तो गवर्नमेंट बोल देती ना 143 रिमूव्ड इनऑपरेटिव, 144 इनऑपरेटिव, 147, अरे 147 तो नया लाया इन्होंने, इनऑपरेटिव कहां से होगा, नया लाया ना इस साल से पूरा का पूरा।
हाँ, sir.
देयरफॉर ये मत समझना कि वो सारे रिडंडेंट हो गए। इनफैक्ट एग्जाम के लिए तो वही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि वहां कंटेंट है, यहां कंटेंट थोड़ी है कुछ। एग्जाम के लिए वही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चीज याद रखना। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट वो है, भले ये ज्यादा प्रैक्टिकली रेलेवेंट है आज की तारीख में, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चंस आपको ये नहीं पूछे जाएंगे कि आप एनएफएससी किसको ऑर्डर देता है, रिवाइज ऑर्डर के लिए। बहुत मुश्किल है सब क्वेश्चन पूछना, मुझे पर्सनली नहीं लगता है। अगर एग्जाम में उनको पूछना है तो वो 144 से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछेंगे कि 144 कब कब किया जाता है, या 143 सबसेक्शन 3 में क्या आप कुछ जाकर एओ को ऐसे ही एक प्लेन लेटर के थ्रू क्या कुछ एडिशनल डिडक्शन लेने के लिए बोल सकते हो? नहीं बोल सकते हो, आपको रिवाइज रिटर्न भरना पड़ेगा। वो क्वेश्चंस पूछेंगे आपको, वही पूछेंगे एग्जाम में, याद रखना ये चीज। ये क्वेश्चंस थोड़े टाइम लगेंगे इसको, क्योंकि अभी ये प्रोविजंस बहुत नए हैं, इनको प्रैक्टिकल लाइफ में सेटल होने में समय जाएगा, इतना जल्दी ये सेटल नहीं होने वाले। अभी इस पे बहुत डिबेट चल रही है इंडस्ट्री में, प्रैक्टिशनर्स को भी नहीं पता एग्जैक्टली क्या करना है, डिपार्टमेंट को भी नहीं पता एग्जैक्टली क्या करना है। पहले इनकी वेबसाइट तो काम कर ले, फिर हम लोग आगे का काम करेंगे, ठीक है। अब इनकी वेबसाइट डाउन होने की वजह से देखना कितना प्रोसीडिंग्स में डिले आने वाला है, बहुत सारी प्रोसीडिंग्स में डिले। अभी शायद कल ही इन्होंने कुछ नोटिफिकेशन लाया कि बहुत सारे एक्सटेंशन लाए, अगर आपको पता है तो।
वो 15 सी ए सी बी, बहुत सारे एक्सटेंशन कल ही लाए इन्होंने। अगर आप if you are well versed with the latest circulars and the notifications of CBDT, वो सब क्यों आया? वो वेबसाइट के डिले की वजह से आया। वो आपके सिलेबस से कोई रेलेवेंट रिलैक्सेशन नहीं था, अगर होता तो मैं आज बोल देता, अगर होता, अगर आपके सिलेबस से रिलेटेड कोई ड्यू डेट्स होती तो मैं जरूर बोलता। मैं देखा उसमें अपने सिलेबस से रिलेवेंट कोई नहीं है। देयरफॉर वही तरीका होएगा, तरीका नहीं बदलेगा, सब फेसलेस हो जाएगा। और क्या, पेनल्टी उतनी लगेगी 200%, पेनल्टी वैसे लगेगी अगर रिटर्न नहीं भरा, 144 में असेसमेंट होएगा और फिर assessed minus basic exemption limit. Penalty वैसी लगेगी मैट वालों की, अगर मैट में चोरी की है 115 JB, 115 JC, A minus B plus C minus D, याद आता है? ए कुछ था, बी कुछ था, सी कुछ था, डी कुछ था, वो वैसे ही लगेगा। There will be no change in that. हाँ, the procedure will be faceless. So now listen carefully, ध्यान से सुनना, पहला पेज ही कंफ्यूजिंग है थोड़ा, बहुत ध्यान से सुनना। क्या है ऐसा पहला पेज में, पेशेंस रखना प्लीज, बहुत ध्यान से। यहां पर इनकम टैक्स अथॉरिटी है या यहां पर नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर है। It's a replacement of assessing officer. देखो भाई, पेनाल्टी लगाने का कि नहीं लगाने का वो तो असेसिंग ऑफिसर को ही पता होगा ना। याद है आपको, अगर बाय एनी चांस याद है तो कल पढ़ा था अपन ने। जब एओ असेसमेंट क्लोज करता है ना फेसलेस, जब एओ फेसलेस असेसमेंट क्लोज करता है तो एओ एनएफएससी को रिकमेंडेशन देता है कि मेरे को पेनाल्टी भी लगाने का है। याद आता है? बोलिए, क्योंकि उसको बोलना पड़ेगा, क्योंकि ऑर्डर पास करने के पहले फिर एनएफएससी को क्या करना पड़ेगा, बोलिए। ऑर्डर पास करने के पहले, फाइनल असेसमेंट ऑर्डर पास करने के पहले NFSC has to issue the show cause notice for initiation of penalty, वो करना पड़ेगा उसको, क्योंकि एक बार ऑर्डर पास हो गया उसके बाद आप पेनाल्टी लगाने का शुरू नहीं कर सकते हो, पहले शुरू कर देना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है टाइमिंग है, तो असेसी बहुत बहुत चतुर है वो टाइमिंग के मामले में, बहुत चतुर है। असेसी को जैसे पता चला असेसमेंट खत्म हो गया, अब तक पेनाल्टी शुरू नहीं हुई, अब वो रिलैक्स करके बैठेगा, अब उसको मालूम है पेनाल्टी नहीं लग सकती है। इसके लिए डिपार्टमेंट को बहुत केयरफुल रहना पड़ता है। They don't make mistakes generally, 99.9% cases में नहीं होता है, एक आध केस में हो गया हो गया, otherwise they don't make mistakes in such cases, बहुत रेयर केस है। तो पेशेंटली सुनना है एक एक चीज। यहां पर दो केस है, ये दोनों केस को बहुत इंडिपेंडेंटली लेना। ये ग्रीन एक सेपरेट केस है, ये ब्लू एक सेपरेट केस है, ये दोनों को बहुत अलग से लेना, बहुत इंडिपेंडेंटली लेना, बहुत पेशेंस रखना। अपने आप को इस सिचुएशन में घुसेड़ो और सोचो आप कौन हो, आप इनकम टैक्स अथॉरिटी हो या आप नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर हो, एनएफएसी असेसमेंट वाला।
अब आपके दिमाग में पहली चीज क्या आ रही है? पहले जब सोच रहे हो तो दूसरा मत सोचो, दूसरा सब सोच रहे हो तो पहला मत सोचो। जब ब्लू वाला सोच रहे हो तो ग्रीन मत सोचो, जब ग्रीन सोच रहे हो तो ब्लू मत सोचो, दोनों एक साथ नहीं हो सकता है, वो इंपॉसिबल है। देखो पहले, पहले का मतलब क्या है? पहले का मतलब यह है, सुनो, कि इनकम टैक्स अथॉरिटी या नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर ने पेनाल्टी इनिशिएट कर दिया है। कैसे? शोकॉज नोटिस भेज दिया है आपको, पेनाल्टी इनिशिएट हो चुकी है। अब ये कैसे पॉसिबल है सर? ये हो सकता है कि फेसलेस स्कीम अभी आई है 2021 में, हो सकता है आपने पहले से पेनाल्टी इनिशिएट कर दिया है, हो सकता है, is there a possibility? Income tax authority ने बोलो ना बेटा,
हाँ।
Yes sir.
अभी फेसलेस पेनाल्टी स्कीम का भी एक कट ऑफ होगा, बराबर, इस डेट से सब कुछ फेसलेस होना चाहिए। अब लेकिन जिसने पहले ही नोटिस इशू करके पेनाल्टी प्रोसीडिंग शुरू कर दिया है उसका क्या होगा? अरे पॉसिबिलिटी है या नहीं है ये एक?
Yes sir.
अब दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि अब तक पेनाल्टी शुरू नहीं किया है, लेकिन इनकम टैक्स अथॉरिटी क्या कर रहा है? रिकमेंडेशन दे रहा है, क्या करने की, कि भाई पेनाल्टी इस पे लगना चाहिए। तो ये दो पॉसिबिलिटी को पहले दिमाग में घुसेड़ो। आप इनकम टैक्स अथॉरिटी है, पहली पॉसिबिलिटी आपने क्या किया, पेनाल्टी इनिशिएट हो चुका है, शोकॉज नोटिस चला जा चुका है एसएससी को। दूसरी पॉसिबिलिटी अभी आप सोच रहे हो असेसमेंट खत्म नहीं हुआ है, खत्म नहीं हुआ असेसमेंट, असेसमेंट खत्म होने के पहले ही सोच खत्म करनी पड़ेगी तुमको, क्योंकि असेसमेंट खत्म हो गया फिर सोचोगे पेनाल्टी लगाने का तो वो पॉसिबल नहीं है। तो अब सोच रहे हो असेसमेंट एक दो महीने में खत्म होगा, उसके बीच में आप सोच रहे हो कि भाई इस पे पेनाल्टी लगाने का कि नहीं लगाने का, रिकमेंडेशन दे रहे हो आप, लगाओ इस पे। इन दोनों केस में अब आपको क्या करना पड़ेगा, भले आपने पेनाल्टी लगाना शुरू कर दिए या पेनाल्टी लगाने का सोच रहे हो, दोनों केस में आपको यह केस रेफर करना पड़ेगा किसको, नेशनल फेसलेस पेनाल्टी सेंटर को। आप अभी खुद से नहीं लगा सकते हो क्योंकि अब आपको अपना इंटरफेस एसएससी के साथ बंद करना पड़ेगा, ठीक है। किसको केस रेफर करना पड़ेगा, जल्दी बोलो बेटा, नेशनल फेसलेस पेन। पहले ये दोनों केस समझो, इन दोनों को इंडिपेंडेंटली पढ़ना है अपने को। पॉसिबिलिटी, पहली पॉसिबिलिटी यह है कि मैंने पेनाल्टी का शोकॉज नोटिस भेज दिया है, मतलब पेनाल्टी इनिशिएट हो चुकी है, इनिशिएट हो गई ना, चल साइड में बैठ, एनएफएससी को, एनएफपीसी को बोल, ठीक है। या मैं सोच रहा हूं लगाने का, आप सोच रहा है ना लगाने का, फिर भी एनएफपीसी को बोल। दोनों केस में अब तू चुपचाप बैठे रहे घर पे, सब एनएफएससी एनएफपीसी हैंडल करेगा। एनएफपीसी को मैंने बोल दिया, पॉइंट नंबर वन, पेशेंस रखना, ठीक है। ये दोनों को इंडिपेंडेंटली पढ़ना है, इसको इंडिपेंडेंटली, इसको इंडिपेंडेंटली। कुछ स्लाइड्स इसके ऊपर है, कुछ स्लाइड्स इसके ऊपर है, आधा डिस्कशन इसी के ऊपर टिका हुआ है हमारा पेनाल्टी का फेसलेस स्कीम। एनएफपीसी को मैंने बोल दिया भाई कि भाई आप देखो अभी क्या करना है। फिर एनएफपीसी के हाथ में, सर मैं ऑलरेडी उसकी पेनाल्टी प्रोसीडिंग चल रही थी तो, तो भी तो एनएफपीसी को बोलेगा, एनएफपीसी को बोलेगा, अभी पूरी तरीके से एनएफपीसी उसको संभालेगा। एनएफपीसी क्या करेगा, आपका केस असाइन कर देगा, केस असाइन करेगा, किसको असाइन करेगा, to a penalty unit. Penalty unit कौन होगा, जो एक्चुअल में पेनाल्टी का असेसमेंट, पेनाल्टी का जो आपका प्रोसीडिंग करेगा, जो जो पेनाल्टी प्रोसीडिंग जो नॉर्मली एओ करता था, पेनाल्टी यूनिट करेगा। Penalty unit is like assessment unit, is like like appeal unit, जो पूरा प्रोसीडिंग करता है, ड्राफ्ट ऑर्डर बनाता है। तो बहुत ध्यान से सुनना बेटा ये पॉइंट को, नहीं तो यहां पर आगे के कुछ पेजेस गड़बड़ हो जाएंगे, आप टेक्स्ट बुक पढ़ोगे तो दिमाग के ऊपर से चला जाएगा।
इनकम टैक्स अथॉरिटी पेनाल्टी के लिए शोकॉज नोटिस भेज दिया, हाँ भेज दिया, अच्छा काम किया, वापस से एनएफपीसी को बोल चल, अब एनएफपीसी करेगा सब कुछ, या भेजने का सोच रहा है, हाँ तो सोच रहा है तो भी एनएफपीसी को बोल, वो करेगा सब कुछ, अब तू कुछ कर मत, तेरे को नहीं करना है अभी कुछ, तेरे को केस ऑटोमेटिक एलोकेशन सिस्टम के थ्रू एलोकेट होगा किसी भी एसएससी का, वो तेरे को मालूम ही नहीं रहेगा किसका है। शैल आई गो अहेड बेटा, बोलिए।
Yes, sir.
ठीक है, अब ध्यान से सुनना, मैटर किसके पास चला गया? Penalty unit. अब पेनाल्टी यूनिट क्या करेगा? अब ये वाला केस हम लोग पहले पढ़ रहे हैं, बोर्ड पे देखना बेटा, ये वाला केस, ये ग्रीन वाला, ये ब्लू वाला बाद में पढ़ेंगे, आगे की स्लाइड्स में आएगा। ग्रीन वाले केस पे फोकस करो, ब्लू को छोड़ो। मैं इनकम टैक्स अथॉरिटी हूं, मैं एनएफएसी हूं, नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर। मैं क्या सोच रहा हूं, इस पे पेनाल्टी लगाना है मुझे, मुझे लगाना है। अबे मुझे भी लगाना है, तो अब मैं मैं खुद से कुछ नहीं कर सकता हूं। अब मुझे किसको बोलना पड़ेगा?
FAC.
किसको बोलना पड़ेगा? एनएफपीसी। एनएफपीसी किसको केस असाइन करेगा?
Penalty unit.
Penalty unit. अब ये सेकंड वाले केस को पहले हम लोग उठाएंगे, बाद में फर्स्ट वाला बाद में उठाते। पेनाल्टी यूनिट के पास केस चला जाएगा। पेनाल्टी यूनिट क्या करेगा? Where case is assigned to penalty unit, comma initiation of penalty proceeding is recommended. कहां से रिकमेंडेशन आया? यहां से recommendation. After examination of the material, penalty unit may decide to agree with the recommendation. Penalty unit अपना सब प्रूफ ऑफ कलेक्ट करेगा, देखेगा सारे रिकमेंडेशन और फिर डिसाइड करेगा to agree with the recommendation. और अगर अग्री करेगा रिकमेंडेशन से तो मुझे बताओ फिर क्या एक draft show cause notice of penalty unit भेजेगा एसएससी को? डायरेक्ट नहीं भेजेगा, एनएफपीसी के थ्रू भेजेगा। अरे बोलिए। और अगर डिसअग्री करेगा, डिसअग्री करेगा तो फिर रीजंस बता देगा कुछ डिसअग्री, और अगर डिसअग्री करता है तो फिर पेनाल्टी प्रोसीडिंग खत्म हो गई, वो लग ही नहीं सकती है। और अगर अग्री करता है इसके रिकमेंडेशन से तो फिर वो ड्राफ्ट शो कॉज नोटिस किसको देगा? एनएफपीसी को, और फिर एनएफपीसी अपना प्रोसीडिंग शुरू कर देगा। तो ये अभी मैंने सिर्फ सेकंड पॉइंट बोला है, पहला वाला नहीं बोला है। फर्स्ट वाले को तुम सोचो है नहीं दुनिया में, ऐसा सोचो, ठीक है। फर्स्ट वाले पे हम लोग दो स्लाइड्स के बाद बात करेंगे। तो ये पहला पेज समझना बहुत जरूरी है, आगे का बहुत आसान है, कुछ नहीं है उसके अंदर। कि मैं इनकम टैक्स अथॉरिटी हूं, मैं क्या सोच रहा हूं, मैं नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर हूं, मैं क्या सोच रहा हूं, मेरे को लग रहा है इस पे पेनाल्टी लगनी चाहिए, तो खुद से नहीं लगा सकता है अब तू। सेकंड वाला पॉइंट क्या करना, एनएफपीसी को बोल, एनएफपीसी तेरा केस असाइन करेगा पेनाल्टी यूनिट को, penalty unit will look into the matter and then will decide whether to impose the penalty. If they agree with your recommendation, then they will make a draft show cause notice, they will send the show cause notice to NFPC. Or if they disagree with your recommendation, means they don't want to impose the penalty, then tell, they will tell you the reasons why the penalty should not be imposed, and that reason will be given to NFPC. Is everyone clear with this page? Please beta.
Sir. Yes, sir.
अब बताओ एनएफपीसी के हाथ में क्या क्या हो सकता है? दो चीज, या तो एक ड्राफ्ट शो कॉज नोटिस, बोलिए, या तो रीजन हो सकता है for not imposing penalty, correct?
Yes sir. Yes
हाँ sir. Yes sir.
तो अब एनएफएससी एनएफपीसी क्या करेगा इसके बाद? ये स्टेप नंबर थ्री था, ये स्टेप नंबर थ्री के बाद step number four, NFPC after receipt of what? Draft show cause notice. Draft show cause notice कब बनाएगा पेनल्टी यूनिट? जब वो आपके रिकमेंडेशन से अग्री करेगा, और अगर डिसअग्री करेगा तो रीजन दे देगा भाई मैं क्यों डिसअग्री करता हूं। ये दोनों केस में एनएफपीसी क्या करेगा? Will serve a show cause notice as per the draft, calling upon assessee or any other person specifying the date and time to file the response. Obviously अब प्रोसीडिंग आगे बढ़ेगी, या एनएफपीसी क्या करेगा, बोलेगा no penalty will be initiated against you. NFPC बोलेगा नॉट इनिशिएट पेनल्टी। ये दो पॉसिबिलिटी बनती है, और क्या? Is everyone clear? Is everyone clear? बोलो। ये आपका इस पार्ट का डिस्कशन खत्म होता है, ठीक है। अब मैं सेकंड पार्ट की तरफ आता हूं, दैट इज ये पहला वाला पार्ट, पार्ट ए। अब इसको वापस से सोचो, पार्ट ए में क्या हो रहा है। मैंने तो ऑलरेडी असेसी को नोटिस भेज दिया था, हाँ ठीक है, ऑलरेडी भेजा था, उसको कचरे के डब्बे में फेंक दो। अब वापस से एनएफपीसी को बोलो और एनएफपीसी आपका केस असाइन करेगा, आप नहीं करोगे, आपका केस एनएफपीसी असाइन करेगा। तो अब ये फर्स्ट वाले केस को समझने की कोशिश करते हैं, कहां पर? इस पेज पर। हेडिंग पढ़ना बराबर से, where the case assign to penalty unit and the penalty is already initiated. Penalty already initiate कर दिया है किसने? नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर या तो इनकम टैक्स अथॉरिटी ने। उनको बोलो रुको, तुम तुम अपने हिसाब से मत करो, यहां पर सब कुछ इसके हिसाब से होगा। तो अब ध्यान से सुनना, एक एक स्टेप वाइज, ये बहुत इजी है, ऐसा कुछ बहुत खास नहीं है इसके अंदर। मुझे बताओ एनएफपीसी ने यहां पर केस असाइन कर दिया था पेनाल्टी यूनिट को? यहां पर बोलो प्लीज, पेनाल्टी यूनिट को केस असाइन किया था? बोलिए ना,
Yes sir.
केस असाइन कर दिया था, ठीक है। अब उसके आगे का स्टेप क्या होगा? Prepare draft show cause notice and send to NFPC. कौन सेंड करेगा? पेनाल्टी यूनिट। उसको केस असाइन हो गया और ड्राफ्ट बनाएगा। एनएफपीसी को नोटिस भेजा। देखो डायरेक्ट बात नहीं कर सकता वो, अगर डायरेक्ट बात करना होता तो फिर मैं क्या करता, पेनाल्टी यूनिट डायरेक्ट असेसी से बात मैं नहीं कर सकता हूं, वही तो प्रॉब्लम है, सब कुछ एनएफपीसी के थ्रू करना है। तो मैं ड्राफ्ट शो कॉज नोटिस बनाऊंगा, एनएफपीसी को भेज दूंगा, बस वही पुरानी कहानी है। एनएफपीसी किसको भेजेगा? असेसी और एनी अदर पर्सन, ठीक है, रिप्लाई करने के लिए। वो अपना रिस्पॉन्स फाइल करेगा और वो रिस्पॉन्स इसको दे देगा। इज एवरीवन क्लियर? मतलब जो काम मैं और आप साथ में कर सकते थे वो बीच में एक बंदे को बिठा के करो, और कुछ नहीं। मैं जो चीज आपसे डायरेक्ट पूछ सकता था मैं एनएफपीसी को बोलूंगा, एनएफपीसी आपको बोलेगा, आप एनएफपीसी को रिप्लाई करोगे, एनएफपीसी वो रिप्लाई मुझे दे देगा। और अगर आप, आप रिप्लाई नहीं भी देते हो तो भी एनएफपीसी मुझे इन्फॉर्म कर देगा कि भाई वो रिप्लाई नहीं दे रहा, आगे तेरे को जो करने का कर। अरे are you clear, shall I go ahead?
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, हाँ पेशेंस रखना, हम लोग करते हैं इसको रिकैप वापस से। अब मेरे को बताओ, अब पेनाल्टी यूनिट के पास पेनाल्टी प्रोसीडिंग शुरू हो चुकी है। अब पेनाल्टी प्रोसीडिंग्स में उसको इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन चाहिए कि नहीं चाहिए? डॉक्यूमेंट चाहिए कि जैसे असेसमेंट यूनिट में असेसी को, असेसिंग ऑफिसर को, दैट इज असेसमेंट यूनिट को इन्फॉर्मेशन डॉक्यूमेंट चाहिए था। जैसे अपील यूनिट में अपील अपील के प्रोसीडिंग्स में अपील यूनिट को डॉक्यूमेंट्स इंफॉर्मेशन चाहिए था, वैसे पेनाल्टी यूनिट में भी उसको बहुत सारा इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट्स चाहिए हो सकता है, ठीक है। जरा पेशेंस रखना अभी भी।
फिर से वही कहानी, फिर से वही। अभी बेसिक कॉमन सेंस है यार, पेनाल्टी यूनिट को कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, डॉक्यूमेंट चाहिए, वो डायरेक्टली असेसी से नहीं मांग सकता, वो एनएफपीसी को बोलेगा, यस और नो।
Sir.
Yes.
असेसी एनएफपीसी, एनएफपीसी असेसी को बोलेगा। बोर्ड पे मत देखो, पहले सुन लो। मैं हूं अपील पेनाल्टी यूनिट, आप हो असेसी, मैं अपील यूनिट, आप असेसी, मैं आपका प्रोसीडिंग कर रहा हूं, मेरे को आपसे कुछ चाहिए, मैं आपसे डायरेक्ट नहीं मांग सकता हूं, मैं एनएफपीसी को बोलूंगा, एनएफपीसी आपको बोलेगा, आप एनएफपीसी को रिप्लाई करोगे, एनएफपीसी मुझे देगा। Are you clear? ठीक है, अब इसको क्या क्या चाहिए भाई वो भी देख लेते हैं। He will request for obtaining information, documents etcetera from income tax authority और नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर और असेसी और एनी अदर पर्सन। अभी नीचे का पार्ट नहीं पढ़ना, अभी हम लोग सिर्फ पॉइंट नंबर ए पढ़ रहे हैं। तो इसने किस किस से इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट्स मांगा? इनकम टैक्स अथॉरिटी से, असेसमेंट सेंटर से, असेसी से, एनी अदर पर्सन। किसको बोलेगा? सेंट्रलाइज्ड बॉडी। इसने सेंट्रलाइज्ड बॉडी को बोला, सेंट्रलाइज्ड बॉडी नोटिस इशू करेगा, किसको? इन चारों लोगों को। क्लियर है? ये चारों लोग रिप्लाई करेंगे, बोलो यार।
हाँ।
Yes.
हाँ, और वो रिप्लाई फिर वो पेनल्टी यूनिट को दे देगा। ठीक है, अब इसको और एक मदद भी चाहिए। क्या मदद? देखो, second request for seeking technical assistance और कंडक्टिंग वेरिफिकेशन। टेक्निकल असिस्टेंस और वेरिफिकेशन के लिए उसको मदद चाहिए। ठीक है, अब मुझे बताओ टेक्निकल असिस्टेंस और वेरिफिकेशन यूनिट गवर्नमेंट ने कहां सेटअप किया है? गवर्नमेंट ने हर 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 प्रोसीडिंग के अंदर टेक्निकल और वेरिफिकेशन यूनिट सेटअप नहीं है क्या? तुमने असेसमेंट, तुमने सॉरी, क्या तुमने अपील के अपील के फेसलेस डिस्कशन के अंदर वेरिफिकेशन यूनिट, टेक्निकल यूनिट पढ़ा था क्या? बोलिए ना।
No.
वहां नहीं था, वहां रिव्यू यूनिट था, पेनाल्टी यूनिट था। टेक्निकल यूनिट और वेरिफिकेशन यूनिट हर जगह नहीं है, वो सिर्फ कहां पर है? पहले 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 फेसलेस स्कीम के अंदर। That is which one? That is only the assessment scheme. अरे यस और नो?
Yes.
तो यहां पर अभी अगर पेनाल्टी यूनिट को कुछ वेरिफिकेशन करवाना है ना, या कुछ टेक्निकल असिस्टेंस चाहिए ना, तो वो एनएफएससी को बोलेगा, और एनएफएससी किसको बोलेगा? देखो, क्योंकि इसके पास पावर है टेक्निकल यूनिट का। अरे दिख रहा है क्या? पेनाल्टी प्रोसीडिंग में सेपरेट टेक्निकल यूनिट नहीं है। अबे टेक्निकल यूनिट तो टेक्निकल यूनिट होती है, अब वो पेनाल्टी वाली हो या असेसमेंट वाली हो, चार टेक्निकल यूनिट बनाकर क्या मतलब है, तुम खुद सोचो। टेक्निकल यूनिट क्या बताएगा आपको? ट्रांसफर प्राइसिंग इस पे लगेगा कि नहीं लगेगा? अरे भाई वो असेसमेंट वाला टेक्निकल यूनिट हो या पेनाल्टी वाला हो तो सेम ही बताएगा ना, लगेगा कि नहीं लगेगा। अरे हाँ या ना?
Yes.
तो यहां पर यह चीज याद रखना, सेपरेट टेक्निकल यूनिट पेनाल्टी में नहीं है, सेपरेट वेरिफिकेशन यूनिट पेनाल्टी में नहीं है। तो अब अगर इसको कुछ वेरीफाई करना है, इसको कुछ टेक्निकल असिस्टेंस चाहिए, ये एनएफपीसी को बोलेगा। एनएफपीसी किसको बोलेगा? एनएफएसी को बोलेगा, क्योंकि एनएफएसी के कंट्रोल में टेक्निकल और verification. Is everyone clear with this?
सोमत, कृतिका, हाँ इसलिए इसलिए चालू करना मतलब बहुत बच गए तुम लोग 85 लेक्चर्स। पर्दे के पीछे क्या कर रहे हो कुछ पता नहीं चल रहा है। <laughs> अरे क्लियर है? तो देखो ये अगर उसको असेसी से कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, इनकम टैक्स अथॉरिटी से चाहिए, नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर से चाहिए, एनी अदर पर्सन से चाहिए, वो एनएफपीसी को बोलेगा, एनएफपीसी से इंफॉर्मेशन लेगा। अगर टेक्निकल यूनिट और वेरिफिकेशन यूनिट से कुछ चाहिए, पेनाल्टी सेंटर में कोई टेक्निकल वेरिफिकेशन यूनिट नहीं है, तुमको मदद लेनी पड़ेगी असेसमेंट सेंटर से। Are you clear? Shall I go ahead?
Yes, sir.
Yes sir.
ठीक है, हाँ अभी आगे बढ़ते। अभी यहां पर देखो, ये इसने इसको रिपोर्ट दिया, किसने? बोर्ड पे देखो, इसने इसको रिपोर्ट दिया, यहां टेक्निकल रिपोर्ट, वेरिफिकेशन रिपोर्ट दिया इधर से इधर, फिर वो इधर से इधर जाएगी, इधर से इधर जाएगी।
Yes sir.
हाँ, तो वो सब रिपोर्ट लेने के बाद वो लोग क्या करेंगे, ये क्या करेगा रिपोर्ट लेने के बाद? अभी कॉमन सेंस वाली बात है, वो अपना ऑर्डर ऑर्डर पास करेगा और क्या। What penalty unit will do after receiving the report? NFPC ने उसको रिपोर्ट सबमिट किया, किसको? पेनाल्टी यूनिट। अब वो रिपोर्ट के बेसिस पर डिसाइड करेगा कि इंपोज करने का पेनाल्टी कि नहीं करने का। ठीक है, अगर इंपोज करने का तो ड्राफ्ट ऑर्डर बनाओ, ड्राफ्ट ऑर्डर बनाओ और फिर बाद में आगे बढ़ो, और नहीं करना है तो खत्म करो, रीजन लिख दो और क्या। और ड्राफ्ट ऑर्डर किसको भेज दो? एनएफपीसी को भेज दो, और फिर एनएफपीसी फाइनल ऑर्डर बनाएगा। ठीक, तो यहां पर आपका प्रोसीडिंग खत्म नहीं होता है, सब्र करना, क्योंकि देखो हमेशा पिछले दो प्रोसीडिंग के अंदर भी क्या होता है, तुम खुद सोचो और जरा बताओ, सोचो अगर अगर याद है तो। पिछले दो प्रोसीडिंग के अंदर भी जब कोई भी यूनिट आपको ड्राफ्ट ऑर्डर देता है, किसको? सेंट्रलाइज बॉडी को, उसके बाद वो सेंट्रलाइज बॉडी डायरेक्टली उसको फाइनलाइज नहीं करती है। ठीक है, बराबर। अगर एसएससी के प्रेजुडिशियल है तो रुकेगी, यस और नो। और अगर उसको रिव्यू करना है तो वो रिव्यू भी करवा सकती है, यस और नो। वो डायरेक्टली फाइनलाइज नहीं करती, वो सामने वाला जो बोल रहा है उसको सुनती नहीं है डायरेक्टली। वैसे यहां पर भी अभी आगे का प्रोसीडिंग यही होगा कि रिव्यू यूनिट को भेजना चाहता है तो भेज सकता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो उस पर बात करेंगे, लेकिन अभी तक का हम लोग जो पॉइंट है पहले उसको हम लोग एड्रेस कर लेते हैं। ठीक है, ये आपका पहला पेज है, ये पूरा डिस्कशन यहीं पे टिका है। एक्चुअल में मैं इनकम टैक्स अथॉरिटी हूं या मैं नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर हूं। ठीक है, अब मेरे पास दो पॉसिबिलिटी है। मैं पॉसिबिलिटी नंबर टू के बारे में पहले बात करता हूं क्योंकि वो मैंने पहले लिखा है। मुझे लग रहा है पेनल्टी लगना चाहिए, तो तुझे जो भी लग रहा है तो तू क्या करेगा अभी, तू ये केस रेफर कर देगा एनएफपीसी को। ठीक है, तेरा केस एनएफपीसी को रेफर हो जाएगा। तुझे लग रहा है, तुझे लग रहा है, तू रेकमेंड कर रहा है कि पेनल्टी लगना चाहिए, तो तू एनएफपीसी को बोल खुद से मत लगा। एनएफपीसी एक अपील यूनिट को हैंड ओवर करेगा केस, अपील यूनिट डिसाइड करेगा कि तेरे रिकमेंडेशन से अग्री करने का कि नहीं अग्री करने का। अगर अग्री करने का तो, तो वो ड्राफ्ट शो कॉज नोटिस बनाएगा, और नहीं अग्री करने का तो वो क्या करेगा, वो पेनल्टी इंपोज नहीं करेगा। Is everyone clear with this? बोलो प्लीज बेटा।
अब क्लियर है?
Yes sir.
और वो ड्राफ्ट शोकॉज नोटिस बना के इसको भेज देगा, एनएफपीसी को भेज देगा, ठीक है। और एनएफपीसी फिर क्या करेगा, फाइनल शोकॉज नोटिस बनाकर आपको क्या दे देगा, आपको दे देगा और आपकी प्रोसीडिंग शुरू हो जाएगी। अब दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, पेनल्टी ऑलरेडी अगर मैंने इनिशिएट कर दिया है तो, तो भी देखो अभी सबर करना पड़ेगा। तू पेनल्टी इनिशिएट कर दिया तो भी तू पहले एनएफपीसी को बोल, एनएफपीसी को तू बोल देगा, हाँ बोल देगा। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद तेरा ड्राफ्ट शोकॉज नोटिस बनेगा, एनएफपीसी को जाएगा, एनएफपीसी असेसी से वो शोकॉज नोटिस भेजेगा, असेसी तेरे को एनएफपीसी को रिप्लाई करेगा और फिर वो यहां से आएगा। तो डायरेक्ट बात नहीं कर सकता, ठीक है। ऑलरेडी इनिशिएट कर दिया हूं सर मैंने, तो भी तू ऑलरेडी इनिशिएट कर दिया तो भी तू ड्राफ्ट शोकॉज नोटिस इसको भेज, ये इसको भेजेगा, ये इसको भेजेगा और फिर ये तेरे को रिस्पॉन्ड करेगा और उसके बाद में तो डिसाइड करेगा। क्या डिसाइड करो उसके बाद, उसके बाद तो डिसाइड करेगा देखो क्या करने का, आगे पेनल्टी लगाने का नहीं लगाने। अच्छा, प्रोसीडिंग के अंदर इंफॉर्मेशन चाहिए, डॉक्यूमेंट चाहिए तो, तो देख देखो अगर एओ से कुछ चाहिए, इनकम टैक्स अथॉरिटी से कुछ चाहिए, असेसी से कुछ चाहिए, एनी अदर पर्सन चाहिए, तो डायरेक्ट एनएफपीसी को बोले, एनएफपीसी एओ को बोलेगा या एसएससी को बोलेगा, वो रिप्लाई करेगा और फिर तेरे तक आ जाएगा। हाँ, अगर देखो टेक्निकल या वेरिफिकेशन यूनिट से कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए तो तुझे थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। तो एनएफपीसी को बोलेगा, एनएफपीसी एनएफएसी को बोलेगा, क्योंकि कोई यहां पर टेक्निकल और वेरिफिकेशन यूनिट जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। और वो लोग एक रिपोर्ट भेजेंगे और वो रिपोर्ट तेरे को देंगे लोग, और वो रिपोर्ट मिलने के बाद तू क्या करेगा, वो रिपोर्ट मिलने के बाद तो डिसाइड करेगा कि पेनल्टी लगाने का कि नहीं लगाने का। Is everyone clear with this? Shall I go ahead? अब एनएफपीसी के हाथ में ड्राफ्ट ऑर्डर आ चुका है, अब वो क्या करेगा, ड्राफ्ट ऑर्डर से वो तीन में से कोई एक चीज कर सकता है। What NFPC will do after receiving the proposed draft order. Draft order आ गया, क्या करेगा, वही फालतू नाटक जो पिछले दो केसेस में, एग्जामिन करेगा, उसको चेक करेगा और क्या करेगा, डिसाइड करेगा to pass penalty order as per the draft order. Penalty लगा दो ड्राफ्ट ऑर्डर के हिसाब से, ठीक है, उसको लग रहा है ड्राफ्ट ऑर्डर सही है, पेनल्टी लगा दो, या डिसाइड करेगा कि नहीं पेनल्टी नहीं लगना चाहिए। तो देखो यही दो पॉसिबिलिटी है, एनएफपीसी या तो पेनल्टी लगाएगा या तो नहीं लगाएगा। अब तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है, नहीं भाई उसको लग रहा है कि रिव्यू करना चाहिए, तो यहां पर एक पेनल्टी रिव्यू यूनिट है, उसको वो रिव्यू के लिए भेजेगा, ठीक है। अब अगर एक बार पेनल्टी रिव्यू यूनिट को भेजेगा तो मेरे को बताओ आगे का प्रोसीडिंग जो पिछले दो में पढ़ा था ना वैसा सिमिलर है, कैसे होगा बताओ। एक बार ड्राफ्ट ऑर्डर रिव्यू यूनिट के पास आ गया तो रिव्यू यूनिट क्या करती है उसका बताओ। दो पॉसिबिलिटी है रिव्यू यूनिट के पास, क्या दो पॉसिबिलिटी है बोलो। रिव्यू यूनिट के पास क्या दो पॉसिबिलिटी है,
कंफर्म।
या तो अग्री करेगा ड्राफ्ट ऑर्डर से, या तो दूसरा पॉसिबिलिटी क्या है,
Variation
Suggestion.
सजेशन देगा फॉर वेरिएशंस, यस और नो। पिछले दो केसेस में भी यही था, तो यहां पर भी वही होने वाला है, या तो अग्री करेगा या तो सजेशन वेरिएशन बोलेगा।
Yes sir.
तो साथ ध्यान से सुनना, यहां पे एनएफपीसी ने क्या कर दिया, असाइन कर दिया प्रपोज ड्राफ्ट ऑर्डर किसको, रिव्यू यूनिट को। क्लियर है? रिव्यू यूनिट के पास पहला पॉसिबिलिटी क्या है, it shall review the proposal of penalty unit and A agree with the proposal. अरे बोलो ना, प्रपोजल के साथ अग्री करेगा, बोलेगा ड्राफ्ट ऑर्डर जो भी है वो सब कुछ सही है, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और वो किसको इन्फॉर्म कर देगा? जिसने उसको रिव्यू यूनिट को भेजा था ये सब चीज। किसने भेजा था रिव्यू यूनिट को रिव्यू करने के लिए? एनएफपीसी ने, सेंट्रलाइज्ड बॉडी ने। और फिर एनएफपीसी क्या करेगा? प्रोसीजर फॉलो करेगा, कौन सा? ए और B of the previous page. मतलब एनएफपीसी डिसाइड करेगा कि to pass the order to impose penalty और to pass the order not to impose penalty. अरे आर यू क्लियर?
Yes.
ठीक है, ये दो चीज करेगा। बट दूसरा पॉसिबिलिटी भी तो है। क्या पॉसिबिलिटी है? रिव्यू यूनिट को दिया ही इसलिए जाता है कि कुछ पॉसिबिलिटी है कि रिव्यू यूनिट कोई चेंजेस भी कर सकता है उसमें। और रिव्यू यूनिट क्या देखता है यार कि असेसिंग जो ऑफिसर है उसने सब कुछ बराबर से अप्लाई किया है कि नहीं, सारे डिसअलाउंस बराबर किया है कि नहीं, जजमेंट बराबर लिया है कि नहीं, ये सब चीज चेक करता है। और क्या, वो पूरा चीज पूरे प्रोसीडिंग्स को रिव्यू करेगा, एक एक इनकम टैक्स के प्रोविजंस का एप्लीकेशन ठीक से हुआ है या नहीं हुआ है वो चेक करेगा। तो अब अगर मॉडिफिकेशन सजेस्ट करता है तो क्या होगा? What will NFSC do after receiving suggestion for modification from penalty unit? मैंने बहुत ही पेजेस में तोड़ा है इसको ताकि आसानी हो जाए, खिचड़ी नहीं बनाए उसको, नहीं तो एक ही पेज में बना दूंगा खिचड़ी, तकलीफ हो जाएगी अपनी को, भले थोड़ा बड़ा हो जाए बट वो समझ में आना जरूरी है यार। अब दो पॉसिबिलिटी थी, पहली पॉसिबिलिटी के review unit will agree to our our consideration, our propose draft, agree कर दिया तो मैटर क्लोज कर देगा, वो वापस मेरे को भेज देगा, मैं डिसाइड करूंगा कि मैं पेनाल्टी लगाने का है कि नहीं लगाने का, ए और बी के हिसाब से। अगर वो बोलता है नहीं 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 मैं अग्री नहीं करता हूं उससे, मैं मॉडिफिकेशन सजेस्ट करता हूं, तो फिर क्या करने का? अब रिव्यू यूनिट ने आपको मॉडिफिकेशन सजेस्ट किया तो ये खुद से कुछ काम नहीं करता, अपने को मालूम है। ये क्या करेगा, सेकंड पेनाल्टी यूनिट को केस असाइन कर देगा। याद है वहां पर भी ऐसी था, अरे यस और no,
Yes sir.
Yes.
Second penalty unit को केस असाइन कर दिया। अब केस किसके हाथ में चला गया? बोलिए, अरे बोलिए, केस किसके हाथ में चला गया?
Second
सेकंड पेनाल्टी यूनिट के हाथ में केस चला गया यार। अब सेकंड पेनाल्टी यूनिट क्या करेगा? What second penalty unit shall do after the case is assigned to it. ये सेकंड पेनाल्टी यूनिट यहां बैठा है, उसको बोला तू जरा रिव्यू कर। पहले वाले ने रिव्यू किया, बोलता है कुछ मॉडिफिकेशन है, ठीक है, तो तू जरा बराबर से देख। अब सेकंड पेनाल्टी यूनिट क्या करेगा? उसके बाद जो भी मटेरियल होगा ऑन रिकॉर्ड उसको कंसिडर करेगा, उसने जो सजेशन दिया है वो मॉडिफिकेशन के लिए वो कंसिडर करेगा, reasons recorded by penalty review unit कि क्यों उसने सजेशन दिया है वो रिकॉर्ड करिए। ऐसा क्यों दिख रहा है यार, कटा हुआ आधा आधा कट रहा है ना कंटेंट,
हाँ सर।
इस साइड का कंटेंट थोड़ा कट रहा है ना बेटा,
सर। हाँ सर।
एक सेकंड, थोड़ा सा इतना ही रखता हूं फिर मैं आज। अब नहीं ना, अब नहीं, अब अब नहीं कट रहा है शायद, या
नहीं, अब ठीक हो गया।
हाँ।
अभी भी कट रहा है, अब नहीं कट रहा है। पढ़ो मत कुछ भी, रुक जाओ।
तो सेकंड पेनल्टी यूनिट का आपका काम है, पहले पेनल्टी यूनिट ने सजेशन रिकमेंड किया है, तो अब उसको दूसरे यूनिट को बोला देख भाई तू एक बार, तो उसने सजेशन देखा पहले का क्या है, पहले ने क्या रीजन रिकॉर्ड किया है, उसके सामने क्या मटेरियल ऑन रिकॉर्ड है। अब वो ये तीन में से कोई एक चीज बोल सकता है, ठीक है। अब ये तीनों को आराम आराम से देखना। Point number A, in a case where the modification suggested by the penalty review unit are prejudicial to the interest of assessee, तो पहले वाले ने जो मॉडिफिकेशन दिया है ना वो असेसी के अगेंस्ट है। Then follow the entire procedure and prepare a revised draft order for imposing penalty. Entire procedure जब मैं बोलता हूं ना तो पूरा प्रोसीजर स्टार्ट से फॉलो करने का, स्टार्ट से पूरा पूरा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा। फिर से ड्राफ्ट नोटिस भेजना पड़ेगा, वो रिप्लाई करेगा, फिर वो रिप्लाई भेजो, फिर वो रिप्लाई लो, पूरा प्रोसीजर वापस से करना पड़ेगा। Second possibility, in a case where the modifications are not prejudicial to the interest of assessee, interest of assessee के लिए प्रेजुडिशियल नहीं है, then prepare revise draft order for imposing penalty, फिर एक रिवाइज ड्राफ्ट ऑर्डर बनाएगा, पेनल्टी इंपोज कर देगा। या तीसरा ये भी प्रपोज कर सकता है कि अब तक जो भी हुआ सब गलत है, मतलब पिछला पेनल्टी यूनिट भी गलत है, पिछला रिव्यू यूनिट भी गलत है, इस पे तो पेनल्टी का सवाल ही नहीं उठता है, इस पे तो पेनल्टी ही लग सकती है, ये भी प्रपोज कर सकता है। तो पहली पॉसिबिलिटी वो क्या प्रपोज कर सकता है कि जो पिछले ऑफिसर ने सजेशन दिया है ना, किसने, इसने इसने जो सजेशन दिया है ना यहां पर, ये सजेशन ये prejudicial to the interest of assessee है। हाँ ठीक है, अगर वो prejudicial to interest of assessee है तो उसको फिर से शो कॉज नोटिस भेजो, पूरा प्रोसीडिंग फॉलो करो। ये prejudicial to interest of assessee नहीं है तो फिर क्या करो, रिवाइज ड्राफ्ट ऑर्डर बनाओ, इंपोज करो पेनल्टी, मैटर क्लोज करो। या तीसरा बोल सकता है कि इस पे तो पेनल्टी लगी नहीं सकती, ये तो पूरा प्रोसीडिंग ही फेक है, गलत है, वो भी बोल सकता है। ये सब करने के बाद वो क्या करेगा, सेंड सच ऑर्डर और reasons to what NFPC, that is national faceless penalty centre को ये भेज देगा। ये भेजने के बाद नेशनल फेसलेस पेनल्टी सेंटर क्या करेगा, नेशनल फेसलेस पेनल्टी सेंटर ये सॉरी ये किसको भेज रहा है, यहां से देखो ये कौन भेज रहा है, ये ये सब कौन भेज रहा है, ये second penalty unit national faceless penalty centre को भेज रहा है। तो सेकंड पेनल्टी यूनिट ने नेशनल फेसलेस पेनल्टी सेंटर को ये भेजा और एक बार इसके हाथ में ये आ गया तो ये क्या करेगा, अपना फाइनल ऑर्डर पास करेगा, असेसी के ऊपर एक कॉपी सर्व करेगा। फाइनल ऑर्डर में कुछ भी हो सकता है, या तो पेनल्टी लग रही है या पेनल्टी नहीं लग रही है, जो भी है आपको ऑर्डर पास करके ही बोलना पड़ता है। पेनल्टी लगाना है तो भी ऑर्डर पास करो, पेनल्टी नहीं लगाना है तो भी ऑर्डर पास करो, और ये फाइनल ऑर्डर पास करेगा, यहां पर आपकी प्रोसीडिंग खत्म हो जाएगी। Is it clear? तो ये पेनल्टी प्रोसीडिंग कोई बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड गवर्नमेंट ने नहीं बनाई है। जो असेसमेंट प्रोसीडिंग थी ना वो कॉम्प्लिकेटेड थी, उसमें तीन अलग अलग किस्म के ड्राफ्ट थे, रिवाइज ड्राफ्ट, फाइनल ड्राफ्ट और एक normal draft. Is it clear? Now as I have told you बेटा, ध्यान से सुनना प्लीज, बहुत ज्यादा ध्यान से। As I have told you कि गवर्नमेंट ने अब पूरा नया सेक्शन लाया 12 AB, 12 double A government ने बोला पहले फर्स्ट अप्रैल 2020 से ट्वेल्व डबल ए नॉट एप्लीकेबल, फिर उसको एक्सटेंड किया और जून किया, फिर जून से सितंबर किया, फिर सितंबर से अभी अप्रैल कर दिया, ठीक है। तो अब फर्स्ट अप्रैल 2021 से twelve double A is not applicable, मतलब व्हाट इज एप्लीकेबल वन फोर 2021 से व्हाट इज एप्लीकेबल इज ट्वेल्व ए बी, ठीक है, नया सेक्शन एप्लीकेबल है। अब फर्क क्या है दोनों में? फर्क भयंकर है, भयंकर, कोई माइनर फर्क नहीं है, बहुत फर्क है। मतलब ट्वेल्व डबल ए में जो भी प्रोविजन है वो सब ट्वेल्व ए बी में एप्लीकेबल है, बट ट्वेल्व ए बी में बहुत एक्स्ट्रा चीज है, ठीक है। अब क्या एक्स्ट्रा चीज है? लास्ट ईयर भी मैंने पढ़ा दिया था इन लोगों को, बेचारों को, बेचारों को क्या उनको नॉलेज ही मिला उससे, मैंने दोनों पढ़ाया था लास्ट ईयर भी, ये साल भी दोनों पढ़ा रहा हूं, भरोसा नहीं ये साल भी एक्सटेंड कर दे, भरोसा नहीं, बट शायद नहीं होना चाहिए, अभी बहुत हो गया एक्सटेंड, एक साल से तो एक्सटेंड हो गया, अभी और कितना है, फिर लाया क्यों जब इतना ही एक्सटेंड करना है तो। अब ये नया सेक्शन क्या बोलता है सुनो, जबरदस्त पॉइंट्स बोलता है, एक से एक पॉइंट। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट ये बोलता है कि ये जो अब नया रजिस्ट्रेशन होने वाला है ये सब कुछ ऑनलाइन होने वाला है, एवरीथिंग विल बी ऑनलाइन। आपको एप्लीकेशन ऑनलाइन अपलोड करना है, रजिस्ट्रेशन भी ऑनलाइन ग्रांट किया जाएगा, ठीक है। तो कोई फिजिकल फॉर्म वॉर्म यहां पर देना नहीं है, ठीक है, ये पहली चीज है। तो ये एक प्रोसीजरल एस्पेक्ट में चेंज आया है। दूसरी चीज सुन लो अच्छे से, जितने भी एग्जिस्टिंग ट्रस्ट है, एग्जिस्टिंग ट्रस्ट मतलब हाँ बेटा जो कहां रजिस्टर्ड है, ट्वेल्व डबल ए। सुन लो, जितने भी एग्जिस्टिंग ट्रस्ट है पूरे देश में जो ट्वेल्व डबल ए में रजिस्टर्ड है, उन सबको वापस से रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन देना पड़ेगा to get registered under twelve AB. Double मेहनत। जितने भी रजिस्ट्रेशन है, जितने भी ट्रस्ट रजिस्टर्ड है ऑलरेडी, उनको क्या करना पड़ेगा बेटा, बोलो बोलो ना, एग्जिस्टिंग ट्रस्ट को क्या करना पड़ेगा, अप्लाई फॉर व्हाट, ट्वेल्व एबी। अरे क्लियर है? और अब जो रजिस्ट्रेशन मिलेगा ना तुमको ट्वेल्व एबी में, that will be valid for maximum five years. अब टाइम लिमिट डाल दिया गवर्नमेंट ने। मुझे बताओ ट्वेल्व डबल ए में कोई टाइम लिमिट था कि रजिस्ट्रेशन कितने साल के लिए देगा सीआईटी? बोलो।
नो।
वो मैंने बोला था आपको जिंदगी भर मिलेगा, गलत काम जब तक नहीं करोगे तब तक कंटिन्यू रह सकता है, बराबर। लेकिन अब जो एग्जिस्टिंग ट्रस्ट है उनको भी क्या करना पड़ेगा, फिर से एप्लीकेशन देना पड़ेगा। फिर से एप्लीकेशन दो, फिर से एप्लीकेशन देने के बाद सब लोग फिर से रजिस्टर हो। और ये रजिस्ट्रेशन अभी आपके लिए कितने साल के लिए एप्लीकेबल है, जल्दी बोलो बेटा, पांच साल। क्लियर है? थर्ड पॉइंट डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया, अभी एक एक पॉइंट के अंदर घुसूंगा मैं, देखो तुम। थर्ड पॉइंट बढ़ू क्या थर्ड पॉइंट की तरफ, बोलिए बेटा।
Yes sir.
थर्ड पॉइंट, अगर मैं पहले रजिस्टर्ड नहीं था, मैं पहली बार जा रहा हूं, न्यू है, मैं न्यू हूं, ठीक है, क्या हूं मैं? न्यू ट्रस्ट हूं, मैं पहले कभी रजिस्टर्ड नहीं था, मैं अभी पहली बार रजिस्ट्रेशन के लिए जा रहा हूं, ठीक है। तो सुन
कॉल करेल संध्याकाळी.
देवेंद्र, आवाज बंद कर तेरी,
नंतर करतो मी एवढं.
देवेंद्र आवाज बंद कर। अगर मैं नया ट्रस्ट हूं, मैं पहली बार रजिस्ट्रेशन के लिए जा रहा हूं, तो सुनो, एक नया रूल लाया गवर्नमेंट ने, क्या पता है कि अगर तुम नया ट्रस्ट हो ना तो तुमको पहले तीन साल का प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन देंगे। क्या देंगे? और तुम्हारे को चेक करेंगे, चेक करेंगे बराबर काम करता है क्या, और अगर फिर लगेगा कि हाँ बराबर काम करता है तो फिर फाइनल रजिस्ट्रेशन देंगे। Did you understand? Did you understand?
Yes.
तो तैयार हो तुम लोग इस सेक्शन के लिए? Shall we start? बहुत मेहनत करके लाया हूं मैंने अपनी तरफ से, बताऊंगा क्या मेहनत है, पूरी डायरी बना के लाया हूं अभी, वो डायरी में से एक एक चीज आपको देख के लिखाऊंगा मैं, क्योंकि मुझसे भी गलती हो सकती है डेट्स लिखने में, इसलिए मैं पहले मेहनत करके आऊं। वर्क। Shall we start?
Sir.
Yes sir.
तो सुनो, अभी मैं प्रोविजन बताने जा रहा हूं। प्रोविजन को मैंने ऐसे डब्बे में डाला हूं, ठीक है, पूरा बॉक्स बना के लाया हूं, दिख रहा है? उसके बावजूद भी मैं हर एक पे एग्जांपल लिखाऊंगा। 12AB has been inserted with effect from 1st April 2021. I don't know further extension आएगा क्या, but as of now 1st April 2021, all charitable institution which are currently registered under 12AA are required to apply for a fresh registration under 12AB. मतलब ये बहुत मेहनत वाला काम है क्या नहीं बेटा? हाँ, देश में हजारों रजिस्ट्रेशन होंगे, सबको वापस करो। Likewise, all new entities which want exemption under 11 and 12 are required to apply for registration under 12AB. The process for registration for new and existing charitable trust will be completely electronic, under which a unique registration number shall be issued to all new and existing charitable trust. Moreover, new institutions which are yet to start their charitable activity will get provisional registration for 5 years. ये बेसिक आइडिया था, बेसिक आइडिया, डिटेल नहीं है, डिटेल यहां पर है, पहले हेडिंग्स पढ़ लो। ये अलग अलग कैटेगरी है। Time limit for uploading registration application, मतलब आप एप्लीकेशन कब तक दोगे, एप्लीकेशन कौन से सेक्शन में देते हो बेटा? ट्वेल्व ए में, बोलो,
Yes.
ठीक है, तो एप्लीकेशन ट्वेल्व ए में ही दोगे, लेकिन अभी अभी आप अपलोड करोगे, पहले आप फिजिकली देते थे। फिर कब रजिस्ट्रेशन आपको मिल जाएगा, एक बार एप्लीकेशन दे दिया तो रजिस्ट्रेशन कब तक मिल जाएगा आपको, ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, उसका टाइम लिमिट है। और फिर कौन से साल से आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, ठीक है, क्लियर है?
पहले हेडिंग तो समझो और फिर कितने साल के लिए एग्जेम्पशन मिलेगा। क्लियर है?
हाँ।
हेडिंग्स क्लियर है? तो चलो एक एक करके कैटेगरी पढ़ते हैं। पहला कैटेगरी क्या है? Existing trust which are registered under 12A और 12AA। पहले 12A में भी रजिस्ट्रेशन मिलता था, 12A में बहुत पहले 2008 तक। 12A और 2008 के पहले जो रजिस्टर्ड हुआ है वो 12A में, 2008 के बाद 12AA। Existing trust which are registered under 12A और 12AA on और बिफोर 31 मार्च 2021। ठीक है, ये डेट क्यों ले रहा हूं मैं? क्योंकि नया सेक्शन कब से एप्लीकेबल है बेटा?
First April twenty.
First April twenty one.
ठीक है, तो अब जो एग्जिस्टिंग ट्रस्ट है मुझे बताओ, ये एग्जिस्टिंग ट्रस्ट वालों को भी एप्लीकेशन देना पड़ेगा?
हाँ।
बोलो ना। तो कब तक एप्लीकेशन देना है उनको? देखो, ऑन और बिफोर
Thirty
थर्टी जून। अब ये डेट कैसे आई मैं वो बताता हूं, मैं टेक्निकली कहां से आई वो डेट बताता हूं आपको, ठीक है? तो आप बोलोगे डेट कहां से आ गई सर, मैं बताता हूं, प्रोविजन के अंदर लिखा है where the trust or institution is registered under 12AA or 12AB, then within 3 months from the date on which this clause has come into force. बताओ ये क्लॉज कब आया फोर्स में, ये प्रोविजन कब आया?
first April twenty.
फर्स्ट अप्रैल। तो वहां से तीन महीने के अंदर आपको क्या करना है, एप्लीकेशन दे देना है। चेक करो, Notwithstanding anything containing clause A and A, A to AB, the person in receipt of income has made an application in prescribed form, blah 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 blah, where the trust is existing trust within 3 months from the date on which this clause has come into force. समझ में आया बेटा कि ये मैं थर्टीएथ जून तक कैसे पहुंचा? बोलो ना बेटा।
Yes.
तो हर एक का यहां पर प्रोविजन है, डब्बा नहीं है, गवर्नमेंट डब्बा नहीं देती है, गवर्नमेंट प्रोविजन देती है, अपन ने उसको सिंप्लीफाई करके डब्बा बनाया। क्लियर है? हाँ, तो मैं डायरेक्ट डब्बे से ही पढ़ रहा हूं, ठीक है।
Yes.
प्रोविजन आप पढ़ सकते हो, कोई टेंशन नहीं, आपको हर एक पॉइंट क्लियर होएगा उसके बाद, लेकिन डायरेक्ट प्रोविजन पढ़ूंगा ना बहुत तकलीफ हो जाएगी, समझ में नहीं आएगी चीजें। तो मुझे बताओ जो एग्जिस्टिंग ट्रस्ट है उनको कब तक एप्लीकेशन देना है? थर्टीएथ जून 2021 तक, बराबर? बढ़ो आगे बेटा, प्लीज आज थोड़ा सा आंसर कर दो बेटा, प्लीज थोड़ा सब लोग यार।
Yes sir.
एप्लीकेशन दे दिया, अभी एप्लीकेशन देने के बाद सेकंड कॉलम क्या है, कब तक रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, कब तक मिलेगा? सपोज जून में एप्लीकेशन दिया तो बताओ रजिस्ट्रेशन कब तक मिलेगा?
Thirtieth September.
थर्टीएथ सितंबर तक मिल जाएगा? बोलो ना बेटा।
Yes.
तो जो टाइम लिमिट पहले छह महीना थी अभी वो कितनी हो गई? तीन महीना हो गई है, बराबर?
Yes.
ठीक है। अब ये वाला कॉलम क्या बोलता है, कौन से साल से एग्जेम्पशन मिलेगा, बराबर? बराबर।
Yes.
From the AY from which such trust or institution was earlier granted registration. तो कौन से साल से रजिस्ट्रेशन मिलेगा, एग्जेम्पशन मिलेगा? फाइव ईयर कहां से काउंट होएगा? फाइव ईयर छोड़ो, कौन से साल से एग्जेम्पशन मिलेगा? ऑब्वियसली तुमने जो पहले रजिस्टर किया था तब से मिलेगा ना।
Yes, sir.
अरे बोलो ना भाई, पहले, अरे ऐसा तो नहीं है कि पहले साल का एग्जेम्पशन मना कर देंगे। पहले ऑब्जेक्टिव समझो, ये कैसा ट्रस्ट है भाई,
Yes, sir.
ये पहले भी तो एग्जेम्पशन एंजॉय करता होगा ना,
Yes.
तो उसका फाइव ईयर कहां से काउंट होएगा? पहले से काउंट होएगा, ठीक है, पहले से काउंट होएगा जब से रजिस्ट्रेशन हो चुका है उसका, ठीक है। Now last but not, validity of registration five years from the AY from which such trust or institution was earlier granted registration, तब से उसको एग्जेम्पशन मिलेगा, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और अब कब तक एग्जेम्पशन मिलेगा? पांच साल के लिए उसको एग्जेम्पशन मिलेगा। अब सुनो जरा, अब यहां पर AMENDMENT आया कुछ, फिर से AMENDMENT लाया। मुझे बताओ, जो थर्टी फर्स्ट मार्च तक ट्वेल्व ए या ट्वेल्व डबल ए में रजिस्टर्ड था, उनको थर्टी जून तक एप्लीकेशन अपलोड करना था, बोलो ना,
Yes.
बराबर। अब मेरे को आप बताओ, अप्रैल और मई में अपने देश में क्या आतंक मचा था सबको पता है ना?
Yes.
हाँ sir.
हाँ, चार लाख केस आ रहे थे रोज, चार लाख। बिल्डिंग के नीचे उतरने में भी लोग डर रहे थे, हाँ या ना?
Sir.
बोलिए।
Yes, sir.
तो गवर्नमेंट ने इस डेट को दो महीने और बढ़ा दिया है, and this date is now thirty first August. तो ये डेट अगर दो महीने से बढ़ जाएगी तो मुझे बताओ ऑटोमेटिकली ये डेट भी दो महीने से बढ़ जाएगी,
Sir.
Yes, sir.
ठीक है। तो अब ये पूरे सिनेरियो को हम लोग लिखते हैं अपने शब्दों में, ठीक है। केस वन, अब मैं लिखूंगा तब आप मेरे को मदद करना। Point number one, make application till, बताओ विच डेट, ये एग्जिस्टिंग ट्रस्ट है, हाँ, टिल, बेटा निकल जाएगा मुझसे कुछ गाली वाली, नहीं नहीं, मैं थर्टी थर्टी जून लिखता हूं मैं, ठीक है। फिर क्या लिखता हूं, टू मंथ्स ऐड करता हूं, ठीक है, ताकि आपको क्लैरिटी दे। उस हिसाब से क्या आएगा, thirty first August two thousand twenty one. Clear है? बोलो ना।
Yes sir.
फिर ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन, ठीक है, रुक जाओ अभी आंसर मत देना। If Application made in से अगस्त 2021, तो कब तक रजिस्ट्रेशन मिलेगा? ये सब लास्ट डेट्स हैं, थर्टीएथ 2020, ये भी लास्ट डेट है, बराबर, ठीक है।
Thirtieth November. Thirtieth November.
अब एक बार मैं प्रोविजन पढ़वा भी देता हूं आपको, चाहिए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये एप्लीकेशन का सेक्शन है, पढ़ते। Notwithstanding anything contained in clause A to AB, the person in receipt of income has made an application, has made an application, has made an application in prescribed form and manner to the principal commissioner or commissioner for registration of the trust, has made an application where the trust or institution is registered under 12A or under 12AA within 3 months from the date on which this clause has come into force. This clause has come into force on 1st April, वहां से 3 महीना 30th जून, लेकिन उसमें और 2 महीने का एक्सटेंशन हो गया तो 31st August. Is everyone clear with this?
Yes.
Yes, sir.
ठीक है, अब हम लोग देखेंगे 12AB में हमको रजिस्ट्रेशन कितने साल के लिए मिलेगा और कब से मिलेगा। ठीक है, वो कहां लिखा गया है? 12AB में। पढ़ू मैं? The principal commissioner और commissioner on receipt of application under clause AC of subsection 1 of 12A shall, where the application is made under sub clause 1. What is application under sub clause 1? बेटा देखो इस तरीके से रीड करना है। सब क्लॉज 1 ये वाला एप्लीकेशन है, मतलब सब क्लॉज 1 में एग्जिस्टिंग ट्रस्ट वाला एप्लीकेशन है। मैं इंटरप्रिटेशन सिखा रहा हूं एक एक चीज के अंदर घुस के, नया सेक्शन है। सब क्लॉज 1 में एग्जिस्टिंग ट्रस्ट का एप्लीकेशन है ना बेटा। चलो देखते फिर उनके लिए क्या बोलता है law. Where the application is made under sub clause 1 of the said clause, pass an order in writing registering the trust or institution for a period of how many years? कितने साल के लिए रजिस्ट्रेशन मिलेगा बेटा? बेटा बोल दो ना प्लीज।
Nine.
5 साल के लिए, ठीक है।
Five.
हाँ, तो अब मैं आपको एक एक चीज का सोर्स बता रहा हूं। 12A क्या बता रहा है? 12A क्या एप्लीकेशन कब तक देना है, बराबर।
Yes.
12AB क्या बता रहा है कि एप्लीकेशन देने के बाद रजिस्ट्रेशन कितने साल के लिए मिलेगा, बराबर।
Yes.
अब एक और चीज भी तो बोलना पड़ेगा ना इसको कि एप्लीकेशन देने के बाद रजिस्ट्रेशन मिलने के बाद एग्जेम्पशन कौन से साल से मिलेगा? अरे हाँ या ना? देयरफॉर एग्जेम्पशन कौन से साल से मिलेगा सर, बता रहा हूं, एक सेकंड रुक जाओ, इस डब्बे के अंदर देखना, ये वाला चीज अभी अपन ने 12A में देख लिया, बराबर। प्लीज कंफर्म, अरे बोलो ना भाई। अरे भाई मैंने तो ना, मैं प्रोविजन नहीं दिखाऊंगा, मैं डब्बे से बोलूंगा डायरेक्ट। प्लीज कंफर्म करो आप लोग। ये वाला चीज देखा अभी आपने 12A में?
Yes.
हाँ, ये वाला चीज अभी आपने देखा 12AB में?
Yes. Yes.
हाँ, अब ये कितने टाइम के अंदर रजिस्ट्रेशन देगा वो 12AB सबसेक्शन 3 में लिखा है, दिख रहा है यहां पर, सबका रेफरेंस दिया मैंने। अब 12AB सबसेक्शन 3 किधर है? सबसेक्शन 3 इधर है। The order under sub clause A, the order under clause A sub clause 2 and clause C of subsection 1 shall be passed in such form and manner as may be prescribed before expiry of period of 3 months, 6 months and 1 month. तो अभी अपन कौन सा पॉइंट पढ़ रहे हैं बेटा? सब क्लॉज ए वाला पॉइंट पढ़ रहे हैं। हाँ,
Yes.
इसका ऑर्डर कितने टाइम में पास होगा वो देखो इधर लिखा है, पढ़ो। Shall be pass sub clause A, sub clause B, sub clause C. Sub clause A का ऑर्डर कितने टाइम में पास होगा देखो। अरे दिखता है कुछ अंधो, इतनी मेहनत करके वो डब्बा बनाए। अरे भाई बोलो ना, अरे बेटा कम से कम कंफर्मेशन तो दे दो, एहसान कर दो मुझ पे।
Yes, sir.
अरे भाई ये पॉइंट कहां से आया, समझ में आया? आप पूछोगे बाद में सर ये सब कहां से लिखे आपने, तो बता रहा हूं मैं आपको। सबसेक्शन 3 में लिखा है, यहां देखो क्लॉज ए का ऑर्डर 3 महीने में पास होना चाहिए,
Yes, sir.
Yes.
बराबर। एक आखिरी चीज सर, एग्जेम्पशन कौन से साल के लिए मिलेगा वो किधर लिखा है बोलो। Second proviso to 12A subsection 2, बराबर। 12A सबसेक्शन 2, ठीक है। सेकंड प्रोवाइजो टू, एग्जेम्पशन कब से मिलेगा सर हमको? तो 12A पढ़ना पड़ेगा उसके लिए। ये 12A है, हाँ ये नया 12A है, इसका सबसेक्शन 2, एग्जेम्पशन कब से मिलेगा मुझे, ठीक है, जरा ध्यान से देखना इसमें। ये देखो, provided that the provision of 11 and 12 shall apply. 11 and 12 मतलब exemption shall apply to a trust or institution where the application is made. अपना सब क्लॉज 1 है,
Yes.
Yes.
from the AY from which such trust or institution was earlier granted registration. समझ में आया बेटा? यहां से आ रहा है ये वाला डब्बा।
Yes, sir.
अरे समझ आया? सबका हिसाब घुमा के रखा है, इसलिए सबका रेफरेंस दिया हूं। और आप प्रोविजन नहीं पढ़ सकते हो एग्जाम के दिन, ये डब्बे के हिसाब से और जो बोर्ड पे मैं लिख रहा हूं ना उसी हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा चीजें। Did everybody understand this?
Yes, sir.
ठीक है, हाँ।
Yes.
नाउ द रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करो सेंटेंस मेरा जो पूछ रहा हूं अभी, will be valid for how many years?
Five.
5 years.
Sir, five years.
ठीक है, अब इसमें गवर्नमेंट ने गड़बड़ कर दी है, मैं बता रहा हूं क्या गड़बड़ है, इस पॉइंट में गड़बड़ है। अब मैं बताऊं इसमें क्या गड़बड़ है। हाँ, अगर मेरा ट्रस्ट है ना, सुनो, अगर मेरा ट्रस्ट 3 साल पुराना है ना, अगर 3 साल पुराना, तो ये पॉइंट वैलिड है। भी बहुत आगे का सोच रहा हूं मैं, ये इंस्टीट्यूट का बाप भी नहीं सोच पाएगा, लिख के देता हूं मैं। उन्होंने तो डाला भी नहीं सेक्शन, डाल सकते थे अगर डालना चाहते तो एग्जाम के लिए, लेकिन नहीं डाला उन्होंने, इसको डेफर कर दिया, बोलो छोड़ो गवर्नमेंट ने डेफर किया हम भी डेफर कर देंगे। कितना कॉम्प्लिकेटेड सेक्शन बना के रखा है। अब यहां पर क्या बोल रहा है मालूम है, एग्जेम्पशन कब से मिलेगा, टाइमिंग देखो एग्जेम्पशन की, लिखने के समय थोड़ा सोचते नहीं है लोग, लिखने के समय कुछ भी लिख देते हैं मुंह खोल के। From the AY from which such trust और institution was earlier granted exemption. ये 5 साल किधर से काउंट होएगा ना, वो लॉ में कहीं नहीं लिखा है, तुमको जितना चेक करना है ना चेक कर लो। यहां पे सिर्फ ये बोलता है कि 5 साल के लिए तुमको रजिस्ट्रेशन मिलेगा, ठीक है। ये देखो, you will be getting registration for a period of 5 years, बराबर
Yes.
बराबर। अब ये 5 साल किधर से काउंट होएगा, इधर तो नहीं लिखा है बेटा, बोल दो ना प्लीज,
Yes, sir.
इधर नहीं लिखा है, बराबर। अच्छा, तो उसके लिए मेरे को इधर ही आना पड़ेगा, ट्वेल्व ए के अंदर, ट्वेल्व ए के अंदर ये जो प्रोवाइजो घुसेड़ा है इन्होंने, ठीक है, ये क्या बोलता है, एग्जेम्पशन कहां से मिलेगा, provided that blah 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 जो भी है, where the application is made under clause 1 from the AY from which such registration was earlier granted, बराबर, तब से मिलेगा तुमको ये रजिस्ट्रेशन, एग्जेम्पशन तब से मिलेगा, बराबर। अब यहां पर एक चीज की क्लैरिटी नहीं है कि ये 5 साल कहां से काउंट होएगा, तुमको कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला?
Yes.
एब्सोल्यूट क्लैरिटी नहीं है, तुमको जितना पढ़ना है पढ़ लो। अच्छा, अगर आप ये बोलोगे कि 5 साल वहीं से काउंट होएगा जहां से ये, ये शुरू होता है, बराबर, तो फिर मेरा सवाल ये उठेगा कि 3 साल पुराना ट्रस्ट है ना अगर, तो समझ में आता है कि 3 साल पुराना ट्रस्ट है तो ये 5 साल कैसे काउंट होएगा, पहले का 3 साल आगे का 2 साल। लेकिन अगर 15 साल पुराना ट्रस्ट है और आप बोलते हो ये 5 साल पहले वाले साल से चालू होएगा, तो 5 साल तो वो पहले 15 साल के 5 साल में ही एक्सपायर हो गया। I don't know whether you got this point और नॉट. क्वेश्चन समझ में आया मेरा क्या है
हाँ.
कि भाई ये 5 साल का पहला साल कौन सा है बताओ हमको, ठीक है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं मालूम, हम लोग कॉमन सेंसेस का आंसर निकाल रहे हैं। हम लोग कॉमन सेंसेस का आंसर क्या बोल रहे हैं, first year of exemption will be what, financial year 21-22। कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला बेटा? वही होना चाहिए ना बेटा, और क्या हो सकता है बेटा? पहले मेरे को कंफर्मेशन दो, did everybody understand this? Government देखो ये मुंह खोल के बोल देती है कि तुमको रजिस्ट्रेशन 5 साल के लिए मिलेगा। मैं बोला सही बात है, मैं बोला एग्जेम्पशन किधर से चालू होएगा वो भी बताओ। गवर्नमेंट बोलती है वो पहले से चालू होएगा, रजिस्ट्रेशन पहले से चालू। मैं बोला रजिस्ट्रेशन कभी से चालू होएगा वो मत बोलो, एग्जेम्पशन कभी से मिलेगा वो बताओ। अरे बेटा did you understand?
उस पर लॉ बहुत साइलेंट है।
हाँ sir.
अगर मैं ये सोचूं कि रजिस्ट्रेशन जब से मिलता है एग्जेम्पशन भी तभी से ही मिलेगा, तो अगर मेरा 10 साल पुराना ट्रस्ट है तो 5 साल तो पहले ही एक्सपायर हो गया।
Yes sir.
I hope you understood the point. Therefore the most logical answer is this. भर भर के इस पे AMENDMENT आएंगे, देखना तुम, लाना ही पड़ेगा इनको। ये तो चलो एक ब्लंडर है, हर पॉइंट में ब्लंडर किया इन्होंने, बताता हूं। ब्लंडर नंबर 2 बताऊं कितना बड़ा ब्लंडर किया, आप देखना तुम। इनको सोच, सोचते भी नहीं है प्रोविजन बनाने के पहले, ठीक है। चलो इसकी बात करते हैं। New trust which are not registered under 12A 12AA और any other any other trust not covered by this table. अब मुझे बताओ न्यू ट्रस्ट के लिए मैंने आपको क्या बोला था, क्या करना पड़ेगा नए ट्रस्ट के लिए? हाँ, नए ट्रस्ट के लिए मैंने क्या बोला था कि नए प्रोविजन में उन्होंने क्या क्या रखा है? बोलोगे बेटा कुछ कुछ तो बोलो यार बेटा। हाँ, उसको प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिलेगा, बराबर? यस और नो? फाइनल रजिस्ट्रेशन नहीं मिलने वाला उसको डायरेक्ट, यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो चलो अब देखते हैं क्या करना पड़ेगा। न्यू ट्रस्ट में बहुत ध्यान से सुनना, देखो कैसा ब्लंडर किया है, देखो <laughs> ब्लंडर बताता हूं मैं, थोड़ी देर बाद बताऊंगा। हर चीज में ब्लंडर किया, ठीक है, हर चीज, हर, हर एक प्रोविजन में गड़बड़ मारी है न्यू ट्रस्ट। इसलिए हमको केसेस लिखना बहुत जरूरी होगा एक एक के अंदर, क्या मिस्टेक है, क्या है, क्या सही होना चाहिए, क्या सही इंटरप्रिटेशन है मेरे हिसाब से। अब आपके हिसाब से कुछ और बेटर है तो आप बेटर करो। इंस्टीट्यूट लिख के देता हूं, इस पे कोई एनालिसिस नहीं देने वाला है, ये हंड्रेड परसेंट लिख के देता हूं मैं। इंस्टीट्यूट ये प्रोविजन जैसा इनकम टैक्स लॉ में लिखा है वो उठा के मॉड्यूल में डाल देगा, लिख के ले लो मेरे से। चलो देखते हैं न्यू ट्रस्ट क्या करना पड़ेगा न्यू ट्रस्ट को सर। न्यू ट्रस्ट मतलब which are not registered under 12 और 12 double up to 31 March 2021, मतलब पहले भी रजिस्टर्ड नहीं था, तो अब उसको क्या करना पड़ेगा, उसको रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन अपलोड करना पड़ेगा। कब तक? एटलीस्ट वन मंथ, बराबर से पढ़ना है पूरा लाइन, गड़बड़ है इसमें भी। At least one month prior to the commencement of the previous year relevant to the assessment year from which registration is sought. पहले यहां से लेकर यहां तक पढ़ो, पढ़ा
Yes sir.
पढ़ा। अब मेरा आपसे सवाल है, सपोज मेरे को प्रीवियस ईयर 21-22 में एग्जेम्पशन चाहिए, ठीक है, न्यू ट्रस्ट केस 2, ठीक है, मेरे को प्रीवियस ईयर 21-22 से एग्जेम्पशन चाहिए, मैं नया ट्रस्ट हूं 21-22 से, मैं कब तक एप्लीकेशन करूं बोलो?
बेटा आप लोग बोलोगे तो बेटर होगा, मैं बोल दूंगा ना, मतलब मजा नहीं आएगा, कुछ मजा नहीं आएगा, कुछ सीखोगे नहीं आप। बोलो ना, मुझे प्रीवियस से 21 22 से एग्जेम्पशन चाहिए, मेरे को ये एग्जेम्पशन चाहिए। I am sorting registration and exemption from 21 22। मैं कभी तक एप्लीकेशन दूं, मैंने आज तक कभी एप्लीकेशन नहीं दिया, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए यार।
March 21.
कौन क्या क्या क्या?
First March 21. First March
फर्स्ट मार्च नहीं, एक महीने पहले बोल रहा हूं, फर्स्ट मार्च को एक महीने पहले नहीं होगा मैडम, एक एक महीने से कम होगा, ठीक है,
Twenty eight five.
28 Feb.
ठीक है। 28 Feb 2021, is everyone clear? बेटा बहुत ही जबरदस्त है ये सब डिस्कस कर, तुम बोलोगे तो मैं करता हूं यार, नहीं तो फिर मैं इतना डिटेल में नहीं घुसता हूं। प्लीज बेटा मैं बढ़ू आगे, तुमको मेरा साथ देना पड़ेगा थोड़ा। Therefore then assessee will get exemption for what? Previous year 21 22, that is assessment year 22 23। Correct लिखा मैंने? मैंने कुछ गलत लिखा तो मेरे को बता दो। करेक्ट है?
Yes. Yes.
हाँ
करेक्ट है ना मेरा? बराबर? सेकंड पॉइंट, ठीक है।
Yes sir.
तुम खुद देखना भी आगे जाकर गवर्नमेंट ने क्या गलत किया है, ठीक है। तुम खुद बोलना और खुद पूछना जाकर गवर्नमेंट से, गाली देना उनको, बोलना क्या करते हो, क्या सोचते नहीं होगा थोड़ा। अब ये कॉलम क्या बोलता है कि एक बार मैंने एप्लीकेशन भर दिया तो मेरे को रजिस्ट्रेशन कब तक मिलेगा, ये बोलता है ना ये कॉलम।
हाँ sir.
हाँ तो ये पढ़ो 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 पढ़ो, कब तक मिलेगा रजिस्ट्रेशन? मान लो मैंने ट्वेंटी फेब को एप्लीकेशन भरा, चलो बहुत ईजी है, उसमें क्या सोचने का इतना, जल्दी बोलो।
Thirty first March.
हाँ ठीक है, चलो ग्रांट रजिस्ट्रेशन टिल, मैं इसलिए आपके सामने लिख रहा हूं, मैं चाहता तो मैं बोर्ड पे लिख के आता था, मेरे को डबल डबल मेहनत करने की क्या जरूरत है। मैंने पहले नोटबुक में लिखा, सब एनालिसिस किया और फिर बाद में अभी बोर्ड पे लिख रहा हूं ताकि आपके सामने लिखूं। तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक उसको ग्रांट कर दो रजिस्ट्रेशन। ब्रैकेट में लिख देता हूं if application made on what twenty of Feb और रादर इन फेब 2021। ठीक है, क्लियर है बेटा? यहां तक सबको क्लियर है?
Yes sir.
यहां तक मेरे को भी मेरे को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां तक मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां तक प्रॉब्लम मेरे को होगी थोड़ी देर में, ठीक है। अब मैं लास्ट कॉलम में आ रहा हूं, मेरे को प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिलेगा। Provisional registration for a period of three years from the AY from which the registration is sought. मतलब मेरे को कौन कौन से तीन साल के लिए प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिलेगा, पहले ये पढ़ लो बेटा, चाहिए तो।
ये पढ़ लिया?
हाँ।
हाँ, अब मुझे बताओ, मैं पढ़ रहा हूं। Provisional registration for a period of 3 years from the AY from which registration is sought. So I will get provisional registration for which 3 years?
Twenty two twenty three, twenty three twenty four, twenty twenty.
Will be, will be granted for which 3 years?
Twenty two twenty twenty one.
AY, AY पहला क्या है? इंग्लिश पढ़ बराबर से, जो गलत बोल रहा है 20, 21, 21 बराबर से पढ़ो पहले एक बार। Provisional registration for a period of 3 years from the AY from which registration is sought. बोलो पहला साल क्या आएगा?
Twenty
22 23, दूसरा 23 24, तीसरा 24 25।
twenty twenty
देखो मैं I am going as per the book. PY 21 22, PY 22 23, PY 23 24, बराबर। Am I going as per the law? अरे बोलो ना भाई,
Yes.
Yes, sir.
ठीक है। यहां तक भी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो यहां पर देखो एकदम एग्जैक्टली मैच होता है। मेरे को एग्जेम्पशन 21 22 से चाहिए था तो मैंने इस दिन एप्लीकेशन किया और मेरे को इस साल से एग्जेम्पशन मिलना चालू हो जाएगा।
हाँ सर।
मेरा इस साल से रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएगा ना बेटा, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है यहां तक, ठीक है। प्रॉब्लम मेरे को कहां से चालू होगी देखो अभी बोलो, ये बीच वाले डब्बे से। ये डब्बा क्या बोलता है? फ्रॉम द डेट और your exemption will be available, बराबर। ये बताता है ना कौन से साल से एग्जेम्पशन मिलेगा।
Yes.
अब यहां पर पढ़ के मेरे को तकलीफ होती है बहुत जिंदगी में। पढ़ो एग्जेम्पशन कौन से साल से मिलेगा? From the AY immediately following the FY in which the registration application is uploaded. मुझे बताओ, ये पढ़ो, या आपके सामने बुक है ना, बुक है आपके सामने,
हाँ
ये वाला पॉइंट निकालो और पढ़ो और बताओ। अब मुझे बताओ क्या ये मिसमैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है अपने से? ये पॉइंट क्या बोल रहा है मालूम? कि जब रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन अपलोड किया उसके नेक्स्ट एवाई से तेरे को एग्जेम्पशन मिलेगा, जो अपने से मिसमैच हो रहा है तुम चेक कर लो। मतलब रजिस्ट्रेशन ग्रांट करने की भी पहले एग्जेम्पशन दे रहा है। अरे कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला?
Yes.
I don't know whether you got this point और नॉट. चेक कर लो आप जितना भी चेक करना है। देयरफॉर यहां पर लॉ दो अलग पॉइंट बोल रहा है कि रजिस्ट्रेशन इस साल से देंगे लेकिन एग्जेम्पशन बोलो ना फ्रॉम बोलो what,
AY twenty one twenty one.
A Y 21-22, that is P Y 2021। कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला बेटा? जब तक ये केसेस नहीं देखोगे पल्ले नहीं पड़ने वाला है तुम्हारे, ठीक है।
Yes, sir.
अब ये क्या मिसमैच है, क्या जानबूझ के रखा है मुझे नहीं पता, जानबूझ के भी रख सकता है, भरोसा नहीं कि हाँ एग्जेम्पशन आप इसी साल से ले लो भले रजिस्ट्रेशन अगले साल से हो, हो सकता है ना वो भी। बोलो, अरे बोलो ना भाई,
Yes.
वो भी तो हो सकता है, वो भी पॉसिबिलिटी है भाई, मुझे नहीं पता ऐसा काय को रखा है। क्लियर है क्या? तो मैं आगे बढ़ता हूं तीसरे केस, बस उसके बाद मैं रुक जाऊंगा, उसके बाद मैं कल शुरू करूंगा, अभी ज्यादा नहीं, अभी लिखना है बहुत आज। बढ़ू आगे। पागल लोग दुनिया में जिंदा हो तुम लोग कि नहीं हो? इधर देखो जरा। अब थर्ड केस जो है ना, ये फर्स्ट केस था, ये सेकंड, जो थर्ड केस है ना वो सेकंड का कंटिन्यूएशन है। मुझे बताओ इस सेकंड वाले बेचारे, ये जो सेकंड वाले हैं, इनका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन 3 साल बाद एक्सपायर होगा ना,
हाँ, yes.
तो उनको फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए भी तो एप्लीकेशन करना पड़ेगा।
Yes, sir.
Provisional registration के लिए भी फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन करना पड़ेगा कि नहीं? तो देखो, trust which is provisionally registered under 12 AB, तो अब ये केस देखते चलो, ये आखिरी केस उठाते, बाकी कल उठाएंगे, गाय नहीं अपने को। Case 3, suppose provisional registration expires on, पूरा डेट का खेल है, suppose it expires on 31 March 2024। कभी एक्सपायर हो रहा है वो? 31 मार्च 24 को एक्सपायर हो रहा है ना, अपने एग्जांपल में भी। बोलो ना बेटा, बोलो ना,
Yes, sir.
ठीक है। तो अब क्या करेगा ये, ठीक है, चलो देखते, देखो चलो, at least 6 months prior to the, ये क्या कौन सा कॉलम है भाई? एप्लीकेशन करने का कॉलम है। Then you have to make application at least 6 months prior to the expiry of the provisional registration or within 6 months of the commencement of its activity, whichever is earlier. ठीक है, अभी ये within 6 months वाला पॉइंट छोड़ दो फिलहाल, तुम सिर्फ इसके हिसाब से आंसर दो। At least 6 months prior to the expiry of the provisional registration, बताओ उस हिसाब से डेट क्या आएगा, बोलो ना।
Thirty September.
बेटा सब लोग प्लीज बेटा इसका आंसर दो ना प्लीज, ये छोड़ो ना, ये ये नीचे का पॉइंट छोड़ो, उस पर मैं आता हूं। Trust which is provisionally registered under 12AB at least 6 months prior to expiry of the provisional registration. बोलो ना।
Thirty September.
Thirty September twenty
30th September
Three.
2023, perfect.
three.
Twenty three.
Make application till till what? 30th September 2023, ठीक है। अब सुनना, देखो सबसे बड़ा लूपहोल, इतना बड़ा लूपहोल है, सुनो आगे और डेट है। मुझे बताओ, हो सकता है ये जो ट्रस्ट है वो 2014 से काम कर रहा है लेकिन रजिस्टर्ड नहीं है,
हाँ सर।
ठीक है। ये 2000, ये 2021 में वो रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन दिया, उसको 3 साल का प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन मिला केस 2 में, बराबर? बोलो ना,
Yes.
ठीक है। अब यहां ब्रैकेट में लिख रहा हूं, suppose trust commenced its activities on 31st March 2015। बेटा पॉसिबिलिटी है, ध्यान से सिचुएशन सुनो। 2015 में ट्रस्ट ने एक्टिविटी चालू की, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नहीं किया, ठीक है। 2021 में जब नया प्रोविजन आया तो उसने एप्लीकेशन दे दिया, तो उसको 3 साल का रजिस्ट्रेशन मिला प्रोविजनल, बराबर। अब 3 साल जब एक्सपायर होगा उसके 6 महीने के अंदर उसको एप्लीकेशन देना है फॉर what, final registration, बराबर।
Yes.
अब ये कैसे गधे हैं लोग, देखो प्रोविजन क्या डाला मैं, trust which is provisionally registered under 12 AB at least 6 months prior to expiry of provisional of registration, ये समझ में आता है, ठीक है। और within 6 months of the commencement of activity whichever is earlier. अब अगर ये डेट देखो ना मैं और के बाद वाली, ठीक है, तो उस हिसाब से यहां पर डेट क्या आएगी पता है, उस हिसाब से यहां पर डेट आएगी थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2014, और आंसर क्या आएगा मालूम, विचेवर इज अर्लियर। तो गवर्नमेंट क्या बोलती है मालूम, प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन ना इस डेट तक करने का। अब एक गधो, उस टाइम पे तुम्हारे बाप को नहीं मालूम था कि ये प्रोविजन तुम 2020 में लाने वाले हो। तुमको कुछ समझ में आया मैंने क्या बोला?
Sir.
I don't know whether you got this और नॉट. ये लोग सोचते नहीं है क्या प्रोविजन बनाने के पहले? हाँ, ये लोग मतलब ये मिस्टेक तो master guide of income tax में भी आइडेंटिफाई है, ये मैंने नहीं किया हूं, ये बहुत से लोगों ने किया है। ये मिस्टेक तो रेडी रेकनर के अंदर भी मिस्टेक डाला है उन्होंने, ये बोला ये गवर्नमेंट की मिस्टेक है। क्वेश्चन समझ में आया क्या?
हाँ।
इज एवरीवन क्लियर बेटा बोलो please. This is a big loophole, big loophole. इनको सिर्फ यही डेट रखना चाहिए था, विच एवर इज अर्लियर बोल के इन्होंने कर दिया गड़बड़। अरे यस और नो, क्लियर? ये लूप होल है, इसको काटो, इसका कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है, लेकिन इसको लिख के काटना ऐसे। अभी हमारे लिए रेलेवेंट ये take this as relevant date, हाँ या ना?
Sir.
इसको रेलेवेंट डेट लो। तुमको लग रहा है डब्बे में से बोल रहे हो आप तो, अभी तो जाकर तुम प्रोविजन, इसलिए मैंने पूरा बुक में डाला हूं, तुम जाके कंफर्म कर लेना हर एक चीज। अच्छा, रजिस्ट्रेशन कब तक मिलेगा? अब इसका डेट बोल दो फटाक से। Within six months on the end of the month in which the registration application is uploaded, ठीक है। Then grant registration till, बोलो, will be thirty first March two thousand twenty four, बोलो बेटा,
Yes sir.
Yes. Yes, sir.
ठीक है। ब्रैकेट में if application made on thirtieth September two thousand twenty three।
Yes, sir.
मैं लास्ट लास्ट डेट्स ले रहा हूं ताकि हम लोग वर्स्ट केस सिनेरियो देख ले, ठीक है। अच्छा सर, अभी एग्जेम्पशन कितने साल के लिए मिलेगा? पांच साल के लिए, लेकिन पांच साल के लिए एक्स्ट्रा नहीं, तीन साल तो ऑलरेडी एंजॉय कर लिया है तू, हाँ या ना? बोलो बेटा।
Yes.
तो देखो एक्स्ट्रा दो साल के लिए मिलेगा, ठीक है, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो। Five years to be granted after satisfying about the objects of the trust and genuineness of the activity. अब गवर्नमेंट यहां पर चेक करेगी, तीन साल तूने प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन में क्या गुल खिला है, तीन साल प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन में क्या गुल खिला है, वो गवर्नमेंट देखेगी और उसके देखने के बाद गवर्नमेंट देखो पांच साल का रजिस्ट्रेशन देगी। और पांच साल का टाइम लिमिट कहां से चालू होगा? First year of provisional registration से। Is everyone clear? मतलब और दो साल मिलेगा, ठीक है, बोलो ना बेटा,
Yes.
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 ठीक है। Enjoy exemption for for five years including three years of provisional registration, ठीक है। Good morning all of you, I hope you all are doing good. Good morning.
नहीं sir.
Good morning beta. So now let us go ahead with the next case in section 12AB. Next case is this. What is the next case? Pay attention please. Next case is about के अगर एक ट्रस्ट 12AB में पहले रजिस्टर्ड था तो उसको पांच साल के लिए रजिस्ट्रेशन मिलेगा मैक्सिमम। मुझे बताओ तो क्या पांच साल के बाद उसको वापस से एप्लीकेशन देना पड़ेगा? The answer is yes, क्योंकि एक बार अगर आपका रजिस्ट्रेशन पांच साल के लिए ही एप्लीकेबल है, इसका मतलब पांच साल के बाद आपको एक वापस से एप्लीकेशन देके री रजिस्टर करवाना पड़ेगा अपने आप को, ठीक है। तो चौथा केस वो है केस नंबर फोर, ठीक है। Pay attention on the board please. इसमें क्या हो रहा है? Suppose Five years registration expires on thirty first of March 2025। ठीक है, तो अब क्या पांच साल के बाद मुझे फिर से एप्लीकेशन देकर री रजिस्टर होना पड़ेगा? The answer is yes. पहले ये सब करना नहीं पड़ता था क्योंकि पहले पांच साल के लिए नहीं, हमेशा के लिए रजिस्ट्रेशन मिलता था। तो अब मुझे एप्लीकेशन कब देना पड़ेगा? देखो यहां पर at least six months prior to the expiry of the registration under twelve AB. तो जब भी रजिस्ट्रेशन खत्म हो रहा है उसके छह महीने पहले आपको कम से कम एप्लीकेशन दे देना पड़ेगा। Therefore in this case I have to make application till till what? 30th of September 2024. This is the last date. जब रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो रहा है उससे छह महीने पहले तक आपको एप्लीकेशन दे देना है। ठीक है, उसके बाद एक बार मैंने एप्लीकेशन दे दिया तो गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन कभी देगी, गवर्नमेंट रजिस्ट्रेशन कभी देगी, वो इधर लिखा है within six months from the end of the month in which the registration application is received. So registration, grant registration till जब एप्लीकेशन मिला उससे छह महीने के अंदर, that is till thirty first of March 2025 you will get the registration. Again this is the last date if application received in September 2024। ठीक है, and third and the last point, कितने साल के लिए रजिस्ट्रेशन मिलेगा? फिर से फाइव इयर्स के लिए। वो फाइव इयर्स कौन से होंगे? यहां फाइव इयर्स लिखा है। फाइव इयर्स के लिए रजिस्ट्रेशन मिलेगा to be granted after satisfying about the objects of the trust and genuineness of its activities. तो कमिश्नर चेक करेगा तुम्हारा object, genuineness of the trust, और आपको रजिस्ट्रेशन दे देगा। कब से देगा? From the AY immediately following the FY in which the registration application is received. तो when is the registration application received? Registration application is received in 2024-25. तो उसके नेक्स्ट AY से मिलेगा आपको। तो उसका नेक्स्ट AY कौन सा है? AY 25-26 से लेकर AY 30-31, क्योंकि लॉ क्या बोलता है, जिस AY में एप्लीकेशन मिला, सॉरी जिस फाइनेंशियल ईयर में एप्लीकेशन मिला उसके नेक्स्ट AY से आपको एग्जेम्पशन मिलना चालू हो जाएगा। तो ये पांच साल के लिए you will enjoy exemption. Are you clear? बोलिए बेटा।
Yes.
Yes, sir.
ठीक है बेटा, चलो ये एक सिंपल सा केस है।
Yes, sir.
इसका मेन हेडिंग क्या है कि अगर फाइव इयर्स एक्सपायर हो जाते हैं तो फिर आप क्या प्रोसीजर फॉलो करो? कुछ नहीं, जब एक्सपायर होंगे उसके छह महीने के अंदर एप्लीकेशन दे दो, गवर्नमेंट आपको छह महीने के अंदर रजिस्ट्रेशन दे देगी, उसके बाद आप नेक्स्ट ईयर से एंजॉय करना, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं इसमें। Coming to case number five, total there are six cases, ठीक है। केस नंबर फाइव क्या है, चलो देखते हैं। कल एक पढ़ा था केस, उस पर डिपेंडेंट है case number five. Trust registration of which has become inoperative due to eleven seven. मुझे बताओ, मैंने कल आपको बताया था कि इलेवन सेवन की वजह से आपके ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन इनऑपरेटिव हो सकता है। कैसे इनऑपरेटिव हो सकता है? इलेवन सेवन में हमने पढ़ा था तीन प्रो, दो प्रोवाइजो एक मेन सेक्शन। मैं आपको पहले बोल देता हूं वो चीज, आप शायद भूल गए होंगे क्योंकि वो थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट था। इलेवन सेवन क्या बोलता है? इलेवन सेवन बोलता है कि if a trust is registered under twelve double A और twelve A B, then no exemption under section 10 shall be allowed except 10(1, 1023C and 1046. बराबर। उसके बाद इलेवन सेवन का पहला प्रोवाइजो बोलता है कि अगर आप नोटिफाई हो जाते हो 1046 या 1023C में तो फिर रजिस्ट्रेशन तुम्हारा इनऑपरेटिव हो जाएगा। लेकिन फिर उसका सेकंड प्रोवाइजो बोलता है आगे जाकर आप वापस से ट्वेल्व ए बी या ट्वेल्व डबल ए में आना चाहते हो तो आप आ सकते हो, लेकिन फिर आपका 1023C और 1046 का एग्जेम्पशन आपको नहीं मिलेगा। Do you remember that बेटा? उस पर आपने नोट भी लिखा है, बोलो ना बेटा, ठीक है। तो ये वो केस है, ये वो केस है, trust registration of which has become inoperative due to section 11(7। तो पहले 11(7 की वजह से ट्रस्ट का रजिस्ट्रेशन इनऑपरेटिव हो गया था। चलो इसको हम लोग एग्जांपल के तौर पे लिखते हैं। Suppose registration is inoperative from previous year 23-24, that is AY 24-25, ठीक है, बहुत आराम से गाई नहीं करना, या इसको मैं पूरा टाइम स्केल डायग्राम की तरह लिखता हूं। वेट, रजिस्ट्रेशन वाज, बहुत आराम से सुनना, operative from previous year 15-16 to previous year 2021, ठीक है। देन इन प्रीवियस ईयर, आराम से सुनना, थोड़ा पेशेंस रखना, registration got inoperative due to Section 11(7, ठीक है, नो पे अटेंशन। ऐसे क्यों हुआ सर? क्योंकि शुरुआत में मैं ट्वेल्व डबल ए और ट्वेल्व ए बी दोनों एंजॉय करता था, ट्वेल्व डबल ए भी एंजॉय करता था, यहां तक till here I used to enjoy both twelve double A and 1023C और 1046। पहले मैं दोनों एंजॉय करता था, अलाउड था। फिर क्या आ गया? फिर आ गया AMENDMENT जिसमें बोला है कि भाई देखो दोनों एंजॉय करने नहीं मिलेगा तो तेरा रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगा, इनऑपरेटिव हो जाएगा। Now I can enjoy only what 1023C और 1046, बराबर। अब अगर मेरी इच्छा है, now if assessee wishes to enjoy 12AB, then he has to leave exemption under section 1023C or 1046, plus he has to make application till, till which date, बस वही पढ़ने जा रहा हूं अभी मैं, पढ़ो एक सेकंड रुक जाओ। Now if the assessee wishes to enjoy 12AB, then he has to leave exemption under 1023C and 1046, ठीक है। अब इसी को मैं आगे लेके जा रहा हूं बेटा, जस्ट बेटा थोड़ा सा रुकना प्लीज। इधर एस्टेरिस्क मार्क करके मैं नीचे लिख रहा हूं उसको, ठीक है, यहाँ पे जगह नहीं है ठीक से। Suppose assessee wishes to enjoy 12AB from previous year 24-25, that is assessment year 25-26, then make application till, आप पता लगाते हैं, पढ़ो ये कब तक एप्लीकेशन करना है, at least 6 months prior to the commencement of AY from which the said registration is sought to be made operative. पढ़ो और बताओ डेट क्या लिखूं।
क्या डेट लिखूं? थर्टीएथ सितंबर तो ठीक है, चलो आगे
Four.
2020 पढ़ बराबर से इंग्लिश पागल इंसान,
Twenty five.
फोरम पढ़ बेटा। At least six months prior to the commencement of the AY,
हाँ सर।
तो क्या लिखूं इधर?
Twenty five.
25, ठीक है, सॉरी सॉरी एक सेकंड रुको।
Twenty five.
At least six months prior to the commencement of the AY, AY कब कमेंस हो रहा है? यहां कमेंस हो रहा है बराबर, तो 24 ही आएगा ना, sorry sorry sorry, at least six months prior to the commencement of the AY from which the registration is sought to be operative. So I am sorting to be operative from this year. I want registration from this year, this AY इससे छह महीने पहले, सॉरी फॉर थर्टीएथ सितंबर 2024 तक आपको एप्लीकेशन देना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कब से कब तक मिल जाएगा? रजिस्ट्रेशन इज ग्रांटेड, वो स्टैंडर्ड टाइम है, कब तक? Within six month from the end of the month in which the registration application is received. चलो ठीक है, वो सेम है, thirty first March 2025 last date, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कितने साल के लिए मिलेगा? पांच साल के लिए। और कौन से पांच साल होंगे? तो ये पांच साल काउंट कर लो। From the AY immediately following the FY in which the application is received. So application कभी रिसीव हो रहा है? एप्लीकेशन रिसीव हो रहा है इन 24 25, तो this will be AY what? 25 26 2, 25 26 26 27 27 28 29 30 30 31 to AY 30 31. Is everyone clear with this? बोलिए बेटा। तो ये बहुत स्पेसिफिक केस है, किसके लिए? जिसका रजिस्ट्रेशन इनऑपरेटिव हो गया था। क्यों? क्योंकि उन्होंने चॉइस लिया था कि भाई हमको रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए, हमको एग्जेम्पशन चाहिए 1023 सी में। अब वो वापस आना चाहते हैं अपने घर पर, तो उनके लिए ये केस एप्लीकेबल है। अरे आर यू क्लियर? बोलिए ना,
Yes.
ठीक है। And last but not least, last वाला केस बहुत ही आसान स्ट्रेट फॉरवर्ड केस है। इसके बारे में मैंने आपको कल भी बोला था। मुझे बताओ, a trust can change its objects, can modify its objects, बोलो।
Yes sir.
ठीक है, तो अब उसको अगर मॉडिफाई करना है तो बोलो, बिना देखे बोलो, उसको कितने समय के अंदर एप्लीकेशन देना पड़ेगा? फ्रेश एप्लीकेशन देना जरूरी है if they want to modify their objects.
Yes.
हाँ, तो कब तक फ्रेश एप्लीकेशन देना होगा?
Based on the date of modification.
30 डेज। तो चेक करो इधर, they have to make a fresh application within 30 days from the date of the said adoption और मॉडिफिकेशन। क्लियर?
अब इस पे मैं नोट भी नहीं दिखा रहा हूं, ये बहुत सिंपल पॉइंट है। थर्टी डेज के अंदर आपको एप्लीकेशन देना है, उसके बाद छह महीने के अंदर आपको एक रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, ठीक है, और फिर आपको पांच साल का एग्जेम्पशन मिल जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। So there is nothing great in this, so it's a very straightforward point. तो ये कुछ केसेस हैं आपके ट्वेल्व ए बी के अंदर, ठीक है। अब ये सिर्फ ट्वेल्व ए बी नहीं था, साथ साथ में ये ट्वेल्व ए बी था, ये मत भूलना आप। ये चार कॉलम में से दो कॉलम ट्वेल्व ए के हैं, that is the second and fourth and third and fifth is of twelve A B, क्योंकि यहां पर आपका एप्लीकेशन कब कहां कब से कब तक दोगे वो ट्वेल्व ए में लिखा है, एग्जेम्पशन कौन से साल से मिलेगा वो भी ट्वेल्व ए में लिखा है, हाँ रजिस्ट्रेशन कितने साल के लिए मिलेगा वो ट्वेल्व ए बी में लिखा है, और रजिस्ट्रेशन कितने समय में गवर्नमेंट ग्रांट कर देगी, तीन महीने में, एक महीने में, छह महीने में, वो भी ट्वेल्व ए बी में लिखा है। तो ये दोनों सेक्शन का जो AMENDMENT है उसको मर्ज करके हमने यहां पर डाला है, ठीक है, ताकि आपको एक तरीके का सिंप्लीफिकेशन हो जाए। नहीं तो आप एक प्रोविजन यहां देखोगे फिर वहां जाओगे, यहां वहां यहां वहां, पागल हो जाओगे। कितना भी मैं समरी बना दूं पॉसिबल ही नहीं है बिना एक डब्बे के। ये डब्बा बहुत जरूरी है देखना आपको, along with the case, case examples which we have written in the notebook, ठीक है।